हेलो दोस्तों मैं हूँ सूरज और स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने चैनल देशी पड़ा को पे आज का मार कहला वर्ड है एवरिवीट पैरिवेट का मेनिग होता है शौटन करना शोटा करना अब आप देखो गए यहले देख लो आप ऐसा लग रहा है कि लिखा हुआ है ये बड़ी है ये कैसी है बड़ी है तो इसे क्या कर दो थोड़ी छोटी कर दो ये कैसी लग रही है तो बड़ी लग रही है आप समझो कि कहीं पर दुकान में गए शौट्स खरीदने गए या फिर कोई कपड़ा खरीदने गए तो यानि कि छोटा करना इवरिवीएट का मिनिंग हो जाएगा शौटा करना यानि कि छोटा करना यहाँ पर लिखा हुआ भी है आप देखेंगे यहाँ पर ट्रेक लिखा हुआ है कि यह बड़ी इस बड़ी so I need some sort type of dresses यानि कि ये बड़ी है मुझे थोड़ी छोटी करके दिखाओ चोलिए अगला वर्ड देखते हैं दूसरा जो वर्ड है वो है abdicate abdicate का मतलब होता है abandon करना और abandon का मतलब भी होता है छोड़ना और त्याग देना किसी को अब देखोगे abdicate में एक वर्ड आ रहा किया कि अब दिक्कत तीक है अब तो दो तरीके से मैं आपको याद करवाओंगा आप दोनों तरीके से इसको याद रख सकते हैं सबसे पहले तो आप देखेंगे यहाँ पर cat है catarina से याद रखेंगे cat यानि कि catarina ने catarina break all her बंधन यानि कि abandon ठीक है catarina break all her बंधन abandon with रनवीर कपूर and got married to wiki kaushal यानि कि cat ने क्या किया अपने सारे बंधन जो भी बंधन थे उसके रनवीर कपूर के साथ उसको उसने सारे तोड़ दिये और जो है क्या कर दिया त्याग दिया उसे तो वही है abdicate का मतलब होता है त्याग देना छोड़ देना abandon कर देना अब बंधन भी आपको याद हो गया abandon से तो abandon का मतलब भी आपको छोड़ना याद रहेगा चले अब देखेंगे अगला जो word है वो है abatter abatter का मेनिंग होता है accomplish यानि कि अपराद में क्या होना सहयोगी होना अब आप देख पाएंगे accomplish और abatter तो अब एक चोर को पुलिस ने पकड़ लिया एक गुंडे को या फिर कोई accused है दोसी है उसको जो है पुलिस ने पकड़ लिया और उसको क्या बोल रहा है उसको पुलिस याना यह better रहेगा भाई तो वही है better का मतलब होता है क्या अपराद में सहयोगी होना accomplish होना तो accomplish से आप याद रखेंगे यहाँ पर अपराद में सहयोगी जो कि सिन्यम से किसका better का चलिए आगे देखेंगे अगला जो word है ability का मतलब होता है capacity और यह बहुत असान सा word है हम बोलता है ना कि तुम्हारे अंदर कितनी ability है आकर के दिखाओ तो ability और capacity यह दोने एक दूसरे के क्या है सिन्यम से तो इसको याद करने में आपको बहुत जाद दिक्कत नहीं होगी और आप में से बहुत सारे भाईयों को जो है यही याद भी होगा चुलिए अब आप देखेंगे यहाँ पर ablaze का मतलब होता है जलता हुआ यह भी एक असान सा word है बहुत को बहुत को क्या मतलब 95% को जो है जो नहीं छोड़कर के जो बच्चे नहीं होंगे उनको भले ही ना याद हो यह वर्ड या फिर उन्हों ना देखा हो लेकिन जितने भी पुराने हैं उन सब को पता है blaze का मतलब क्या होता है फ्यूरियस जलता हुआ उत्तेजित अम बोलता है ना blaze में fire होता है तो वह फ्यूरियस यानि कि गुसे में उबलता हुआ और जहां पर भी फ्यूरियर आता है तो आपको पता है फ्यूरियर का मतलब क्या होता है गुसे में होता है तो आसान सा बड़ है चलिए आगे देखेंगे अगला जो बड़ है हमारा उह है ablusion ablusion का मतलब होता है washing यानि कि असनान देखो अगर हम actual meaning देखें ablusion का तो ablusion का जो actual meaning होता है वो होता है religious बात यानि कि धार्मिक असनान लेकिन यहां पर श्रीफ washing दिया हुआ है तो हमें washing भी याद कर लेना है कि अब नहाने के बाद यानि कि अब body wash करने के बाद आपको क्या लगाना है lotion लगाना है आपने देखा होगा अपना असनान करने के बाद बात लेने के बाद सब क्या करते है body lotion लगाते है body में आप picture में देख पाएंगे आपे तो ablusion का मतलब क्या हो जाएगा washing यानि कि अब lotion लगाना जरूरी हो गया है body को wash करने के बाद चलिए आगे देखेंगे अब क्या है यहाँ पर abnegation abnegation का मतलब होता है deny कर देना मना कर देना असविकार कर देना तो यही abnegation का जो sinneam दिया हुआ है denial दिया हुआ है अब आप देखेंगे अब यहाँ पर दो तरीके से आपको मैंने याद करवाया था पिछली बार भी इसके जो पिछले वाले edition में abnegation कि अब उसने निगाह करने से क्या कर दिया निकाह निकाह का मतलब साधी विवा अब उसने निकाह करने से मना कर दिया अब यहाँ पर देखो abnegation का मतलब मना करना हो जाएगा अब निकाह करने से उसने मना कर दिया या आप यह से याद रखेंगे कि मम्मी ने जब मुझे नास्ते में पूछा कि और रोटी लेगा तो मैंने कहा अब नहीं जी देखो abnegation ab, n, any, any और जी यानि कि अब नहीं जी अब नहीं लोगा और deny आपको पता है deny का मतलब मना कर देना और अगर नहीं पता है आपको deny का meaning आपने याद नहीं किया है पिछली वीडियो में आपने नहीं ध्यान दिया तो आप याद रखेंगे कि ऐसे मम्मी ने पूछा रोटी दे की नहीं मैंने कहा अब नहीं जी मम्मी ने पूछा कि अब रोटी दे या नहीं तो मैंने कहा अब मम्मी नहीं जी अब मत दो याना पेड वर गया तो abnegation का मतलब हो जाएगा deny कर देना यानि कि मना कर देना अगला word है abnormal, abnormal आसान सा word है जिसका मतलब होता है unnatural यानि कि असमान ने कोई व्यक्ति नॉर्मल नहीं है, कोई व्यक्ति नेचुरल नहीं है, तो कैसा है वो unnatural है, abnormal है, तो यहाँ पर राइट अंदर क्या हो जाएगा हमारा, तो abnormal का unnatural यानि कि sinvins जो है, वो हो जाएगा unnatural चले, अगला जो है, वो है, abode, abode का मतलब होता है घर, याद रखेंगे, abode का मतलब होता है घर, और इसका जो sinvins है, वो है dwelling, तो dwelling, dwelling से आप सब परिचित होगे, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं होगा, जो dwell ना जानता हो, बोलता है ना, कि I dwell, यानि कि मैं यहां से निवास करता हो, तो बोल देते हैं हम वहाँ पर, तो यहां पर देखेंगे, dwelling आपको याद होगा, लेकिन abode कुछ को नहीं याद होगा, तो उनके लिए जो है, ऐसे याद अटना है, कि a body, a body needs a dwelling place, यानि कि हर एक body को क्या चाहिए, घर चाहिए, जहां पर वो रह सके, जैसे जानवर ही ह तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा, चलिए, अगला देखेंगे, अगला है abolition, abolition का मतलब होता है cancellation, यानि कि cancel कर देना, यानि कि उन्मूलन कर देना, जड़ से मिटा देना, तो abolition मैंने आपको याद करवा रहा था, कि ये बोली, अब हमने बोलना जो है, वो क्या कर दिया समाप्त कर दिया, देखा होगा, पहले जो है, बहुत सारी बोलियां बोली जाती थी, पर धीरे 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 जो है, अंग्रेजी का परचलन होता गया, और सब जो है, इसी में जो है, lean होते चले गया, तो abolition का मतलब याद रखेंगे, और बोली, ये बोली जो है, अब cancel कर दी गई है, cancellation कर दी गई है, बोलना, चलिए, अब यहाँ पर जो है, आप एक बर match the following कर लेंगे, और आपको जो है, इस तरह से याद हो जाएगा, match the following करने से यहाँ पर, तो मैंने क्या कहा था, ये बड़ी है, इसे क्या कर दो, short कर दो, छोटी कर दो, abdicate, cat ने क्या कर दिया, सारा बंधन जो है, तोड़ दिया, रनवीर के साथ, यहाँ पर abandon हो जाएगा, better, better का मतलब क्या बताया था, मैंने अप राद में सही होगी, और पुलिस वाले क्या बोलते है, it's a better to confess your crime, यानि कि ये better है रहेगा, कि तुम क्या करो, अपना crime जो confess कर तो अब better कौन बोलता है, पुलिस वाले, तो पुलिस वाले याद रखेंगे, accomplish हमारा हो जाएगा, उसके बाद देखेंगे, ability, ability का मतलब capacity आपको मैंने बताया था, यानि उसमें capacity कितनी है, oblige का मतलब furious, जलता हुआ, गुस्ता, तेजित, furious हो जाएगा, furor से याद Abulation, यानि कि Abolusion लगाना है, क्या करने के बाद, तो body wash करने के बाद, Abolution हो जाएगा, Abnegation, Abnegation का मतलब मैंने क्या बताया था, तो अब नहीं जी, यानि कि डिनाए कर देना है न, रोटी दे की नहीं जी, तो अब नहीं जी, Abnegation, Abnormal, unnatural, आसान सा वर्ड है, Abnormal है, Abord, Abord का मतल यह dwelling place चाहिए तो घर होता है और abolition का मतलब होता है समाप्त कर देना cancellation कर देना तो इस तरह से आप match the following करेंगे तो आपको याद हो जाएगा फिर से एक बार चलिए आगे बढ़ते हैं अगला जो वर्ड है वो है किैसे मूवीद में बताया जाता है कि मिसन आपॉर्ड कर दो मिसन जो है क्या कर दों फबार कर दों तो वह attends इसकी होई इसमाप्ठ कर दो रच्वार्ट तो आपको efforts से याद रखना है कि जब cream TA हो तो एक life जो है क्या हो जाती है end हो जाती है, समाप्त हो जाती है चलिए आगे देखेंगे abortive, abortive का मतलब unsuccessful, same trick से आपको इसको याद रखना है, abortion से कि abortion का मतलब होता है unsuccessful, यानि कि success ना होना चलिए, आगे देखेंगे अगला है abrogate, abrogate का मतलब होता है, वही abolish आप आप मेरे भाई ने जो है गेट का फॉर मदा हो गया तो क्या करेगा दोबारा इसको fum करेग रिपील करेगा तो रिपील से आपको यास रखना है तो याद मतलब होता है रद्ध हो जाना तो इसको आपको क्या करना है रिपील करना है और याद करवा चुका हूं क्या है कि makeup को बदाद जो है रूर्व कि इतना जल्द हो záttатьte said and change हो जाता है आँ देख पाएंगे पिछर में कि यह picture से जो है यह बन गई है तो यह makeup को बदाद है तो अब रूप जो है सदपता हो जाते हैं अब रूप तो यहां पर क्या है जो absorbing quelle है जिसका मतलब होता है and ग्रॉसिंग ठीक है एक फाइन यह पहलेमीनिग आगया absorbing का मतलब रहता है तलीन किसी चीज में ठीक है त्लीन, होजाना किसी चीज में, in酪 ग्रॉस हो जाना तो आम इसको ऐसे याद रखेंगे कि यहां पे एक कार है grass ठीक है यहां पहले आगे भी याद करेंगे याद रखेगा जो एंग्रोस वर्ड है इल्फाबिट में भी आने वाला है आगे और वहां पर absorb ही दिया हुआ है यहां पर absorbing ing लगा दिया है दोनों में लेकिन वहां पर सिर्फ जो है absorb है और एंग्रोस है तो वही हम यहां पर उसकी वह वाली जो हमने आगे ट्रिक यूज किया है उसी को हम यहां पर यूज करके याद करेंगे इसे देखेंगे आप की की grass grass ने सारा पानी ekorb कर लिया Grade में पानी क्राइब टाल ला था पर ग्रास ने सारा पानी क्या कर लिया। कि अपने में क्या कर लिया। क लिया ईब्सॉ Allah ऑब्जार्बिंग का मतर्ब जयागारं निग्रौसिंग। आप लिएँगी आगया तो आप ची लिया चीज्था पिलकुल चुंदा मत करें वह मेनिंग यह आ गया तो आप मतलब होता है गाली दे न और इस इसली स्कॉए पाली को पता हो откры असकौन जो है कुछ को नहीं पता होगा तो आपके लिए जो important असकौन को याद रखना तो असकौन को हम कैसे याद रखेंगे कि जब match में हमारी team अच्छा score नहीं करते हैं तो हम क्या करते हैं गाली दिते हैं यानि कि match हार गई team हमारी अच्छा परदरसन नहीं कर पाई अच् करते हैं अपने team को अना जो कि ऐसा नहीं करना चाहिए गलत है ठीक है हाज तो लगा हुआ रहता है मैच में वह ही असकौन का मतलब क्या हो जाएगा फिर abuse करना असकौन abuse यानि कि score ना कर पाने के कारण हम abuse करते हैं चली आगे देखेंगे अगला है abismal abismal का मतलब होता है बहुत गहरा bottomless यानि कि जिसका जो bottom है वो पता ही ना चले कि इसका bottom कहां है मतलब तल कितना है तल कहां है very deep without limit यह सब इसके सिन्नम से याद रखेगा bottomless very deep और without limit तो देख बीज जो है बीज जो बीज बोई जाती है तो उसका कोई limit होता है क्या तो बीज जो है वो आगर समझो कि आपने कि कोई पेड लगाया किसी पेड का बीज बोया है और उसकी जड़े देखा होगा आपने कि कितना unlimited चला जाता है तो बिलकुल bottomless अंदर तक कोई बरगत का पे देखते हैं उसकी कोई limit नहीं होती वो bottomless होता है तो abisma bottomless very deep और without limit आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है रहे accessories, accessories का मतलब होता है, जैसे बोलता है na accessories यहाँ पर मिलते हैं, attachment मिलते हैं, हम बोलता है न किसी भी machine के कल पूर्जे यहाँ पर मिलता है, का मतलब होता है प्रेच करना तारीफ करना और आप से बहुत कती मिनिंग याद ओगी और प्रेज भी आपको याद होगा यह उनके लिए है जिनको नहीं आद है अभी तक वर्ड यह वो देखेंगे ध्यान से अक अकलेम अगर आपमें अकल है अकल ध्यांद सुनिए अकल और एम अगर आपमें अकल है और आप अपने एम पे फोकस्त हो तो लोग आपकी क्या करेंगे तारीफ करेंगे प्रेज करेंगे अगर आपमें अकल है तो लोग और आप अपने एम पे फोकस्त हो तो लोग आपकी क्य करेंगे प्रेज करेंगे तारीफ करेंगे प्रसंसा करेंगे आगे देखेंगे अगला है अकाउंटेबल अकाउंटेबल का मतलब होता है एंसरेबल एंसरेबल यानि कि क्या करना जवाब दे होना तो देखेंगे कि बैंक मेनेजर ने जो है क्या किया कि बैंक मेनेजर ने आप पैसा समझो कि आपके एकाउंट में कुछ फ्रॉड हो गया तो इसका जवाब दे कौन होगा बैंक मेनेजर होगा इसका एंसरेबल कौन होगा बैंक मेनेजर होगा तो एकाउंटीबल आपके एकाउंट का एंसरेबल कौन होगा तो बैंक मेनेजर तो एकाउंट और एंसरेबल यानि कि accountable और answerable आगे देखेंगे accouterments का मतलब होता है equipment यानि कि उपकरन अब यहाँ पे देखेंगे आप क्या लिखा हुआ है जैसे scooter तो scooter भी तो क्या है equipment है या फिर scooter को जो खोलते है mechanic वो equipment से खोलते है तो accouterments का क्या हो जाए equipment उपकरन आगे देखेंगे अगला है accrue accrue का मतलब होता है कठा करना accumulate करना collect करना अब देखेंगे crew से याद रखेंगे आपको crew member यानि कि आपने देखा होगा crew member होते हैं जैसे जहाज पे ship पे crew member होते हैं तो group में होते हैं collected होते हैं तो accumulate का मतलब ही कठा होना आपको पता होगा इसमें और collect का meaning भी आपको पता होगा बस आप a crew याद रखो कि a crew member जो की group में ही होते हैं crew member चले आगे देखेंगे अगला है accurate बहुत असान ता word accurate accurate का मतलब होता है बिल्कुल perfect size होना precise होना और correctly होना बिल्कुल accurate जैसे आप math बनाते होगे तो accurate बनाते होगे तो यह accurate बिल्कुल accurate size यानि कि precise और correctly चले आगे देखेंगे अगला है accurately accurately का मतलब होता है औहनी कि बिल्कुल सुद्ध होना वही यहाँ पे लिखा हुआ हुआ है accurately यानि कि correctly यह भी आसान सा word है चले अगला है accused, accused का मतलब होता है अभियुक्त यानि कि indicted, दोसी अब आप देखेंगे accused का मतलब क्या होता है दोसी, indicted अब इसको हम याद रखेंगे ऐसे जैसे जो भी accused होता है जो भी दोसी होता है किसी crime का, या पिर किसी murder का या पिर किसी चोरी का, देकैती का तो उसको बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है जेल में, तो accused जो की जेल में होते हैं, और उनको जेल में बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है तो accused का क्या हो जाएगा, indicted आगे देखेंगे, अगला है achieve, achieve का मतलब होता है accomplish याद रखेंगे वहाँ पर जो हमने accomplish पढ़ा था A, C, O, M, P, L, I, C, E ठीक है P, L, I, C, E था जिसका मतलब होता है अपराद में सही होगी ठीक है यह बाद फिर से बताओं वहाँ पर जो हमने पढ़ा था accomplish वो क्या था A, C, O, M, P, L, I, C, E था लेकिन यहाँ पर I, S, H है इस accomplish का मतलब होता है कुछ पाना, कुछ अचीव करना ठीक है लेकिन उस accomplish का मतलब क्या था अपराद में सही होगी होना अब यहाँ पर देखेंगे achieve तो he worked hard to achieve his goal and accomplished in accomplished and got job in Delhi police यानि कि उसने क्या क्या बहुत कड़ी मेहनत करी और उसने जो उसका dream था पुलिस में job पाने का उसको उसने achieve कर लिया Delhi police में उसको dream था कि Delhi police का job लेना है उसने इसको achieve कर लिया तो achieve का क्या हो जाएगा accomplish आगे देखें acknowledgement का मतलब होता है confirmation यानि कि बोलता है ना कि हाँ स्विकृति दे रहा हूं मैं तो यह acknowledgement का मतलब हो जाएगा confirmation याद रखेंगे हमें मिलता है acknowledgement sleep जिसमें confirmation लिखी भी होती है जैसे यहाँ पर देखेंगे acknowledgement sleep है receipt है company के द्वारा तो उसको हम बोलते हैं अभी स्विकृति यानि कि आपने कुछ चीज जो को accept कर लिया उसी को बोलता है confirmation चलिए आगे देखेंगे acquaint का मतलब होता है किसी को परिचित करवाना किसी से परिचित होना और introduce और familiarize जो है इसका सिम्नियम से अब देखेंगे familiar ठीक है familiar का मतलब क्या होता है आपने बहुत जगा पे वर्ट सुना होगा familiar familiar का मतलब होता है जाना पहुचाना बोलता है ना कि इस चीज से familiar हूँ तो जाना पहचाना हो गया अब अपनी फैमिली से कौन नी जाना पहचाना होगा क्वांट का मतलब या होता है मैथ और एक कमपटिटिव स्टुडेंट जो होता है यानि कि परिचित होता है क्वांड से बिलकुल उसको पता होता है कि मैथ कैसे करना है कैसे नहीं करना है तो एक्वेंट का मतलब हो जाएगा क्या परचित होना इंट्रोड्यूज होना और फैमिलराइज होना उसके बाद है एक्टिव एक्टिव का मतलब होता है बीजी यानि कि एक्टिव होना बोलता है न कि वह इतना एक्टिव है कि दिन बर बीजी रहता है जैसे कोई वेक्टि инов क घृक्टिवेट का मतलब होता है अक्साना ठीक है यानि कि मुव करना इधर से उद अब देखो कोई विक्ति है अगर अक्टिवेट है जान तो अशकाक नढ़े जो गयो लेजी रहेगा वो थिए जगा पर बैठे रहेगा लेकिन जो एक्टिवेट रहेगा तो आ года एक्टिवेट लिखा हुआ होगे क्या एक्टिवेट अब्बहुन साइंस में पढ़ा होगा adaptation adaptation to plants adaptation in animals तो adaptation का मतलब पहले समझो क्या होता है कि किसी जैसे जानवर है तो कोई वेक्ति जो है वो उसकी आदत है ठंडे प्रदेश में रहने की लेकिन उसको कहीं और प्रदेश पे किसी और जगह पर प्लेस पे लाकर करके रख दिया गया तो अगर वो अपने आपको चेंज कर लेता है उस सराउंडिंग के एकॉर्डिंग या फिर उस वातावरन के एकॉर्डिंग तो उसी चीज को हम बोलते है है adaptation अब वही यहां पे है कि उस ने ऐसा कैसे कर लिया तो उस अपने आपको adjust कर लिया यहां की उसको जो है थंड़ वातावरन भरण में रहने की आदत थी लेकिन अब जो है उसको गर्मी में रहने की आदद बनानी पड़ी और उसने बना भी लिया तो इसी चीज़ को कहते हैं अड़ेस्ट कर लेना ते अड़ेप्ट का मतलब हो जाएगा अड़ेस्ट आप यहां पर देख पा रहे हुए कुछ एनिमल्स भी पिक्चर्स मैंने लगाएं यहां पर अब देखेंगे अगला है अधियर का मतलब होता है कंपलाई यानि की पालन करना आग्या का पालन करना किसी कानून का पालन करना उसी को बोलता है अधियर अब देखो याद करेंगे हम कैसे दोनों को हम याद रखेंगे अधियर अब देखो क्या है कि ट्रैफिक रूल आपको पता है लाल ब जलती है तो लाल जो है उसमें रुख जाया जाता है स्टॉप हो जाते हैं और ग्रीन में चल पड़ते हैं और येलो में चलने के लिए तयार होते हैं तो ऐसा हम पालन करते हैं देखा होगा आपने रेड लाइट पे जहां पर बत्ती होते हैं वहां पर रुख जाते हैं अपन कुछ बच्चे जो है नहीं पीते हैं कुछ बच्चे पी लेते हैं तो जो बच्चे कॉमपलान पी लेते हैं मम्मी पापा के कहने से पैरंट्स के कहने से तो बच्चे क्या होते हैं आज्याकारी होते हैं लेकिन कुछ बच्चे जो है नहीं पीते हैं तो आज्याकारी नहीं है अना तो वही हो जाएगा अधियर और comply ठीक है याद रखेंगे आगे भी यह word आएगा comply याद रखेंगे देखेंगे हम आगे भी C वाले alphabet में अब यहाँ पर है adjust adjust का मतलब होता है adapt कर लेना फिर से यह word आ गया चले आगे देखेंगे अगला है adjustment adjustment का मतलब balancing यह भी आसान सा वर्ड है अपने आपको balance कर लिना एन्वार्मेंट के एकॉर्डिंग वही यहाँ पर लिखावा balancing adjustment चले आगे देखेंगे अगला है admonition admonition का मतलब होता है warning अब यहाँ पर देखो याद करने का तरीका warning आपको याद होगा admonition सायद आपको ना याद हो बहुत सर भाईयों को याद भी होगा लेकिन जिनको नहीं याद है वो देखेंगे आपके कि add और money करते हैं जो एक्टर लोग add करते हैं money लेकर के घुटके कि या पर कोई भी पान मसाला वगरा जो भी हो उस पर साफ साफ लिखा होता है कि तंबाकों से क्या होता है Cancer होता है, उस पे साथ साथ warning लिखी होती है, कि तंबाको से Cancer होता है, तो Admonition का मतलब क्या हो जाएगा, warning चलिए, आगे देखेंग, अगला है Adulation, Adulation का मतलब होता है चापलूसी करना, Flattery करना, ठीक है, Flatter आपको याद होगा, flatter flatter का मतलब क्या चाप लूसी flattering करना एडिवलेशन आपको बस याद करवाना है मुझे तो देखो एडिवलेशन को ऐसे याद करेंगे हम कि add you late add you late अगर आपको add देने के लिए ठीक है कहें समझो क्या आप कोई actor हो क्या हो आप एक actor हो और आप क्या करने जा रहे हो acting करने जा र ये निट हो गया है तो आप डियरेक्टर की छपलूसी करोगे आप बोलोगे की थोड़ा साना trafik हो गया था इसलिए मैं लेट हो गया ने कि चापलूसी कर दोके तो यहाँ पर flatter meaning दिया हुआ हुआ है एडुलेशन का सब्सक्री अगला है अगला है अगल ऐडार से का मतलब होता है का तरा यानि के मिलावती सिरा सा यालिके आपने बहुत बार में वीडियो में देखा ओगा तरी दूसित और अगये » आदो लोग ही जिए वो फूड में मिलावट करके बेश्यते हैं अब कोई मिलावट करेंगे के गडेम में इसा काम करें तो यह क्यों होते हैं लेना तो यहां पर फिद्वान्टेज फैवरी बल資 है इसे याद रखेंगे आपको राइवल पता होगा कि abbiamo समझो कि मैंने कुछ ऐसा काम कर दिया कि ुर्यस एड़ुर्स युनिवर्स बस दो वर्ट को रिलेट करो ऐड़ को एड वर्स यूनिवर्स एड़ुर्स और इ। कि मैंने कुछ ऐसा काम कर दिया कि पूरा यूनिवर्स जो है मेरे एडवर्स में खड़ा हो गया कि मैंने कुछ ऐसा काम कर दिया कि पूरा यूनिवर्स यानि कि पूरा ब्रहमांड मेरे एडवर्स यानि कि अपोजिट में खड़ा हो गया राइवल्री ठीक है राइवल राइ टिक है, adverse का meaning unfavorable भी होता है, यानि कि मेरे favor में वो नहीं है, यानि कि unfavorable है वो, तो adverse का unfavorable, आगे है advocate, advocate का मतलब होता है support करना, यानि कि समर्थन देना, अब देखेंगे आप है advocate कि मेरा advocate जो है मेरे support में है इसलिए मैं case नहीं हारूँगा यानि कि मेरा advocate जो है वो मेरे support में है वकील इसलिए मैं case नहीं हारूँगा तो advocate का मतलब हो जाता है support आगे है affectionate affectionate का मतलब होता है sympathetic sympathetic का मतलब होता है असने ही यानि कि असने होना sympathy होना अब देखो affectionate का affection से याद रखो बोलता है ना को उसके परती जो है मेरी एक affection है, affection का मतलब क्या है लगाव है, sympathy है, तो वही affectionate का मतलब होता है sympathetic, असान से word है यह सब, चले, अगला है afflict, afflict का मतलब होता है सताना किसी को, annoy करना, तो यही देखो, afflict को अगर मैं relate करूँ conflict से, अगर आपने पढ़ा होगा, conflict, conflict का मतल करते हैं किसी से, तो मतलब कोई हमें सताता ही तो है, तब ही तो हम जगडा करते हैं, ना, कोई हमें अगर सताय ना, कोई परिसान ना करे, कोई annoy ना करे हमें, annoying का मतलब परिसान करना, तो हम क्यों उसके साथ जगडा करेंगे, तो afflict का मतलब होता है सताना, और annoy भी इसका क्या से रागे देखेंगे अगिला जो वह है एग्रेगेट एग्रेगेट का मतलब होता है कुल टोटल अब यहाँ पर देखो एग्रीगेट मार्क्स आपने देखा होगा आपके रिजल्ड के कुछ ऐसा लिखा नेक्सट है एईअ्चे टेटेटेड का मतनब होता है वैथित कर देना परेशान कर देना अपसेट कर देना तो देखो हम इसको ऐसे याद रखेंगे तीक है इसको बस इतना याद रहो तहई जी टे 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 तो एजी आपना दिन भर टे टे करते रहते हैं और मुझे परिसान करते रहते हैं देखो क्या है कि पत्नी जो है दिन भर टे टे कर रहे हैं तो पती क्या बोड़ा है कि आप तुम जो हो ना दिन भर टे टे करके ना मुझे अपसेट कर देती हो परिसान कर देती है एगनी तो अगनी में जलने से क्या होगा अनन्द आएगा ना तो अगनी में जलने से क्या आएगा आननद आएगा यानि की दर्द होगा तो यहां पर लिखा हुआ है एगनी तीक है तो याद रखेंगे एगनी का मतलब हो जाएगा पें अगला है एम का मतलब होता है purpose उद्धेश से बोलता है आपका क्या परपस है आप किस उद्धेस से आते हो आए हो हमारे पास तो आही यहां पर लिखा हुआ है एम यानि की परपस चलिए आगे देखेंगे फिर से वही वर्ड यहां पर आ गया है यानि कि डबल इसका पीडियाप बन गया है आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है आईल का मतलब होता है गलियारा पासेज तो देखो आईल को अगर मैं आई पढ़ लो थोड़ा दिर के लिए आ तो वह कैसे आई तो वह पासेज से आई यानि कि दरवाजे से आई तो बस याद हो जाएगा आपको चलिए आगे देखेंगे नहीं याद हो तो बस इतना याद रखना कि रिजल्ट आई और वह पास हो गई तो रिजल्ट आई और वह पास हो गई तो आईल का मतलब पहुत बहुत आसान था लता है जहां पाफ को बचन आप्यक को पांड कि पोफ़ और से संद old भेघल चुझाreg cheंड अग़ जिर उल्चिंग अग्ला है एंगली होता है ऋन्य संद रहना या या र्यादं है अब आपने देखा हुगा बच्छो को में यह बना का मतलब मैं खसका अ कि अदे चल्य पेलागना अधा को सुलेता ऑफ है भेट गाए भाकिनाय जो रहे करेंब किृढ़ी गहान कर तो मा इन अधाया अधाया है 겨ो मैं नियूजियु चुप यह दो भागना है तो यहां पर LA का मतलब क्या relief ठीक है relief से relief बना है जिसका मतलब होता है सांथ रहना या पिर सांथ करना दर्द कम करना चलिए आगे देखेंगे बागी यहां पर लिखा हुआ उसको पढ़ लेंगे जैसे यहां पर लिखा हुआ अले-अले शांत हो जाए बेटे इंजेक्सन लगने के बाद तो relief मिली जाएगा है अब कोई बिमार है बच्चा तो मा बोल देखेंगे इंजेक्सन लगा दोगी तो थोड़ा रहत मिल जाएग तो महां रिलीफ मिल जाएगा अलियोो सांत हो जाoss最後 half भी अलीज का मतलब होता है आरोप भी ठीड को ittज है Kingdom this age यह बड़ियों यह बने कि हैं अलियो एक भी मेरे उपर अलियेशन लगाएं ऍहले समक्राण का मतलब होता है चार्ज लगाए गया है आरोप लगाएif है वही हो गया है यहाँ पर अली और अलीक से ही allegations बनते तो आसान से वर्ड लिये छलिए आगे देखेंगे अगला वर्ड है एलिवीएट एलुएट का मतलब होता है कम करना अब कुछ इसका जो सिर्म से वह है मिटीगेट तो सबसे पहले हम मिटीगेक याद करेंगे की दोनों difficult हैं आप मिट्टी गेट भी और LV18 ठीक है तो इसलिए हम इसको पहले मिट्टी गट कुछ रखेंगे तो आपने देखा होगा पहले जो गाओं होते थे गाओं में क्या होते थे पहले घर मिट्यों के होते थे मिटी के होते थे, गेट भी होते थे समय लंगते दिए दिरे गहां जो हर दिरे मतलब होने लगा मिन मतलब हूं सबस्क्राइब थे पतकी विया अब यूचaat गाइब होलगहल भी양ी मतलब समय दिरे मनलगि सब्सक्राइब क्या अम्हीं गलत मपतलब ही तो u करते हैं लोग रोल लोहे के ग्रील लगवाते हैं तो वही है मतलब क्या होना कम होना और अलेविएट को हम याद रखेंगे वही अले बिटे से कि अले ठीक हो जाएगा ठीक है अले बिटे थोड़ा ठीक हो जाएगा यहां पर क्रीम लगा देती हूं तो यह ठीक हो जाएगा वहीं एले सेई क्या बनाया है जिसका मतलब होता है कम करना पीड़ा कम करना मिटिगेट करते ना कि याद हो जाएगा आपको President उल्मोन कम होता है यह दोनों कि यहीं ढांति देना आपका मतलब होता है परमिट देना अनुमति देना तो यह यह असांन एलू अरजुन थिए तो अलू आलु मिने रिंग पहने है बहुत ज़्यादा अठ्रf लग रही है यह फिर अलू और इस ऐखा चैसा सिनेल्टि जो जिसे अї। परफिल के अलू पर हूआ तो अलू पर के अलू त्राइक्टी सकर IU में औरे दोर याइन्हैं कि लेडी फिंगर का मतलब भिंडी तो बहुत लोगों भिंडी पसंद होती है और बहुत लोगों भिंडी नहीं पसंद होती है तो जब घर में भिंडी और आलू का भुझिया मनता था तो हम क्या करते थे आलू और भिंडी को अलग थलक कर देते थे यानि कि भिंडी को अलग करके रख देते थ और आलू के बुंजिय काम खा लेते थे तो, डे अट्याच कर देते थे यानि वह दोने अट्याच होकर के भूने तो गये थे लेकिन जब मेरी थाली को तो मैं किया आलू खा गया और भिंडी छोड़ दिया तो अलूफ का मतलब होता है डी अटाफ करना चली पिक्चर से आप देख पा रहे होंगे पिक्चर में भिंडी की हुझीया भी मैंने लगाई है बना करके खुद से उसके बाद है और मतलब होता है ट्रांस्फॉर्म कर देना यानि कि करेंगे अल्टरेशन उभना है जिसका मतलब होता है फेर बदल और Bueno्डिफिकेशन करना तो आपने देखा होगा बहुत सारी लो लोग क्या करते हैं स्थेफवे करेंगें वाक्टेंग जिल पाल, थौणं contributing कुछ मतलब होता है तरोल सेघ्राय का परोबकाति मैं अदिन होता है उल करना है ज org भी अ फिल पर जो रोड़ होता है जिल प्याजय का अध्य boy नव्हा, जिल का मतलब है तें ल कौने परोबकाति रोड़ को सब critique का अध्यण की नियुखिए चाहिज मैंने कि मानमों का help करने वाला परोपकारी और Misanthroped Misanthrope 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 का मतलब होता है hate करना मानमों से ठीक है तो miss root word hate करना का और feel love करना चलिए अब देखेंगे हम यहाप पर altruistic all लोग उस पर trust करते हैं all लोग altruist all लोग उस पर trust करते हैं क्योंकि वो क्या है परोपकारी वेक्ति है philanthropist वेक्ति है तभी तो लोग जो उस पर trust करते हैं वन्हा कॉन trust करता है आगे देखेंगे अगला है amalgam amalgam का मतलब होता है mixture अब इसको याज करवाने के जरूवत ही नहीं है amalgam आपने पढ़ा होगा science में amalgam का मतलब होता है धातूओं का मिश्रन यानि कि जो आपने देखा होगा दो धातूओं का ठोस मिश्रन जिसमें से एक धातू पा रहा यानि कि मरकरी होती है उसको दातों में ऐसा फील कर दिया जाता है आपने देखा होगा दात में जो है किडे लगने के बाद छेद हो जाती है तो उसको भरने के लिए ठीक है सिमेंट के तौर पे अमलगम डाला जाता है तो उसी को बोलता है मिक्षर वो मिक्षर होती है दो तिन धातुओ की यानि कि मैटल्स की उसके बड़ा होगा अमेंडमेंड mister के बारे में कि इस मेर में जो है सम्मिधान में यह चीझे जोड़ी गई यह टी आई घए तो यह मैंड़्य को मतलब क्या engagement या निकि मीठा का मतलब होग अगली अगला श् rocket का मतलब होता है इरो यह यह एक्षा मैं आपको याद होगा बिलकू कुछिस कर रहा हूं और अमोरस ठीक है तो अमोरस को हम याद रखेंगे ऐसे कि अमर और रस ठीक है अमर होने का रस तो पहले कि जो राजा महराजा होते थे उनकी बीस पत्निया चालिस पत्निया होती थी तो सब को जो है सब की देखबाल करनी होती थी तो समझ रहें आप तो क अगला जो बढ के सायव्य को क्या मतलब होता है में अगला टमक्वाइश मिह होता है कर देखेंगे अपने और बॉस्ट कर दिया किया जाता है तो amplifier का मतलब हो जाएगा magnify और boost करना चलिए आगे देखेंगा अगला है amusing amusing का मतलब होता है laughable यानि कि मनुरंजक तो देखो amusing से याद रखें amusement park जो amusement park होता है वहाँ पर लोग जा करके क्या रोते हैं क्या नहीं enjoy करते हैं अना laugh करते हैं यानि हसते हैं मज़ा लेते हैं amusement park में आप देख पा रहेंगे पिक्चर में तो amusing का मतलब हो जाएगा laughable यानि कि मनुरंजक चलिए आगे देखेंगे एंसेक्टर एंसेक्टर का मतलब होता है यानि कि पूर्वज तो आसान सा वर्ड है एंसेक्टर पूर्वज हमारे जैसे हमारे पूर्वज हैं सबके पूर्वज होते हैं तो एंसेक्टर का मतलब होता है गुस्सा डिस्प्लीजर तेको प्लीजर का मतलब होता है आनंद अब किसी को आनंद दोगे तो गुस्ता भाई यह गुस्सा हो जाएगा एंगर हो जाएगा इंगर का मतलब हो जाएगा डिस प्लेश को आगे हैं एंगरी फिर से एंगरी का इन रेज भी होता है अचहें यहां पर एतने आद आद करो जहां पर यह रेज वर्ड आ र-A-g-e इसका मतलब और आभे प्याद रखना है गुस्सा को मतलब होता है दूह, पीड़ा एक झाद है और याद किया था अपने देखा थाटा पहले भी नने सो ऑगनी किया था कि अगनी में अगर कोई वैक्ति डूबेगा तो उसको क्या होगा उसको खुसी होगी नहीं ना तो उसको पेन होगा उसको दर्द होगा उसको सौरो दुख होगा एक होगा है बोलता है ना मेरे मुझे हैडिक है यानि कि पेन में हूँ मैं मुझे बैक है यानि कि पीठ दर्द तो यहां पर एंग्विस का मतलब पीडा होना, सौरो होना, एक होना, एगनी होना, आप देख पारे होंगे पिक्चर में, और अगला जो वड़ हो है, एनाईलेट, देखो एनाईलेट का मतलब होता है, डिस्ट्रॉइ करते ना, तिक है, डिस्ट्रॉइ हो जाना, और पर देखा हो, आपने डिस्ट्रॉइ हो गालेट, नो जो करता है, गर भी गालेट, तो बसनाईलेट, तो एउना, घ्रक सफेंडत, और अटिक है, तो नहीं हिलाते,egeNow I still gave the house, डिस्ट्रय हो जाएगा तीक है वरना क्या हो जाएगा डिस्ट्रय हो जाएगा इसका गलत मिलिंग मत निकालना चलो आगे देखेंगे अगला जो है वह है अनॉय का मतलब होता है जुन्जला देना ओफेंड कर देना इरिटेट कर देना अब हमने याद किया था अनॉयंग परसन बोलता है ना कि वह बहुत ज़्यादा अनॉयंग परसन है मतलब क्या बिल्कु जुन्जला देने वाला है इरिटेटिंग है इरिटेट करत अगे देखेंगे अनोडाइन का मतलब होता है बिनाइन यानि की पीड़ा ना सक तो देखो अनोडाइन का याद करेंगे हम ऐसे कि इक कोई भी नहीं को आतुक की तैका कै Sakam भी हूँ अगर विक्ति का ले लेगा पीडा सक दवाई णिलेगा तो नोडाइन का मतलब हो जाएगा पीडा ना सक और बिनाइन को रहे हैं गुडसाइन रखेंगे तो बिल्कुल उसमें गुड साइन आ रहे हैं क्योंकि वो मरेगा नहीं नो विल्ड आए तो एनोडाइन का हो जाएगा बिनाइन और साइन भी विल्कुल सेम लग रहा है अगला व्ड है वो हमारा, वो है एनॉमलस अनॉमलस का मतलब होता है अजीब पिकुलियर विचेत्र देखो, हमने याद किया था peculiar को पिछले बार भी और anomalous को की unormal अगर वो वक्ती unormal यानि की normal नहीं है तो अजीब होगा, अगर कोई वक्ती normal नहीं है तो वक्ती कैसा होगा वो बिलकुल अजीब होगा, अच्छा peculiar को कैसे याद रखेंगे, peculiar को याद रखने का तरीका है, pic clear क्लियर का मितलब हो जाएग कि नॉर्मल नहीं आयए रॉर्स पर्डश्य को डान र허ंटिक सब्वन हो लुगत보 Втор crazies लूप हो डान गया anti gone याद रखो anti gone गोन का मदब चला गया और anti Cross Without opposite में विरोध में तो अगर कोई आपके anti में चला जाता है तो भाई वह आपका opponent हो गया तो antagonist का मतलब हो जाएगा opponent कि उसके बाद देखेंगे anthology anthology का मतलब होता है collection संग्र तो देखो आसान से वाड़ chaîne एंथोलोजी एंथोलोजी का मतलब होता है संग्रा अब इसके लिए जो है कोई निमोनिक नहीं है एंथोलोजी कलेक्शन एंथोलोजी कलेक्शन यानि कि संग्रा आसान से वर्ड है इसलिए इसमें इतना जोर्ड देने की जरूरत नहीं है बागे देखेंगे एंटी सिपेट क का मतलब होता है expect करना पुरवा नुमान लगाना हम किसी चीज को किसी बात का पुरवा नुमान लगा लेते हैं तो यहां पर लिखा हुआ है anticipate याद करेंगे देखो आंटी और पेट तो आंटी ने अपना पेट देखा और अनुमान लगा लिया कि वह प्रेगनेंट है और expect करने लगी क्या होने वाला है लड़की होगी ठीक है बतलब ऐसा समझे कोई आंटी है और आंटी ने अपना पेट देखा कि नॉर्मल नहीं है मत expect कर लिया उमीद कर लिया कि वह प्रेंगनेंट है और उमीद कर रहे थी कि लड़की होगी तो आंटी से पेट का मतलब क्या हो जाएगा expect करना तो आंटी सी पेट यानि कि आंटी ने अपना पेट देख करके expect किया तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा पिक्चर से आप कि आप अग्याइं पेटी यानि की एंटी पेटी का मतलब ही हो जाएगा In the यानि कि एंटी में चला गया पाच-पाथ का रास्ता तो अगर कोई अगले देखेंगे अगला है अगला है अपैथेटिक का मतलब होता है इंडिफ्रेंट यानि कि उदास किसी चीज को लेकर के उदास होना अनिक्षुक होना तो अपैथेटिक को याद रखेंगे देखो अपतिक या फिर इसको याद रखो आपत्ती, देखेंगे आप, आपत्ती, तो आपको किसी चीज में आपत्ती कब होती है, जब आप उसको पसंद नहीं करते हैं, तो वही यहाँ पे जब आपको उसमें अरूची होती है, तो आपतेटिक का मतलब हो जाएगा इंडिफरेंट, छिले, आगे देखेंगे अपैथी, फिर से यहाँ पे आगे, अपैथी का मतलब इंडिफरेंट, वही लिखा हो है, यहाँ पे सेम ट्रिक, कि आपको आपत्ती तब ही होती है, जब आप, आपको उसमें रूची नहीं होती, तो आपैथी का मतलब हो जाएगा इंडिफरेंट, आग इंडर जो है, टॉप से टॉप टैनी पे भी पेड़ के चड़ जाती है, तो आपक्स का मतलब हो जाएगा टॉप, यानि के बिल्कुल टॉप लेपल पे चड़ जाना, आगे देखेंगे अपॉलिंग, अपॉलिंग का मतलब होता है शॉकिंग, यानि कि भयावह एकदम, अ यहां गए आप पॉलिंग बूत पे, और आपने वहाँ पे जो भीड देखी न, आप बिल्कुल शॉक हो गए, कि इतनी भीड, इतनी गर्मियों में कैसे खड़ा रहूंगा यहां पे, तो आपॉलिंग का मतलब क्या हो जाएगा, शॉकिंग, तो इस तरह से आपको यह पॉल धेत तो बस ऐसा याद रखना कि आप पैरेंट, यानी कि आपके पैरेंट्स आपको clearly बोल देते हैं, ठीक है? आपके पैरेंट्स आपको clearly बोल देते हैं, कि पढ़ ले, वरना मेरे जैसा यजिए इधर उधर भटग ना पड़ेगा, तो apparently का मतलब हो जाएगा seemingly, यान आपीज मिल्स क्या याद रखना है आपको चाम याद रखना है यह भी आसान से वर्ड यह प्रतीत होता है वह है यहां पेपएर आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है हमारा वह है अपीज देखो अपीज का मतलब होता है सांध करना ठीक है यानि कि किसी को पेसीफाई करना अपीज करना सांध करना वही याँ पर दिया हुए अपीज यानि कि सांधी तो आपको बोलना है बस कि आप peace पसंद करते हो आप peace पसंद करते हो pacify, pacify यानि कि सांती तो appease का मतलब क्या हो जाएगा सांती next word हमारा हुआ है appease, appease का मतलब होता है pacify यानि कि sanctust करना किसी को, sand करना किसी को अब देखेंगे appease ऐसा लग रहा है आप peace ठीक है पीस का मदब सांती, सांती वाले पीस की बात कर रहा हूं है, तो आप पीस पसंद करते हैं, और यहां पर भी क्या लिखा हुआ है, पेसिफाइड, पीस फाइड, तो पेसिफाइड एन पीस, पेसिफाइड एन पीस, तो आप पीस पसंद करते हैं, पेसिफाइड सांती पसंद करते हैं, पीस पसंद करते हैं, तो अब पीस का क्या हो जाएगा, पैसिफफाइड, अब अगला देखेंगे, application दिया हुआ है, application का मतलब होता है, इस्तमाल करना, implement करना किसी चीज को, तो आपने देखा होगा implement करना अब जो फोन में applications होते हैं उसका हम क्या करते हैं उसका हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम implement करते हैं तो इसका जो राइट सिनुम से application का वो है implementation चलिए अब देखेंगे अगला जो word है वो है appraise appraise का मतलब होता है जज करना यानि कि आकना किसी चीज का आकलन करना जज करना उसको हम बूलते हैं अब प्रेज अब आप इसको पढ़ेंगे थोड़ी देख लिए आप प्राइज आप प्राइज तो अब क्या करेंगे आप कि जैसे आप कहीं पर मॉल में या शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में कुछ खरीदने गए और आपने कोई सर्ट पसंद किया तो आप उसका क्या देखते होगे प्राइज स्टैक देखते होगे और उसके बाद जज कर आपके पॉकेट फ्रेंडली है या नहीं है उसकी बाद तो आप खरीदते होगे तो आप पहले क्या करते हैं प्राइज को जज करते हैं या ना कि सई है मेरे लिए या नहीं तो अब प्रेज का मतलब हो जाएगा जज करना ठीक है चलिए अब देखेंगे आगे अगला है ए अब यहां पे अपर अप्रेण को अगर मैं थोड़ी दिर कि लिए अप और हैंड पढ़ मुल्च करते प्रेंड करते हैं तो असके बाद देखेंगे arbitrary arbitrary का मतलब होता है random यानि कि मनमाना अब अगर मैं इसको पढ़ हूँ अरे भाई तेरी अरे भाई तेरी मनमानी अब नहीं चलने वाली है अब हम तेरी बात नहीं मानेंगे तो अरे भाई अब तेरी मनमानी नहीं चलीगी तो random कुछ भी कर देता है कभी भी कर देता है को randomly कुछ भी बोल देता है कहीं पर भी बोल देता है तो arbitrary का मतलब हो जाएगा random उसके बाद देखेंगे उसके बाद है arduous arduous का मतलब होता है difficult और astrainuous यानि कि cutting तो देखो arduous पहले difficult तो आपको पता होगा और astrainuous अगर आपको नहीं पता तो ये strength से word बनाए astrainth यानि जिस काम में आपको strength लगे आपकी सक्ती लगे उसको हम कहते हैं astrainuous अब arduous को अगर मैं थोड़े ज़र के लिए पढ़नो hard to us जैसे देखो अब ये महिला क्या कर रहे है इस चटान को उपर खिजे तो इसके लिए क्या है hard है ये काम तो hard to us इसके लिए नहीं हम सभी के लिए hard है तो arduous hard to us या फिर hard to do us यानि कि हमारे लिए करने के लिए कठिन है तो difficult है astrainuous है उसके बाद है aroma aroma का मतलब होता है scent अब देखो यहाँ पर अगर मैं इसको पढ़ू कि उसका rome rome जो है scent से सुगंदित है तो अब देखो क्या है किसी ने scent मार लिया body में या perfume मार लिया deodorant मार लिया तो उसका rome rome body का क्या होने लगता है सुगंद देने लगता है तो हम बोलेंगे कि उसका rome rome scent के वज़े से सुगंदित हो रहा है तो aroma यानि कि scent आप picture में देख पा रहे होंगे कि पूरे कमरे में जो है aroma बिखर रही है उसके बाद है artful artful का मतलब होता है cunning, crafty यानि कि जो बहुत ज़दा धूर्थ होता है चालाक होता है उसको हम बोलते हैं artful हम बोलते हैं ना उसको कई तरह के arts आता है मतलब क्या है कई तरह की विद्याएं आती है कई तरह की चालाकियां आती है तो cunning, cunning जो है आप आगे पढ़ेंगे C alphabet में a cunning fox से याद रखना है जैसे देखो cunning को याद करने का तरह का जैसे आपने एक कहानी सुनी होगी पंज तंत्रवाली के एक लोमड़ी और एक कववा के कववा जो है कहीं से रोटी का टुकड़ा लेकर के आता है और पेड के डाली पर बैढ़ जाता है लोमड़ी कहीं से आती है उसके मुँ में पानी आता है रोटी के टुकड़े को देख करके फिर वो दिमाग लगाती है और कववे को बोलती है कि तुम बहुत अच्छा गाना गाते हो एक गाना सुनाओ अब कववा खुस हो जाता है कि हाँ मेरी आवाज बहुत अच्छी है मैं गाना सुनाता हूँ जैसे हैं कहुआ मुँ खोलता है रोटी गिर जाती है और लोमड़ी जो है उसको ले करके भाग जाती है तो अक कनिंग फॉक्स जो हुआ यानि कि अक कनिंग फॉक्स स्टोरी कहने का मतलब यह है कि हो आठफुल होती है धूरत होती है चलाक होती है उसके बाद देखेंगे आगए कृप्टी आपने देख लिया अब हम आगे देखेंगे ऐस्क्रिप्शन एस्क्रिप्शन का मतलब होता है अट्रिब्ी вопрос यानि कि, आर ओपन लगाना तो देखो, इसको दोनों का एक ही साथ पढ़ना हैं आपको Ascription Attribution इक है? Ascription Attribution Ascription Attribution तो आपको याद हो जाएगा जिसका मतलब होता है आर ओपन लगाना उसके बाद देखेंगे Assemble Assemble का मतलब होता है, इकत्रित Am равas मस का मतलब आपने देखा होगा ना मास मॉबिलिटी यानि कि बिल्कुल भीड जमा हो गई मास बहुत जादा है मांट में तो एसेंबल का मतलब हो गया है एकत्रित होना उसके बाद देखेंगे हमारा एसरसन का मतलब होता है डिकलेशन तो यह भी आसान से वड़ है एसरसन और और रिजन वाले आपने कोस्चन बनाया होंगे 9-10 में 10 वाले पेपर में आते हैं ऐसे कोस्चन एसरसन और रिजन से ठीक है यानि कि डिकलेश्चन करना दावा करना उसके बाद असर्टिव असर्टिव भी सेम है असर्टिव का मतलब होता है डोमिनियरिंग यानि कि सेंटेंस आपने संटेंस बनाए होंगे असर्टि सेंटेंस न हेटीव सेंटेंस इंटेफ इंपरिटी usted सेंटेंस तो उसी में एक सेंटेंस आता है जिसका मतलब उसाया क्थन तो यह है डोमिनियरिंग कर दिदिके एसेस मानलो कि आप कही पर फिल्ड में गए और वहां पे बहुत सारे गद्या जो घास चर रहें तो क्या हुआ कि आपको किसने डियूटी दे भाई गिनो कितने गधें आप पड़े हुए हैं यानि कि चर रहे हैं इस फिल्ड में तो आप बोलो कि 1S 2S 3S 4S यानि कि आप वहां पर काउंटिंग कर रहे हो गधों की तो SS, यानि कि SS का मतलब होता है क्या करना, मेजर करना, ठीक है मापना, चलिए, आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है हमारा वो है Astonis, Astonis का मतलब होता है सप्राइज रह जाना, चकित रह जाना, इसको भी हम याद करेंगे आसानी से, बहुत आसान सा वर्ड है, जैसे Astonis को सब लोग सप्राइज हो गया है, ठीक है, उसने ऐसा Astonis का मतलब हो जाएगा, सप्राइज हो जाना, आगे देखेंगे, अगला जो वर्ड है Astonisment, इसी को कर दिया गया, Astonisment, ठीक है Astonis से, तो ये भी सेम ट्रेक से याद रखेंगे, कि उसने ऐसा Astonis का किया, कि सब लोग बिल्कुल वंडर, यानि कि सप्राइज हो गया, आश्चर ये करने लगे, Astonisment, चलिए, आगे देखेंगे, अगला है Astonis, Astonis का मतलब होता है Shrood, Shrood मिंस क्या चतुर, जो चलाक हो, आप इसको बोल सकते हो, कि जो बहुत ज़ादा बुद्धिमान हो, उसको भी हमें Astonis क कहते हैं, अब दोनों जो हैं आपके लिए जो है, अगर जिनको नहीं याद हो, दोनों के लिएγοा, दोनों वड्ड जो है, वो नय नहीं होаты जिनको नहीं याद होगे, तो दोनों को मियात करेंगे, सबसे पहले दिखेंगे, कि As a Tutor, अगर मैं इसको थोड़ा ऐसा क्ड़ू तूरस्ते मेरे हैं तो आपको क्या होना पड़ेगा आपको बुद्धिमान, चलाध, चतुर होना कड़ेगा पड़ेगा अच्छाम कुछ दौने पड़ेगा टीक है स्री ते टीचर है और बहुत ज्याद़ क्या है वह चतुर है टो स्री डव्यूट którzy टिक्स डिशुट और ते याद हो जाएगा आपको आपनी इतन लेया ना picture में आपके से इस्री डडाबरेट का मतलब हो जाएगा स्रूड आगे एंगला है एट्रो सिटी एट्रो सिटी का मतलब होता है वाइलेंस बार्बैरिटी यानि की बहुत जदा वाइलेंस होना ठीक है अब इसको देखिएगा आप की एट्रो सिटी को याद करने का तरीका अगर आप इसको पढ़ेंगे मैट्रो सिटी एट्रो सिटी और मैट्रो सिटी तो सब सबसे ज्यादा है और बर आपको पता है बहुत जदा बर हैं यानिकी क्या है तो है इंड याद रखेंगे से याद रखेंगे इसको पिक्चर में देख पा यहां पर violence हो रही है उसके बाद अटेन का मतलब होता है प्राप्ट करना अचीव करना तो देखो आसान सा वर्ड है अटेन करना अब इसके लिए कोई निमानिक नहीं है अटेन उसने अटेन किया क्या अचीव किया कुछ अटेन करना चले और नहीं आदो तो पिछली बार जो मैंने याद करवाया था आपको की अटेन यानि की और टेन रुपीज नोट एक टेन रुपीज के नोट में नाइनटीज में नाइनटीज के टाइम में सब कुछ अचीव हो जाता था लोग दस रुपह ले करके जाते थे बाजा और सब कुछ ले कर किया जाते थे साग सब्जी जो भी लाना होता था तो एटेन मंट्स अचीव करना नेक्स्ट एट्रिप्यूट अठ्रिप्यूट कि क्वालिटी अब देखेंगे अड्रिप्यूट एट्रिपुशं एट्रिब्यूट गुन होता है इसका मतलब और किसरी भी आज़ ने आप उसका चरित्र उसका गुन और क्वाल्टी आपको पता होगा क्वाल्टी का दिध्न योगेता योगेश। अब एक्टिरिब्यूट को याद करना सीखें कैसे याद करेंगी तो अगर मैं अगला अगस्ट बहुत इंपॉर्टन वर्ड है अगस्ट का मतलब होता है मजेस्टिक डिगनिफाइड और इसको बोलते हैं गरिमा पूर्ण भव्वे पूर्ण बहुत जादा भव्वे होना वह यहां पर लिखा हुआ है अगस्ट अभ देखो अगस्ट जो है मजेस्टि कैस कैसे हुआ डिगनिफाइड कैसे हुआ डिगनिटी कैसे हुआ तो अगस्त के दिन ही जो है हमें आजादी मिली थी जिसे हम 15 अगस्त के रूप में मनाते हैं उसी को हम बोलते हैं अगस्त ठीक है तो अगस्त जो है हमारे लिए बहुत जादा डिगनिटी वाला डिगनिफाइड यानि कि गरिमा पुर्ण दिन है मारे लिए, maje ηस्टिक वाला दिन है हमारे लिए क्यूंक इसे दिन हमें क्या मिला आजा दिया है 15 अगस्त को तो अगस्त याद हो जाएगा बापको उसके बाद देखेंगे औरा, औरा का मतलब होता है हालो, यानि कि प्रभा मंधल और इसका श्यृमंद दिया हुआ है हालू जो ठीक है आप देख पारेंगे पिक्चर में ये और रहा है तो आप इसको ऐसे याद करेंगे आ यह तो अबस इतना याद रखो हलो और बता उ है हम बोलता है न पडिया न हो और बताऊ सब थीक ठाक सब बडिया आ है तो बस ऐसे हाद के लो हलो और बताओ टीक है हलो और बताओ इस तरह से याद हो जाएगा असान सा है चले आगे देखेंगे अगला है असान सब्सक्राइब अस्पीसियस जिसका मतलब होता है सुब। टीक है इसके लिए जो कोई निमोणिक नहीं है क्योंकि बहुत असान सवड़ है। जो हमारे लिए सुब। हो फैवरेबल हो इसको हम कहते है। आगे देखेंगे। और और इसको हम बोलते है सक्त। तो देखो औस्टियर को आप पढ़ेंगा औस्ट्रेलिया औस्टियर औस्ट्रेलिया और औस्ट्रेलिया के टीम बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट है आवस्ट्रेलिया के टीम जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट फिल्डिंग करती है तो बस इतना याद रखना है आगे है की उनक्राटिक का मतलब होता है डिक्टोरियल यानि कि निरंगonce बोलता या बहुत जब जब आ्थ सासन है वहाँ पर प्रजा तंत्र नहीं है वहाँ पर डिक्टी सीषूसास हे तो वही ऑुटोरियल इसको इसको उमिशाईंगे आगे देखेंगे Average का मतलब होता है Greed यानि की लालची आप यहां पे फोकस करेंगे Average को याद करने के लिए एक वारिस किसी के पास एक भी वारिस नहीं है कोई बीटा नहीं है, कोई बेटी नहीं है कोई संतान नहीं तो वो क्या करेगी बिचारी, वो दूसरे के बच्चों को greedy नजरों से देखेगी, मतलब होता है कि ममता वाले नजरों से देखना, ललचाई नजरों से देखना, तो average का मतलब क्या होता है, लालची greedy, ठीक है, greed तो एक वारिस बस इतना याद रखना है कि एक वारिस, greed ठीक है, एक वारिस, greed अगला है avenge, avenge का मतलब होता है punish, यानि कि बदला लेना तो देखो, avenge ऐसा लगरा, revenge लिखा हुआ है माल लो, avenge और revenge दोनों सेम है, avenge, यानि कि बदला लेना और revenge, बदला लेना यानि कि punish करना, बदले में लोग क्या करते है पनिशी तो करते हैं ना दूसरे को अगला वड़ है अवर्जन का मतलब देखो होता है डिजलाइक करना ना पसंद करना और हमेज़ा मैंने आपको इसको याद करवाया है चाइनीज फोन के वर्जन से टीक है कि चाइनीज phone के वर्जन से मुझे क्या है hate dislike है मैं बिलकुल पसंदों करता chinese phone का वर्जन तो chinese phone के वर्जन यानि कि चाइनीज वर्जन से मुझे बिलकुल क्या है hate yah dislike है मैं उसे पसंदद नहीं करता तो aversion का मतलब हो जाएगा dislike करना आगे देखेंगे अवर्ट का मतलब होता है बचा लेना प्रिवेंट करना अब देखेंगे अवर्ट को याद करने के लिए कि अवर्ट एक व्रत यानि कि जब कोई व्यक्ति जब कोई एक व्रत करता है तो फूड को क्या करता है प्रिवेंट करता है अवाइड करता है इसका अवाइड भी होग तो prevent कर रहा है avoid कर रहा है तो avoid का मतलब हो जाएगा prevent आगे देखेंगे अगला जो word है वो है हमारा और और का मतलब होता है स्रद्धा admiration तारीफ करना तो हम बोलते हैं न ऑसम अगर मैं इसमें साथ में जोड़ दूँ ओसम ऊसम तो यह क्या हो जाएत अधिमायर करना हम देतां न तारीफ में हलाकि आपको पता हो गया admire करना तारीफ करना कि हम बोल देते हैं और शाट तो वह है यह आप लाजव का मतलब हो जाय ऐक तोmeye करना Producer अगला है औरी देखो अराई का मतलब होता है हमारा अराई अराई लिखा हुआ है तो अराई का मिनिंग हो जाता है हमारा क्रुक्ड क्रुड का मतलब होता है तेड़ा और अराई का मतलब भी होता है तेड़ा अब दोनों वर्ड जो हैं आपके लिए अगर नए नए हैं तो आ तो वही आराई टीकिन अराई बहुत जादा किया हुती है तरी थेड़ी हो जाती है इक तो यह uh को कैसे याद रखेंगो क्रुक को याद रखो कॉक्षा को मुर्गे से तो मुरूगे की गर्दन आपने देखी होगी ऐसे रहती है तेड़ी हो अनहीं इसी को बोलता है हम crooked यानि कि टेढ़ा तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा चले आगे देखेंगे बैफल बैफल का मतलब होता है चक्रा देना पजल कर देना कंफ्यूज कर देना बैफलिंग कर देना याद करेंगे हम बफैलो से बफैलो अगर आप गाउं से संबंद बाड़के भाग जाती है ठीक है और यहां पर क्या हो जाएगा पजल यानि की घंफ्यूज हो जाना बैफलिंग हो जाना चले आगे देखेंगे अगला है बैफल्मेंट का confusion दियो हो है same trick इसमें भी यूज करेंगे आप फैलो का पिक्चर यहां पर देख सकते हैं चले अगला है बैन बैन का मतलब होता है निसेद प्रोहिबिट और बैन और यहां पर क्या है प्रोहिबिट है जिसका मतलब होता है निसेद मना होना किसी काम को करने के लिए कि आप यह आप यह चीज नहीं कर सकते यह चीज यहां पर बैन है जैसे कहीं कहीं पर आपने देखा होगा लिखा हो रहता है smoking is prohibited यानि कि यहां पर धूमर पान क्या है निसेद है और इस तरह का साइन दिया हो रहता है और बीच में सिगरेट रहता उसके ओपर जो है इस तरह से यह वा बनौल को इसा पढ़ी है बनौल बनाना अल तो बनाना जो है वह कॉमन है और आपको ओल जगह पे मिल रागला और ये का मतलब हो जाएगे ऊजले आगे देखिए अगले बैंग बैंक का मतलब होता है जो कहता हुए और इस motion by कर करने का तरीका असान हो जाएगा अगर आपने movie दीव कि bang bang तो bang-bang में रित्inating रोषन क्या करते हैं? तो bang-bang में जो रित्तिक रोषन है वो विलन्स को मारते हैं, bang-bang करते हैं, बीट करते हैं, पीटते हैं तो bang का मतलब bang bang छोल Charolice आगे देखेंगे manish, banish, banish बना है आपने प्ड़ा ओगा जैसे एक्जाम में किसे एक्सपेल्ड कर दिया आता तो निर्वाशित कर देना आगे देखेंगे बैनर, बैनर का मतलब होता है पताका, पोस्टर, अब ये भी याद करना आसान हो जाएगा आपके लिए बैनर, पोस्टर, ना आसान ता वर्ड है बैनर और पोस्टर, चलिए आगे देखेंगे बार्गेन करना, ये भी आसान ता वर्ड है बार्गेनिंग कर तो आप बोलते हो कि बहुत बढ़िया डील पकड़ा गया है ना तो वही है यहाप पर बारगें बारगें का मतलब क्या हो जाएगा डील अगला वर्ड है बेश फुल देखो बेश फुल का मतलब होता है शाय सरमीला संकोची और इसको याद करना आसान कैसे है तो देखो आप बस इतना याद रखो कि आप सभी डांस कर रहे और डीजे पर स्टेज पर और आप में से किसी ने कहा कि रहे बेस जो है ना बलकुल फु बढ़ा दे यानि मुझे डांस करना है बिल्कुल मत सर्मा बेश क्या करते फुल बढ़ा दे फुल साउंड करते बिल्कुल मत शर्मा तो बेस फुल बढ़ा दे बिल्कुल मत सर्मा और शाय तो आपको पता होगा शाय का मतलब सरमीला होता है चले अब आगे देखेंगे आप परिचित होंगे तो बैटर का मतलब होता है जैसे हम कोई डो बनाते हैं जैसे हमें मानलों की छोले बटूरे बनाना है तो उसका हमें क्या बैटर बनाना पड़ता है पहले से तयार करना पड़ता है तो उसको पीट पीट करके तयार करते हैं गूद गूद के तयार करते ह बोलते हैं battle यानि कि पीटना आगे देखेंगा अगला है battle बैटल का मतलब होता है युद्ध याने की combat याद करना इसको भी आसान है battle आपको पहले से याद होगा और combat याद करने है सिर्फ तो combat को याद करने के आपको बोलना है come in battle come in battleground आओ युद्ध के मैदान में आओ combat, come in battle come in battle ground यानि कि युद्ध के मैदान में आओ तो combat, यानि कि combat का मतलब हो जाएगा battle, अगला है bacon, bacon का मतलब होता है bacon, bacon का मतलब होता है call करना या पर इसारे से बुलाना उसी को बोलते है bacon याद करना आसान है कैसे तो देखेंगे कि अब एक कौन का मतलब क्या हो जाएगा call, bacon, call अबे कौन काल कर रहा है तो इसारे से बुलाना बस आप इतना याद रुखो कि अबे कौन काल कर रहा है अगला है बिगाईल बिगाईल का मतलब होता deceive, धोका देना, मुह लेना, ठगना याद करेंगे deceive आपको याद होगा deceive, धोका देना बिगाईल को कैसे हाथ करेंगे देखिए, be girl बिगाईल को थोड़े दिर के लिए पढ़िए, be girl तो be girl आज का टिक टॉक का जब जमाना था यानि कि टिक टॉक का टाइम था तो आपने देखा होगा इस तरह के बहुत सारे जो है लोग मिल जाते थे जो गरल बन करके जो है क्या करते थे जो लड़के होते थे और गरल बन जाते थे अभी भी आपने देखा होगा Instagram पर या पर Facebook पर जो है लड़के जो है लड़किया बन के जो है क्या करते है चैट करते हैं, लोग से बात करते हैं, तो यह बिगर्ल बन के, वो सब को क्या करता है, डिसीव करता है, आपने देखा होगा न, बहुत अरे एंजल प्रिया नाम के फेक आइडि से, लोग जो है एक दुसरे से बात करते हैं, चलि आगए देखेंगे, अगला है behavior, behavior का मतलब हो अगला है बिहूव, बिहूव का मतलब होता है नैसेसरी, योग्य, अगला है बिहूव को थोड़े दिर के लिए आप पढ़ेंगे बहु ठीक है बहु तो हर गर में एक योग्य बहु होना बहुत नैसेसरी है आज के टाइम में हर घर में एक योग ये बहू होना बहुत नेसेसरी है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा आगे देखेंगे बिलीफ बिलीफ का मतलब होता है फेथ भरोसा तो आसान से वाड़ है बिलीफ इसा आसान है फेथ अना बोलता है ना कि मुझे तुम पर फेथ है ये बिलीफ है आगे देखेंगे बिलीफ बेलीफ का मतलब होता है होस्टाइल एंटार इंटार को याद करें ना कि zodro हमाएं और हो बिली दो बिली क्या है बाद बाद पे लड़ा जाती है देखा वापनेदे याप मारना शुरू करती है तो बिश पचीस थपड़ एक ही बार मारते हैं, तो बिल्ली बहुत लड़ाकों पर जाती होती है, और होस्टाइल को हम याद करेंगे कि होस्ट तिल्ली में, ठीक है, होस्ट जो है, तुम्हारे होस्ट तिल्ली की तरह उड़ा दूगा, यह कौन बोलते हैं, हमारे जो दुस्मन ह लडाकू जो होते हैं वही तो बोलता है न होस्टाइल होस में आजा वरना तिल्ली की तरब उड़ा दूँगा तो वही यहां पर बेलिजरेंट का मतलब क्या हो जाएगा होस्टाइल अगला है बेनिफिसियरी असान सा वर्ड है बेनिफिसियरी का मतलब लाभार्थी होता है रिसिपेंट होता है रिसीव करने वाला होता है यानि जिसको लाभ मिलता है उसको हम बोलता है बेनिफिसियरी उसके बाद देखेंगे अगला है बेनिवालेंस बेनिवालेंस का मतलब ह होता है kindness भलाई करना और यहां पर देखेंगे रूट वर्ट से याद रखेंगे आप इसको बैनी बी-ई-एन-ई का मतलब होता है भलाई करना ठीक है बीनी और नहीं याद हो तो बस आप इतना याद रखें कि कि किसी के बेटी का नाम बीनी है और बहुत ज़्यदा काइंड ह बीनी है बिनी देखें एक तरह आप इसको याद रख लेंगे आगे बीरेफ्ट बीरेफ्ट का मतलब होता है कि टिप्राइव होना वंचित होना अब देखो किसी चीज़ से वंचित कर दिया गया आप को यानि कि आपके पास कुछ भी नहीं धनदौलत कुछ भी नहीं तो तो अगर आप पढ़ ले बेर फूट बेर का मतलब आपको पता होगा खाली ठीक है नंगे पाऊं बेर फूट तो बेर फूट वो क्यों घूम रहा है क्योंकि वह बिल्कुल सब चीज से क्या हो गया वंचित हो गया है डिप्राइव हो गया है यानि उसके पस कुछ भी नहीं ह विREE उसके पास तो बिरेस्ट का मतलब हो जाएगा डिप्रआइव और वन्चित होता है क्योंकि आजामता वट है चलिए आगे है बसील पेस्टीयाई है सब्रूटिस तो देख क्या है इसको याद करना आप ऐसे याद रखेंगे मेरी बेस्टी ब्यान रचाई मेरी बस्ति बुराई कर देते हैं अपने दोस्तों की तो यह बोलेंगे मेरी बेस्टी क्या है बहुत ज़्यादा क्या है बुरी है यानि कि ब्रोटिस है तो बैस्टियल ब्रोटिस अगला वर्ट है हमारा बिविल्डर्मेंट देखो बिविल्डर्मेंट का मतलब होता है कन्फ्यूजन घबराहट ठीक है अब बिविल्डर्मेंट को आप पढ़ेंगे ऐसे कि जैसे बी विल्डर बॉडी बिल्डर बी विल्डर मैं बॉडी बिल्डर मैं तो जो बॉडी बिल सब्सक्राइब का मतलब हो जाएगा चलिए आगे देखेंगे बिविच का मतलब होता है मोहित करना क्याप्टिवेट कर लेना यह देखेंगे कि विच जादू जादू कर लेति हैं तो वो क्या कर लेती है बच्रो को याद हो जाएगा बिविच का मतलब हो है न écritBERT का मतलब का मतलब होताए थे हैं भूक लबर पुस्तक प्रेमी यह भी याद करना है आपके लि yol का मतलब होता है किसी चीज से लगाओ ऐए है ऑं इव का और फाइल का मतलब फाइल जो मैंने भी कुछ दिर पहले आपको बताया था ना फाइल फाइल जैसे अभी मैंने आपको फिलन्थ्रोपिस्ट पढ़ाया था सॉरी कि मानवों से लगाओ तो यहां पे फाइल जो लिखा हुआ है फाइल फाइल जिसका मतलब होता है लगाओ और बिबलियो का मतलब होता है बुक तो जिसको बुक से बहुत जदा लगाओ हो उसको हम क्या कहेंगे बिबलियो फाइल कहेंगे और यहां पे बुक लवर कैसे करेंगे देखो बाई का मतलब होता है दो तीक है और क्याट का मतलब काटना कट करना तो दो भागों में कट कर देना तो देखो यहां पर एक रास्ता जो है दो भागों में डिवाइड हो गया तो बैफर कटेट का मतलब हो जाएगा डिवाइड इन्टू आगे उनाइट करना अब देखेंगे आप यहां पर बुक बाइंडिंग से बुक बाइंडिंग क्यों की जाती है ताकि पेज यूनाइटेड रहे एक जगहां पर जहमा रहें यानि कि कलेक्ट रहे एक जगहा पर बिल्कुल बाइंट रहें तो बाइंड का मतलब क्या हो जाएगा आगे देखेंगे ब्लैबर ब्लैबर का मतलब होता है गपी यानि कि जो गप करता है नॉंसेंस बाते करता है तो उसको हम करते हैं ब्लैबर तो देखो याद करना आसान है आप बस इसको बला बला याद रखेंगे वो दिन बर जो है बला बला और बर बर करते रहती है वो दिन एक मतलब होता है। दियात कि गप्तर को से दिया एक में कि मीया of an eye 他न bald yana blink of an eye का मतलब होता है पलक जपकते ही गायब हो जाना blink of an eye तो उसी तरह से blink का मतलब क्या होता है जल मिलान mismos हमारी आखें Yeah और आपने flickering of stars पढ़ा होगा तारों का ज्हिल मिलान तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा अगला है blister blister का मतलब होता है wound bubble जखम बोल सकते हो आप इसको तो blister को याद करेंगे आप ऐसे कि blister पर पड़े पड़े lockdown में दो तरीके समय इसको याद करवाऊंगो आपको lockdown में blister पर पड़े पड़े मेरे पूरे body पे wound हो गया चाला पड़े गया और bubble हो गया इसको blast हो गया bomb blast और इसके body पे चाले पड़े पड़े गए तो bubble हो गया तो इस तरह से याद हो जाएगा आपको next is bloom bloom आसान सा वड़े bloom का मतलब होता है fool का खिलना flower का खिलना तो यह यहाँ पर लिखा हुए एक side में bloom और दूसरे side में flower तो यह आसान सा वड़े bloom का मतलब fool का खिलना अगला है blender blender का मतलब होता है बड़ी भोल यानि कि बड़ी गलती mistake याद करना इसको आसान है कैसे याद करेंगे आप तो देखो blender पी करके उसने गलती कर दी अना दारू पीने के बाद लोग गलती कर देते हैं तो ही है blender पीने के बाद उसने जो है क्या कर दी गलती कर दी mistake कर दी तो blender का मतलब हो जाएगा mistake आगे देखेंगे board board का मतलब होता है food यानि कि भोजन अब देखो board का मतलब आपने पढ़ा है तो वो अपने board लगाए वो होते है food का अलाकि food जो है इतने रुपे किलो मिल रहा है food जो है उतने रुपे किलो मिल रहा है तो यहाँ पे हो जाएगा board का मतलब food आगे देखेंगे अगला जो word है वो है boast देखो boast बहुत आसान सा word है boast का मतलब होता है हवा पानी देना और बोलते हैं न कि तो जो है बिल्कुल क्या कर रहा है fake रहा है boast कर रहा है यानि कि pride यानि कि क्या हो जाएगा हमारा जूटा गर्व boast करना तो यह आप और नहीं याद हो तो आप ऐसे याद करेंगे कि मेरा boss यानि कि जूटा होआपानि दे रहता है pride करते रहता जूटा government करते रहता है fake थे रहता है तो यह बूस्तिंग हमद बेक ना अगला है business bogus का मतलब होता है जाली fake याद कैसे करेंगे देखो पुलिस वाले पुलिस वाले को पुलिस वाले नहीं कहा कि हमें जो है एक bag अस का मतलब हमें हमें एक bag full fake note मिला है यानी कि एक bag full पूरा भरा हुआ bag जो है जाली note का मिला है तो वही bogus का मतलब हो जाएगा fake knuckle ठीक है चलि है आगे देखेंगे अगला है boldness boldness का मतलब होता है bravery यानी कि निर्भिकता तो ठीक है न, bold, bold का मतलब पता होगा, bold, saasi, वो बहुत ज़्यदा bold है, saasi है, बहुत ज़्यदा brave है, तो आसानता word होगे, brave का मतलब बहादू, निर्भिक, अगला है बोस्टर, बोस्टर का मतलब होता stern, सहारा oh hell yeah सहारा देना मजबूती देना और बोल्ट पल्ट और यहां पर बोल्ट तो आपनłe देखा होगा जवसर्ड़ होती है लोहे वाली उसमें बहुत सचा नटवूल्ट लगे होते हैं क्यों लगे होते हैं ताकि वो सटर को शहारा दे सके तो बोस्टर का मतलब भी हो जाएगा शहारा और चन का मतलब भी हो जाएगा सहारा मजबूती परदान करना है फिर सहारा बोनस आज आज आफिस में क्या मिलने वाला ने वाले ऑनलस और अगे capacity मेख criticizing का मतलब होता हैं यान तो born homely वह जो पैदा हुआ है जन से बिल्कुल friendly पैदा हुआ है तो born homely का मतलब हो जाए companionship यानि की साथ देने वाला companion देने वाला चुलिए आगे बढ़ते हैं अगला वर्ट जो है ब्रेस बी आरेसीई ब्रेस का मतलब क्या होता है तयार करना 45 करना मजबूत करना करना तो यहां पर ब्रेस है तो आपने टीथ ब्रेस का नाम सुना होगा या पर आपने क्यों करते हैं वह ब्रेस तो पहले कि राजर महराजा क्या करते हैं तो बहुत जदा मजबूत बनाते थे ताकि बाहरी आक्रमन कारी जो है आक्रमन ना कर पाएं तो brace का मतलब यात हो जाएगा आपको 45 करना मजबूत करना अगला है ब्रेट ब्रेट का मतलब होता है बिगड़ायल बच्चा यानि कि a spoiled child अब देखेंगे आपे ब्रेट को अगर मैं थोड़े देर के लिए पढ़ लो ब्रात तो ब्रात में जो spoiled child होते हैं यानि कि जो बिगड़ेल बच्चे होते हैं वो बहुत ज़दा उत्पात मचाते हैं अना कि ब्रात में ब्रात भी आरेटी ब्रात ब्रात में spoil child जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा उत्पात मचाते हैं बस याद हो जाएगा आपके इस तरह से उसके बाद है हमारा breach breach का मतलब होता है उलंगन करना कानून का या फर रिस्तों में दरार होना violation होना तो देखो ऐसे याद रखेंगे कि उसने सरकारी संपति को बेच कर ब्रेच कर ब्रेच कर ब्रेच कर ब्रेच कर उसने संपति को बेच करके violation किया है यानि कि उलंगन किया है तो ब्रेच याद हो जाएगा आपको उसके बाद देखेंगे अगला जो वर्ड है हमारा वो है breakthrough, breakthrough का मतलब होता है discovery, खोज करना, याद करना बहुत आसान कैसे है तो देखेंगे कि उसने through का मतलब क्या होता है, through का मतलब दुआरा और break का मतलब तोड़ना तो archaeologist ने अपने हथोड़े के through दिवार तोड़ करके एक बहुत बड़ी खोज कर दी क्योंकि दिवार के पुछे बहुत बड़ा जो था एक पुराना सहर बसा हुआ था और archaeologist ने तोड़ दिया अपने हथोड़ी के through और खोज कर दी, discovery कर दी तो break through का मतलब हो जाएगा महत्वपून, खोज discovery, आगे देखेंगे यह फिर, abbreviation तो आपको यह आसान लगे ब्रेविटी root word ब्रेविटी का मतलब होता है चोटा और हमने आप याद करेंगे तो हम याद किया था abbreviation ये बड़ी है थोड़ी छोटी कर दो abbreviate ये बड़ी है थोड़ी छोटी कर दो तो बड़ी है ब्रेवी आया था एक word तो ब्रेवी का मतलब यह होता है छोटा crispness यानि कि छोटा उसके बाद देखेंगे brisk, brisk का मतलब होता है तेज, quick इसको जाद करेंगे मैं ऐसे घाइ level risk, be risk b早i याद रखो, risk याद रखो कि घाइ level risk, quick silk bike चलने में risk है, brisk भाई, risk है, quick bike चलने में risk है, तो brisk का मतलब हो जाएगा quick आगए देखेंगे, अगला है brutalized, brutalized का मतलब होता है निर्दई वेवहार करना, iltrate करना, तो हम बोलता है ना, वो बहुत ज़्यादा क्या है, brutal है, निर्दई है, निर्दई रहेगा तो निर्दई वेवहार करेगा, तो brutalize हो जाएगा, आगे देखेंगे, bulk की, बल्की का मतलब होता है, भारी भरकम, तो आसान सा वर्ड है, bulk amount में मैं बुल्क एमाउंट में कौपियां और पेंस खरीद करके आया तेकर मार्केट से मैं बुल्क एमाउंट में बल्क बारी भरकम धेड़ सारा आगे देखेंगे बुल्ल हैड़ेड का मतलब होता है हठीला जो बहुत ज़दा हठी हो जिद्धी हो हैडस्ट्रॉंग हो तो माथा जो है बहुत ज़दा मजबूत होता है फिर है अगला वर्ड जो है वह है बंप्टियस का मतलब होता है एहंकारी कंसीट घमंडी तो बंप्टियस को याद रखेंगे बंब से कि आपने गाना सुना होगा एक मुवी थी हिंबत वाला अजय दोगन के आई थी मूवी औ और आध है कि मारदे बंप्लाट मारदे बंपन तो घमंडी्य वोग है बंप्टियस को मतलब हो जाए का मतलब है कि इसक हम ज्यों कि यह बहुकीरे है ज्यों चकि से बहुं कि अइसके से गुक struggling नहीं याद करना कि बस अस्ते रहाकर तो नहीं याद करना हाया तो चलूदिए और लुमारी टली आगर कोई वैक्ती महत चलायेगा तो बहुत बहुत जल्दी बाजी में चलाएगा है तो देरे दरे चलाएगा उसने नहीं पिया है लेकिन अगर कोई वेक्ते टली हो करके चलाएगा पी करके चलाएगा तो बहुत जल्दी में चलाएगा हेस्ट अगला है cadence, cadence का मतलब होता है ताल मेल, rhythm, अब देखेंगे cadence में ऐसा लग रहा car dance, कर dance, तो dance का कैसे करते हैं, तो rhythm पर करते हैं, गाने के rhythm पर ही तो हम dance करते हैं, बीट पर ही तो हम dance करते हैं, तो जिस गाने की rhythm अच्छी होती है, उसे पर dance करते हैं, तो cadence का मतलब हो जाएगा rhythm अगला है calculation, calculation का मतलब हो जाएगा counting, यानि कि हिसाब करना, आसान सा word है, calculate करके बता कि कितना हुआ, count करके बता कि कितना हुआ, अगला है caliber, caliber का मतलब होता है, चमता, बहुत बार आपने वर्ट सुना होगा, caliber, capacity, आपने सुना होगा कि इस bullet की कितनी caliber है, कितने caliber की bullet है, कितने caliber की bullet है, तो capacity, caliber, तो यह कितने caliber, बस इतना याद रखना है, आपको याद हो जाएगा, picture में आप देख पा रहे होंगे, काम का मतलब होता है, सांथ होना, बोलता है ना, बी काम, सांथ हो जाए यार, सांथ हो जाए ना, गुसा अच्छा नहीं है, सांथ हो जाए, बी काम, बी काम, तो peaceful, यानि कि सांथी, उसके बाद है, cancel, cancel का मतलब होता है, abolish कर देना, abolish हमने पहले भी याद किया था, abolish, यान आपको बताया था कि आगे आएगा ये कहनी तो कनिंग फॉक्स आपने कहानी सुनी होगे लोमडी वाली कि कववा रोटी दबा गयाता है मुँ में उची डाली पर बैठा रहता है लोमडी आती है फॉक्स और बोलती है कि कववा तुम बहुत जादा सुरी लगाते हो और लाग जाती है तो कनिंग फॉक्स और कि भी दो दूर्ट चलाक तो कणी युक्लेवर रोट केंटा कैर रस का मतलब होता है जगडालू और हो अंगि तो देखेंगे केंटा कैर्स को याद करने का तरीका सबसे पहले तो मेरा निमोनिक देखो जैसे मैंने याद किया था और म लडाई जगड़े में और दूसरा एक निमोनिक है आप में से किसी एक स्टुएंट ने बताया था मुझे की सरकें ठीक है कि जब भी टैंकर यहां पर टैंकर लिखा हुआ जब भी टैंकर आता है जब भी कोई बस्ती होती है तो जब भी पानी का टैंकर आता है महिलाएं केन लेकर के आपस में लड़ जाती है पानी भरने के लिए यह बहुत अच्छी निमोनिक है अप्रिशेट करता हूं उनको और यहां पर याद हो जाएगा आपको इस तरह से क्याइप अजलेस याद करेंगा मैं से कि है शम्राइप छाकर देनी हमें लुदी एक बहुत देर भाग पाना भागशना करूं अब तुन सरेंडर कर दो एक निमोनिक, जो ने पहले आद की थी कि पनिश्मेंट मौद की सजा की डर से memorial की दरकुंश कर दिया, अजला है क्रिकिर का मतलब होता mortalphi तृ भिंग चिता, अब हमें कुरयां के लिपी कहता है कर दो है का Dis senate आ यहां पर देखेंगे लालु जादो के बनाई हुई है अब यहां पर कमेंट में उल्टा फिल्टा मत बोलने लगना यहां यह क्यों ले लिया जो भी मिल जाता है वो ले लेता हूं ठीक है पिछले बार भी जो है मैंने बताई थी आपको निमॉनिक कुछ था सम्तिंग इडिय सुड़ी करनी है तो आपको याद करना है तो उसी तरह से यहां पर बस याद करेंगे बहुत जब्चा सेरियृस नहीं लेंगे इन सब को अब यहां क्या दिया हूआ है क्या ओंक्त कर दो conservative का मतलब क्या होता है व्यंग चित्र वहवंक। बहुत तो बहुत जो है लेड Canon को लेक्स जो है छोटे कर दिये जाते है तो caricature का मतलब ग्रोटेस्क ठीक है और ग्रोटेस्क कैसे याद रखेंगे तो देखो ग्रोटेस्क को याद रखेंगे कि गर्थ इस्क ठीक है इस्क में उसके life जो है क्या होगे गर्थ हो गई और बिल्कुल creature लगने लगा हो तो caricature का मतलब हो जाए ग्रोटेस्क अगला वड़ है कार्नेज का मतलब होता है slaughter, markart तो देखो महाभारत के markart में यानि युद्ध में कर्ण सबसे आगे था कर्ण आगे महाभारत के युद्ध में महाभारत के slaughter कर्ण सबसे क्या थे आगे थे तो कार्णेज का मतलब क्या हो जाएगा markart और slaughter तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा आगे देखें अगला है करोज करोज का मतलब होता है खान पान कर आनंद बनाना यानि जान की फ्रॉलिक और क्वइफी करोज को कैसे आद करके तो देखो ऐसे याद रहें कर और रोज करद मनेकर और को या खान पान करने LEANT कर कर तो देखो ऐसे याद रखेंगे फलो फलो से refer рек ङ को डेली खायां करो और यूज क्या करो थालो को डेली खाया करो 주고 य स्क्राष्ट का म्तलब हो जाएगा और क्वैफ uh है अगला है कटालिस्ट आज अतर्याज्टंसरो जो अफरि पदार्त करते हैं इस य कै्ट के गूवेटर के रूप में इतंडें अपने देखा होगा ना चिरा यह थो पटाल देत्थक वह वो क्या हो गया कि अगला वड़्स का मतलब होता है अपद तबाही त्रेजडिय डिजास्टर तो इधर वाले केलेव डिजास्टर ट्रेजडी डिजास्टर ज्ल Racing पाता है सुनामि आता है तो सब कहींद से ट्राइजिजी हैं केलामटी हैं अब करें कैसे कि आपने देखा होगा सबसे पर आप काटा से याद रखो काटा कि जब भी भुकम पाता है तो वह जमीन को दो पार्ट में काट देती है तो भुकम क्या एक ट्रैजिडी है डिजास्टर है केलामटी है चलें आगे देखेंगे अगला है क्यावर्ट का मतलब होता है कूदना करना तो यह आप 22 देखो तो टी तो टी किस्षे याद रेकों टिलियां टिलियां तिक है जो मुर्गी की गवड़ के होते हैं उसको मुझा उसके इ अगला जो वर्ड है हमारा सैलिब्रेट मतलब होता है ऑ equilibrium करना और कि छिदा घरोग मालगो देहां Sut Level तो इसना होना आए तो असान से बाट है इसके बाद अग्ला है चैफ होता है इरिटेट करना जुंज ला देना हो व 있는 कर दो होता है एक इरिटेट करना दूसरा होता है रगण कर गर्म करना तो दूनमिनिय यादिखेंगे मैं चैफ का मतब रगड कर गर्म کرना दूसरा एरिटेट करना तो अगर मैं चैफ को थोड़े देर के लिए कैफे पढ़ लूँ कि कैफे तो कैफे में भीड के कारण जो कैफे वाला है वो बिलकुल इरिटेट हो गया देखा होगा आपने कैफे में कभी कभी बिलकुल बीर हो वह है challenge challenge का मतलब होता है objection डालना जैसे क्या होता है कि कभी कभी हम कुछ बात बोलते हैं तो अगला वेक्टिय में क्या कर देता है challenge करता है या फिर जैसे parliament में कि जैसे माल लो कि एक party ने कुछ ऐसा बात खड़ा किया तो अगला वेक्टिय क्या करता है या पोजिशन वाले क्या करते हैं चैलेंज कर देते हैं उसको यानि कि objection डालते हैं तो यह challenge का क्या हो जाएगा अगले वकील को उसके बाद देखेंगे अगला जो वड़े हो है change change का मतलब होता है आल्टर आल्टर हमने पहले भी याद किया था एल्फाविट वाले में तो change का क्या हो जाएगा आल्टर यानि कि परिवर्तन करना चेंज करना तो change का आल्टर याद रखेंगे next देखेंगे chaos chaos भी एक असान सा word हम अपने दैनिक भासा में यूज करते हैं English language में इसको curiosity का मतलब होता है बिल्कुल disorder होना mix up होना confusion होना turmoil होना यह सब इसके synonym से हैं इसके को chaos को याद रखेंगे बिहोस से कि वो जैसे ही बिहोस हुआ ठीक है वो बिल्कुल confusion में हो गया कि मैं कैसे क्या हुआ था कुछ दिर पहले मैं कैसे बिहोस हो गया मैं कैसे यहां पर पहुँच गया हो जाता है ना तो chaos का मतलब क्या हो जाएगा mix up disorder और curiosity confusion turmoil याद रखेंगे इनको तो chaos का मतलब याद रखेंगे आप mix up उसके बाद है character character का मतलब होता है trait असान सा वर्ड है ठीक है character का मतलब चरित्र ठीक है और इसको trait को याद रखेंगे कैसे आपके साथ ट्रीट करता है अगर उसका character बढ़िया है तो आपके साथ बढ़िया है तरे ट्रीट करेगा तो यहां पर लिखा हुआ है character और trait आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है वह है charisma charisma का मतलब होता है charm यानि की बोलते हैं ना कि उसमें बहुत ज्यादा प्रतिभा है charm है तो करिजमा को याद करने का तरीका है आपने बाइक देखिए होगी जर्ड़एमर करिजमा तो जर्ड़एमार जो करिजमा है वह कितनी charming दकए है बाइक आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे यह जो है charisma बहुत ज्यादा charming दाक दिति और केक पर चेरी डालते हैं वह जो देख पा है न सवाम करें को अदर है देख पारों कि इसके हाथ बहुत ज़दा उपर है क्यों कि अगर थोड़ा से भी इसका हाथ केक से टाच हुआ तो केक की जो डेकोरेशन है वो खराब हो जाएगी तो बहुत ज़दा क्या होना पड़ता है और कॉसस तो आपके लिए बहुत आसान सा वर्ड हो गा उसके बाद है CHASTIZE CHASTIZE का मतलब होता है REPRIMENT करना दंड देना किसी को PUNISHMENT करना तो कि भी सबसे पहले हम याद करें गे रेफ्री मैंन को पहले मैंने याद करवाया है कि रेफ्री मैंन ठीक है कोई मैज चल रहा है और वहाँ पे किसी ने fall मार दिया यानि गलत तरीके से game खिला तो रेफ्रीमेंट क्या करता है तो रेफ्रीमेंट जो है वो डाटता है फटकार लगाता है खिलाडी को कि तुम ऐसा नहीं कर सकती यह गलत है तो वह गया रेफ्रीमेंट दूसरा है चेस्टाइज तो देखो चे इफ्रीमेंट करना उसके बाद देखहएंगे सोवयनिदम संवयनिदम का मतलब होता है जेल यानि की कट्टर था अब्व सबसे पहले याद रखेंगे ये जिलिट्री को पहले भी हमने याद किया है तो जिलित्री को देखेंगे ऐसा लग रा जेल जेल선 में पीने के बाद गया और यहां पर देखेंगे sauvnism तो sauvnism में ऐसा लग रहा हो जवे तो उसकी च्वी कैसी है तो उसकी छावी बड़ी कट्टर हैना उसकी च्वी कैसी है तो kट्टर है तो sauvinism का सिन्वन्स हो जाएगा हमारा जीलेट्री आगे देखेंगे चाइड चाइड का मतलब होता है डाटना और रिब्यूक इसका सिर्नियम से तो पहले भी मैंने आपको याद करवाया है तो फिर से देखेंगे रिब्यूक को एक बार कि अगर आपका बच्चा या फिर कोई भी बच्चा अगर बोल रहा है चाइड को सूची लेने तो इसको रिबॉक का क्या हो कि यह जाएगा उसके बादा कि चोक का होता है block हो जाना jam हो जाना अब आपको याद होगा जैसे आपकी bike में एक क्या होता है choke होता है ना choke को आप ऊपर करते होगे चोड को नीचे करते होगे तो वह क्या हो जाता है पेट्रोल को block कर देता है जिसके विसकि गाड़ी जो है start नहीं होते क्योंकि इंजन तक पेट्रॉल नहीं पहुंच पाती तो वहीं हो गया यहां पर चोक का मतलब क्या कर देना ब्लॉक कर देना या आसान हो गया याद करना इस तरह से उसके बाद देखेंगे चूजी यानि कि जो बहुत जैदा सेलेक्टिव हो और बहुत ज़ोज़ाद जो चैन करता हो चैनात्मक बोलता है तो बहुत ज्यूज़ाद चूजी है का मतलब होता है singing group आपने देखा होगा जब कवाली गाई जाती है तो जो main singer होता है वो पहले गाता है और उसके पीछे में जो 10-15 बैठे हुई रहते हैं और उस वाले वो पीछे से जो है फिर गाते हैं, तो उसी को बूलते हैं chorus, ठीक है, तो chorus का मतलब होता है singing group, सहगान, सहगान का मतलब साथ में गाना, आप picture में देख पा रहे होंगे यहाँ पे, उसके बाद है citadel, citadel का मतलब होता है fort, यानि की गढ़, ठीक है, अब इसको हम य आतरेंगे देखें जैसा लगरा सीता और दल लिखा हुआ है तो सीता मा को राक्षतों के दल ने यानि रावन का जो राक्षत दल था तो सीता मा को राक्षतों के दल ने रावन के फोर्ट में ही तू रखा था ना उसे यानि कि आप यहां पे देखेंगे कि आप इमेजिन करक तो सीटेडल का हो जाया क्या arbitr doc ऐगे देखेंगे अगला है क्लिरवाइंट क्लिरवाइंट का मतलब होता है जानि कि भविश्य सूचक यानि कि जो भविश्य के बारे में बताता हो उसको केता है जानि पर तौर मंवर या करेंगे bros कि clear wind यानि कि जो clear speech दे दे वविस्स के बारे में future के बारे में तो वो क्या होगा clear wind होगा वविस्स सूचक होगा तो यहां पर prophetic लिखा हुआ है अगला देखेंगे class class का मतलब होता है catch करना पकड़ना तो देखो class ऐसा लग रहा grasp का मतलब क्या होता है पकड़ना अगर आपको grasp वो नहीं याद है तो आप इसको याद रखें कलस पकड़ देखो class class और p for पकड़ तो class को पकड़ यानि कि catch कर ले तो वही हो गया है आपे class का मतलब क्या करना grasp करना catch करना आगे देखेंगे clean clean का मतलब होता है honest तो देख लो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ clean यानि कि clean का मतलब क्या बिलकुल सावसूत्रा और Honest का मतलब भी क्या होता है चाव सुत्रा और इमांदार आगे देखेंगे क्लिमेंट क्लिमेंट का मतलब होता है माइल्ड जो बहुत जynताल क्या हो माइल्ड हो दयालू विनर्म नहीं अपने हिस्ट्री में फिर completely जो है फ्रीडम मिल गई थे तो क्लिमेंट एटली बहुत ज़्यादा mild थे, mild person थे, mild personality के वेक्ति थे, तो क्लिमेंट से याद रखेंगे mild, उसके बाद देखेंगे क्या है, अगला जो है वो है climax, climax का मतलब होता है बिल्कुल चरम मिंदू उचाई, culmination, अब देखो, एक जो याद रखना है, आपको climax, आपको याद ही होगा कि climax, यानि कि अपनी प्राकास्था पे होना, climax होना, बाकि culmination आपको इसमें याद रखना है, तो आपने कल्मी आम खाई होगी, तो जो कल्मी आम होती है, तो आम कहा होती है, एक दम उशाई पे होती है, एक दम climax पे होती पढ़ा होगा लेकिन यह पर क्लिंच जो दिया हुआ इसे कैसे याद करें तो क्लिंच में एक वर्ड आरा देखो क्लीन और छेद क्लीन और छेद तो ऐसा देखो कि एक मुवी की सुटिंग हो रही है ठीक है और एक डायरेक्टर जो है वो समझा रहा है अपने असिस्टेंट क के गोल को सीन एकडम क्लीन होना चाहिए गोली चली और ग्लिंच में एक दौकदा क्लीन और छेद ने क्लिंच करना चले अगे देखे अगला है cloistered, cloistered का मतलब होता है isolated, यानि कि तनहा, अकेला, उसी को हम बोलते है cloistered, याद करना कैसे है, तो याद करने के लिए बस आपको इतना ध्यान में रखना है, कि देखो, एक तो आपको याद रखना है, close sister, close और sister, cloistered, close sister, तो पापा ने sister को रूम में close कर दिया, वो अकेली बंद है रूम में, यानि isolate है, isolation आपको पता होगा, lockdown में आपने word सुना होगा, isolation, isolation ward, उसे isolate कर दिया गया, यानि अकेले रख दिया गया, एक तो ऐसे याद करेंगे, दूसरा याद करेंगे, कि close और sister, यानि कि अगर कोई आपको sister में close करते, तो आप कैसे हो जाएंग अकेले हो जाएंगे, isolate हो जाएंगे, वह ही लिखा हुआ है, अगला cluster, cluster का मतलब होता है, group, assemblage, तो देखो, assemblage पहले भी आपने assemble से याद किया था, assemble का मतलब समू, यह जगा पर जमा होना, तो इसकी आपको tension नहीं है, आपको cluster से याद रखना है, cluster में आपने पढ़ा होगा कि cluster of stars, आपने collective noun में पढ़ा होगा, cluster of stars, यानि कि तारों का जुंड, तारों के समूख को हम कहते हैं, cluster, दोसरा है cordal, cordal का मतलब होता है, satisfy, laard प्यार करना, cordal करना, cordling करना, अब देखो, cordal ऐसा लग रहा है, लिखा हुआ है, noodle, ठीक है, cordal, noodle, अगर थोड़े देर के लिए आप जो है, noodle पढ़ ले, cordal को, तो आपको याद हो जाएगा, कि बच्चे जो होते हैं, वो noodle बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, और आपने बच्चों को अगर noodle दे दिया, ठीक है, तो वो क्या हो जाते है, satisfy हो जाते है, खा करके, अगर आपने बच्चे को क्या दे दिया, कोर्स का मतलब खुरदरा भी होता है, ठीक है, लेकिन वो होता है, C-O-A-R-S-E, तो यहाँ पर यह कोर्स जो लिखा हुआ है, C-O-E-R-C, जिसका मतलब होता है, मजबूर करना, तो कोर्स ऐसा लग रहा लिखा हुआ, force, अगर मैं इसको पढ़ लो, force, तो कोर्स और force, तो force क करना किसी को, तो force करना का मतलब क्या होता है, किसी को pressurize करना, किसी को बहुत ज़ादा pressure में डालना, pressurize करना, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, course, आगे देखेंगे, अगला है coincidence, coincidence का मतलब होता है, इतिफाक से, by chance, तो आसान सा वर्ड है, वो मुझे coincidence नहीं मिल गया, यानि क मिले साथ एक coincidence हो गया, यानि कि by chance कोई चीज हो गई, उसके बाद देखेंगे, collaborate करना, collaborate करना का मतलब होता है, collude करना, collude का मतलब होता है, मिल कर काम करना, अब आपने देखा होगा, बहुत सारे यूट्यूबर्स होते हैं, वो collaboration करते हैं, collab करते हैं, यानि कि मिल करके वीड assemble, पहले भी आपने पढ़ा, assembly से मैंने आपको याद कराया था, collect को याद करो, collect से, collect का मतलब क्या होता है, जमा करना, और यह यहां पर लिखा हुआ है, collect, अगला है, combustible, combustible का मतलब होता है, jewelan seal, inflammable, यानि कि जो जले, ठीके, combustible, आपने पढ़ा होगा, combustion reaction, तो combustion reaction में क्या हो जितने भी पदार देख रहे हैं, वो सब के सब जैसे कोईला है, लकड़ी है, और यह सब क्या है, combustible है, oil है, यह भी क्या है, inflammable है, और यहां पर तो flame है, flame का मतलब ही होता है, आग, जुआला, उसके बाद है commemorate, commemorate का मतलब होता है, celebrate करना, किसी चीज, किसी को याद करके, कि किसी वैक्ति को या किसी personality को याद करके, celebrate करना, तो देखेंगे, यहां पर क्या लिखा हुआ है, कि celebrate, याद करेंगे, memore, यहां पर देखेंए, एक word आ रहा है क्या, memore, और यही root word है, memore, यानि कि memory, तो किसी के memory में, ठीक है, किसी के memory में, किसी की याद में, जब किसी चीज को हम celebrate करते हैं तो इसी को हम बोलते हैं commemorate ठीक है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा आगे देखेंगे अगला जो है वह है commendable commendable का मतलब होता है praise वर्दी सराहनिय जैसे जैसे मैं वीडियो बनाता हूं तो आप में से कमेंट आता है commendable job ठीक है commendable job मतलब तारीव के सराहनिय काम ठीक है तो तारीव के लाएक काम तो इसे को बोलते है commendable यानि कि praise वर्दी औप प्रेज तु आपको पता है praise का मतलब तारीफ करना चले आगे देखेंगे अगला है common common का मतलब होता है usual यानि कि सामान ने तो वही यह आप लिखा हुआ है कि यह बहुत दा common है यूजवल है जो डेली होता है यूजवल है ना तो उसको हम बोलते है common आगे देखें कमोशन कमोशन का मतलब होता है हला गुला करना डिस्टर्बन करना डिस्टर्बन और फस ठीक है एफ यू डवलस फस अब यहाँ पर देखेंगे कि कमोशन को याद करने का तरीका ऐसे है कि अगर कोई वेक्ति जैसे आप रूम में पढ़ रहे हैं आप समझेगा आप रूम में पढ़ रहे हैं बैट करके सांतिय से और कोई आपके रूम में कम कम का मतलब आना और मोशन का मतलब गती में कोई गती में आता है बलकुल मतलब चल करके, speed में, दोड करके, running करके, कोई आपके room में motion में आता है, तो आप क्या हो जाओगे, डिस्टर्ब हो जाओगे, है न, तो वही है, कमोशन का मतलब क्या disturbance, उसके बाद है, कम्यूट, कम्यूट का मतलब होता है, परिवर्टित करना, कम्यूट करना, अब यहाँ पर देखो, कम्यूट वर्ट जो है, communication, ठीक है, कम्यूट वर्ट से क्या बना है, communication बना है, और communication में हम क्या करते हैं, तो अपने words का exchange करते हैं, हम बोलते हैं, फिर अगला बोलता है, है फिर हम बोलते है फिर अगला बोलता है तो commute का मतलब होता है convert करना यानि कि परिवर्तित करना ठीक है इस तरह से आपको याद हो जाएगा यह आगे देखेंगे अगला है compensate compensate का मतलब होता है कमी-पूर्ती यानि कि make-up 4 है यानि किसी चीज़ को make up करना उसे को बोलते हैं क्या कमी पूरते तो देखो compensation यानि कि उसे compensation मिला यानि कि accident में उसको जो भी दुरहटना हुई या पर उसकी car जो भी damage हुई उसके लिए उसको क्या दिया गया compensation दिया गया तो compensate का मतलब हो यानि कि आपको capable होना पड़ेगा योग्य होना पड़ेगा competition में सामिल होने के लिए तो competent का मतलब हो जाएगा capable उसके बाद देखो compliant और यह हमने पहले भी याद करवाया था और मैंने कहात है कि आगे main word के रूप में आएगा comply compliant जिसका मतलब होता है आग्याकारी बात को मानने वाला और इसका synonym से submissive तो पहले मैं आपको सबमिसिव याद करवाता हूँ तो देखो अगर कुछ बात जो है आप किसी वेक्ति को बोलते हो और वो सब में सही सब में सही आपको बोलता है ठीक है सब में सही ठीक है वो बोलते रहता है कि हाँ सही है सही है सही है तो उसको हम क्या बोलेंगे submissive ठीक है अग्याकारी और यहाँ पर क्या दिया हो है compliant तो compliance से मैंने याद कराया था कि अगर आपका बच्चा compliance पी लेता है आपकी बात मान लेता है तो इसका मतलब वो क्या है अग्याकारी है तो compliant का मतलब हो जाएगा submissive छोली अगला वर्ड़ वो है complicated असान मतलब होता है बिल्कुल जटिल बोलता है ना बहुत ज़्यादा complicated situation है complicated problem है यानि कि जटिल समस्या है complex इसे क्या हो जाएगा synonyms उसके बाद comply फिर से आगया है पालन करना ओभे आपको पता होगा ओभे का मतलब क्या होता है अग्याकारी और comply मैंने आपको compliance से आद करवाया था कि complaint आपका बच्चा पी लेता है समझो वो क्या है obedient है अग्याकारी है उसके बाद compose करना यानि कि कोई भी संग्रह करना collect करना तो देखा होगा आपने कि poem वगरा क्या की जाती है compose की जाती है यानि कि collect की जाती है संग्रह की जाती है तो यहां पर लिखा हुआ है compose आगे देखेंगे अगला जो वड़े वह है comprehend comprehend का मतलब होता है समझना understand तो हमारे बहे एक्जाम में आता है न रिडिंग comprehension तो reading comprehension का मतलब क्या होता है कि पहले आप उसको पढ़िए फिर समझिए और फिर उस related जो आगे question दिये हुए रहते हैं उसके answer कीजे तो comprehend का मतलब क्या होता है समझना understand यानि कि पहले आपको उसको समझना पड़ता है उसके बाद है हमारा compunction का मतलब होता है आत्मगलानी यानि की scrupulous और रिमोर्स रिमोर्स का मतलब पश्चाताब भी होता है याद रखेंगे मिनिंग अब यहाँ पर देखेंगे कम पक्षन को याद करने का तरीका देखो कम और पंक्चर ठेक कम और पंक्चर ठेक होना तो जब भी हम बच्पन में स्कूल आते थे और कभी-कभी हमारा मन होता था कहीं ने जैसे भी हमें को आट है और के लिए क्रश्र udah देखो इसको याद करने का तरीक का मतलब छूपा ह destruction Leek कोई दब्बे में सेल है या बॉक्स में सेल है तो वह क्या रथी है तो फैसे हाइब का मतलब होता है इसके बाद पहुता है एश्च सब्सक्राइश मेरे ट्रॉप सब्सक्राइब आप धर में लिखा यहाद करई टाथ हुए अगला स्थ अगला कनसेशन का मतलब रियायत होता है यह वह असान सबसी देना कि कंसेशन पूर या फिर handicapped candidates वहीं आपे लिखा हुआ है concession रियायत देना छूट देना allowance देना तो वही है आपे concession ये भी एक आसान सा word है अगला है conclude conclude का मतलब होता है समाप्त होना end होना तो conclusion से याद रखेंगे conclude conclusion क्या conclusion निकला भाई story के end में क्या conclusion निकला आपने जो story पढ़ी उसका क्या conclusion निकला तो वही है conclude का मतलब क्या हो जाना end हो जाना अगला है concorted concorted का मतलब होता है मनगड़न्त यानि कि dubious मनगड़न्त कहानी concorted का meaning दोनों को हम याद करेंगे जैसे यहां पर देखो एक है dubious तो dubious का मतलब संदिख्द होता है या फिर मनगड़न्त होता है तो समझो कि पुलिस वालों को जो है पुलिस वालों को जो है एक संदिख्द मतलब क्या है उनको पता नहीं कि यह क्या है किसका है तो dubious का मतलब संदिख्द आपको याद हो गया अब याद रखेंगे को याद करने के लिए इहां पर कान काट तो क्या होता था कि बेच्पन में नहीं सोते थे तो मम्मी बोलते थी कि का न कंगंट कहानी होती थी तो होती थी तो concorted, can cut होगा, तो इस तरह से आपको क्या हो जाएगा, याद हो जाएगा, dubious अगला बट देखेंग, अगला है concurrence concurrence का मतलब होता है agreement, सहमती, और इसको याद करना में आसान मना दूँगा आपके लिए कि concurrency, तो कोई ऐसा वक्ति है जो करेंसी लेने को, करेंसी का मतलब मैं नोटों की बात कर रहा हूँ, पैसे की बात कर रहा हूँ, कौन ऐसा वक्ति है, जो करेंसी लेने को agree नहीं होगा, तो concurrence का मतलब हो जाएगा, agreement, सहमती, अगला देखेंग, अगला है condemn, condemn का मतलब होता है, निंदा करना, करेंगे, क्रिटिसाइज करेंगे, आपके निंदा करनेंगे, डिनाउंस करेंगे, पनिश्वीक कर सकते हैं आपको, तो condemn का मतलब हो जाएगा, निंदा करना, अगला है condescending, condescending का मतलब होता है, patronize, यानि कि स्वैम की वरिस्था दिखाने वला वेभार करते हुए, बोलते हैं न, कि हम क्या करते हैं, अपने आपको बड़ा दिखाने के चक्र में, तो यह यहाँ पे, कौन और descend, ठीक है, अपने आपको क्या दिखाना, बड़ा दिखाना, और अपने से अगले को क्या दिखाना, छोटा दिखाना, descending दिखाना, तो कौन descending का मतलब हो जाएगा, patronized, अगला है, condescension का मतलब होता है, नर्मता, ठीक है, यानि कि बहुत जाँ नर्म होना, और इसका syndrome से disdain, तो देखो, ऐसे याद करो, जैसे, कौन का मतलब क्या होता है, group, और, जैसे यहाँ पर लिखा हो है, visualize a person in con, in a group, और party is behaving as if he is the only one person descent with superiority, जैसे descent यहाँ पर लिखा हो है, तो descent यहाँ पर थोड़ा दिरिक लिए अगर पढ़ ले आप, descent, तो अगर कोई वेक्ति अपने आपको बहुत दार descent दिखा रहा है, मतलब descent दिखाने करोसिस कर रहा है, अपने आपको विनर्म दिखाने करोसिस कर रहा है, group में, तो उसी को हम बोलेंगे, disdain, आगे देखेंगे, condone, condone का मतलब होता है, ध्यान ना देना, overlook कर देना, ठीक है, overlook, forgive, तो यहां पर देखो, आपने किसी को क्या कर दिया, अंदेखा कर दिया, क्या कर दिया, करदो अंदेखा, करदो forgive, forgive का मतलब म Васराफ करना होता है, अब बोल लो यहां पर कि करदो माफ, खुद बोल कर कर देखेंगे का लगेगा, कर दो कंडो कर दो कर दो माफ बाई कर दो माफ अब हो गए गलती है माफ कर दो तो कंडोन का मतलब हो जाएगा forgive यानि कि overlook अगला है confederate confederate का मतलब होता है संदी करना combine करना आपने confederation पढ़ा होगा ठीक है जो confederation होता है उसका मतलब होता है संग संग का मतलब क्या है कि नेश्ट का मतलब होता है स्विकार कर लेना एडमिट कर लेना कि आपने अगर अपनी गलती कंफिस कर ली एडमिट कर ली तो चलो अच्छी बात है होता है न कि उसने अपने सारे गुनाह क्या कर लिए कंफिस कर लिए एडमिट कर लिए तो एडमिट का मतलब क्या करना स्व स्विकार कर लेता है कि हाँ आप जो है क्या कर लो कि अपने मरीज को जो हमारे अस्पिटल में आप एडमिट कर वा सकते हो तो स्विकार कर लिया डॉक्टर ने तो वही कन्फेस का मतलब भी स्विकार करना होता है एडमिट करना होता है अगला है confidential, confidential का मतलब होता है go पी नहीं है, secret, गुप्त, तो बोलते हैं न कि ये बात जो है बिल्कुल confidential रहना चाहिए, ये बात जो है क्या रहना चाहिए, confidential रहना चाहिए, लीक नहीं होनी चाहिए, तो confidential का मतलब होता है secret, यानि कि गुप्त, अगला वर्ड है confiscated, confiscated का मतलब होता है seize कर लेना, जब कर लेना किसी चीज को, तो अगर मैं इसको दो तिन पार्ड में ब्रेक करके आपको बता हूँ तो यहाँ पर लगे है फिश और cat फिश का मतलब मचली, cat, बिल्ली तो सबसे प्रियभोजन बिल्ली का क्या होता है फिश, मचली, मचली देखते हैं बिल्ली के मूँ से जो है वो लाट टपकने लगती है तो यही है यहाँ पर कि जैसे आपने जो है मचली जो है किसी बिल्ली के आगे रख दिया तो क्या हो जाएगा वो बिल्ली जो है झीज कर लेगी ऊस मचली को ठीक है अपने अंडर में लेगी वो जो ऑप तरफ तो मचली करेगी अपने अंडर मिले लेगी तो आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे को तो छब चाल पा डतना कंपके अगला है konflagration conflagration का मतलब होता है आग यानी कि fire तो देखो क्या है याद करेंगे कि मैं रासन लाने जा रहा था तब भी मैंने रास्ते में बीच रास्ते में मैंने जो है गोल्ड फ्लैक सीग्रेट जलाई ठीक है गोल्ड फ्लैक फ्लैक से याद रखें गोल्ड फ्लैक और रासन रासन लाने जा रहा था तब जो है बीच में क्लेश हो गया क्लेश हो गया मतलब क्या हो गया हो गया और एक और कॉन्फिक्ट चांक रूजा एक ऑसाना सब्सक्तराना कोई भी बिक w23-291-----4 किसी का सामना कब करता है उसको सामने це करता है नद मैं करता है आप ऐसे याद रख़ो कि कुई वैक्ति किसी का सामना करता है करें कर दूर से करता है का नैसा कि आम मत्त से सामना कर ना ओअ कि अगला है सामना करना to a cost चले खेङव अगला है confusion confusion का मुझल मुदल यानि कि बिल्कुल अविवस्था हो होना confusion हो जाना तो यहांप याद रखेए किसने model किया है अब हो इonna कि अगले हैं है का मतलब और मिटिंग र्लोगों का जम्माऔरisl not लिखा हुआ है तो हम इसको याद रखेंगे, Congress की Meeting, Congress की Meeting, तो Congress की Meeting में लोग क्या होते हैं? जमा होते हैं, तो यह हो गया, Congregation का मतलब क्या, Meeting, आगे देखेंगे, अगला है, Congruent, Congruent का मतलब होता है, identical, यानि कि सरवागसम, आपने Math में यह पढ़ा होगा, Congruent Triangle, यानि कि दो यहां पर में यहनु ओगैंड चांड यहां तों कहां कि यहां लगैंसिक अंud चाहिए जैसे बार दकुन कि अग्ला क्वादि उसको य्याद रखना में जैसे यहां पर 만들 दिया हुअ है इसका संुनुए मैं तो जो है यानि कि दोनों जो है सामान है उसके बाद देखेंगे अगला जो है वह है कंजर का मतलब होता है अपील करना मंत्र मुग्द करना ठीक है और अगला जो है इसका वर्ड है वह है कंजरर दोनों मिनिंग को याद रखेंगे अब देखो कंजरर कंजरर का मतलब होता जादूगर और कंजर का मतलब होता है मंत्र मुग्द कर देना तो जो जादूगर होता है वो क्या करता है लोगों को मंत्र मुग्द है तो कर देता है लेकिन बात यह है कि हम कंजर को याद कैसे रखेंगे तो यहाँ पर देखो कंजर को हम पढ़ लेंगे अगर अगर आपने म Conjuring, तो the conjuring के जादू, टोना, तंत्र, मंत्र, भूत, पिसाज की बात की गई है, तो वही कांजरर, conjuring का मतलब हो जाए मैजिसियन, और यहाँ पर कंजर लिखा हुआ ता, कंजरर का मतलब याद हो जाए का आपको appeal, आगे देखेंगे, अगला है कॉंसर, कॉंसर का मतलब होता कौन सा सुर तो कौन सा सुर कहां पे लगेगा कौन सा सुर यानि जो गाने वाले सुर की बात की जा रही है सारे गामा पाधन इसा कौन सा सुर कहां पे लगेगा ये एक जज ही बताता है अपने देखा हो गए इंडिन आइडल में सिंग रियाल्टी सो में कि कौन सा सुर कहां तो कॉनसर का मतलब हो कि भाव बतलाना ap तो आप याद कर सकते है इसको और नहीं तो आपकी जो है नीचे ट्रिक लिखी हुए तो आप इसको पढ़ कर सकते हैं आप इसको खुछ से पढ़ लिजेगा उसके बाद जो दिया हुआ है वह है कंसिंटियस का मतलब होता है ओनस्ट इमांदार तो इसमें एक वड़ारा साइ तो स्टींटियस्ट क्या होता है otay ऐसके बाद के शもうब सनकें का मतलब होता है अवेर ने सिंटियसMac 1989 को लेकर के वो जाग्रूक यह बोलता है बोलता है ना वह आ वो इसको मतलब होता है आद आigorा स्क्रिप्ट का मतलब होता है ध्राटि यानिकी भरती होने वाला तो देखो कि इसको मैंने ऐसे याद किया था कि subscribe लिख करके डाल दो ठीक है script लिख करके draft में डाल दो आपको भरती कर लिया जाएगा तो आपको इतना याद रखना है कि script लिखो और में डाल दो कि आपको select लिया जाएगा है ना, छुलिए आगे देखेंगे consequence consequence का मतलब होता है परिनाम outcome क्या outcome निकला क्या consequence निकला बोलते हैं न कि कहानी के बाद जो है क्या consequence निकला क्या outcome निकला consequence का मतलब हो जाएगा outcome उसके बाद है हमारा consequence ensuing वह है फलसोरूप in ensuing end से बना है ठीक है तो end का मतलब हो जाएगा last में फलसरूप क्या निकला और यह भी consequent तो मैंने आपको बताया ही उसके बाद देखें conservation, conservation भी एक आसान सा वड़ है जिसका मतलब होता है preservation यानि कि किसी चीज को क्या करना preserve करना, बचाना, जैसे आपने soil conservation पढ़ा होगा plant conservation पढ़ा होगा forest conservation पढ़ा होगा तो इन सब चीज को हम क्या करते हैं conserve करते हैं, यानि बचाते हैं इनकी रक्षा करते हैं, तो conservation का मतलब हो जाएगा preservation अगला है considerate considerate का मतलब होता है विचार करना consider से बना है, thoughtful thought का मतलब विचार, हम बोलता है थोड़ा consider कीजएगा यानि विचार कीजएगा, तो वही ये considerate का मतलब क्या होना, thoughtful होना विचार, seal होना आगे देखेंगे consigne, consigne का मतलब होता है nominee यानि की पाने वाला, वही यहाँ पे लिखा हो है consigne, तो देखो जो भी nominee होते हैं, तो nominee क्या लिया जाता है, sign लिया जाता है तो nominee का sign, देखो लिखा हो है nominee का sign तो nominee का sign होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको पैसे निकालना है तो consigne का हो जाएगा nominee उसके बाद है concert concert का मतलब होता है partner सहचारी, तो हम बोलते हैं ना जैसे आपे देखो यह दुनों कहा है, partner है अब यहाँ पर concert लिखा हुआ है तो concert को तो आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं जैसे मालनों कि एक music concert होता है तो वहाँ पर जितने भी partners होते हैं एक ढोल बजाने वाला होता है एक guitar बजाने वाला होता है harmonium बजाने वाला होता है तो सब मिलके जो है एक partner के रूप में वो पूरे program को organize करते हैं, music concert को तो concert का मतलब partner या फिर दूसरा तरीका कि जब जैसे साधी हो गई किसी की, तो वो अपने partner से ही तो पूछता आना कि आज कौन सा shirt पहनूँ, कौन सा shirt ना पहनूँ तो concert का मतलब क्या होता है partner next देखेंगे, कौन से piquous कौन से piquous का मतलब होता है aspast, evident, evident आपको पता होगा easily seen or noticed जो आसानी से दिख जाए जो easily noticed हो उसको हम बोलते हैं कौन से piquous तो इसको दो पार्ट में divide करो, कंस और pic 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 से picture याद रखेंगे, kans से याद रखेंगे, kans mama तो kans mama को क्या हो, जैसे जैसे krishnah भगवान बड़े हो रहे थे, तो kans mama को अपनी मिर्तियों का picture ठीक है, यानि अपनी मिर्तियों का picture उनको clearly दिखाई दे रहता कि मेरी मिर्तियू अभ जल्दी होने वाली निस्छिंत है तो कॉंसे पीकोस का मतलब होता है एविडेंट यानी इजीली नोटिस्ट अगला है कॉंसर्टफॉ कॉंसर्नीशन जे और कॉंसर्नेशन का मतलब होता है घबराहट डिस्में इसको याद करेंगे ऐसे कि देखो continuous terror और नेशन तो अगर एक नेशन पर continuously terror attack हो तो वो country जो है वो नेशन जो क्या होगी घबराएगी तो घबराहट ही तोगी होगी वहाँ के लोगों को और डिस में को याद रखो कि जैसा ही गर्मी आती है दिस में आती है घबराहट इसके मतलब होता है जैसे चीज को टाई करना बांधना रखना कैंट्रोल में रखना तो याद रखेंगे से अगला है constraint constraint का मतलब control अभी बताया था मैंने कुछ दिर पहले आपको प्रतिबंद लगाना constraint लगाना सेम रूट वर्ट से इसको याद रखेंगे जिसका मतलब होता है हमारा control अगला है अगला है contemplation का मतलब होता है निंदा करना meditation करना design करना अब देखो यहाँ पर एक से आ रहा है कि यहाँ आपको देखा होगा कि टेमपल में लोग जाकर के क्या करते हैं तो अबने देखा होगा कि टेमपल के परिशर में यह अपको डेजाइन चली अगला वर्ड है हमारा Contempt Contempt का मतलब होता है Greena आसान सा वर्ड हेट्रेड बोलते हैं ना Contempt यानि घ्रीना हेट नफरत आसान सा वर्ड है Contempt अगला है Contemptable जिसका मतलब होता है Greena Abhorrent Abhorrent हमने पहले भी याद किया है अब भोर में उठने से मुझे क्या है नफरत है घ्रीना है तो Abhorrent हो जाएगा चलिए अगले हमारा Contigent Contingent का मतलब होता है Accidental आकास्मिक आपने एक थियोरी सुनी होगी कि जितने भी Continent हैं वह अचानक से क्या आ गए एक दूसरे के निकट आ गए जितने भी Continent हैं वह एक दूसरे के क्या आ गए निकट आ गए तो Contigent का मतलब होता है हमारा Accidental तो ऐसे ही याद रखेंगे Continent से ठीक है कि Accidentally सारे Continent एक दूसरे के नज़दी का गए अगला है Contraband Contraband का मतलब होता है वर्जित यानि कि स्मगल्ड तो आसान सा वर्ड है यह भी Contraband यानि कि Country में बैन है अस्मगलिंग Contraband Country में बैन है क्या स्मगलिंग करना कंट्री में बैन है तो Contraband का मतलब हो जाएगा Contradiction है तो क्या है इनमें खंडन है Contradiction करो आगे देखेंगे अगला है Contraband Contraband का मतलब होता है ब्रीच अवहेलना करना ब्रीच हमने पहले भी याद किया था वाइलेशन से कि अगर आपने कानून की संपतिय बेच दी तो आपने समझो क्या कर दिया वाइलेशन कर दिया तो यह Contraband तो country में याद रखेंगे country में कंट्री में बीच पर टिके country में बीच पर वैन ले जाना क्या है तो यह कानून का अभेलना है कानून की क्या है अभेलना है तो country में बीच पर वैन लेकर करना Contravene और ब्रीच याद हıllजाएगा इस ‫तरह से अगला है कंट्राइट कंट्राइट आसांसा वड़ जिसका मतलब होते है रिग्रेट करना। पस्चा अथ। क्या करना, Contrite यानि कि पश्चात आप करना Regret करना जैसे देखो क्या होता है कि हम कोई चीज़ Try नहीं करते तो हम बाद में पश्चता आते हैं कि कास मैंने Try कर लिया होता तो Contrite का मतलब होता है Regret अगला है Control Control का मतलब होता है Regulate करना देखो Regulator गैस में देखा होगा आपने Regulator दिया हो रहता है तो से हम क्या करते हैं जो गैस की Flame होती है उसको हम क्या करते हैं तो उसको हम Regulate करते हैं Control करते है Regulator से तो Control का क्या हो जाएगा Regulate करना अगला है Controvert Controvert का मतलब होता है Contradiction अभी हमने पढ़ा था ना Contradiction तो यहाँ पर दिया हुआ है contradict यानि कि क्या करना contradiction करना खंडन करना जैसे कोई बोल रहा है उसकी बातों को हमने खंडित कर दिया मतलब उसकी खिलाफ हमने बोला तो controversy से याद रखेंगे controversy कब होती है जब वाद विवाद होता है तब ही तो controversy होती है अगला है convergence convergence का मतलब होता है recover होना बीमारी से अच्छा होना उसे ही को हम बोलते है convergence से याद कने का तरीका बस इतना सा है देखिए कि कौन वाला सीन देख करके अब देखो कोई वेक्ति जो है किसी की यादास चली गई तो उसको डॉक्टर ने कहा कि इसको ऐसे से सीन दिखाई है जिससे इसकी यादास पुराने सीन दिखाई है पुराने पिक्चर दिखाई वीडियो दिखाई जिससे जो है इनकी यादास वापस आए तो धृद्रे उसकी यादास वापस आने लगी तो डॉक्टर ने पूछा कि कौन वाला सीन देखाया है आपने जो य का मतलब हो जाएगा कौन वाला सीन यानि के रिकवर कौन वाला सीन दिखाया जिससे रिकवर हो रहा है चलिए आगे देखेंग अगला है कन्वर्ज कन्वर्ज का मतलब होता है टॉक करना बातचीत करना तो देखो सॉरी कन्वर्ज कन्वर्सेशन से इससे ही बनाया कन्वर्से कर दो इस चीज को convert कर दो या फिर दूज जो है दही में convert हो गया तो यह convert का मतलब transform हो जाना उसके बाद देखेंगे अगला है convict, convict का मतलब होता है अपराधी, criminal आसान सा वर्ड है convict, बोलता है ना कि वो convict है, convict है का मतलब क्या अपराधी है, यानि कि criminal है, culprit है, तो culprit का मतलब क्या होता है दोसी होता है, ठीक है, convict होना, उसके बाद देखेंगे अगला है cornucopia, cornucopia का मतलब होता है treasure truth, यानि कि ज्यादा मात्रा में, देखें, या फिर cornucopia का मतलब यह जो आपको टोकली दिखा रही है न, दिख रही है, यह भी cornucopia ही होता है, तो देखो, हम ऐसे याद करेंगे, कि कापिया, कर कापिया, इतनी कापिया कर दे, इस document की, इतनी कापिया कर दे, कि बिल्कुल धेर लग जाए, न, ट्रीजर ट्रूफ, ट्रीजर एकदम धेर लग जाए, तो cornucopia का मतलब हो जाएगा treasure trophy यानि कि धेर लग जाना उसके बाद है corridor corridor का मतलब होता है passes बरामदा याद रखेंगे corridor passage corridor passage याद हो जाएगा कि यह corridor है असान था word है उसके बाद है corroborated देखो corroborated का मतलब होता है पुस्टी किया हुआ यानि कि confirmed देखो अब ऐसा है कि मैं अपनी कार लेकर के गया मैकैनिक के पास और मैंने मैकैनिक को कहा कि भीया इसमें ने मेरे कार्बूरेटर में कुछ फस गया है कार के कार्बूरेटर में कुछ फस गया है तो चेक करना तो मैकैनिक ने उसको चेक किया और फिर मैकैनिक ने confirm किया कि हाँ भी है कुछ ना कुछ जो है इसमें फसा हुआ है तो कॉर्बरेटेट का मतलब होता है कन्फर्म्ड उसके बाद है काउंटर फीट काउंटर फीट का मतलब होता है फेक, नकली तो ये भी आसान है याद करना कि काउंटर के पीछे बैट करके फेट ना ठीक है जैसे नोट होता है ना कि असली नोटों के बीच में नकली नोट फेट देना तो counter के पीछे बैट करके जो सेट जी है वो क्या कर रहते हैं तो असली नोटों के बीच में नकली नोट फेट रहते हैं यानि कि फेक नोट जो है फेट रहते हैं तो counterfeit का मतलब होता है यानि कि खाड़ी तो देखो कोव कैसा लग रहा केव तो खाड़ियों में ही तो केव होते हैं यानि गुफा जो होते हैं केव होते हैं कहां होते हैं बे में होते हैं खाड़ियों में होते हैं चले उसके बाद है हमारा कोविनेंट कोविनेंट का मतलब हो याद हो जाए कि आपको contract, bond और अगला वड़ है हमारा coveted coveted का मतलब होता है desire, इच्छा होना, अकांच्छा होना लालच होना, उसको हम बोलते हैं coveted तो अगर मैं coveted को थोड़ी दिल के kowet पढ़ लो, kowet ऐसा लग रहा, kowet, तो kowet में है, तो kowet में तेलो का जो है, वो कुवा है, तो हर country की क्या होती है, desire होती है, इच्छा होती है, कि हमारे पास भी कास, kowet जैसा क्या होता, तेलो की कुवे होते हैं, आना, तो हम भी आजाओ अमीर होते हैं, तो coveted का मतलब क्या हो जाएगा, desired next word है, वो है Credible, Credible का मतलब होता है BLEEVABLE यानी कि विश्वसनिय विश्वास करने के योग्य उसको हम बोलते है Credible अब देखें आपको Believe याद होगा Believe का मतलब होता है विश्वास ठीक है? और BLEEVABLE का मतलब हो जाएगा विश्वास योग्य Credible को आप याद रखें क्रेडिट से, यानि कि bank वाले आपको credit card तब ही देते हैं जब bank वालों याप पर विस्वास होता है भरोसा होता है, या फिर k्रेडिट का मतलब उधार भी होता है, तो कोई भी वेक्ति आपको उधार तब ही देता है जब उसको आप पर क्या होता है? भरोसा क्वेinkरा हुआ है अब आप देखेंगे सबसे पहले मियाद करेंगे इसको गुलिबल्ला से स्परीक है गल है गुली बल्ला को याद अगतने वाले वाली जो गुली रंटा heck है चोटे का मतलब होता है Tip Toe यहानि कि छुपकर सरक निकल जाना सरक जाना तो तो आपको पता होगा यानि टौ पर बिलकुल टौ पर चलते हैं तो आवाज नहीं करती है कि इसम सैलेंट ली हम आगे बढ़ते हैं करीप को कैसे जाद तो क्रीप को आपको याद रखना है क्रीपर से यानि जो क्रीपर होते हैं यानि जो लताएं होती है वो देखा होगा आपने कितनी आसानी से टिप्टो सरकते जाती है मैं पता भी नहीं चलता है वो कब बढ़कर के हमारे च्छत तक पहुंच गए या पिक्चर में देख पा तो क्रिस क्या करता है तो क्रिस बड़े-बड़े बिल्डिंग्स पर अराम से चढ़ जाता जाता है है और यहां पर लिखा क्रिटिकल यहां कि उचाओ चड़ाई अगला है क्रिटिकल का मतलब होता है सिवर्ली गंभीर रूप से हम बूलता है ना बहुत जाद सीवर कंडिशन है यानि बहुत ज़ाद गंभीर कंडिशन है critical situation है रहना तो critical critical हमने पहले भी आद किया था यानि बहुत ज़म्हिर होना critically होना critical situation होना seearily होना तो आसानसवर्ड है यह भी कि आगे है criticize criticize क्रेटी safe है भी असानसा अवर्ड है इसका मतलब होता है इंदा करना तो देखो criticized to आपको याद होगा, criticize का मतलब निंदा करना, कोई भी हम गलत काम करते हैं, तो लोग criticize करते हैं, या फिर अच्छे काम पर भी लोग criticize करते हैं, और यहाँ पर sensor जो लिखा हुआ है, sensor को मैं याद करूँगा, sensor board से, कि फिल्म में जब कोई अबद्र scene होता है, तो उसको sensor board क्या कर करते हैं, बुराई करते हैं, और फटकार लगाती है, director को, कि आपको इस scene को हटाना होगा, तो यहाँ पर sensor का याद रखेंगे, यानि criticize करना, निंदा करना, sensor board से, अगला है हमारा crucial, crucial का मतलब होता है, महत्वपून, तो बोलता है न, कि यह जो vitamins है, वो बहुत जदा crucial है, हमा D, E, K, तो सबके सब हमारे body के लिए क्या है, बहुत जदा crucial है, तो crucial का क्या हो जाएगा, vital, उसके बाद जो है, हमारा है, crude, crude का मतलब होता है, dirty, मैला कर देना, गंदा कर देना, तो इसको याद रखेंगे, कर दीना dirty, कर दीना मेरी पूरी सर dirty, तो crude, ठीक है, crude का मतलब क्या क्या हो जाता है, तो अलग अलग हो जाता है, तो पिर हो जाता है, तो crude का क्या हो जाएगा, dirty, शले आगे देखेंगे, अगला झो है, crude, जो है, cui traffic coming, ए तो, Quindiying होता है, तो, UN-Refined होता है, तो बस याद रखेंगा आपको crude oil, picture में आप देख पारोंगे, crude oil जो है, वह अन-rifined तो देखो, क्रुल को भी याद करना असान है, जैसे बोलते हैं बहुत जदा क्रुवल परसन है, यानि की निर्दई है, बुरुटल है बिलकुल, तो बुरा था से याद रखेंगे, वह बुरा था, बुरुटल था, निर्दई था, उसके बाद है करमबल, क्रमबल का मतलब हो और यहां पर क्या लिखा हुआ करंबल तो देखो करंबल के दो मिनिंग होता है एक तो करंबल का मतलब छोटे-चोटे टिकड़ों में विभक्त कर देना चोटे-चोटे टिकड़ों में डिवाइट कर देना दूसरा होता है किसी को अपने अधीन में कर लेना तो करंबल एक्स सब को अपने अधीन में कर लिया तो क्रम्बल का मतलब हो जाएगा सबमिसिव कर लेना अधीन कर लेना अगला है क्रुशेट क्रुशेट का मतलब होता है कैम्पेन धर्म युद्ध जिसको भी बोलते हैं तो देखो क्रुशेट को याद करेंगे ऐसे कि क्रुशेट्र यानि कि महाभारत का युद्ध कहा हुआ था तो क्रुशेट्र में हुआ था और क्रुशेट्र के महाभारत के युद्ध में सबने क्या लगाया था तो camp लगाया था सब राजाओं ने क्या लगाया था केंप लगाया था और दिनबर वो लड़ाई करते थे और night में camp में जो है विसराम करते थे या फिर जो भी बात चीत करनी होती थी युद्ध से यानि की प्रित्वी के सतह के बारे में भी आले को बहुत लइशकर 15 2 तरफ है उसके बारे के अब इसके मैंने आपको बताया था कई ऐने वाला है किंग का मतलब क्या मैंने बताया था धूर्त चलाक और मैंने स्रीड भी याद किया था स्री डव्लूडी पाठक से हैं कि बहुत ज्यादा चालाक हैं स्री डव्लूडी पाठक और स्लिक बेस का क्या है तो सिनुनिम से याद कैसे करेंगे एक कनिंग फॉक्स थी स्टोरी जो है दुबारा रिपीट नहीं कराऊंगा बस इतना बता दूँगा कहुआ और लोमडी वा उसके बाद याद रखेंगे कुपीडिटी का मतलब होता है ग्रीड लोग लालच तो देखो कुपीडिटी याद करना ये भी आसान सा है कुपिड कुपिड में जो एक संस्क्रित वर्ड है कुपित का मतलब होता है गुसा होना ठीक है गुसा हो जाना कुपित होना अब कु अगला है कुरिटिव का मतलब होता है healing यानि कि उपचारात्मक। अब आपने देखा होगा, जो hצ़ यूर आपने पढ़ा होगा कि उसे क्योर किया गया, क्योर किया मतलब असे क्या किया गया। ठीक किया गया, यानि अगर कोई विमारी से फ़ो घ्रसित था तो उसे क्या कर और दिखेंगे हील यानि की हीलिंग करना यह भी आसान सा वर्ड है हील टीक है चुले देखिये उसके बाद है क्यूरियस का मतलब होता है और इन्क्िजिटिव यानि जिग्याशू, अब देख इसको याद करने का तरीका, लेकिन लेकिन न्क्िजिटिव का मतलब होता है, जैसे इंक्वाईडी, ऐसे कोई वेक्षि Посक्षिंट, यहां पर एक वरड आरा हुई हैिक्विजिटिव, आती है तो ज्यादा कोशन करेगा हैं तो क्या हो जाएगा इनक्विजिटिव आगे देखें का अगला है क्यूट क्यूट का मतलब होता है चामिंग तो बोलता है ना बहुत ज्यादा क्यूट और चाम है वह चामिंग दिखता है क्यूट दिखता है तो क्यूट और चामिंग असा वर्ड है यह भी. उसके बाद, cynism, cynism का मतलब होता है kutill, यानि कि जो बहुत जाए क्या हो, bitterness हो. Bitter, तीक है? याद रखेंगे bitterness, kutill dans, cynism और cynic. तो cynic से cynism बना है, तो cynism को हम याद रखेंगे, तेखो जैसे हमने पहले याद किया है, syani, ठीक है, syani. सोानी वो बहुत ज़र सैयानी और क्या है बिटर है या नहीं याना किती बाते करती है बिटर बिटर तो हम बोल देता है she is damn cute, damn cute lady, यानि बहुत ज़दा संदर है, cute है, lady है, तो damn का मतलब होता है lady, उसके बाद है damp, damp का मतलब होता है wet, यानि कि भींगा होना, अब आप देखोगे यहां पे, जो wet दिया हुआ है, तो dump yard आपने सुना, dump yard, dump yard जहां पे क्या किया जाता है, कि कोडे कचड़े को dump किया जाता है, तो dump yard क्या होगा, हम इसा क्या होगा, भींगा हूँआ होगा, क्यूंक jeux में कूडा, कचड़ा, गीला, बारिस होते रहती है, तो बिल्कल क्युम वैट रहेगा, dump yard, तो जैसे देखो यहां पे एक वॉल है दिवार है तो उससे का वाल है विट हो गया डंप हो गया मैटन और पानी सीडरल नग जाती है तो उसे को हम क्यumed करते है डेंप का आगे मतलम होता है फिवाहित महिला यूदि यूट जिसको में बोलते हैं तो वह किन आपने damsel को हमें याद रखना तो damsel को फिर से हम dam cute से याद रखेंगे she is dam cute lady ठीक है तो damsel का मतलब भी होता है अविवाहित महिला maiden उसके बाद है dangerous dangerous का मतलब होता है hazardous यानि कि खतरनाक ठीक है अब देखो dangerous तो आपको यादोगा खतरनाक याद रखना है dangerous और यहाँ पर hazardous कि उसके बाद देखेंगे dapper dapper का मतलब होता है ठाट बाट वाला stylist तो देखो dapper में dapper dapper को अगर मैं पढ़ू rapper ठीक है rapper तो rappers जो होते हैं देखा होगा आपने कितने stylist रहते हैं तरह तरह के ring necklace वगरा पहनते हैं तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि जो dapper होते हैं बहुत ज़्याद क्या होते हैं stylist होते हैं चले इस तरह से आप देख लिए आपने अब आगे देखेंगे हम daring daring का मतलब होता है कि करज़श होना यानि कि बहुत ज़्यादा साहसी होना करज होना उसमें तो यहाँ पर दिया हुआ है तो याद करेंगे daring को जैसे आपने movies वगर देखेंगे साउथ की जिसमें लिखा हुरत था daring daring बाज खिलाड़ी तो daring बाज का मतलब क्या बहुत ज़्यादा हिम्मत वाला खिलाड़ी है तो यहाँ पर daring daring का मतलब साहसी हाला कि बहुत कोई वर्ड याद होगा उनके लिए नहीं है बस जिनको नहीं याद है वो ध्यान देंगे इन बातों पर उसके बाद है dauntless का मतलब होता है brave याने कि जो nider हो तो देंखो less 가 मतलब कम dont, दाटना तो जो डाटने से भी less कम ढरे यानी कि कम ढरे वो कैसा होगा वो brave होगा जो डाटने से भी कम डरेगा वो कैसा होगा तो बहुत ज़दा ब्रेफ होगा तो डांटलिस हो जाएगा चले आगे देखेंग अगला है डर्थ डर्थ का मतलब होता है कमी आकाल पढ़ना ठीक है scarcity और shortage तो देखो shortage का मतलब कमी होना किसी चीज की shortage हो जाना और scarcity का मतलब भी होता है कमी हो जाना और डर्थ को आप याद रखेंगे डी अर्थ यानि की कोई अर्थ अगर डी है ड्राइ है डी फो ड्राइ ड्राइ अर्थ तो उसमें क्या होगी food की shortage होगी अनाज की shortage होगी अनाज की कमी होगी देखो ध्यान जा सुनना इसको डी बिल्ली एट तो डी का मतलब नेगटिव नॉट होता है और बिल्ली और एट का मतलब खाना अगर आप अपने बिल्ली को खाने को नहीं देते हैं डी बिल्ली एट अगर आप अपने बिल्ली को खाने को नहीं देते तो वो क्या हो जाएगी, weak हो जाएगी, कमजोर हो जाएगी, तो debilate का मतलब हो जाएगा, weak हो जाना, यानि कि कमजोर हो जाना, उसके बाद है deception, deception का मतलब होता है, धूर्थ, cunning, तो देखो deception, डिसीव से बना है, धूर्थ है ना, अग्ला देखेंगे DECIMATEED का मतलब होता है DESTROY कर देना बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है अब देखो डेसिमेट को अगर मैं पढ़ो डेसिमल टीक है डेसिमेट डेसिमल तो डेसिमल वाले जो मल्टिप्लिकेशन होते हैं अगर आपने उसमें थोड़ा सा भी डेसिमल इधर उदर लगा दिया तो पूरा आपका कैलकुलिशन क्या ह हो जाता है डिस्ट्रॉय हो जाता है है अगर आपने डेसिमल थोड़ा सा भी इधर उदर किया तो पूरा कैलकुलिशन आपका डिस्ट्रॉय हो जाएगा तो डेसिमेट का मतलब क्या हो जाना डिस्ट्रॉय हो जाना अगला डिसाइफर तो डिसाइफर का मतलब होता है इंट decrypher का मतलब हो जाएगाitter Prate याने की अर्थ निकालना, चलिए आगे देखेंगे, अगला है डिकलनेशन डिकलनेशन का मतलब होता है, पतन होना गिरावट आना, डिके होना तो डिके भी होगी है, डिके का मतलब सड़ना भी होता है, अब चलिए कि इसका मेनिंग देखेंगे, यह मैंसे याद कैसे करेंगे, तो decline होना, decline का मतलब क्या होता है, गिरना, decline होना, तो ही हैँ, है, इहां पर declination का मतलब पतल यानि की गिराओ, Decay, decrease यह भी आसान से वर्ट यह, decrease का मतलब कमी होना, decline होना अभी जिसके मैं बात कर रहा था decrease का मतलब घटना और increase का मतलब बढ़ना होता है जो कि इसका opposite word होगा decline का opposite word incline होगा चले decree decree का मतलब होता है verdict यानि कि अदालती हुकम तो इसको याद कैसे करेंगे हम decree को अगर मैं decree को degree पढ़नो ये degree आपको क्या करना चाहिए आपको अगर verdict देना है यानि कि आपको judge बनना है अदालती हुकम देना है तो आपके पास judge की degree होनी ज़रूरी है तो decree degree किसकी verdict की verdict चले ऐसा बिट जो है असा वर्ड है हम बोलता है जूरी ने अपना verdict सुनाया फैसला सुनाया नेक्ट है डेकरे पीट का मतलब होता है कमजोर फीबल फीबल जो है इसका synonym से अब देखे फीबल को हमने बार बार याद किया है fever से की फीबल होने के बाद लोग क्या हो जाते हैं कमजोर हो जाते हैं वीक हो जाते हैं और decrepit को अगर मैं ऐसे पड़ू कि देखरे पीट, देखरे पीट, मैरे सुलज मत, मैं तुझे में पीट पीट करके क्या कर दूँगा? बिल्कुल फीबल ला दूँगा, बुखार आ जाएगा तुम्हें, तो देखरे पीट का मतलब क्या हो जाएगा? तो निर्बल होना यानि कि फीबल होना उसके बाद है डेकरिपीट यानि कि ये भी आसान सा वर्ड है उसी का सेम वर्ड है ये भी डेकरिपीट का जिसका मतलब होता है निर्बल होना फीबल ने से यहाँ पर कर दिया गया है चुले अगला जो वर्ड हो है डेडिकेट डेडिक ओक्रिकीत करना चाहता हो ओक्रिश् समल चाहों कि भुक में भी लिखा प voter direct डीरिकेट टॉ माय टीचर तुèce यह णिरT डीवोटी यानि कि समर्पित होना डीवोटी टीवोट का मतलब भाक्त भी होता है डेडिकेटेड फिर से दिया हुआ जिसका मतलब होता है कमिटेड यानि कि समर्पे तो बोलते है ना कमिटेड है बिलकुल है ना मैंने कमिटेड कर दिया कमिटमेंट कर दिया डेडिकेट कर दिया चलिए अगला है डेडिकेशन डेडिकेशन का मतलब कमिटमेंट जिसके में ब गहरा और intense बिलकुल intense का मतलब होता है दोस फ्लॉओए से तो देखो डिफेक्ट और लो क्वालिटी कैसी होती है डिफेक्ट्टि होती है तो डिफेक्ट का मतलब फ्लॉओ यानि कि दोस उसके बाद है differ, differ का मतलब होता है टालना, postpone करना, delay करना किजी काम में, तो देखेंगे आप, हमने इसको याद किया था, differ कि कोई differ ही होगा, जो बार-बार अपने project को, अपने काम को क्या करेगा, postpone करेगा, delay करेगा, तो differ का मतलब क्या हो जाएगा, postpone और delay करना, ठीक है डिफर याद रखेंगे डिफर डिफर उसके बाद है डिफरेंग्स का मतलब होता है आदर रिस्पेक्ट सम्मान ओविशियंस कम्प्लाइंस कम्प्लाइंट तो हमने पहले भी याद किया था और बाके इसको याद करने के तरीका ऐसे है आप देखेंगे कि जब तक आप कोई डिफरेंट काम नहीं करोगे तब तक आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलने वाला है अगर सब एक ही काम कर रहा है आप भी वही काम कर रहे हो तो आपको रिस्पेक्ट नहीं मिलेगा तो डिफरेंस का मतलब क्या हो जाएगा रिस्पेक्ट अगला देखेंगे जो कि obedience का उल्टा है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा बात ना मानना रजिस्टेंस पैदा करना अवरोज पैदा करना चुनाथी देना तो यह defiance का मतलब resistance उसके बाद देखेंगे defiance same word है rebellious rebellious का मतलब विद्रोही विद्रोह करने वाला जो आपकी बात ना मानने तो defiance का है क्या हो जाएगा पिक्चर देख पा रहे होंगे चले उसके बाद deficiency deficiency का मतलब होता है कमी और inadequacy इसका क्या है synonym से तो deficiency यानि कि कमी अना बोलता है ना कि आपको जो यह बिमारी हुई है इस deficiency से हुई है और समय हुईğे तो इस तरह से जोँ होता है क्या हुई है और वाइट मेन ड इक कमी इसिंट का मतलब होता जो हमने पहले भी आद किया थैं ratio मातरा में और उसी आपोजिट है चले आगे देखेंगे अगला है deficient deficient का मतलब होता है अपूर्ण यानि deficiency से ही याद रखेंगे इसको lack का मतलब कमी LAC के उसके बाद देखेंगा definite definite का मतलब निश्चित होता है complete होता है आसान सा वर्ट है definite हम बोलता है यह बिल्कुल मिल्म उसके बाegt इसको याद हम ऐसे करेंगे की लड़की देश्च करने के बाद के बाद हो data दुर्टा को ने किसीने प्रपोच कर दियो लड़की ने रिजेक्ट कर दिया तो लड़का क्या हो घ्च्ट हो गया है Lucius यहांनी कि स्वाधिस्थ होना स्वाधिस्थ लगना अब देखो इसको याद करने का तरीका क्या यह है जैसे आपने सुना वगर delicious कोई भी अच्छा था food होता है testy food होता है तो हम बोलते हैं delicious ना कि delicious food है तो भी हो जाएगा Licious, delicious, delectable आसान यानि कि नौमिनेशन के टाइम डेली गेट पर आकर लुट मांखते हैं ना यानि की Nomination के Time पे जो Leaders होते हैं Delegate पर आ करके क्या मांखते हैं Vote मांगते तो Delegate का मतलब हो जाएगा Immaate उसके बाद दीखेंगे अगला है Delicate ठीक है वो डेली गेट था और यह है Delicate तो Delicate का मतलब होते है Frail यानि की Cumal तो इसको याद याद रखेंगे डेली और कैट से तो कैटरीना कैट से कैटरीना याद रखेंगे डेली कैटरेना किसे तो लक्स साबुन से नहां करके क्या हो गई कोमल हो गई याद रखेंगे कोमल हो गई और बाकी सब हीरोईनों को उसने क्या कर दिया फेल कर दिया ठीक है फेल कर दिया तो delicate, frail अब आपको ये याद रहेगा उसके बाद है हमारा delighted delighted का मतलब होता है joyful यानि कि joy करना, enjoy करना आनन्द उठाना तो यह delighted बोलते हैं न, delighted, या फिर कभी-कभी आपने देखा होगा, बच्पन में जब light चली जाती तो हम उदास हो जाते थे, लेकिन जब light दे देता था, तो हम बोलते थे, यानि कि बिल्कुल खुस हो जाते थे, enjoy करने लगते थे, enjoy करने लगते थे, तो delighted का मतलब हो जाएगा joyful, उसके बाद देखेंगे, अगला है, delineate, delineate का मतलब होता है, वर्नन करना, explain करना, वही है, delineate, तो देखो, delineate, ठीक है, तो दी, अगर तुम्हें इस poem के lines आते हैं, ठीक है, delineate, अगर आपको, दी, दी, आपको अगर इस line के, इस poem के lines अगर आते हैं, तो क्या कर दो, तो delineate कर दो, यानि के explain कर दो, मुझे समझ में नहीं आ रहा, poem, उसके बाद है, deliquent, असान सवड़ है, delinquency, deliquent, जिसका मतलब होता है, offending, देखो, इसका actual meaning होता है, deliquent का मतलब, बाल अपराधी, यानि के जो बालक हो, और जिसने अपराध किया हो, उसको हम बोलते है, deliquent तो deliquency, deliquent, जिसका मतलब होता है, बाल अपराधी, offending, याद रखेंगे आख, हसान सवड़ है, उसके बाद है, deluge, deluge का मतलब होता है, flood और overflow, यानि कि बाढ़ हाना, flood आना, तो देखो, deluge को अगर मैं पढ़ हूँ, daily huge, तो अगर daily huge मात्रा में बारिस होगी, daily huge amount में अगर तो flood ही आएगा न, बाढ़ आ जाएगी, overflow हो जाएगा, बाढ़ आने के बाद, तो deluge का मतलब हो जाएगा, flood यानि कि overflow हो जाना, आप देख पा रहे होंगे, picture में, daily बारिस होने से flood आ गया है, उसके बाद है, demise, आसान सवड़ है, demise का मतलब होता है, death, मिर्तियू, बोलते है न, किसका क्या हो गया, demise हो गया, मतलब उसकी क्या हो गया, मिर्तियू हो गयी, वो मर गया, तो demise का मतलब हो जाता है, death, ये भी आसान सवड़ है, उसके बाद देखेंगे, demonstrate करना, ये भी आसान है, बिल्कुल, show करना, demo देना, हम बोलते हैं न, demo 2, demo 2 का मतलब क्या, करके navigation का synonym साया था denial, जिसे मैंने आपको करवाया था, याद कि अब उसने निकाह करने से मना कर दिया, ठीक है, deny कर दिया, तो denial का मतलब होता है, dismissal, यानि कि, इनकार कर देना, आसान सा वर्ड है, ये भी denial, अब, उसके बाद है, denomment, तो देखो, denomment, denoma, ठीक है, denoma का मतलब होत उपसनहार होना, बोलता है ना कि, ये story अपने climax पे पहुँच गई, तो ये denoma, याद करने का तरीका ये ऐसे है, कि, उसने denomment का announcement कर दिया, यानि, उसने, यानि कि, कोई, अगर orator है, वकता है, किसी show को orate कर रहा है, तो हम उसको वो बोलता है, कि, अब क्या है, अब मैं announcement कर करना जा रहा हूँ, denomment का, यानि कि, उपसनहार का climax का, तो denomment का मतलब हो जाएगा हमारा climax, उसके बाद, depict, depict का मतलब होता है, characterize करना, वर्नन करना, तो देखो, यहाँ पे लिखा हुआ, depict, तो depict से आप DP का भी याद आता है, कि DP का हर movie में, अपने character को अच्छे से play करती है, ऐसे भी आद कर सकता है, character से, लेकिन यहाँ पे characterize है, जिसका मतलब होता है, वर्नन करना, तो देखो, the picture, तीक है, अभी आपने delineate पढ़ाता, कि the line आते है, आपको poem के, तो आप क्या कर दो, explain कर दो, लेकिन यहाँ पे क्या है, अगर आपको pictures के बारे में मालूम है, तो आप उसको क्या कीजिए, characterize कीजिए, वर्नन कीजिए, आगे देखेंगे, अगला जो word है, वो है deplore, deplore का मतलब होता है, regret, अनि कि पश्चा ताप करना, विलाप करना, आप इसको देखेंगे, तो लगेगा लिखावा, deplore, deplore का मतलब आसू, पहले भी मैंने आपको बताया है, deplore, गहरी आसूों से रोना, तो वो गहरे आसूों से अब रो रहा है, क्यों रो रहा है, क्योंकि रो रहा है, पश्चा ताप कर रहा है, अनि पश्चतावा कर रहा है, तो यह हो जाएका deplore का मतलब, regret करना, पश्चा ताप करना, पिक्चर पर देख पा रहे होंगे, यह क्या कर करके impeachment लगा करके अपने क्या कर दिया तो आपने किसी राष्ट पठती को किसी प्रधान मंत्री को आपने क्या कर दिया उसके से डी यानि कि मोकरी अब अहां पर देखेंगे याद करने का तरीका मोक तो आपको याद होगा देखें मोक टेस्ट आप लगाते होगे मोक मारते होगे आप मोक लगाते होगे लेकिन एक मोक का मतलब होता है मजाक उडाना भी मोकरी ठीक है अब यहां पर डिराइड का मतलब जो है म मजाक उड़ाना इसको याद कैसे करेंगे कि आपके दोस्तने एक सुपर बाइक खरीबी है जो बहुत काफी एक्सपेंसिव है महंगी है और आपने उसको कहा कि दे मुझे भी राइट करनी एक बाइक को तो आपका जो वह दोस्त है वह अगाल आपके कि बता ते रही वागात है यह ईतकत करने उर और वह आप परे खिल्ली उड़ाने लगा मोकरी करने लगवा मजाक उड़ाने लग City में देख पा रहो है देती में सूपरधार को उसके बाद Deriv का मतलब होता है उपात इसको भी चले और चले उसके बाद है Deriv अब देखो याद होगा बतना करना कभी कभी यहाँ पहले देखा होगा स्पाइवाले मूवीज में जासूसी वाली मूवीज में कि यह यह वह पंड्राइब लेकर कर जाता है और सारी जो फाइले hebben है वो अप्टेन कर लेता है तो ॉसके बाद देखेंगे का मतलब होता है परित्याग करना एक वोधार्ट ठीक है याने कि एक तो होता है बə 750 क कहते हैं लेकन यहां पर क्या है डी्जर्ट एक तो का मतलब वह भी होता है तलिक में रेगिस्थान आप यहां पर क्या है olduğunu चोड़ देना तो आपने उसको क्या कर दिया रेगिस्तान में अकेला चोड़ दिया आपको याद होगा अब कैट ने सारे बंधन जो है तोड़ लिए रनबीर के साथ और विकी कॉसल दे साधी कर लिए तो वे बंदन का मतलब परित्याग कर देना चोड़ देना और होती है याना सुखी कोपनट जो होता है वह होता है यह देसिकेटिड यानिके ड्राय उसके बाद देखेंगे उसके बाद है डेसोलेट डेसोलेट का मतलब होता है उजाड ठीक है यानि कि बिल्कुल उजड़ा हुआ बलीक अब इसको जब आप देखेंगे यहां पर डेसो लीक से आप याद रखेंगे लीक और आपने घुपाल गैस त्रासदी के बारे पढ़ा होगा जब मिथाइल आइसोसाइनाइट गैस जो है वो रिलीज हुई थी मतलब लीक हुई थी तो वो सारा जो एरिया है वो उजाड हो गया था तो वही हो जाएगा आपको उजाड आप एकों रहेगा अकेले रहेंगे आप लोनली रहेंगे तो वही है दिव्यूइट धिया हुआ है उसके बाद डेस्क्रिप्ड डेसपेरेशन तो देखें, desperation का मतलब होता है, hopelessness, यानि कि निराज सा, desperate, आपने पढ़ा होगा, despair आपने पढ़ा होगा, मैंने याद करवाया होगा, आपको despair, और भी वीडियो में, despair, ठीक है, तो देश क्या है, बिल्कुल, ऐसे याद रखेंगे, कि देश को उस पर नाज था, पर उसने क्या क despicable का मतलब होता है, hateful, यानि कि नफरत, तो वही यहाँ पर despicable लिखा हुआ है, याद करने का तरीका ऐसे है, देखेंगे, कि despicable, आप किस से बात करना पसंद करते हो, जो आपको अच्छा लगता है, लेकिन आप किस से बात करना नहीं पसंद करोगे, जिस से आप hate करोगे, तो despicable, यानि कि despicable, आप उसी से बात नहीं करते, जिसको आप hate करते है, तो despicable का मतलब हो जाएगा, घिनोना, यानि कि hateful, उसके बाद है despodent, despodent का मतलब होता है, dejected, अगर आपको याद हो, तो हम पहले भी याद कर चुके हैं, कि जब लड़की ने उसको क्या किया, reject किया तो वो क्या हो गया, deject हो गया, depressed हो गया, और वहापर depressed ही दिया हो था, इसका sinonim, है ना, deject का, एकने, यहापर despodent है, तो despodent को हम याद रखेंगे, देश-Pande से, कि जब देश-Pande को फांसी की सजा होई, तो पूरा देश जो है, वो depressed हो गया, जब देश-Pande को, देश- मतलब होता है बदहाली इंडिजन्ट तो याद करने का तरीका ऐसे है कि देश के इंस्टिचूट कोरोना टाइम में बिलकुल बदहाली से गुजर रहे थे देखा होगा आपने कि जो इंस्टिचूट से बंद हो गए थे और इंकम का जरीया नहीं था इंस्टिचूट के पास रिऊन हो जाना अब देखेंगे आप यहां पर यां ल की जो यह होते हैं सोते हैं तो इसके बॉखयां चैनी schools फूटे का मिनिंग दिया हुआ है फ्रूगल का मतलब किफाइथी होता है ठीक है अब इसका जो है सिनम दिया फ्रूगल तो इसमें मुझे डाउट है मुझे ऐसा लग रहा है कि गलत है तो आप इसको एक बार चेक कर लेना इसलिए मैंने आप पर लगा दिया था आगे देखेंगे हमसभ क्या हो जाएगा तो बने अगे देखेंगे धिट्था मतलब मतलब होता है डिसकवर करना फोजना किसी चीज को व्शना होजऑ करना वे भाए इसका और करना उसकी बाद है डिटीरिघ थीरिठ रएक्ड अ तो देखें यहां पर क्या होता है यहां पर लिखा वह देख तेरी औरत तो बस ऐसे आद लगेंगे कि अगला है Determine, Determine का मतलब होता है, निर्धारित, Resolve, तेक है, अब देखिए, यहाँ पे क्या है, कि Determination आपको याद रखना है, Determination का मतलब क्या होता है, दिर्ध इच्छा सकती, जो बिल्कुल निर्धारित हो, तो वह है Determine दिया हुआ है, Resolve दिया हुआ है, चले, आगे है, Detractors, Detractors मतलब होता है, आलो चक, निन्दा, Critic, तो देखो, Detract से उसको याद रखना हो, Detract, अगर आप अपने Track से Detract हो, तो लोग क्या करते हैं, आपको criticize करते हैं, यानि कि आपकी क्या करते हैं, बुराई करते हैं, निन्दा करते हैं, तो इसलिए आपको अपने Track से बने रहना है, अगला है devastated devastated का मतलब होता है नस्च करना डिस्ट्रॉय कर देना तो देखो इसको याद रखेंगे ऐसे देखो जैसे यहां पर लिखा हुआ यहाँ पर याद रखेंगे देवा तो देवा दिदेव महादेव की जो तीसरी आख जब खुलती है तो राच्छत क्या हो जाता है त कि झाना। देवादी देव महादीव की जब तीसरी आख खुलती है तो राज्चत क्या हो जाते हैं बिलकुल डिस्ट्रॉई हो जाते हैं तो यह का मतलब क्या हो जाना देविएशन और आपने पढ़ा होगा साइन्स में यह जब अपने पत्त से विचलित हो जाती जैसे इसक भटक जाना पत्थ व्रस्ट हो जाना चलिए आगे देखेंगे अगला है डाइस से ठीक है डाइसी का मतलब होता है अंसर्टन यानि कि अव विस्वस नहीं है जो निश्चितना हो तो डाइस खेलना लुडो खेलना तो उसमें क्या है अनिश्चितना ही तो होती है न थोड़ी उसके बाद है डिक्टेटर डिक्टेटर का मतलब होता है टाइरेंट यानि कि ताना सा तो देखो ये भी आसान से वर्ड है आपने पढ़ा होगा न डिक्टेटर सीप आपने पढ़ा होगा डिक्टेटर सीप और आपने पढ़ा होगा जैसे इंडिया में हमारा लोगस्तंत तो सब लोग टायर हो जाते हैं डिक्टेटर में सब लोग तायर हो जाते हैं परिशान हो जाते हैं किस से तो इस तरह से यहां पे दिया हुआ है जैसे आप देख पा रहे होंगे कि Adolf Hitler का है तो Hitler भी क्या था, एक ताना सा था दिक्तर भी था, डिक्टेटर सिप भी था उसके बाद देखेंगे अगला है वह एडिफिदेंस डिफिदेंस का मतलब होता है संकोच तो दिख अपोजिट है confidence का, अब कोई व्यक्ति confidence है, तो बिल्कुल confidence में जीएगा हर बात confidently कहेगा लेकिन जो diffident है तो भाईयों संकोची रहेगा meekness दब्बू पना हमने याद किया है meekness यानि बहुत ज़्याद मीख है वो दब्बू है तो यह जो diffident dense है वो opposite है किसका obedience का उसके बाद देखेंगे देखेंगे दिल और आंटी तो अमेचर लोगों का दिल जो है आंटी पे भी आ जाता है तो देखेंगे अमेचर से याद रख लेंगे सौकीन उसके बाद है diminutive का मतलब होता है ठीक है छोटा तो देखो diminutive में एक वर्ड आ रहा है यहां पर एक तो बाद याद किया था कतास्ट्रोफी याद किया था डिजास्ट्र वर्ड हुए पूरा कि अगला वड़ यह है डिस्ट्रन डिस्किमनेट करना परशिव करना तो याद होगा कि आता में discriminate करना यानि कि अलग-अलग करना पहचानना यहां पर discern दिया हुआ है तो देखो concern का मतलब क्या होता है able to understand और discern का मतलब क्या होता है able to distinguish याना concern का मतलब able to understand यानि समझना समझने के योग यह लेकिन discern का मतलब क्या होता है able to distinguish आगे देखेंगे अगला है discover, discover का मतलब होता है, खोज करना, find करना, तो आसान सा word है discovery, खोज करना, discover करना, उसके बाद देखेंगे, discriminate, भेदभाव, ये भी आसान सा word है, आपने पढ़ा होगा history में, discrimination in South Africa, तो South Africa में भेदभाव हुआ था, discrimination हुआ था, काले गुरों के बीचों में, इसको तो सबको याद होगा ये वर्ड, उसके बाद है, disgrace, कलंक, dishonor, ठीक है, तो grace का उल्टा ही है, disgrace, ग्रेश का मतलब बिलकुल संदर, और बिलकुल बोलते हैं, honored वेक्पी, लेकिन disgrace का मतलब होता है, dishonor, यानि की कलंक कि, discussed का मतलब होता है, dislike करना, हम बोलते हैं न, कि disgusting, कितना disgusting है ये, तो वही है, discussed का मतलब क्या करना, dislike करना, पसंद ना करना, उसके बाद जो है हमारा, disheartened, disheartened का मतलब होता है, निराज करना, depressed कर देना, तो देखो, disheartened, यानि की hurt का opposite क्या हो गया, तो निराज हो गया वो, है न, depressed हो गया, तो disheartened का क्या हो जाएगा, depressed, उसके बाद है, disheartened, disheartened का मतलब होता है, clutter, यानि की बिखेरना, ये भी आसान सा वर्ड है क्याते, देखो, heavelle's का बल्व गिरा, heavelle's का बल्व गिरा, और वो क्या हो गया, गिर करके बिखर गया, और clutter तो आसान सा वर्ड है, heavelle's कम्पनी का बल्व गिरा, तूट कर क्या हो गया, disheartened हो गया, यानि की बिखर गया, और clutter, आसान सा वर्ड है, clutter का मतलब बिखर जाना, चलिए, आगे देखेंगे, अगला है disparity, disparity का मतलब होता है, difference, यानि की और समान सा, तो देखो, dis pair, यानि pair और despair, यानि की, dis pair है, और समान है, जैसे हम चपल बगएर लेते हैं, तो pair में लेते हैं, लेकिन ये क्या है, dis pair है, यानि की और समान है, difference है, दोनों के बीच में, एक चपल पाच नमबर का है, दो नमबर का है, तो वही हो गया disparity, उसके बाद है, हमारा, वह है, disproportionality, तो देखो, disproportion से याद रखेंगे, आप इसको, unreasonable, जैसे यहाँ पर क्या दिया हुए, कि proportion, proportion का मतलब होता है, ब्रेक करना, डिस्टर्ब करना, और ब्रेच करना, इसका मतलब हो जाएगा, भंग करना, किसी चीज को तोड़ देना, तो देखो, आपने देखा होगा, कुछ जो इमेल साते हो, वो डिजरप्टेड होते हैं, डिजरप्टेड फाइल, इस तरह से दो टुकडे में, ब्रेक होकर करके आते हैं, आपने देखा होगा, डिफरेंटली आप अगर इमेल वगरे यूज करते होगा, तो आपने देखा होगा, कुछ ऐसे इमेल साते हैं, जो डिजरप्टेड होते हैं, ब्रेक होते हैं, disrupt का मतलब break करना, disturb करना, breach करना और breach हम पहले भी याद कर चुके हैं, उसके बाद है disseminate, disseminate का मतलब होता है, dispose करना, circulate करना, फैला देना, जैसे यहाँ पर देख पा रहोंगे, फैले हुए हैं सब, तो disseminate, अब देखो यहाँ पर, seminar आपने पढ़ा होगा, seminar का मतलब होता है, जह यहाँ पर लोग एक जगा पर एकत्रित होते हैं, इकठा होते हैं, जमा होते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है disseminate, यानि कि disseminate, मतलब क्या हो जाना, बिखर जाना, circulate हो जाना, डिसपर्ज हो जाना, आपने डिसपर्जन ऑफ लाइट भी पढ़ा होगा, यानि जिसमें लाइट एक जगास निकल करके डिसपर्ज हो जाती है, जैसे सन का है, सन की लाइट, उसके बाद है, डिसिपेटेड, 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 डिसिपेटेड का मतलब होत उसके बाब देखेंगे अगला जो वर्ड है ऋ है decisions तो यह अथानता है डिजॉल्व हो गया आपने साइंस इंक मे पड़ा हो गया पानीमे जैसे नमक 2017 क्या हो जाती है डिजॉल्व हो जाती है Let's go खाल striking तो आपने देखा ओग बहुत आपने कपड उसके बाद देखेंगे, डिजटेस्ट, डिजटेस्ट का मतलब होता है, अरूची होना, यानि किसी चीज में मनना लगना, लोधिंग होना, लोधिंग भी एक आसान सा वड़ है, और डिजटेस्ट, यानि कि अगर आप उसमें टेस्ट नहीं ले रहे हो, तो भाई, आप उसम इस लग रही है, मतलब क्या है वो आपके लिए unpleasant है, pleasant तो होगी नहीं, उसके बाद है, distinguished, distinguished का मतलब होता है, acclaimed, honored, यानि कि असाधारन, है तो आप, question ऐसे होता है, distinguish between them, यानि कि, acclaimed करना, यानि कि, अक्लेम का मतलब प्रसंसा करना, तारीफ करना ये भी होता है, और असाधार तो वही यहां पर distinguish between them question भी आता है कि इनके बीच में अंतरस पस्ट करो यानि कि अलग-अलग करो चले आगे देखेंगे अगला है distribute distribute का मतलब होता है वितरन कर देना अब कुछ दिर पहले circulation भी आया था हमने पढ़ा ता सर्कुलेट कर दिया गया अब यहां पर distribute distribute का मतलब बाट देना चीजों को या फिर लोगों को बोलता है किसको distribute कर दो लोगों में के बीच में क्या हो गया conflict हो गया जगडा हुआ तभी तो वह दो भाई डिवाइड हो गया तो कर दिवेशिव का मतलब हो जाए conflicting कि उसके बाद है डाइवल्च का मतलब होता है भेद खोलना रिवील कर देना अब देखो यहां पर dive का मतलब क्या तो डिवाइड कर देना दो क्राइड कर देना अवर्वायड करके निकल जाता है यहां कि क मतलब क्या करता है अगले डोस डोस का मतलब होता है क्मांड देते हैं तो जो हमारे डॉग है वो क्या करते हैं उसको अवाइट करके निकल जाते हैं होता है ना कभी-कभी हम बुलाते हैं कम कम टॉमी कम तो हमें अवाइट करके निकल जाते हैं तो डॉग जी जो है कभी-कभी हमारे कमांड सो क्या करते हैं अवाइट करके निकल जाते हैं तो इस तो अगर मैं इसको थोड़ी दिल कैसे पढ़ों दूर जाके मर देखो यहां पे लिखा दूर जाके मर दूर और मरोज तो दूर जाके मर तो दूर और मरोज बस कभी-कभी क्या होता है कि आपको लिंक कर लेना चाहिए वर्प्स को तो जो है आप कभी नहीं को भूलेंगे और नहीं को अभनहों को अब यहां फे ड्रैजक का मतलब होता है खीजना पुल करना असान सा वर्ड ट चीज को जाना और रग करते हैं घेफ दीज़ते हैं ट्रेक का पुल कि उसके बाद ट्रेड़ का मतलब होता है यानी कि डार जाना भयानक लगना तो त toss d Water Admin ड्रेड़ डेड़ तो ड्रेड़ाद्म को देख करके कौनद फिर नहीं होगा ड्रजाएगा तो ड्रेड़ क्या हो बलैबर बनाओं ब्लैदर का मतलब हो जाएगा बट। अब हाँब क्या है रिखला बंद करो बक्वास ड्रीजल कमतलब उता है आंहें जानल मक क्रोड़ी वर्च नसवे दिए बारिज लिए तो जो जल धीर थीरे बरस्ति ए उससको किया उसको किया की ए ओना ड्रिजल ओना बुन्दा बांदी उसके बाद है द्रायवजी। द्रायवजी का मतलब होता है Enfin यांने की नंदरालू थिक है तो आसान सा वर्ड हैió ड्राओजी बहुत बार आप आप ने इस ब्रड को यूज का होगा ड्राओजी ड्राओजी का मतलब क्या होतादaşloeियृ नंदरालू उसके बाद है डक्ट, डक्ट का मतलब होता है कि नली का यानि एक पाइप की जैसे जो होता है उसको हम बोलते है डक्ट और कनाल जो है इसका सिन्म दिया हुआ है तो कनाल तो आपको पता होगा ठीक है लेकिन डक्ट आप मेंसे किसी को ना पता हो तो ओवी डक्ट से याद करे यह एक यह पहल दिलीसेस से आज और की मिठाई कैसी है पिल्कुल डिलीसेस साथ नवेट है। यह प्रियाद रखेंगे यह पिर याद रखेंगे किडल जिल का पानी ते कैसी पीने में में सही हो बूलिस जाएगा सुष्वीट dual seam का मतलब क्या है दो पेर यानि जोड़े में लगते हैं चलिए आगे देखेंगे अगला है duplication duplication का मतलब होता है copying यानि की परती लीपी देखो duplication, duplicate बोलते है यह बिल्कुल मेरा duplicate है मतलब मेरा क्या है, बिल्कुल copy है carbon copy है तो duplication का मतलब copying उसके बाद है Earn Earn का मतलब होता है कमाना अचीव करना तो यह ज fries याद करना रियाक को एक तो आप एसे ख़ञेंगे देख लिज़ें ज्यासा लग रहा है और italiano मैं लिखा चेलो दिलवा करके रहूंगा होता है कि यसे एक टीचर होते हैं बोलते है कि इन तुम जितने भी मेरे चेले हैं सब और मैं क्या क्या दिल this пок रचात्यूंर का मतलब क्या हो जाएगा रैंक उसके बाद है electric Coolそ« इक लांकिक का मतलब होता है diver d आप उसमें क्या करते हो इसका कहिए सब्सक्राइब हो इसक부터 है यानि है डो आई यानिक भी तो आपके पैसे data अगर पैसा है अपके इसम nella काल भॉल्क के तो वहाद करना मेन कैसे यान रखेंगे घल什麼 enrollike जैकेट खरेने को गया है आप और वहां पर जैकेट वाले ने आपको बोल दिया कि 350 का है तो आप क्या बोलोगे बहुत जज़ा एकनोमिकल है आप उसको तुरंद खरीद लोगे तो एकनोमिकल का मतलब हो जाएगा थ्रिफ्टी उसके बाद है हमारा एकस्टसी इस एकस्टसी का मतलब होता है जोई हैपिनेस तो देखो आपने यह डार्क चॉकलेट खाया होगा डार्क एकस्टसी खाई होगी आपने चॉकलेट तो बोलता है ना डैरे मिल्क खाई जाती है तो खुसियों में चॉकलेट जो है एकस्टसी च इसने पर फेस को पूरी तरह से मिटा धिया खतम कर दिया तो भाई पहचान कैसे हूए कि कौन किसकी बाधी है सो एक है कि प्लिप क्लिप मिटा देना खतम कर देना अब प्लिंद कि यह बोली हमने बूलना समापत कर दिया है उत्की और इसके बाद है हमारा не effect का मतलब होता है नतीजा, result तो देखो effect का मतलब बोलता है कि क्या effect निकला, क्या नतीजा निकला तो वही है result यहाँ पर, आसान सा word है उसके बाद है हमारा efficiency, efficiency का मतलब होता है capability तो याद करेंगे इसको कि उसमें कितनी efficiency है या फिर वो कितनी efficiency के साथ जो है math को solve करता है या फिर questions को exam में solve करता है तो वही capability, capacity चले, अगला है effizy effizy का मतलब होता है dummy, यानि पुतला आपको dummy पता होगा, जैसे आप कपड़े की दुकान में जाते होगे, तो वहाँ पर एक dummy खड़ा कर दिया जाता है, उसको set, pen और cap पहना आकर खड़ा कर दिया जाता है ताकि लोग आकर कर देखें, लेकिन effizy आपको अगर नहीं याद हो, या बहुतों को याद भी होगा तो आप यह से याद करेंगे, कि जैसे e-figure तो dummy figure, यह कैसा figure है, तो dummy figure है इफिजी का मतलब क्या हो जाएगा, dummy उसके बाद है, ilasp, ilasp का मतलब होता है, siege हो जाना, यानि कि बिल्कुल वैतित हो जाना, गुजर जाना तो देखो, अपने lips को क्या कर लो? siege कर लो, अपने lips को क्या कर ले? siege कर ले, ऐसे भी याद हो जाएगा अपने lips seize कर ले, तो याद हो जाएगा, ilasp का मतलब क्या हो जाएगा, siege, lips, अपने ये lips seize कर ले, चलिए, उसके बाद है, elastic, elastic का मतलब होता है, जो बहुत ज़दा flexible हो, जैसे हम चपल खरीदते हैं, तो हम देखते हैं, कि वो कितना flexible है, या पर कोई rubber का सामान खरीदते हैं, त flexibility देखते हैं, तो वही है, elastic का मतलब flexible, कितना लचीला है वो, उसके बाद है, elegant, elegant का मतलब होता है, graceful, जो बहुत ज़दा सुंदर हो, elegant हो, उसी को हम बोलते हैं, graceful, याद कैसे करेंगे, elephant से, आपने देखा होगा, जो elephant होते हैं, कितने graceful होते हैं, बिलकुल सुंदर होते है तो elegant, या फिर ये legend, legend लोग भी कैसे होते हैं, तो बहुत ज़दा graceful होते हैं, ऐसे भी याद सकते हैं, आप elephant से याद रुखो, तो ज़्यादा असान लगेगा आपको, उसके बाद है, elope, elope का मतलब होता है, aboscon, यानि कि भाग जाना, फरार हो जाना, तो देखो, lope तो आ aboscon हो गया, उसके बाद हैं, elope, elope का मतलब होता है, बच निकलना, escape, escape का मतलब होता है, escape तो आपको याद होगा, कि वो escape करके निकल गया, elope को ऐसे याद रखेंगे, कि elope के game में, हम क्या करते हैं, अपनी गोटी को escape करके, बचा करके, किसी भी तरह से home करना चाहते हैं, त लूडो के खेल में, क्या करना, escape करके, बच निकलना, ताकि हमारी गोटी कटे ना, अगला है elusive, elusive का मतलब होता है, मायावी, intangible, और baffling, baffling हमने पहले भी याद किया था, confusion वाला, baffello हमें confuse कर देती है, elusive को याद रखेंगे, elusive, illusion से बना है, टिक है, illusion, तो illusion, कोई भी इलूजिव होती है, illusion होती है, तो हम बोलते हैं, कि बहुत जाद क्या है, मायावी है, elusive है, तो illusive का मतलब हो जाएगा, intangible, उसके बाद देखेंगे, क्या है, emancipate, emancipate का मतलब होता है, liberty, आजात करना, liberate करना किसी को, अब देखो, emancipate को अगर मैं पढ़ो, इमान से पती, तीक है, अब मान लो किसी के पती को kidnappers ने kidnap कर लिया, तो और उससे जो है, फिरोती के पैसे मांगे, तो वो महिला पैसे लेकर आएगे, और बोलेगे, कि इमान से अब मेरे पती को छोड़ दो, मैंने तुम्हें क्या दे दिया, पैसे दे दिया, बाकि liberty आपको पता है, liberty का म पता है, जहां पर जो है, सराब वगरा मिलते हैं, या फिर गलत काम होते हैं, उन सभी बार पर क्या गर दो, barrier लगा दो, embargo का मतलब क्या हो जाएगा, barrier, या फिर दूसरा तरीका, आप बाहर ना जाए, go, ठीक है, bar, go, बाहर गो, आप बाहर ना जाए, बाहर ना गो हो, इसलि दफना देना, गार देना, जैसे लास को दफना दिया जाता है, बरी दे दिया, बरी कर दिया जाता है, बाकि इंबेड को याद रखेंगे, बेड से, क्यानी कि बेड, जब हम बेड लाते हैं, जैसे भारी बार कम दिवान होता है, बड़ा बेड होता है, तो हमको उसको एक पर क्या कर देते हैं गाड़ देते हैं तो नो के उनके तो उनके और उनके बेट को इनके बरतन को यूज करते था हुनको भी दफना जा जाता था भरी कर दिया जाता पर बह्त कर नहीं को आगे इंथिंगा मतलब होता है सवारना आगे देखेंगे अगला वह है इंबेजल का मतलब होता है गबन करना मिस एप्रोप्राइट कर लेना अब देखो क्या है इसको याद रखेंगे बीज से बीज का मतलब क्या होता है मधमक्की तो मधमक्की क्या करती है कि सहद को यानि कि मधमक्की क्या बनाती है सहद बनाती है तो मचलियों से फूलों से फूलों से क्या करती है वो अपने रस को गवन कर लेती है मतलब क्या कर लेती है चुरा लेती है यानि कि मिस अप्रोप्राइट कर लेती है उनके साथ तो इंबेजल का मतलब क्या हो जाएगा मिस अप्रोप्राइट अगला है emblem, emblem का मतलब होता है परतीक, symbol, अब आप यहाँ पे देखेंगे कि emblem है और हमारा भी emblem है ना, जैसे हम देखते हैं ना, असो कस्तम से लिया गया है, जिसमें चार सेर होते हैं, तो emblem का मतलब क्या होता है, symbol, यानि कि national emblem, उसके बाद है embrace, embrace का मतलब होता है, accept करना, आसान इतनी बात याद रखो, brace, only brace रहे, तो brace का मतलब fortify करना, मजबूत करना, stun करना, लेकिन embrace का मतलब क्या हो जाएगा, accept करना, उसके बाद देखेंगे embroil, embroil का मतलब होता है, confuse कर देना, उल्जाना किसी को, अब यहाँ पर दिया हुआ है, embroil को अगर मैं ऐसे पढ़ू, I am oil, तो जगडे में, during desport, quarrel, confusion, we get all boiled, embroil, I am boiled, embroil, I am boiled, embroil, I am boiled, और नहीं याद रहे, तो जैसे यहाँ पर देखो, embroil, यानि किसी चीज का गोला, तो गोला भी देखा होगा, आपने उन का गोला, या पिर किसी धागे का गोला, वो आपस में क्या हो जाता है, उल्लज जाता है, तो वही embroil का मतलब हो जाएगा, confuse होना, उल्जाना, उसके बाद है, emit, emit का मतलब होता है, उत्सरजित होना, discharge होना, अब यहाँ पर देखेंगे, जैसे क्या होता है, sun, जैसे sun है, stars है, तो वो अपनी light को खुद emit करते हैं, यानि कि the stars emit their own light, यानि कि जो stars होते हैं, अपने light को खुद सर्जित करते हैं, जैसे moon है, तो moon के पास कोई अपना light नहीं है, लेकिन, जो sun है, stars है, उनके पास अपना light है, इसलिए वो अपनी light को emit करते हैं, उत्सरजित करते हैं, यानि कि discharge करते हैं, उसके बाद है, emphasize, emphasize, emphasize का मतलब होता है, जोर देना, बोलता है, emphasize, emphasize, असान सा हो जाएगा, stress डालना, अगला है, emphatic, आ गया, emphatic का मतलब, जोरदार, firm, बोलता है, बिल्कुल firm decision, यानि कि, बिल्कुल कठोर decision उसने लिया, emphatic decision लिया, यानि कि, जोरदार, उसके बाद है, empirical, empirical का मतलब होता है, practical, और इसको याद किया था, मैंने, empire से, तो batsman आउट है, इसका जो है, फैसला, empire, जो है, कैसे करता है, तो बहुत सारे practical करके करता है, empirical करता है, इंपायरिकल का मतलब क्या हो जाएगा, practical, देखा होगा, आपने, वह practical करके देखता है, बौल यहां पर टपा खाई, फिर इतने degree पर टर्न हुआ, पर फिर अल्टरा, अल्टरा, रेज, एक जो हो हिला यही नहिता थो बहुत तरह कि जो है फ्रैक्टिकल कर देखता है उसके भाद एप्टी का मतलब होता है वेकेंट की निकलती अनल दीए अदेगेंध अम प्रक्षां टो आखी वर्ड की इसके बाद कर दो एंप्टेंप्ट्रूच करेशा brighter hydrated इसका मतलब होता है अतिक्रमन करना in塔 इंट्रूड कर लेना देखे अब इसको याद करेंगे हम कौक रोज से ठीक है तो करोज क्या करता है हमारे के निक्रोच में कर लेता है यहानी कि घंठर रहेंक तो मेरे किछन में क्रोच रिलिया in4 कर लिया क्या कर लिया इन्यारS आasc милли होता है पहले भी मैंने आपको याद करें और उसके बादए इनफोर्ष करना तो हासान समय इंफोर्स करना मेंने क्या है enforce किया गया, यानि कि लागू किया गया, तो वह यह, плат़ करना, और मैंने पहले भी बताया था कि ग्रास ने क्या कर लिया सारा पानी अब्जॉब कर लिया आया था था ना इंग्रोसिंग अब्जॉबिंग अब्जॉबिंग में अब्जॉबिंग और यहां पे क्या दिया हुआ है एफ और इंगरोस और अब्जॉर्व ग्रास ने, ग्रास ने सारा पानी अब्जॉर्ब कर लिया आगे दिखेंगे अगला है इंगल्फ, इंगल्फ का मतलब होता है निगल जाना, एनवेल्प और इननडेट इसका सिननिन्स है तो देखो इन गल्फ को मैसे याद रखेंगे कि गल्फ, गल्फेंड, तो गल्फेंड को लोग कहा लेके जाते हैं, डेट पिले जाते हैं, तो इन गल्फेंड को कहा ले जाते हैं, लोग डेट पिले जाते हैं, और उन्हें एनवलप देते हैं, और इनवलप में क्या होता है, gift होता है तो engulf, envelop और enundate क्या हो जाएंगे? sentence हो जाएंगे उसके बाद देखेंगे enhance, enhance का मतलब होता है improve करना, बहतर बनाना, enhance करना तो देखो आसान सा है कि आप भी अपने math को enhance करते हैं, अपने vocab को enhance करते हैं, improve करते हैं उसके बाद है enigma, enigma का मतलब होता है पहली, puzzle, riddle, तो puzzle और riddle तो बिलकुल आसान है बोलता है कि puzzle solve करना है, riddle solve करना है, enigma को याद रखेंगे, enigma, innings में, innings मा तो भारत पाकिस्तान के, इंडिया पाकिस्तान का match बिलकुल क्या होता है, puzzled होता है, confusion होता है, last over तक हमें पता नहीं चलता कौन जीतेगा और कौन हारेगा तो बिलकुल riddle पहली जैसी होती है, इंडिया पाकिस्तान की innings, तो enigma, confusion, puzzle, riddle उसके बाद है, enjoyable, enjoy, आसान सा word है, delightful, और नहीं याद रहे हैं, तो ऐसे याद रखना, जिनको नहीं याद है, कि जब बच्पन में light चली जाती थी, तो हम उदास हो जाते थे, जैसे ही light आती थी, daylight, जैसे ही light देता था, हम enjoy करने लगते थे, चिलाने लगते थे, तो enjoyable क्या हो लाइब वेकती है, जो सजीव वेकती है, वही तो cheers करेगा, तो cheers हो जाएगा, उसके बाद है, noe, noe का मतलब होता है, निरस्ता, boredom, ठीक है, तो noe का मतलब क्या हो जाएगा boredom, तो a, नहीं नहीं, मुझे यह boring काम नहीं करना, आप किस काम को करने से मना करोगे, तो a, नहीं नहीं, ठीक है, यह, मैं यह काम नहीं करूँगा, बहुर्दा बोरिंग है, तो इनहीं का मतलब हो जाएगा boredom, अगला है enormous, enormous का मतलब होता है, विसाल, यह भी एक असा वर्ड है, immense, huge, बहुत जदा huge है, यानि हुज है, यानि कि immense है, और enormous को याद रखेंगे, e-normal, यानि कि जो normal ना हो तो कैसा होगा, तो वो विसाल होगा, यानि नॉर्मल नहीं है, यह विसाल है, तो enormous, enormous का मतलब huge, अगला है inrase, अब मैंने इसमें आपको बताया था, जहां जहां पे भी raise आए, r-a-g-e, जिसका मतलब हो जाएगा गुसा, furor, और infuriate को मैंने आपको furor से बताया फसाना, implicate करना, अब देखेंगे आपर, यहाँ पर intangle में, कि यहाँ पर लिखा हुए tangle, और अगर मैं इसको पढ़नू, triangle, तो triangle के question हमेशा हमें exam में implicate करते हैं, फसाते हैं, triangle के question हमें क्या करते हैं, हमेशा implicate करते हैं, implicate करते हैं, implicate करते हैं, मतलब क्या करते हैं, फसात कर देना अपने ब्यूटी से या पर अपने दिमाग से याद करेंगा हम इसको देखो कि जब में इसकूल में एडमिस्टन करवाया था तो मेरा रॉल जो है रॉल नमबर बिलकुल अंत में था लेकिन जैसे हैं पेपर हुआ और रिजल्ट आया तो मेरा रॉल नमबर वन हो गय तो यहांनि कि मंत्र मुग्त कर दिया तो यह हो जाएगा इंठरॉल का मतलब क्या करना में मेश्मराइज करना उसके बाद है intice, intice का मतलब होता है लुभाना, lure करना, in trap करना, तो देखो intice को अगर मैं antick पढ़ू थोड़े देर के लिए, कि antick, तो antick चीज़ हमें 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 सा क्या करती है, lure करती है, अपने और trap करती है हमें, हमें अपने और खीचती है, तो intice का मतलब हो जाएगा lure and in ड्रैप यानि लुभाना, अब यसा लुभाते हैं, पूरानी चीज़े हमें, आप पिक्चर पर देख पा होंगे, उसके बाद है इनमरेट, इनमरेट का मतलब होता है, लिस्त, यानि सूची, तो देखो नमबर और लिस्ट, लिस्ट में नमबर ही तो होते हैं, उसके बाद द जो है बिल्कुल clear calculation करती है आर्ती जो है क्या करती है बिल्कुल clear calculation करती है अब यहां पर देखेंगे enunciate sounds pronunciate तो वह बिल्कुल clear pronunciate करती है कौन आर्ती आर्ती जो है बिल्कुल clear pronunciate करती है enunciate करती है तो enunciate का हो जाएगा articulate उसके देखेंगे उसके बाद फशेजेश , और सब्सक्राइब जragen चाया का इसी तो जलों है इस अज़ा ऊसवाब कर दो मतलब इमेजिन करना तो देखो विज्छन , ना विज्छन ऑशेश विज्छन और एज रोगते थे जो दिज्छे ओ थ्ट विज्छन एका मतलब होता है, तो जितने भी वोकल है, साउंड है, तो सबके अलग-अलग होता है, या एक होता है? सभड़ नहीं हें, हना? तो अम्बीके मतलब हो जाएगा, निकार्थी और इक्वी sounds, इसका सिन्ोनेंज नहीं है। उसके बाद हमारा कäre impressed का मतलब होता है खड़ा होना तो आसान साских the एक मतलब एक कठाना एक मतलब एक खड़ा उठाना आसान टमन की इतना जोर पर देंग का मतलब उठाना अब कुछ एर्ण करने के लिए आपको कुछ कार्य करना ही पड़ेगा आपको पूरा करना ही पड़ेगा कुछ earn करने के लिए क्या करना पड़ेगा कुछ इसकारे करना ही पड़ेगा, तो Irrend का मतलब क्या हो जाएगा Assignment उसके बाद है Erring, Erring का मतलब होता है Blundering यानि की गलती से अब देखेंगे, Erring में आ रहा है क्या Error, Error का मतलब क्या होता है गलती और ब्लंडर तो मैंने आपको याद करवाय है कि बलंडर पीने के बाद उसने क्या कर दिया बोलते हैं ना कि भारी बलंडर हो गया हम से यानि मिस्टेक हो गया उसके बाद इरोनियस, इरोनियस का मतलब होता है गलत, तो एरर से ही बना है, false, invalid, wrong, inaccurate, आसान सा वड़ है, इरोनियस, एरर से ही याद रखेंगे आप इसको, उसके बाद है, अर्स्ट वाइल, देखो, अर्स्ट वाइल का मतलब होता है, former, यानि कि भूत पूर्व, अब आप former prime minister, अगला है espionage, espionage का मतलब होता है, aspying, aspai, जासूस, आपको aspai याद होगा, आपने aspai का मतलब पढ़ा होगा, जासूस, जासूसी, espionage को ऐसे पढ़ाएंगे, espi पर नाज है, हमें अपने espi पर नाज है, कि उसने जासूसी करके जो है, उन्होंने चोरों को पकड़ लिया, या फिर asmugglers को पकड़ लिया, espi पर, हमें अपने espi पर नाज है, कि उसने जासूसी करके जो है, चोरों को या फिर asmugglers को पकड़ लिया, तो espionage का मतलब हो हैं जासुष सी उसके बाद इसंसियल का मतलब वाइटल होता है भी कि पहरे lay नहीं ही एक जरूरी है तो इसंसियल मतलब हावस्टे इस्टीम होता है आदर, रिगार, संमान ठीक है अब देखेंगे यहापे हम इसको याद रखेंगे टीम से कि हम अपने टीम की क्या करते हैं हादर करते हैं रिस्पेक्ट करते हैं सम्मान करते हैं रिगार्ड देते हैं उन्हें तो याद हो जाएगा आपको या फिर ऐसे भी याद रखेंगे कि हम हमारे जो टीम है उस एस दो एस फिल्ड में जितने भी एस गधें हैं सब को क्या करो गिनो अनुमान लगाओ तो एस्टेमेट का मतलब हो जाएगा एसस उसके बाद है एस्टेमेट का मतलब होता है सेपरेटिड अलग थलग अब देखो क्या है कि कुछ वैक्ति जो एक घुल मिलकर करते हैं लेकिन जो सबसे अलग होता है सबसे अजीब होता है और सबसे सेपरेट रहेगा सबसे अलग रहेगा तो एस्टेमेट का मतलब हो जाएग है जिसका मतलब होता है नयतिक सास्त्र यानि इठिकल और एकविटेबल असान से वरड़ दोनों अगला वरड़ यूल जी यूल जी का मतलब होता है गुंगान करना rapt जिसकरना तारीफ करना तो देखो ऐसे याद रखेंगे यह लो जी किसी ने मेरा सब से पैसे मांगे और मैंने उसे कहा ये लोजी तो जैसे ही मैंने कहा ये लोजी पैसे वो मेरा क्या करने लगा प्रेज करने लगा तारीफ करने लगा गुंगान करने लगा तो यूल जी का मतलब क्या हो जाएगा प्रेज करना उसके बाद है eventually, eventually का मतलब होता है finally, यानि कि आखिरकार, तो देखो, आसान सा है eventually, event, event के आखिर में क्या हुआ, event के final में क्या हुआ, उसके बाद है evidence, evidence का मतलब होता है, सबूत, indication, तो देखो evidence, बोलता है न कि, क्या evidence है आपके पास, क्या सबूत है आपके पास, क्या indication है आप events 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 ecosystem data stream यानि कि दिखाई पड़ ना इविटेंस भी लग रहा एविडेंस की तरह कि शोग करो क्या सो कर तुमारे पैस अगर कोई अज़ा करो तौछ करो इविदेन्स को सोग करो तो यहां पर क्या दिया हुआ है एक्स्ट्रा जरा एक्स्ट्रा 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 एक्स प्रसंसा करना याद करेंगे कि एक्जाम का रिजल्ट जैसे ही निकला और यहां पर देखेंगे लिखा हुआ है कि मेरे ऐसे से एक्जाम का रिजल्ट आते ही सब मेरी क्या करने लगे थे प्रसंसा करने लगे थे यानि कि तारीफ करने लगे थे तो एक्जाम का रिजल्ट आत dark ecstasy और exultation exult se ही याद रखेंगे exam कर exultate आते हैं सब जो है खुस हो गए dark ecstasy बाढ़ दी फिर लोगों ने उसके बाद है exasperate exasperate का मतलब होता है भड़काना infuriate करना अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुए x और separate तो मेरी x जैसे ही separate हुई वो सब को मेरे बारे में भड़काने लगी कि मैं एक अच्छा लड़का नहीं हूँ तो exasperate का मतलब हो जाएगा भड़काना, infuriate करना infuriate का मतलब मैंने बताया था ना गुस्सा दिलाना किसी को उसके बाद exceed exceed का मतलब होता है ज्यादा होना excess नहीं बना है यह exceed surpass होना, surplus होना surpass होना, एक ही word है यह सब उसके बाद देखेंगे अगला है exact exact का मतलब होता है uns extract इसका synonym से है देखो अब क्या है? extract certain part ठीक है आपने क्या किया किसी certain part को किसी document से क्या किया अलग कर दिया, उसकी earns को आपने निकाल लिया तो उसको हम क्या कहते है, exact कहते है उसके बाद है excociate excociate का मतलब होता है invent करना, किसी चीज़ को क्या करना invent करना, अब आप देखेंगे हाँ पे luxcoci luxcoci, excoci luxcoci, तो luxcoci का invent कहा हुआ, इंडिया में हुआ आप देखेंगे, उसका add भी करते है वरंधवन, सनी दवल करते थे पहले तो luxcoci, है ना, तो luxcoci का invent कहा हुआ, तो इंडिया में हुआ xcociate का मेनी क्या हो जाएगा, invent करना उसके बाद है excrete, excrete का मतलब क्या होता है कौस ना, तो देखो, x क्या करते है तो x कौसा करते है x क्या करते है, कोसा करते है यानि सराप देते है तो कर्स हो जाएगा, सराप कर्स का मतलब सराप आपको पता होगा उसके बाद है execute, execute का मतलब होता है implement करना, पालन करना तो देखो क्या करना चाहिए हमें अच्छे रूल्स को क्या करना चाहिए एक्जूट करना चाहिए इंप्लिमेंट करना चाहिए यह असान सा वर्ड है एक्जीक्यूट करना उसके बाद है एक्जैम्ट का मतलब होता है छूट एक्सक्लूड इम्यून याद करेंगे कि एक्ज का मतलब होता है छोट उसके बाद है exhaustible जो है exhaustible का मतलब होता है जो च्छनिक कुछ देर के लिए temporary हो जैसे आपने exhaustible resources के बारे में पढ़ा होगा geography में जैसे coila है coal petroleum तो यह सब क्या है exhaustible resources है यह कुछ देर के लिए रहते हैं हमारे पास बाकि आने वाले टाइम में खतम हो जाएंगे यह पर्मानेंट नहीं है हना जैसे sunlight का हमारा पर्मानेंट है एयर क्या पर्मानेंट है लेकिन यह सब पर्मानेंट नहीं है coal petroleum gas उसके बाद एक्जिबिटेट का मतलब होता है display करना परदर्सन करना अब देखो एक्जिबिटेशन आपने पड़ा होगा आप गया होगे exhibition में जहां परानी चीजों को परदर्सित किया जाता है exhibition तो उसी को क्या कहता है display करना एक्जिबिट करना display करना उसके बाद है एक्जॉट एक्जॉट का मतलब होता है उक्साना प्रेसर करना ठीक है प्रेसर डालना तो एक्स जो है एक्सपेल करना तो देखो आपने एक्सोसिजम के बारे हैं पड़ा हो गया फिर बहुत सारी से मुवी देखियोगी जिसमें जो है क्रिस्टन लोग क्या करते हैं एक्सोसिजम करते हैं यानि कि भूत भगाते हैं जैसे आपने 90-20 मुवी देखियोगी तो इसमें क्या करता है में जो पोप होता है पादरी होता है वो क्या करता है चर्च का एक्सोसिजम करने की जो है मांग करता है जिससे भूत को भगा सके तो वही है भगाना एक्सपेल करना एक्सोसाइज एक्सोसिजम उसके बाद है expandable, expandable का मतलब होता है लचीला, जैसे हमारा jeans क्या होता है, लचीला होता है, expand करते हैं, हम उसको बढ़ाते हैं, flexible, और एक होता है हमारा expended, याद रखेंगे, जिसका मतलब होता है, exhausted, खतम होना, हम बोलते हैं ला कि मैंने क्या कर दिया, expand किया, expand किया, मतलब क्या कर दिया, खर्च कर दिया, तो जो चीज़ खर्च हो जाया है, उसका हम expand कहते हैं, expend, ठीक है, और याद रखेंगे, यहाद रखेंगे, यहाप इक्जॉस्टेट, पढ़ा सामने, exhaustible resources, तो इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं, कि expended का क्या हो जाएगा exhausted हो जाएगा आज का जो पहला वर्ड है वो है explicit explicit का meaning होता है clear और lucid अब देखिए explicit को याद करना कैसे है सबसे पहले हमने जान लिया कि explicit का meaning जो होता है वो होता है clear यानि कि अस्पस्ट और lucid तो clear का मतलब जैसे हम कोई बातचीत करते हैं कि अगला वक्ति बोलता है कि clearly बोलो क्या बोलना चाहते है बिल्कुल clear बोल तो यह explicit अब इसको देखेंगे याद करने को तरीका अगर मैं इसको दो पार्ट में ब्रेक करूं तो क्या लग रहा है क्या लिखाव है explain और sit का मतलब बैठना sit की बात कर रहा हूं मैं और explain करना तो क्या होता है कभी कभी हम कुछ बड़ा बड़ा रहे होते हैं तो अगला वक्ति बोलता है कि sit and explain clearly ठीक है अराम से बैठ जा और बिल्कुल अच्छे से जो है explain कर कि क्या बात है क्या परिशानी है तो explicit यानि explain and sit ठीक है sit and explain यानि बैठ जा और explain कर clearly कि क्या problem में तुझे क्या परिशानी है तो explicit का मतलब हो जाएगा clear और lucid मैंने पहले आपको पहले भी याद करवाया है lucid कि lucid में एक word आ रहा cid ठीक है तो cid ने क्या किया तो cid ने पूरे case को clear कर दिया मैं solve कर दिया clear तो lucid का meaning भी आपको याद हो गया और explicit और clear का meaning भी आपको याद हो गया अब देखिंगे दूसरा जो word है वह है expose expose का मतलब होता है reveal कर देना किसी को याद कर देना रखेंगे रिवील अगला जो वर्ड है वह है एक्सपोजेटरी एक्सपोजेटरी का मतलब होता है वर्णन आत्मक यानि कि वर्णन करने लायक या फिर वर्णन करने योग यानि कि जिसको आप बोल करके व्यक्त कर सके तो यह अब देखेंगे यहां पर इलुस्ट्रेटिव कि अब निया है यहां इसे को आपको याद होगा यह एक्सपोजेटरी याद रखेंगे इसको भी तो देखो क्या होता है कि जब भी कोई व्यक्ती तो असान सवचे इतना इस पर ऐना इक्सपोजेटरी को आप बस इतना याद रखना कि कोई गुप्त वर्ड ठीक है यह भथ ले जाती ना ना पूछो साधू की हना टो इस टाइ撲्ट से भॉंहां पर आपको स्ब्हक्रीट कर ना होता है कि यह आन को जो ए क्रें उस्फेट करें तो एक्सपोज करें उसको यानि कि पूरे अच्छे तरीके से बेनकाब करें moje तो Expository का मतलब हो जाएगा Illustrative आगे देखेंगे Extract यह तो आसान्ता वड़े Extract का मिनिंग होता है कि कार्ट कर निकाल देना या फिर विड्रॉद कर देना विड्रॉद इसका synonym से अब आप देखेंगे Extract को एक्स्ट्रेक्ट कर रहा है यन कि आपर अप्स्ट्रेक्ट का मतलब क्या होता है निकाल देना भाहर करदेना वे Tevin वएसे बैत त्रशंग अप्स वहां σ हे और बात हो एकृटिकर्वें और बात बात रही है और दूसरा आरा है तो अगर आप एक्स्ट्रा पैसे खर्च करोगे फास्ट फूर्ट पे तो आपका वजन जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा तो एक्स्ट्रा वेजंट्ली और एक्स्पेंसिव भी होते हैं जितने फास्ट फूर्ड होते हैं जैसे पीजा पीजा आप खाते होंगे तो कितना एक्सपेंसिव है तो यह एक्स्ट्रा वेजंट्ली का मतलब क्या हो जाएगा एक्सपेंसिव ली यानि कि बहुत ज़्यादा खर्चीला उसके बाद एक्स्ट्रिकेट का मतलब होता है किसी को फ्री कर देना या फिर किसी को रिमूव कर देना मुक्त कर देना उसको ब बहुत आसान सा वर्ड है बहुत बार हमने देखा है हमने वन वर्ड सब्ट्यूशन में भी इस वर्ड को देखा एक्स्ट्रोवर्ड का मतलब होता है बहिर मुख्य व्यक्ति अब बहिर मुख्य क्या होता है तो जो अपने अंदर के फीलिंग्स को ठीक है दूसरों के सामने व लिंग्स को अपने अंदर यानि दिल में ही दबा करके रखता है उसको हम कहते हैं इंट्रोवर्ट तो यह क्या है एक्सटोवर्ट है जिसका मतलब होता है तो अब बात करोगे टॉक करोगे तभी तो अपने परिसानियों को दूसरों के सामने व्यक्त कर पाओगे तो यह एक् किसी चीज का eagerly waiting करते हो तो eager का मतत्व उससाही आपको पता होगा exuberant को याद करना है हमें हमारा जो task है exuberant को याद करना है तो हम कैसे याद करेंगे देखेंगे कि यहां पर एक word आ रहे है लोगा तो क्या होता था लोग भाणना दोड़ना और एक तो पहले क्या होता था जब हम बच्चे होते था चाइल्ड होते थी नो दस सिगार साल के तो क्या होता था कि एक मूवी आती थी अजूबा ठीक है और अजूबा पहले कुछ जादू इसमें कुछ जादू सैतन वगएरा की जो है वह फिट्टर दिखाई जाती थी तो बहुत तो exuberant eager, यानि की eagerly, उसके बाद देखेंगे exude, exude का मतलब होता है, रिसना या फिर टपकना, ठीक है, अब देखो exude, अब यहाँ पर इसे जो है, आपको root word सियाद रखना है, जिसका meaning होता है, रिसना या टपकना, sentence होता है, ooze, ठीक है, oooze, देखो, तो यहाँ पर Latin word आ रह symonic नहीं बनिये, तो इसको आप root word से याद कर सकते हो, root word मैंने लिख दिये, अब आगे देखेंगे, अब अगला जो word है, वह हमारा fabulous, fabulous का मतलब होता है, marvelous, ठीक है, यानि कि सांदार, हम बोलता है न, fabulous, बहुँआ जा, fabulous sort, तो fabulous आसान देखेंगे, easy है, बिल्कुल, marvelous, है न, marvelous उसके बाद है, facade, देखो, facade का मतलब होता है, frontage, यानि कि मुखोटा, अब आप देखेंगे, facade में एक word है, face और add, face और add, तो उसने अपने face पे क्या add कर रखा है, तो मुखोटा add कर रखा है, अब मुखोटा कहाँ add करेगा, अब back side में सर के back side में तो नहीं लगाएगा, front में लगाएगा, तो देखो, इस टाइप का मुखोटा उसने जो अपने front पे लगा रखा है, तो face add, ठीक है, यानि कि facade का मतलब क्या हो जाएगा, frontage, यानि कि front side में मुखोटा लगा करके रखा है, next is facile, facile का मतलब होता है, oversimplified, यानि कि shallow, ठीक है, अब आप देखो क्या लिखा हो है, face, ठीक है, और easily, face, easily, facile, face, easily, I will face easily, तो आप किसी चीज़ को क्या कर रहे हो, बहुत जादा simple तरीके से face कर रहे हो, किसी परिसानी को, किसी मुसीबत को, तो facile का मतलब क्या हो जाता है, सहज, ठीक है, oversimplified, shallow, shallow का मतलब छिछला भी होता है, यानि कि गहरा, next is facility, facility का मतलब होता है, skill, causal, आप इसको बस ऐसे याद रखेंगे, कि अगर आप में skill है, तो आपको बहुत सारी facility मिलने वाली है, अगर आप में skill है, तो किसी भी company में, या कहीं भी आप काम करना चाहते हो, तो आपको बहुत सारी facility मिलेंगी, अगर आप में skill है, skillful हो आप तो, उस प्रगतिक से तो यहां पर फेस एब फैर का मतलब होता है प्रोग्रेेस humanity करना याद रखेंगे डर थीक परेर अब देखेंगे आपकी आने वाले टाइम में यानी पहले या पर ऐसे देखो हम जब traveling करते थे बस उसे तो जो ट्रैवल बस फेर होती थी कितनी कम होती थी लेकिन अब उसमें क्या आ गई है अब दस रुपय से जो है वह वह बीस रुपय हो गया तो फिज प्रति दिन प्रति दिन प्रह्य रहें तो फिएर का प्रोइस याद रखेंगे उसके बाद फैसीनेट एक असान जा वर्ड है ऩिए जिसका मतलब होता है कैपटिविट कर ले लेना किसी को मंत्र मुक्त कर देना तो fascination से आपको याद रखना है, fascination से याद कर लेंगे आप, और नहीं जिनको याद होता है, उनके लिए यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, फसाई, देखो F-A-S-C-I, फसाई, ठीक है, तो उसने अपनी मीठी बातों से लड़की को अपने बातों म कर लिखा है, और जिनको नहीं आद है, वो याद कर सकते हैं, फसाई से, यानि कि उसने अपनी चिकनी चुपरी बातों से लड़की को captivate कर लिया, फसा लिया, देखो आगया fascination, fascination का मतलब होता है, आकरसन, appeal, यह भी एक आसान सा वर्ड है, चुले, अब देखेंगे fatal, fatal का म सब dead हो गया, यानि कि सब dead हो गया, मतलब समर गया, तो गातक होता है, जानलेवा होता है, fatal का मतलब, ठीक है, तो बौम फटा और क्या हो गया, तो वो deadly साबित हो गया, सब के लिए, next और फेवर्ड, फेवर्ड का मतलब होता है, preferred, यानि कि पसंदीदा, अब आप देखेंग और prefer आपको याद होगा prefer का मतलब होता है जिससे मैं उससे ज़्याद इस चीज को prefer करता हूँ यानि मैं इस से जर्बाइब काफी प्रिफार करता हूँ तो यह पसंद करने की बात है नेक्स्ट है फेन फेन का मतलब होता है pretend करना दिखावा करना ठीक है दिखावा करना प्रिटेंड ठीक है तो प्रिटेंड एक असान सा वर्ड है प्रिटेंडिंग हम बोले हैं वह अच्छा बनने का प्रिटेंड कर रहा है नाटक कर रहा है लेकिन फेन हमें याद नहीं होता तो फेन को याद करने का तरीका ऐसे है कि संप्षार्टु करेंगे नहीं करेंगे बिल्कुल तो एक प्रिटेंड करते कि उनको पैसा मिलता है अगरने का तो प्रिटेंड करते हैं कि भाई फिटेंड करता है या झी संमानित तिके अब इसका जो है root word देखेंगे, जैसे Protestant लिखा हुआ है यह आपे ता sollicitis का मतलब है यूं होता है happiness, तिक है याद रखेंगे वी justice का मतलब क्या होता है? happiness, तो -,का मतलब हो जाए conculated, सम्मानित, ken नच, देखेंगे fifteen productivity, festivity का मतलब होता है celebration तो यह भी आसान सा है, word करते हैं कि यहां पर देखा होगा आपने की जब कुत्तों को ट्रेंड किया जाता है जो चोटे कुत्ते होते हैं तो उनके लिए जो है बॉल लाई जाती है और वह से फेज करके लाते हैं यानि कि पगड़ करके लाते हैं तो फेज का मतलब हो जाएगा ब्रिंग नेक्स्ट है फिक्षन फिक्षन का मतलब होता है फेंटेसी तो देखा होगा आपने मुवीज वेक्षा्ट का मतलब होता है her टोना है ना बहुत तरह की सक्तियां दिखाई जाती है मूवीज में तो फिक्षन और फेंटेसी दोनों इक दूसरे के सिनुनिम से नेज्स फिलिप का मतलब होता है परोजसाहन बूस्ट करना ठीक है तो फिलिप और जैसे आप याद रखेंगे फिलिप को मैं ऐसे याद किया था थि टिके तो दिलिप ट्रॉफी जो दी जाती है तो फिलिप का मतलब हो जाएगा बूस्ट चलिए अगला वर्ड है हमारा फाइनल फाइनल का मतलब होता है कंक्लूडिंग कनक्लूडिंग पहले याद कर लो आप कनक्लूडिंग कैसे कान्कलूजरा निखला तो जो ठीक है अब API से क्या कन्कलूजरा क्लूजरा खिसके विखके फूंजर ऩरल रहोता है क्लीविज्ज विख फूक्सक्तलिक होता है करने जाते थे हैं तो हम क्या बोलते थे थे प्रस्ट करना बंदर जमा कर दो तो यह सब्सक्री किया कर सकते हैं, पाल क्लीविज तिक दरार लेकिन जिनको नहीं पर राइफ जिनको याद और नहीं याद रहे हैं न फीजर तो आप ऐसे याद रखेंगे कि फीश ठीक है फिश यानिंकि मच्छली टिक है मच्ली जो है यहाँ पर क्या लिख़ा ओर फिश और शिओर दो पार्ट में डिवाइड करेंगे फिश और शिओर तो आपने देखा होगा जो गड़्े होते है जैसे तल सतपनी होता है जे पानी सूक जाता है। तो जो मचलिया थे दरार में होती है जहां पर पानी हिए तो वहीं पर मचलियां होती हैं फिजरं स्टीज उसके बाद है फ्लेबर गेस्टीट का मतलब होता है यानि twenty- 약 निए कि उसने ऐसा किया कि सब लोग जो है क्या हो गए चकित हो गए और यहां पर क्या लिखा हूँ अर्फ लेबर तीक है और गैस तो जो भौपाल गैस त्राजदी हुई थी जहां पर मिथाईल आइसा साइनाइड गैस जो है रिलीज हुई थी तो उसमें जितने भी लेबर थे व अब लोग सौक्ट हो गए क्या आखिर यह हुआ क्या है तो याद रखेंगे लेबर और गैस से उसके बाद देखेंगे फ्लेगरंट फ्लेगरंट का मतलब होता है यानि कि बहुत ज्यादा सरमनाग आप इसको घिनोना बोल सकते हैं और बस वही फ्लेगरंट यहां पर एक दोविए फिगरेटिवली यानि कि जो बिल्कुल बहुत जादा क्या है तो अपमान जनक हैं देखो इसको ऐसे भी याद रखते हैं कि एट्रोसियस अपने याद किया था अट्रोसिटी आपने याद किया था आप यहां पर वायलेंस हो लोग वायलेंस करते हैं तो हमने देखा होगा ना लोग क्या करते हैं कि धरना प्रदसन करते हैं कोई साथ फ्लैग उठा लेते हैं काला जंडा विरोध करने के लिए और इधर रण करते रहते हैं तो कहां रण करते हैं तो वह सिर्फ मैट्रो सिटी में करते हैं गाउं में यह सब नहीं होता है ना गाउं में कबभए तो तो सकता है जो यो सकता है जो इसे उसको यूज करते हैं तैलेंटिट्स चड़ता है तो मांन सकते हैं हाला कि हम सब यूज करते है ऐस पंगे आप मान सकते हैं कि जू आंखिर उन्हों नाम क्यों रखाते हैTO जो फ्लेयर मैं उसने फ्लेयर नाम क्यों रखा गes डिखाना चाहते है कि जोबी इस पन से लिखेंगा वो ह zrobić तैलेंट हो जाएगा तो यह फ्लेयर का मतलब क्या हो जाएग टालेंट है उसके आद देखें । फ्लाउंड भांड का मतलब होता है दिखा वा मोग और बाव कर देखा का बोली लगाओ और जो भी ज़्यादा पैसा देगा वह ले जाएगा एक्जिबिशन का मतलब क्या होता है दिखावा करना लेकिन हमको फ्लाउंट पर ध्यान देना है फ्लाउंट को याद रखना है तो फ्लाउंट को ऐसे याद रहो को एप से फलाना और आंटी तो फलाना ऐपने फैसंगा करते एग्जिबिशन को अगला वह flesh φ्लیک को थोड़ी दर के लिए फ्लक पड़ जो लगने यहाद कि फ्लक मैं क्या है तो दाग है घप्बा है उसके बाद कि मतलब होता है अप्रेंटिस यानि deduction ऐसे आप आपको याद होगा гол जिसका मतलब होता है नोभ Help Code Day क GC स्लाइड करना यह तो देखो यह तो आसान सा वड वर्ड है स्लाइड करना जैसे пानी में कोई स्लाइड करके आगे बढ़ रहा दीरे दीरे फ्लोट कर रहा है असान होणक है स्लाइड करना वहां पर Vaugh that flour couple me और देखांगा आपने कि फुटबॉल में एक foul होता है का ना तो बोलते हैं ना कि फाउल हो गया और अगला जो टीम होती है अगली जो टीम होती हो पेनल्टी मारती है पेनल्टी किक तो सब क्या करते हैं मजाक उड़ाते हैं जैसे हैं उसने फाउल मारा सब जो है मजाक उड़ाने लगे एक तो ये भी हो जाएगा या पर ऐसे याद रख चांस बाई चांस तो देखो यहां पे फ्लूक में एक वर्ड आ रहा लुक तो देखो लक का मतलब क्या होता है लक बाई चांस लक बाई चांस तो फ्लूक लक और चांस यानि कि लक बाई चांस अगला है फ्लंज फ्लंज का मतलब होता है बल या लापरवाही के साथ फेकना तो यह भी आसांता word भर है स्लनॉट。蒸नार फ्लंज की होता है फिकना ठीकर फ्रीू करना एक असाम से word hack अभ명이 deposie fruit है next देकेंगे Florida color school लोगा के बहुत अब बुहत आसामता है याद करने कोडना ना चाहता हो गोगा है Hakasno आप देखेंगे क्या लिखा हुआ ए तो फूर क्या हुआ है fromा वल और संट तो फिनार जो कि प्लार क्या करते हैं कि सुभा सुभा क्या करते हैं ऊमने देखा होगा जैसे आपaking widow najिए गार्डन में जाते होγαं मौर्णिग में तो Tes हो स्बास करते हैं लेकिकिन दोपहर आते आते वह जाते मुर्ज़ाज आता है तो फ्लारšन का मतलब क्या होजाएगा ग्लौइंग उसके बाद है Flutter देखो Flutter का मतलब होता है Flicker तीक है और ये दोनों आसान से वढ़ है Flutter Flicker आप 3-4 बर ऐसे बोलोगे तो याद हो जाएगा Flutter Flicker और आपने पढ़ा होगा Flickering of Stars यानि कि तारों का टिम्टिमाना तो Flutter और Flicker Flutter और Flitter Flicker Next है Foliage foliage का मतलब होता है greenery यानि कि वनसपती अब यह भी आसान हो जाए कि याद करना आपके लिए आगर ऐसे याद करेंगे तो देखो फली ठीक है फली और एज यानि कि फली पत्ती है ना फली हम बोलता है ना फली तो फल सब्जी फली सब्जी आज के टाइम में ग्रीन फली सब्जी खाना क्या हो गया है बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है फली सब्जी हम बोलता है ना फली सब्जी खाया करो यानि कि हरी सब् फल वाली मतलब ग्रीन पत्ति वाली थाली खाया कर तो आप पिक्चर पर देख पा रहे होंगे तो फॉलीज का मतलब क्या हो जाएगा ग्रीन next is formant, formant का मतलब होता है भढ़काना, insight करना, तो ये भी आसान से वड़ है, वड़ है। forment को आप ऐसे याद रखेंगे कि जब यूराय स्ञिंग को जब insight किया गया था sign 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 का मतलब मना करना आपने देखा होगा ट्रेन में या फिर बस अस्टॉप पे लिखा हो रहता है कि या स्मोकिंग इस प्रोहिविटेट यानि का स्मोकिंग क्या है निसेद है यहां धूम्रपान निसेद और फॉर्बिट को याद रखेंगे आप कि पापा ने दो पार्ट में भाठ लिखा है तो फॉर्बिट का मतलब क्या गर दिया मना करолог कर रहेंगा नेक्स का मौर बार्ट का मतलब होता है अलाम यानि की पुरुव आभास ठीक है यानि कि पहले तो उसी को बोगतने है Dreams Orange Alarm आपको याद होगा ठीक है जैसे हम 2007 क्लावा के सोते हैं तो हमें क्या हो जाए पहले हिली हम उड़ जाए ओर से और रखाशा ना तो भीफोर याद हो जाएगा आपको पहले हिले पुरुवाभवा अप夠 आज़र देना और लीवट आपको याद होगा आपको फोर्गो याद रखना है तो ऐसे याद लिगो दो सबफिट नहीं टीजेए पोर इगो तो उसने अपने येँड के लिए चोड़ दिया उस раз अपने BF को अपने Ego के लिए क्या कर दिया, leave कर दिया, छोड दिया, तो four ego, यानि कि four go, है ना, four ego के लिए छोड दिया, चोले, अगे देखेंगे forgive, forgive का मतलब होता है, माफ करना, पार्डन, तो दोनों आसान से वर्ड़ा और दोनों आपको पता होगा, pardon me यानि कि मुझे माफ कीजिए च्छमा कीजिए और forgive का मतलब भी होता है माफ करना नेक्स देखेंगे four second four second का मतलब भी होता है छोड़ देना ये भी जो है फोर्गो का syndrome था और abundant हमने पहले भी याद किया था कि cat ने क्या किये है है ना abdicate का मतलब भी होता है syndrome से abandon का कि cat ने सारे बंदन तोड़ लिए ना किसके साथ रनबीर के साथ और विकी कौसल से साधी कर लिए तो abandon का मतलब छोड़ देना और four second ठीक है तो four second वही आज रखेंगे four suck यानि कि सक के वज़े से उसने छोड़ दिया सक के वज़े से उसने जो है cat ने किसको छोड़ दिया तो रनबीर को छोड़ दिया और विकी कौसल साधी कर ली तो four second का मतलब क्या हो जाएगा छोड़ देना इसका मतलब छोड़ देना होता है लेकिन इसका मिनिंग होता है सपत ठीक है यानि कि कसम खा करके छोड़ देना तो देखो four or swear swear का मतलब होता है कसम हम बोलता है ना I swear यहनि मैं कसम खाता हूं I swear तो four swear का मतलब होता है सपत पूर्वक त्याग देना और फोर सिक तो अभी मैंने आपको याद करवाया सक के कारण उसने छोड़ दिया next है हमारा fortitude देखो fortitude का मतलब होता है bravery ठीक है यानि कि साहसी बहादूर बहादूरी अब यहां पर देखेंगे दिया हूआ fort fort का मतलब किया होता है कीला और कीले जो सञीनिक रखे जाते थे कैयरर बरेव ने कौक्छि का कामिनी है तो जोoper Statesa होते थे तैंने कि उसी को जो है fort के ऊपर के उपर पहरेदारी के लिए जह रखा जाता था का मतलब हो और हमने अमलगम पहले भी याद किया है एक मिसरन जिसको दातों में जो च्छेद हो जाती है ना कीरो के वज़े से उसमें उसको भर दिया आता है है अमल हर्वाइश को तो वही चीजह पर है इनकर क्या हो जाना पत्थर बन ज सकता है याद रखेंगे जो वह जानवर होते है जहसे फॉसिल बनाए पैट्रॉलियूम और चैरोसीन जो भी है था और उसके बाद फिर क्या हो जाते थे कि लिक्विड में चेंज जाते थे पैट्रोलियम केरोसेन यह सब तो फॉसिलाइज का मतलब क्या हो जाएगा मिलकर पत्थ बन जाना देख पा रहे होंगे पिक्चर में आप चलि अगला जो वर्ड़ेशन वह है फांडेशन का मतलब का मतलब हुता है उसके बाद देखेंगे अगला वर्ड़े है हमारा फोयर का मतलब होता है परवेश कक्ष यानिकी लॉबी अब देखेंगे आप यहां पे फोयर फोयर को ऐसे याद रखेंगे कि लॉबी लॉबी तो आपको याद होगा ठीक है इस तरह की लॉबी होती है तो हम बोलेंगे लॉबी में फायर लग गई यानि कि लॉबी में क्या लग गई आग लग गई तो फोयर का मतलब क्या होता है लॉबि यानि कि cela भी का विद्व का मिनिंग आपको पता है कि जो हमारा ब्रामदा धोता है हम गाव में उसको बरांडा को बेड़ांदा और यहां पे उसको लॉबि बोला बोल ब़र नया यह पर गाव भी होता है associate यानि कि सही होगी और इसकी भी निमोनिक नहीं बनी है तो इन दोनों वर्ड्स को आप याद कर लेंगे चुलिए अगला वर्ड है हमारा fraudland fraudland का मतलब होता है deceitful यानि कि धोखे बाज कपट पूर्ण कपटी बोल सकते हैं आप तो देखो fraudland में एक वर्ड आरा fraud अब आप इसको fraud से याद रख सकते हैं और deceitful जो है word वो deceive से बना है deceive का मतलब क्या होता है धोखा देना आपने डी वाले word में याद किया होगा deceive अना तो fraudland का मतलब क्या हो जाएगा deceitful अगला है freelance freelance का मतलब होता है self-employed यानि कि आत निर्भर स्वचंद तो देखो fright fright का मतलब होता है भय डर लगना ड्रेड और दोनों वर्ड जो है वो थोड़े आपके लिए नए होंगे ठीक है ड्रेड तो देखो पहले हम याद रखेंगे उसको उचाही से डर लगेगा और ड्रेड से जाज रखो डेड डेड परसन को देख करके किसको डर नहीं लगेगा है ना तो जो वक्ति डेड हो गया तो डेड परसन को देख करके सब को डर लगता है तो fright और डेड दोनों आपको याद रुगा तो Fright का मतलब भी होता है भह लगना डर लगना और Dread का मतलब भी डर लगना भय लगना, उसके बाद है हमारा Frontier, अब देखो Frontier का मतलब होता है सीमा, यानि कि क्या हो ना, जो सीमा होती है, Boundary होती है, जो दो देशों के बीद में जो Frontier वा похож on treadmill, इसको हम बोलता है Frontier, तो यह और नहीं आदो तो आपको frontier गांधी से याद करना है ठीक है अब frontier गांधी किसे कहते हैं इसको जो है आप comment section में बताएंगे कि frontier गांधी यानि कि सीमानत गांधी किसे कहा जाता है यह भी जीके का question है उसके बाद देखेंगे fruitful fruitful का मतलब होता है फल दायक यानि कि productive तो देखो fruit क production ऐसे याद रखेंगे आप किसका production तो fruit का production तो हो जाएगा आपका fruitful fruitful productive next हमारा fundamental fundamental का मतलब होता है basic तो देखो fundamental right basic right अना वह बोलता है ना कि यह मेरा fundamental right ते मेरा basic right है तो fundamental और basic लिखा हुआ है जितका मतलब अधार बूत होता है उसके बाद फर्विश फर्विश का मतलब होता है shine यानि कि छमक बदेखेंगे फर्विश यहां पे लिखा हुआ है यहां पर क्या लिखा हुआ है तो आपने फर्विश फोन देखा market में बहुत चलता है थे क्या कि यह जाता है और वह बिल्कुल आपको नए के जैसा लगेगा हलाकि पुराना phone होता है लेकिन फरभिष वाले phone जो है वह विल्कुल आपको उपर से बिलकुल चमकदार लगेगा ठीक है जब आप open करोगे तब आपको पता चले कि पुराना या नए है लेकिन देखने से बिल्किल नहीं पता चलता क्योंकि इतना ही ग्लो करता है शाइन करता है तो फर्विस का मतलब क्या होटा है शाइन ठीक है तो फर्विस फॉन और से आप इसको याद रखेंगे उसके बादomme फर्टिव का मतलब होता है सीख्रेट यानि की सिख्रेटिव यानि की गुपत तो देखो फर्टिव को आप ऐसे याद र रखेंगे कि जैसे हम बच्पन करते हैं कार्टून वगरण कब है तो हम सीक्रेट तरीके से सखते थे फिर टीवी फिर टीवी फिर टीवी हम क्या करते थे पापा के जाने के बाद फिर टीवी ओन करते थे सिक्रेट तरीके से एक तो यह हो गया दूसरा आप इसको याद रखते हैं इसको तो फर्टी का मतलब क्या हो जाएगा जादा रिलीट करेगा आपको हमेसा के लिए रहेगा वर्ड उसके बाद देखेंगे कि क्या है फर्टी का मतलब होता है एंगर यानि कि रोश अब पहले भी मैंने आपको बता है जहां पर आप रेज देखें ठीक है र-a-g-e रेज का मतलब भी गुस्दा फरी का मतलब भी गुस्दा होता है तो वहीआ पर लिखा हुआ फरी नहीं याद रहे हिसा रखें। कि वह गुस्से से जो है फरफरा गया फरफरा उठा वह गुस्से से एंगर उसके बाद फ्यूज फ्यूज का मतलब होता है कंबाइन जोड़ना तो आसान सा वड़े फ्यूज बोलता ना फ्यूज फ्यूज जोड़ना है फैन का फैन का क्या कर दो फ्यूज जोड़ दो तो व अभिमानी अरेगंट आपको याद होगा अरेगंट का मतलब होता है घमंडी हेंकारी अभिमानी और यहां पर देखो फस्ति यहां पर लिखाऊ-वा क्या क्या होतीए घमंडी होती है एक गरल तभी फस्ती है मुसीबतों में जब वो क्या होती है बहुत ज्यादा घमंडी होती है तो यह मतलब क्या हो जाएगा?. सब्सक्राइब्स का मतलब होता है रथक क्य Esse है अब अपने एक वॉड्ड याद किया होगा कि टाइल फूट गया, जो टाइल फूट गया, वो क्या हो गया, यूजलेस हो गया, जट क्या होता है, बड़े बल्ड टाइल जो है घर पे लगाते हैं, और क्या होता है, लगाने के दौरान, वो मिस्तरी से, या जो वरकर होता है, उससे वो फूट जाता है, तो हम क्या बोलत beginning Hat क्षिए पर न तरीक कि अगर्व गफिल मों कई माचली फसानी का मिलोग गावं में बंसी फसाना gaff फ्लू्टद 잘 तो क्या हुई है। रूठी हुई है। उससे मनाने का क्या बतादो। है ट्रिक ट्रिक बतादो। तो the gaps का मतलब किया हो जाएगा। उसक의 back करते हैं जुव करते हैं गेंबोना का मतलब होता है आज परिस्क के इस cambiar होजब तो याद कर दसे में तो पर किमshi एसा gambling क्या है एक risk वाला जो है game है गैंबलिंग यानि कि जुवा जो है वो क्या है तो एक risk वाला game है ऐसे भी याद रखेंगे gamble का मतलब risk और दूसरा अगर आपको exact meaning याद करना है उसहल कूद का तो आप ऐसे याद रखेंगे game में ball को लेने के लिए लोग क्या करते हैं कूदते हैं जंप करते हैं याद हो जाए कि आपको gamble का मतलब क्या जंप करना उसके बाद गारबल का मतलब होता है तोड़ना मरोड़ना confusion ठीक है बलकुल confuse confuse होना तो देखो कुछ तो कंफ्यूजन है कुछ तो कंफ्यूजन है तो कंफ्यूजन है तो गर्बल का मतलब क्या हो जाएगा Adorn अगर आपको नहीं आदे तो आप ऐसे याद करेंगे दिवाली में जितने भी डूर होते हैं हम उसको क्या करते हैं तो हम उसको सजाते हैं न दिवाली वगरा में तो Adorn का मतलब क्या हो जाएगा सजाना चले आगे देखेंगे अगला है gas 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 का मतलब होता है हाफना fight for breath फाइट फ्र ब्रिथ अब देखो यहां पर क्या है आप इसको ऐसे याद रखेंगे एक तो ऐसे याद रखेंगे जैसा gas का जो सिलेंडर होता है तो gas का सिलेंडर उठाते उठाते क्या होता है हम हापने लगते हैं हम फाइट फो ब्रित करने लगते हैं यह पिर अगर कोई गया सोड़ देता है तो हम अपनी नाग क्या कर लेता है बंद कर लेते हैं और काफवी टाइम नाग बंद करने के बाद जो है क्या होता है हम फाइट फो ब जो बहुत ज़्यादा क्या हो बढ़कीला हो एकदम चमक धमक वाला हो इसका हम बोलते हैं गौडी तो जब भी गाडी खरीदे वाइट या ब्लैक खरीदे बहुत ज़्यादा फ्लेशी रेड वगरा मत खरीदे जैसे आप देखरोंगे जो गाडी है बिल्कुल कहा है फ्लेश इस जन्रिक जन्रिक का मतलब होता है सामानने यूनिवर्सल आसान सा वड़े जन्रिक जन्रल से याद रखेंगे जन्रल का मतलब सामानने होता है तो जन्रिक जन्रल यूनिवर्सल उसके बाद देखेंगे शौनर का मतलब होता है के टेगरी तो इसकी जो है निमोनिक नहीं बनी है तो इसको याद रख लेंगे आप खुद से चले आगे देखेंगे अगला जो वड़े ग्लेयर का मतलब होता है डैजल यानि कि चमकना तो देखो ग्लेरिंग आसान सा वड़ है यह भी आपने बहुत बार पढ़ा होगा ग्लेयर का मतलब क्या होता है चमकना आप नहीं यादो तो आप एसे याद रखेंगे कि देखो यार उसके गले में देख यार उसके गले में ऐसी जो निक्ल्ए से चमक कर रही है डैजल निकल निकला और चांड जब 닉ना दो चमकता नहीं याद रहे तो बहुत ज़स्कण याद रहे तो हम दो जाएं चान निकले से चमक होती है तो बोलने में कुसल रहो घ्लीब का मतलब ही ओडा हो तो चालाकी से अपना कहने वाला उसजों मैं मतलब होता है जो बोलने में बाचित करने में कुसल होना को आगे देखें आगे खी लोडिया स्वाह का मतलब होता है सांदार सुट्पलेज्ड ट्रॉ्स को गाड़ी है वह बहुत जाए जाए सांदार गाड़ी थी है ना उन्हाइद प्लॉंधिड लोडियुस चलिए उसके बाद है गलूम, गलूम का मतलब होता है उदास, डिस्मल, अब इसको याद करने का तरीका ऐसे है कि आप याद रखेंगे गुलाम से, तो अगर आप किसी को गुलाम बना करके रखोगे, तो उदास ही तो रहेगा ना, सैड ही तो रहेगा वो, तो एक ऐसे भी य याद रख लेंगे और अगर इसको सीनेयमस के साथ याद करना है तो आप ऐसे याद रखेंगे, गुलाम को जो डिस्ट दी जाती थी, वह बिलकुल मल की बरावर दी जाती थी, मल का मतलब गंदा, तो गंदी डिस्ट दी जाती थी, आपने देखा होगा जो गुलाम पहले सिर्मिवाटी जाते थे उसको सुखी रोटी डाल आ थी ल osob कि इसे तो बिल्कुल घंडा का दिया डी जाते थे न चाल दिंका पाइस थी खाना देदी आता था तो हुरफ का तब क्या हो जाएगा डिजमल उदास उसके बाद ग्नोम का मतलब होता है ड्वार्फ बॉना तो ड्वार्फ आपने पढ़ा होगा आपने पढ़ा होगा इसको साइंस में जब मैंडलिफ मैंडलिफ ने जो जैसे मतर के पौधो पर जब एक्सपरिमेंट किया था तो कुछ मटर के कोझे क्या वथा फो गए था यानि कि बॉनंय हो गय गयता और कुछ लंबे तो एक तो उससे याद रिख ल tit Jaub को दूसरा गुणोम को याद रखंगेंगे घंणोце तो गंणों के बीच में एक बवना चिप जाय तो नहीं दिखेंगा तो वही है गुणpop का मतलब क्या हो जाएगा बवना ठीक है याद कर लेंगे गुणूम का तो गोपाल पर सबको faith नौ गोपाल पे सबको क्या है faith अर्वन को जाएगा faith यानि कि भरोसा तो गोषपल आ सब neural एंद्ग हए अ जैसे देखा एач कर देखा है दिसका मतलब होता है पाउजन बनाने का कला त्ट कैसे याद करना कि छट दो एक याद करना कि गैस पर खाना बनाना गैस्टोनॉमी और गौर्मेंट को ऐसे याद हम ने किया है गौर से ठीक है तो जो व्यक्ति गौर से बिल्कुल खाने को देख देख कर खाए समझव पेटू है क्योंकि जो मत्तब भूक मिटाने के लिए सिर्फ खा रहा है वो तो कुछ भ खाना खाएगा गौर से देख देख कर खाना खाएगा लेकिन जो भूखा है वो कुछ भी खा लेगा और वहां से निकल लेगा तो गौर्मेंट का मतलब क्या हो जाएगा पेटू गैस्ट्रोनॉम उसके बाद एक ग्रैब का मतलब होता है लपकना क्याज करना पकड़ना अ अब देखो ग्रैंजर में एक वर्ड आ रहा है तो ग्रैंट से याद रख लेंगे आप कि अपनी मगनी पर तो ग्रैंजर का मतलब क्या हो जाएगा मैंगनिफिकेंस सांदार ग्रैंजर तो आसांते वर्ड हो गाहें दोनों याद करने को चले आगे देखते हैं अगला वह के का मतलब होता है पकड़ना क्लिंज करना अब देखो ग्रैस को आप याद रखें अब आपने कहानी सुनेगी लोंबडी वाली और वह अंगूर वाली जिए अंगूर पकड़ना चाहती यह पर फिर बोलती है कि अंगूर खट्टा है तो ग्रैप को क्या करना चाहती थी करना पकड़ना ठीक है उसके बाद है हमारा gratification gratification का मतलब होता है satisfaction यानि कि संतुस्ती तो यह असान था बड़े आप इसको याद रखें great satisfaction तो मुझे कैसा satisfaction मिला तो great satisfaction मिला यानि कि बहुत बड़ी जो है आत्म संतुस्ते मिल गई तो gratification satisfaction ऐसे भी याद कर सकते हैं आप satisfaction लिखा हुआ तो आप इसको पढ़ सकते हैं gratification satisfaction ठीक है तो इस तरह से आपको यह याद हो जाएगा उसके बाद है हमारा gratuitous gratuitous का मतलब होता है very spontaneous यानि कि कारण ठीक है यानि कि जिसका कोई कारण ना हो तो इसको याद कर ले जाएगा आप इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है चोले आघे देखें Correct grey का मतलब होता है serious तो किसी को अगर कोई वेक्ति ग्रेव कामतलब क्या होँा कब्र तो अगर कोई वक्ति कब पर जाता तो बिलकुन को शिरियसित हो एक जाये गां वह सेगा कि सह'll कर आएगा तो ग्रेव का मतलब क्या मतलब और शिर्व सिर्य शिर death तो चीनल मिढाने ले UP तो को पीड का मतलब होता है K coloca होना हिंदी में K estou तो वह बिल्कूल क्या हो गया लालच में व्हाल इससे गूप करें आप आगे देखेंगे अग्रीट का मतलब होता है वेल्कम करना तो देखा होगा आपने करते हैं घ्रिटिंग्स करते हैं नीचे लिखा वा रहता है जैसे कार्ड वगर्ए होता है नीचे लिखा वाधा है greeting याने की welcome करना किसीको greet करना नेश्ट ग्रीम G-R-i-em ग्रीम का मतलब होता है stern यानि कि देखो stern हमने में पहले भी आज के आ है दूसरे वीडियो में turn का मतलब मजबूती भी होता है कtha dubhull भी होता है कhta थैर hard और यहां पर क्या लिखा हुआ है है grim तो देखो जी और रिम तो जोय होती है तो कैसे होती है बहुत ज़गा असस्तर होती है कटोर होती हैं है कि उस्टर को क्यों लगाया जाता है ताकि वह और कट नि की जोполож हे और मजबूत हो जाय हाट हो जाये हम और première न न तो है यह lassenедब को घ्रिम्म का मतलब कि एस याद रखेंगे इसको कि अपने की भयानक अब देखो लिकाने का तरीका तरीका क्या है क्रीज्जे को मतलब होता है यू अब और भालू कैसे होते है बड़े भ्यानक होते हैं ग्रिज्जी का मतलब क्या हो जाएगा फैसे नेक्स देखेंगे अगला जो है वह है groan groan का मतलब होता है grumble वह हमारा grudging देखो grudging का मतलब होता है invious यानि कि इर्षया लू invious हमने पहले भी याद करवाया है इन भाई साहब से इन भाई साहब को क्या दिक्कत है क्या जलन है और गायों में नड़ाइब होता है अनल तो गरज का मतलब होता है इर्षया यानिकि जलन होना ग्रजिंग तो वह याद रखेंगे कि उसको क्या गरज पड़ी है और क्या जलन हो रहा तो अगला वर्ट ग्रफ ग्रफ का मतलब होता है करकस यहां पर भी प्रॉप साउंड और ग्रंबल कराना करौन और अगरमबल का मतलब बड़ाना भी होता है डिक ग्रंबल यानि कि बड़ बड़ाना कम्प्लेन करना मरमर करना ग्रोन करना अभी ग्रोन आया था ना और कम्प्लेन और आपको मरमर तो याद होगा मरमरिंग करना डॉंट भी मरमर यानि कि क्या ना करो तो मरमर ना करो भनभुनाओ मत तो देखो इसको याद रखें गरम से तो वह गरम ह आप जाता है कि अपराद बोद उसAME जो है अपना गिल्ट सुविकार कर लिया यानिकि धु आप यानि क्या हो रहा है रिमोर्स हो रहा है पस्चा ताप हो रहा है तो देखो क्या होता है जब कोई मर जाता है तो हम बहुत जाता क्या करता है गिल्ट करते है कि भाई मैं उससे बात नहीं करता था लेकिन वो मर गया है ना वो मर गया मैं उससे बात भी नहीं कर पाया तो इसको हमने याद किल्ली बला खेलने वाला बच्चा क्या होता है बहुत जाद सिंपल होता है ना simplicity होती है उसमें चलकपट थोड़ी होगा जो गुलियनटा खेलेगा बच्चा जादार साल का तो बड़ा गुलिबल होता है भोला बाला होता है तो गलिबलिटी का मतलब हो जाएगा simplicity नेक्स दहुआएगा अगला जो वड़ है वो है हैकेंड हैकेंड का मतलब होता है tired यानि कि घिसा पिटा वही पुराना वाला तो देखो इसको याद करेंगे हैकर तो हैकर जो है पुलिस वालों को टायर्ड कर देते हैं ठीक है एक तो ऐसे याद रखेंगे कि जो हैकर होता है है करने वाले होता है पुलिस वालों का कर देते हैं टायर्ड कर देते हैं और नहीं याद रहे तो ऐसे याद रखें कि हैकिंग का गेम खेलते खेलते मैं delusion यानि कि आपने देखा होंगा कोई भी चीज चिज च्वा होती है not to but hallucination तो हीज को बोलते हैं आनि कि जो सिम्नम धुम से होती है सबक्षेण को याद करने का तरीका है सबसे पहले आप हंब में यह जो पिक्चर गयर ़ी आपको फिल देख रहे है तो लेकिन गया लिए कि हील नहीए उनली क्या पिक्चर है लेकिन है प्रतीथ हो रहा है मैं ऐसी क्या हो रही है शुक्त आब स्काश्चा कर hypothesis लेकिन फोन पर उधर और कोई है उधर कोई है नहीं लेकिन फिर भी जो है hello hello कर रहे है तो इसका मतलब क्या हो गया हो गया है यानिके delusion हो गया तो इस तरह से याद ऊजाए को hallucination का मतलब क्या हो जाना मत्य ब्रह्म हो जाना delusion हो जाना दूसरा वर्ट पर देखेंगेlara घयम्पर का मतलब होता है हेंडर और हिंडर हम ने पहले भी देखा है जिसका मतलब होताím बाधा डालना रस्टिक्शन डालना तो उसी को बोलता है हम है अब देखें है को अगर में याद करूए हम पर तो हम पर यानि हम सभी पर माता-पिदा क्या करते हैं रस्टिक्षन डाल करके रखते हैं कि तुम्हें जैद्नीख खेलना होता है है n甘えば हम पर पार्ण जो है रस्टिक्षन डालते हैं कि यह मत देखे, happiness का मतलब होता है, unlucky, यानि कि अभागा, जो अभागा वेक्ती है, मतलब जो भाग गहीन है, उसका हम बोलते है, happiness, अब देखे, अगर मैं happiness को hopeless पढ़ लूँ, तो hopeless का मतलब क्या होता है, जो बिलकुल निरास हो, तो निरास कौन रहेगा, unlucky person, तो happiness का मतलब क्या हो के सुखी रहे तो वही है ब्लीस और हैपिनिस हैपिनिस का मतलब आपको पता ही है खुसी होती है तो आसान सा वर्ड हो गया है हैपिनिस आगे देखिएंग अगला जो वर्ड हार्ड हार्ड का मतलब होता है कठिन डिफिकल्ट अब देखिए यह भी आसान सा वर्ड हार्ड का म तो Hardly का मतलब क्या हो जाएगा Barely यानि बिल्कुल मुस्किल से बहुत कम चले आगे देखेंगे Hardship, Hardship का मतलब होता है Misery यानि की कस्ठ होना है बोलता है माइजरी कंडिसन में रह रहा है मतलब बूरे हालात में रह रहा है तो उसे को कहते है Hardship अब देखो कोई वक्ति Hardship रह रहा है यानि की उसकी लाइब जो चल लिए बिल्कुल hard चल लिए difficult चल रही है तो Hardship का मतलब क्या होता है Misery चले आगे देखेंगे अगला जो वड़ हो है hate hate का मतलब होता है नफरत करना detest यानि की detest हमने देखा था डी वाले alphabets में कि detest यानि कि जो भोजन test ना लगे यानि टेस्ट ना दे यानि कि वह tasty ना हो तो उससे हम क्या करते हैं नफरत करते है hate करते हैं कि भाई यह तो टेस्टी नहीं है भोजन और hate का मतलब आपको पता है बोलते हैगे जो वेकती है जो दिन फर बैठा रहता है लिटा रहता है तो सब क्या करते हैं योटर्ट करते है अगे दकेहेंगे अगले जो वर्ड वह हाज़ा का मतलब होता है डेंजर्ष यानि कि रिस्की जो खतरनाक हो तो इसको हमने याद किया है हैजा से, आप देखेंगे आगे वाला जो वर्ड क्या लिखा हुआ है हैजा, हैजा क्या है, तो हैजा एक dangerous भीमारी है, खतरनाक भीमारी है, तो हैजा is a dangerous disease, यानि कि हैजा एक क्या है, खतरनाक भीमारी है, रिस्की है, आगे देखेंगे अगला ज सब्सक्राइब नहीं करने लोला है तो कही वी बात शुनकित अग判 सब्सक्राइब आप उसके para की जारी अपने पिक्चर वुचर और अभुष सायद। हेजिमोनिग का मतलब होता है सुपर मेसी यानि की आधिपद्य बोलता है उसका यहां पर पूरा चलता है ठीक है उसका यहां पर क्या चलता है तो शिक्क्त हम proves की का मालिक सबकुच उसके अंडर में है तो उसे को बोलता है है जी मानिग तक और इसका सुपर मेसिस सीन्inator भी द विवजिच भी सोपरमेशी है तो जिसके पस अधिक धन होता है नना उसकी जो है क्या होती है उघ्र में सी आंच होते है पूरी घर पूरे गाओं में सहर में जिसके पास जादा दौलत होती है तोезжimonic he get money ठीक है, he get money तो जिसके पास money है, उसकी सुपरमेसी होगी next हेराल्ड, देखे हेराल्ड का मतलब होता है संदेश वाहक, यानि की messenger, ठीक है, announce करने वाला आपने देखा होगा, पहले राजा महराजाओं के महलों में क्या होते थे messenger होते थे, जो इस तरह का लिफापा खोल करके बोलते थे मतलब जो भी उनके पर संदेश आता था, उसको पढ़ते थे तो उसी को हम बोलते है, हेराल्ड, ठीक है, तो देखो, यहाँ पर क्या लग रहा है here all, here all, वो बोलता है थाना, सुनो, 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 यह संदेश आया है, तो राजा का संदेश सुनाने वाला, हम क्या कहेंगो, उसको हिराल्ड कहेंगे, तो here all, ठीक है, here all, messenger और announces का synonym से, उसके बाद देखेंगे, हर्कुलीन, हर्कुलीन का मतलब होता है, strong, बलसाली, अब देखो, हम बोलता है, वो बलकुल क्या है, हर्कुलीन है, यानि कि बलसाली है, अगर ऐसे ना याद हो, तो आप ऐसे याद रखेंगे, कि हर कोई यह काम नहीं कर सकता, क्यों तो यह हर्कुलीन, हर्कुलीन का मतलब क्या होता है, बलकुल a strong, अब पिक्चर में देख पा रहे होंगे, यह क्या है, हर्कुलीन है, तो हर्कुलीन एक movie भी है, जिसमें एक strong character का role play किया गया है, चुली, आगे देखेंगे, हरेटिक, हरेटिक का मतलब होता है, विधर्मी, सिनिक, यानि की जो बहुत जादा क्या हो, विधर्मी हो, और इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है, तो इसको आप जो है, इसे ही रटलेंगे, हरेटिक को, उसके बाद देखेंगे, अगला जो है, hesitant, hesitant का मतलब होता है, reluctant, reluctant का मतलब अनिक चुक, तो reluctant को सबसे पहले याद रखे कि अगर कोई आपका काम लटका दे, तो समझो, वो काम करने के लिए इच्छत नहीं है, जैसे मालो कि आपने किसे को काम करने को दिया, और वो उस काम को नहीं कर रहा है, बार बार लटका रहा है, तो वो क्या है, अनिक्छो के काम करने में, उसकी कोई भी इच्छा नहीं है और आप उसका जबजस्ति बोल देगो काम कर लो ये और hesitant का मतलब आपको पता है hesitate करना अनिक्षा होना चले आगे देखेंगे अगला जो वड़ हो है हिंड हिंड का मतलब होता है पिछला रियर अब देखो हिंड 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 हमने पहले भी याद किया हिंड से हिंड रियर मिरर यानि क्या कि पीछे वाला मिरियर है और तो आपने साइंस में पढ़ा होगा रियर इमेज तो आप मतलब होता है पिछला हय़ाक्स का मतलब होता है जहासा देक कोई स्टुरी लोंड़ी लेकर कीडियता है और लोमणी ज inner shaft तो जो कूवा है वो आ जाता है बिलकुल लां और मुओ करता रोटी गर जाती तो ओलक्स पे क्या होते है बहुत ज़दा स्कैम होते है फ्रॉड होते हैं ट्रिक होते हैं ऐसे भी आज़ सकते हैं आप नेग्स देखेंगे होलिस्टिक का मतलब होता है संपूण ड्रूप से comprehensive अब इसको याद रखेंगे देखो आप तो सबसे पहले इसको याद रखेंगे ह में होली में टोटल लोग पहले ही घर आ जाते हैं और सीव की पूजा करते हैं आ Character मैं कि बंगला या चीट और डिफ्रॉड इसके सिनोनिम से सिनोनिम सेंगे अगे आपने देखा होगा कि कोई अगर चोरी करता है जैसे कोई बैंक वगईरह में चोरी करने जाता आका डालने जाता गर्रम पहन के जाता है resid कि उसका फेच से फोट देख ना पाए तो उसी क्या कहते हैं हुडविंग कहते हैं यानि कि जो डिसीव धोका देते हैं चीट करते हैं डिफ्रॉड करते हैं तो आखों में धूल जोकने पहने उवह तो फ्ट पहने वह औब देखेंगे अगला जो वड़ी और होले होई होड्व का मतलब होता है ऑफेंसिव यानि कि भ्यंकर ठीक है तो हौरिड उड़ी को याद रखेंगे से आसाना हाओरर्ड फिल्म है ना तो होरिड का मतलब क्या होजाएगा ऑफेंसिव next हound, Hound का मतलब होता है Beagle यानि की सिकारी कुत्ता, सिकार करने वाला कुत्ता अब दीखिए만 हound जो है हound को आप Sound थोड़ा पढ़ लेंगे तो ये आपको याद करने में आसानी हो جाएगी तो हound क्या करता है Sound करता है, कुत्ते कैं क्या करता है sound करते हैं और बीगल प्रजाती का कुत्ता आपने जरूर देखा होगा है न तो बीगल कुत्ते क्या करते हैं sound करते हैं और ये सिकारी कुत्ते कहलाते हैं तो हाउंड का मतलब क्या हो जाएगा बीगल चले आगे देखेंगे उसके बाद हाउल हाउल का मतलब होता है चिलाना व कर ले तो वेल इसका के है सिननेम से और वेल मचली भी आपने देखा होगा जो भी चिलाती है हना पूरा जो आवाज जाता है दूर तक सब्सक्रैना वह इसारा देती हैais को प्ल करिमें haugl का मतलब क्या हो जाएगा वेल अगला ह्यूज ह्यूज का मतलब होता है बड़ा आसान सा वर्ड ह्यूज मिंस क्या बड़ा विसाल बिग तो ह्यूज का मतलब क्या हो जाएगा बिग चुले उसके बाद हम्ड्रम हम्ड्रम का मतलब होता है मोनोटोनस यानि की नीरस जिस काम में आपका मन ना लगे है ना जिस हमदम ना हो तो life कैसी लगती है बिलकुल monootheure लगती है नीरस लगती है आप ऐसा मान कि चल सकते हैं कि Hum-drum में क्या लिखा हुआ है हमदम लिखा हुआ है तो life में किसी की हमदम ना हो या फिर किसी की हमदम छोड़ के चली जाए तो उसका मन जो बिल्कुल नहीं लगेगा ना मन लगेगा ना तन लगेगा ठीक है monotonous तो हमडरम का मतलब क्या हो जाएगा monotonous नीरस उसके बाद देखेंगे humiliation आसान सावड है humiliate करना है ना dishonor यानि कि निराधर करना किसी का आपमान करना humiliate करना जैसे यहां पर पिक्चर में देख पा रहे होंगे जो husband पती को क्या कर रहा है humiliate कर रहा है तो है humiliation का मतलब क्या हो जाएगा dishonor नेक्स्ट आएंगे अगला है humorous humorous का मतलब होता है विटी यानि कि हाथ से पूल ठीक है विटी का मतलब चालाग भी होता है याद रखेंगे विटी का मतलब उद्धिमान चालाग तो ही दिया हुआ का humorous से आफिया या याद रखेंगे हैं तो humor लोग पर यूमर फैला देते हैं लोग तो इस पर लोग क्या करते हैं ह Sage लेते हैं तो वह मतलब क्या हो जाएगा विटी निकिंबहुत जदा हथ सकूल छिले देखिए अब यह पर इसको आप ऐसे या याद और यहां पर विटी को थोड़े दर किटी पढ़ ले तो किटी देगो कैसे हसरी है ऐसे आप इसको उसके बाद देखेंगे हैं कि हर्डल हर्डल का मतलब होता है अबस्तिकल आसान सा वर्डबाधा हर्डल और हर्डल रेस आपने देखियोगी इस तरह के जो है बैरियर्स लग हर्ड है ना हाड रेस तो हाड रेस का कौन सी होती है तो बाधा है ना बाधा दोड जिसमें इस तरह के जो है बैरियर्स लगे होते हैं और बस्तिकल लगे होते हैं चले आगे देखेंगे अगला है हाइब्रीड हाइब्रीड का मतलब होता है कंपोजिट यानिकी मिस्र पर तो देखो composition का मतलब ही होता है मिस्र है ना मिला जूला और hybrid धान अगर आपने hybrid धान अगर लगाई होगी खेत में तो आपको पता होगा hybrid धान क्या होता है आज कल तो हर कुछ लगों नहीं ना हईब बना दिया तो उपको होगी हुभा होगा दिया घ्र अमाधीはは धुस्य को सबक tracking को बता में एक से एक mad king का जिक्र है जिसने अपने madness के वज़े से क्या क्या नहीं कर दिया तो hysteria का मतलब क्या हो जाएगा madness चले आगे देखेंगे अगला है hysterical hysterical का मतलब होता है मज़ेदार funny अब देखो यहीं पर word आ रहा है हस्ते रहो मतलब क्या फणी जोग पर हस्ते रहो तो hysterical का मतलब क्या हो जाएगा funny उसके बाद देखेंगे iconic आइकोनिक का मतलब होता है exemplary यानि कि others तो हम बूलता है आइकन से क्या बना है यानि वह रखिया वहाँ फिंद के लिए क्या और बन गया और खाल भी लुट default को जाए गा उसके बाद देखेंगे डीस आइवारूजी है और ऑढे आइबिफ विचार धारन है वहीं है आइडिया आइडिया का मतलब विचार होता है इसके बाद देखेंगे आइडलनेस का मतलब होता है आलस से लिथारजी मैंने पहले भी बताया आपको दिन बर वो लेटा रहता है इसलिए सब उसे आलसी-ालसी कह करके पुकारते हैं और आइडलनेस का मतलब देखो आइडल इसको याद करेंगे आइडल आइडल का मतलब मैं क्या मैं सुस्त हूं आइडल है ना डल का मतलब सुस्त होता है डी यू डवलल डल मिन सुस्त तो मैं क्या हूं सुस्त हूं आइडल तो आइडलनेस का मतलब हो जाएगा लिथार जी उसके बाद देखेंगे इग्नोमीनियस का मतलब होता है डिज्ग्रेज भोल यानि कि सर्मिंदा करने वाला ठीक है तो देखो उसके एगो ने तो हमें मिनी कर दिया हैं डिस्ग्रेज कर दिया अब देखो किसी के पास बहुत जदा एगो है तो हमें कैसा फिल करवा देता है वो हमें मिनी यानि कि छोटा फिल करवा देता है अपने सामने किसे में बह ने पास गया और मुझे मुझे मिनी तरफेल कर दिया जो निया आगे तेखें गए ब्रेड उप्रेड का मतलब होता है असभें हो है ना इल का मतलब बुरा होता है बुरा ब्रीट का प्रजाती है तो कैसा होगा वो अन्कूद होगा असब्य होगा है ना तो इलिब्रेट का मतलब क्या हो जाएगा अन्कूद nextik illness illness आसान सा word है जिसका मतलब होता है sickness यानि कि ill ہے वो sick है बीमार है तो illness का मतलब हो जाएगा बीमारी और sickness आसान सा word है ये भी illness sickness next देखेंगे illogical illogical का मतलब होता है absurd absurde का मतलब बे तुका पहले भी याद किया है ए-ब्जर्ड से यी वाले में ने याद किया था और इलविकल को बहुत नहीं होती है तो हम क्या बोलता है अब रचेहना यानि कि बहुत जादा बेस्द का है अब्सवर्ड है है इलॉकर नेक्ट है, इमेजनरी, इमेजनरी का मतलब होता है, कालपनिक और इसका जो सिन्म से वो है, फिक्सिसियस, ठीक है, अब देखो, Crime Fiction हमने याद किया था Crime Fiction Fiction Movies कैसे होती है Kalpannik होती है Kalpannik Movies होती है जादू, टोना, अतंत्र, मंत्र इंसानों को अड़ते वे दिखाया जाता है तो यह imaginary movie होती है आप उसको बस imagine कर सकते है reality में नहीं है Next है imbecile imbecile का मतलब होता है Idiot, Fullish, यानि कि मुर्ख ठीक है तो देखो imbalance अगर किसी की बudd gossip imbalance है हम बोल देजाना तुम्हारा दिमाग हिला हुआ है तो किसे बोलता है Fullist को बोलता है जो idiot होता है उसे बोलता है तो imbalance अगर किसी का दिमाग imbalance हो हिला हुए तो समझे वो क्या है देना मन में बिठा देना उसी को हम बोलते हैं इंब्यू तिक है अब इसको याद किया था मैंने ऐसे इंब्यू को निंब्यू से मैंने याद किया था इंब्यू निंब्यू निंब्यू अब देखो निंब्यू से क्या करते हैं सरबत में हम पूरा भर देते हैं ग्लास में हम क्या करता है सरवत को भर दिते हैं उसमें निम्बूव डाल देता है उसे भी भर देते हैं और मिला प्रकी जाते हैं क्या करते ना इंस टिल कर देना ऐने कि भर देना मन में बिछा लेना होता है को अगे देखेंगे Caleb जो लंगूर बंदर जहते हैं वो क्या करता है क्वारत हें जो किछ फेक्ष कामार पेडा होता है तो फिकता है तो नЕ ONE करने में यायनि के लंगूर जो है वह भी काफी माहिर होते हैं तो इमिटेट का मतलब क्या हो जाएगा कॉपी और एक चलिए उसके बाद इमिटेशन सेम वर्ड है इमिटेशन गाफ मतलब होता है आटिफिस्यल ज печ Like好的 तो जैसे अपने देखा हो गां नाईकी ग्यूस न पूरा इमर्ज हो गया वाटर में जहाद जो एक उछाद में क्या हो गया वाटर में क्या हो गया अमर्ज हो गया चलिए सबमरीन आपने देखा असबमरीन नाम होता है oraz हम रखा अधा गया क्योंकि पानीके अंदर wrote इमिन्ट का मतलब होता है फोर्थ का में यानि कि निकट जो बिल्कुल क्या हो निकट में हो उसको हम बोलते हैं इमिनेंट तो इमिनेंट को ऐसे मैं लिखूं अगर आयम मिनेट इमिनेंट इसको थोड़ा से पढ़ लेंगे ब्रेक करके आप देखे जब भी वर्ड आया एक ज तो मैं भी nemonic बताने वाला हूँ, तो देखो क्या होता है, चब भी हम किसी के near में होते है, फोन पे बात कर रहो होते हैं, तो हम बोलते हैं कि एक minute में आ रहा हूं, मैं within a minute में हैं, क्योंकि मैं near में हो, तभी मैं एक minute में आ रहा हूँ, तो imminent का मतलब क्या हो जाएगा forthcoming यानि कि निकट उसके बाद है impair, impair का मतलब होता है weakness यानि कि कमजोरी अब देखो pair, अगर कोई दो वेक्ती जोडे में है तो जोडे में है तो वो क्या है, बिल्कुल मजबूत होगा, तो हम उसको क्या करेंगे impair कर देंगे, impair का मतलब उसको अलग-अलग कर देंगे, तो वो कमजोर हो जाएगा कोई भी चीज क्या होती है, जोडे में मजबूत होती है, लेकिन impair कर दो तो वो क्या हो जाएगी, जैसे मान लो कि आपको एक रस्ती मैंने दे दी, तोड़ने को तो आप तो उसको आसानी तोड़ दोगे, लेकिन मैंने जोडे में उसी रस्ती को दे दी, तो आप उसको तोड़ नहीं पाऊगे, क्यों? क्योंकि हो मजबूत हो गई, तो pair का मतलब क्या हो जाएगा, मजबूत जोडे में, और impair क्या हो जाएगा, weakness, यानि की कमजोरी, चलिए, आगे देखेंगे, अगला है, imparts, imparts का मतलब होता है, transmit करना, ठीक है, transmit का मतलब होता है, परसारित करना, अब देखेंगे, impart में क्या लिखा हुआ, parts, parts, तो parts, parts में break करके, news को क्या करते हो, transmit कर दिया गया, part part में break करके, now news क्या होता है, news को छोटे Part many break किया जाता है, इस itself करने, आपने सुबर में क्या आता है,int meso, फंट में 50 खबर, में 50 फंट यहा 추가 guys, 100 खबर, तो 100 खबर, जोह क्या की जाते है उसको practices को, चोटे genetically your petit, चोटे, चोटे NVम कर को जोड दी जाता है फिर ट्रांस्मीट कर दिया जाता है तो इंपास का मतलब क्या हो जाएगा ट्रांस्मीट कर देना नेक्स इंपास का मतलब होता है इंपास का मतलब होता है डिड्लॉक यानि की बंद रास्ता तो देखो इम पास इम का मतलब नेगटिव न और पास का मतलब पास तो जहां से आप पास नहीं हो सकते वो क्या है डिड्लॉक है है ना बिल्कुल आगे रास्ता बंद है आप देख पारोंगे विक्ति खड़ा है और आगे क्या है डिड्लॉक है नहीं क्यों कोई रास्ता है नहीं है तो तो इं पास जहां से आप पास नहीं हो सकते उसका हम क्या कहते हैं डेड़ लॉक नेक्स्ट इंपीडियमेंट देखो इंपीडियमेंट का मतलब होता है बाधा, और ऑबरस्टक्षण हमने पहले भी देखा था, और अबरस्टक्षण ऑबस्टिकल हना हर्डल हमने तो इसी तरह से umpediment का मतलब होता है बाधा तूंब देखो इसको आइसे याद करेंगे कि यहां पर देखेंगे जो पीडियर है ना पैडल याद्री के चलने की जगह तो पैड़ी रूट वर्ड़ जिसका मतलब होता है पाउं पैडल तो जो आपके पैरों में बाधा बने इंपेडी वने उसको क्या कहते हैं और बस्ट्रक्शन कहते हैं बाधा कहते हैं याद हो जाएगा आपको इस तरह से उसके बाद इंप इंपीरियल का मतलब होता है सवर्जिन सवर्जिन आपको पढ़ा होगा सवर्जिन का मतलब होता है समराज्य से संबन देती यानि कि राजा महराजाओं के जो समराज्य होती है उसको हम कहते हैं सवर्जिन इंपीरियल को याद रखेंगे इंपीरियल ब्लू से तो जितने भ तो देकिएंगे अगला जो यह मतलब होता है इंपेंटरेबल का बेंटरे बल का मतलब होता है अभेद इंपंगेश को याद कने का तरीका इंपर्वेस देख धितफ दो परभीus एंटर करना और इम नेगिटिव तहुट है उसका है मतलब होगा तो स्कामलेश इनग्रेश हैं तो इस मैं ना के हुआ है पहले मेरा क्या था मानलो जैसे यह वेक्ति है इसका पहले क्या था पेड़ था अप dir के मतलब क्या हूँ गया इसका जो वर्जनुन्ति जो और अंदर चला गया और और वजन कम हो गया, तो यह क्या हो गया, तो यह सब के लिए encouragement हो गया, है ना, मतलब सब के लिए क्या बन गया है, प्रेर्णा बन गया, सब को अब encourage करेगा, एक देखो, कि मैंने I am pate, मेरा पहले pate था, लेकिन अब जो है मैंने pate कम कर लिया है, तो तुम लोग भी कर सकते हो तो सब लोग इससे क्या होगे, encourage होंगे, तो impetus का मतलब क्या हो जाएगा, encouragement, next, impious, impious का मतलब होता है, irreverent और irreligious, यानि कि अधर्मी, आपने पढ़ा होगा pious, तीक है, अगर आपने मेरी पिछली वीडियोज देखिऊंगी, तो pious पढ़ा होगा, pious का मतलब क्या होता है, धार्मिक, और pious को मैंने आपको याद करवाया था, प्यास से, कि गंगा नदी, जो किये कि धार्मिक नदी है, हमारी प्यास बुझाती है, तो impious का मतलब अधर्मी याद होगे आपको, और river भी मैंने आपको याद करवाया था, कि river जो है, हमारे धर्म से जुड़ा हुआ ह अना मुसकी पूजा करते हैं तो irreverent का मतलब क्या हो जाएगा अनाधर करना अधर्मी और religious का opposite क्या हो जाएगा e-religious तो ये भी इसके क्या हो जाएगे sinvens हो जाएगे impious के तो impious के sinvens हो गएगे क्या क्या irreverent और e-religious next है implacable implacable का मतलब होता है तस से मस ना होने वाला यानि कि relentless ठीक है तो अब देखेंगे हापे आपने एक word याद किया होगा placate प्लेकेट का मतलब क्या होता है जो सांथ हो जाए ठीक है मतलब जो सांथ जिसको सांथ किया जा सके मानलो उसने बहुत जा जिस पगड़ लिया अधाव कि लिए और आप ने से को किया कर दिया तो प्लेकेट को हम कैसे किया है हमने तो हमने याद किया है कि अगर आपकी केरट जिद्धी है तो tutte 10 द trailer वह सांथ हो जाएंगी थirk और parf На किम मतलब क्या हो होगा हमने याद किया था इसे explicit ठीक है पहला ही वर्ड था हमारा explicit इस वीडियो का explicit का मतलब क्या होता है तो clearly explain कर देना clearly क्या कर देना explain कर देना clear lucid इसके synonym थे किसके तो explicit के लेकिन यहां पर implicit implicit का मतलब होता है tacit और अनस्पोकेन यानि की अंतर नहीं जो बोला ना गया हो आप जो बोला नहीं गया वह clear थोड़ी होगा जैसे आपके मन में कोई बात है और आपने उसको बोला नहीं तो वह clear नहीं होगा वह क्या होगा implicit होगा तो tacit और अनस्पोकेन आगे देखेंग अगला जो वर्ड है वह हमारा implore implore का मतलब होता है प्लीट करना यानि कि विंती करना पीस करना किसी को तो देखो employ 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 नेक्स हमारा importune important का मतलब होता है appeal करना जिद करना अब देखेंगे important को दो तरीके से याद करेंगे एक तो याद करेंगे हम important cartoon क्या होता था कि बच्षपने में जब हम टीवी देखते थे तो हमारा क्या आता था ऐख talks так को बोलते हैं ममी किया आने वाल है हमारा important कार्टून आने वाल प्लीज हमें छो है डिवी देखेंगे थेके मेरा चैनल लगा हम उसको देखिंगे तो इंपर्ट्ट्ट्ःन याद हो जाएगा ठीक है या The two-tune तो के चुंगी देना तो याद कर लो कि मैं income tax officer के post के लिए preparation कर रहा हूं ठीक है I am post तो मैं किस post के लिए तियार ही कर रहा हूं तो income tax के लिए तो post का मतलब क्या हो जाएगा tax next है हमारा imprisonment imprisonment का मतलब होता है incarceration ठीक है incarceration का मतलब होता है हमारा jail में होना तो देखो यहां पर तो prison लिखा हूँ प्रिजन का मतलब ही jail होता है प्रिजन का मतलब क्या होता है jail होता है ठीक है अब देखो इनकार याद कर लो ठीक है इनकार अब जैसे ही उसने जो है ऐसे याद कर लो कि जैसे ही उसने जो है के जिल में डाल दिया तो in-carceration का मतलब होता है जेल में होना lyricant होना नेक्स्स-े मारा imprudent imprudent का मतलब होता है उमारा careless यानि कि careless हमने पहले भी आद किया imprudent को पहले वाले तो वो क्या होता है, careless होता है, जैसे आप pure student को homework दोगे तो वो अच्छे से कर लेंगे, लेकिन impure जो होंगे, impure student जो होंगे, वो careless होंगे, तो impure student का मतलब क्या हो जाएगा, careless, next है हमारा imputes, imputes का मतलब होता है, attributes यानि कि दोस लगाना, तो यह साप साप लग रहा है, देखो कैसे rhyming कर रहा है, impute attribute, impute attribute, impute attribute, तो इस तरह से आद हो जाएगा, impute का मतलब क्या हो जाएगा, attribute यानि कि दोस लगाना, अगला वर्ड है हमा अैंटल से करते हैं लेकिन एक होता है अन्टेनल जिसको हम बोलते हैं इन-डिफारी है चुलिए अब देखेंगे हैं इन इन-इंपり क्या है इन-दम इनियेशन का मतलब होता है भोजण की कमी से सूस्ती होना यानि लिदार जी होना ल हमने पहले या क्यों में और इन एन्येशन को आप याद कर लेंगे जिसका मतलब होता है भोजन की कमी से सुस्ति नेक्ट ह growers are 인ना आर्ट इन आर्टिकुलेट का मतलब होता है और यहाथ किます अभ देखे हमने कोहरेंट भी याद किया है क्या होंड का मतलब होता लेकिन यहां पर क्या दिए हुआ है inarticulate यानि कि in का मतलब होगा नेगेटिव तो इनए articulate का मतलब हो जाएगा ऐसपस्त नेच्स्ट है हमारा incense का मतलब होता है exasperated यानि कि करोधित करना और भी गुष्टे को क्या कर देना भढ़का देना एक्दम पागल है क्रेजी है तो जो पागल रहेगा इंसें रहेगा तो इसे तरह याद कर लेंगे नेक्स्ट है मार इंसेंसली जिसका मतलब होता है निरंतर कंट्यूनेसली स्टीडली इसके क्या है सिननेंस है तो आप इसको कॉंस्टेंटली से भी याद रखेंगे कि कॉंस्टेंटली का मतलब भी लगातार होता है इंसेंसली चले आगे देखेंगे अगला है इंसिडेंट इ यह भी आसान सा वरड इंसीडेंट है ना मेरे साथ Pitts इंसीडेंट हो गया तो इंसबिनेंट हो गया मतलब क्या скогоफ़ घटत्ना हो गया है नेक्स्ट है इनक्लीनेशन इंकलाइं इनक्लाइम धे लिटे है क्या होता है तो ऊपर की हो रहा है न मतलब क्या होता है नीची और करेंचलाइन के हम क्ञा तेबल को नीचे में निचरों स्थिट सब्सक्राइब तो अपक्रेच issue तो किसी चीज रूजह fatherus क्या है यह में क्या तो अपर बच्छान देखतें है गल्स धुक्रती इन ये कि ये कहां से ऐसे उपर से ये नीचे आ रहा है तो आपका क्या हो रहा है रुजान हो रहा है उस चीज के प्रतीत एप्टिटूड हो रहा है तो यह inkylination का मतलब क्या होना aptitude हो न उसके बाद देखेंगे in cognito incognito का क्या बोलते हैं कोई चीज हमें अगर सेक्रेटली जो है वो सर्च करनी होती है तो हम उसको कैसे करते हैं तो इसको बोलते हैं अनोनमस यानि कि गुमनाम जिसका कोई नाम ना हो गुपत रूप से नेक्स हमारे इनकमंट, इनकमंट का मतलब होता है रिक्वाईर है एकर आवस्ryक तो इसको आप इनकम से याद रखेंगे तो आज के टाइम में जो है रिक्वाईर है या फहर पर हर कोई चाहता है कि मेरी इनकम क्या हो तो बहुत emitted हो statewide हो है आवस्यक्ता है आज кी जो book वगएर आप लेते होंगे तो उसकी क्या बनी होती है इंडेक्स बनी होती है तो उसमें chapter का नाम, listen का नाम लिखा हुआ रहता है तो उसे को हम बोलते हैं index यानि की guide चले आप देखेंगे यहाँ पर दिया हुआ है indictment, indictment का मतलब होता है किसी को accuse लगाना यानि की किसी पर अभ्योग ही लगाना और उसे jail में डाल देना, दोस लगाना उससे को हम बोलते हैं indictment हमने indicate से याद किया था यानि की in दिक्कत यानि की in दिक्कत का मतलब jail में दिक्कत होती है इन का मतलब में है ना में दिक्कत होती है जेल में दिक्कत होती है कि इसको accused को यानि दोसी को तो accusation का मतलब क्या हो जाएगा indictment next है हमारा indignation indignation का मतलब होता है rose, anger यानि की गुसा अब देखेंगे यहाँ पे India plus nation दो तरीके से याद करेंगे इसको India और nation ठीक है जहाँ justice मिलने में काफे time लगता है और लोग क्या हो जाता है बिल्कुल रोस में आ जाता है गुसे में आ जाता है क्योंकि justice जल्दी मिलती नहीं एक case जो है तीन साल, चार साल, पांच साल, दस सालों तक चलता है तब जाकर के हिन्याय मिलता है तो इंडिया एक ऐसा nation है जहाँ पे जो है इंसाफ जल्दी मिलता नहीं है तो लोग क्या हो जाते हैं एंगर में हो जाते हैं, गुसे में हो जाते हैं तो indignation का मतलब क्या हो जाएगा रोस, यानि कि गुसा इंडिया nation से याद रखेंगे चले, आगे देखेंगे indiscreet, indiscreet का मतलब होता है असाफ धानी पूर्ण आपने पढ़ा होगा discreet, discreet का मतलब होता है साफ धानी, ठीक है लेकिन इसी का opposite दिया गया है क्या, तो indiscreet, जिसका मतलब होता है careless, यानि कि असाफ धान होना next है indis soluble देखो, soluble का मतलब क्या होता है earthohn. यानि कि जो घुल मिल जाए लेकिन, indis soluble का मतलब क्या होता है permanent, यानि कि earth जो permanent हो, तो उसी का present दिया हुआ available का next है indistinguishable तो distinguish का मतलब क्या होता है distinguish का मतलब होता है अंतरसण पस्ट करना, अब उसी क्या दिया हुआ है indistinguishable जैसे question भी आता था पहले 9-10 में जब पढ़ते थे तो लिखा हुआ रहता है distinguish between them तो इन में क्या करो बहेद करो अंतर करो लेकिन यह क्या लिखा हुआ indistinguishable और इसका सिन्यूम्स क्या है equivalent तो इक्वल से याद रखेंगे क्योंकि इक्वल से बना है तो इक्वल यानि समरूप हो जाएगा यह next indulgence indulgence का मतलब होता है तो बोटिंग का मज़ा लेनी है तो indulgence का मतलब क्या हो जाएगा leniency अनुग्रह कुछ वर्ड को डायरेक्ट भी याद कर लेंगे आप तो चलेगा चलिए अगला है इन इफेबल ने फेबल का मतलब होता है और वरन माथल ना करे तो भी अस्तूरिज को लेकिन इंफेबल का मतलब क्या होता है जिसकोँ हम एक्स्प्रेन नहीं कर सकते इक्सक्रेंग चर सकते हैं नेक्स्ट हमारा इन इलक्टेबल, इन इलक्टेबल का मतलब होता है अनिवार, इरिमोवेबल, ठीक है, तो अब देखेंगे, इलक्षन से इसको याद रखेंगे, इलक्षन तो इलक्षन होना क्या है, अनिवार है, इसको आप रिमूव नहीं कर सकते, लेकिन इन इलक्टेबल और निय्मोबाब यहां पर इनका मतलब करें नीगेटिव होगया तो इनलेक्टेबल क्या हो जाएगा याद रखेंगे इसको इनलेक्टेबल इर्मोबीबल उसके बाद देखेंगे इनेविटेबली inevitable का मतलब होता है certainly यानि निष्चित रूप से आपने evitable आप किया था उसी का opposite क्या दिया हुआ है इनष्चित रूप से चली आगे देखेंगे अगला है इन एकस्पेनसिव का अब जाद मेहंगा होना एक्सपेंसिव होना लेकिन i होता है तो फेमं होना बनामी होना तो फेम्स हो जाना अच्छे कामों कि लिए लेकिन infame का मतलब क्या हो जाता है तो गलत कामों के लिए जो है क्या हो जाना कुख्यात हो जाना एक होता है विख्यात और एक होता है कुख्यात तो विख्यात का मतलब अच्छे कामों के लिए कुख्यात का मतलब बुरे कामों के लिए तो वही यहाँ पर दिया हुन इन्फैमी और नट्रोइटी हमने पहले भी याद प्यात किहा है नट्रोइसियस अंट्रेश से नैट्रोइच नाम का एक डाकव जो था जो बहुत जज़ा बन्नमदाम और कौख्या था तो इन्फैमी का मतलब क्या हो जाएगा नट्रोइटी ब में प liksom के लिए उसका क्या है पैसरक मिलें कोई लड़का है झ्यख टीको उसके बॉड़ोटी फैट है तो जिन जा रहाए और वह को इसने के लिए काफी पैस्टनित है रहता है यह उसका किने मुझे आ बिल्कुल फैट कैंस कर लेना मैं क्य prevent का मतलब होता जा सके सीट प्रूस्ता कर्स और नियुक्लचन facto कॉंफरिंस सबता सकुंफरेंस क्या थी के कॉंफरेंस क्या होती है किके कॉंफरेंस कि मतलब होते है मीट जहां पर को कोई कन्क्लूजन के लिए मीटिंग बुलाई जाता है कि मृ इस अरो यहां कि कासे हम ग्या निकलता है में兩個 क्या conclusion निकला नेक्स्ट है मारा in-fructuous in-fructuous का मतलब होता है fruitless यानि की निस्फल ठीक है अब देखो fructuous आपने fructose पढ़ा होगा fructose किसमें पाय जाता है तो fruits में यानि की फलों में पाया जाता है लेकिन यहां पर क्या दिया हो in-fructuous तो in-fructuous का मतलब क्या हो जाएगा fruitless यानि की negative ठीक है याद रखेंगे next हमारा in-furiate इसमें मैंने आपको बता है जहां पर भी fury आए f-u-r-i आए और जहां पर भी raise आए इसका मतलब होता है growth गुस्सा तो in-furiate का मतलब क्या होता है in-raise यानि की गुस्सा होना aadura Humana next हमारा in-fuse इन-fuse का मतलब होता होता है उठील करना तो देखो in-fuse कर दिया गया आसानवाइब इन-fuse कर दिया गया अनि की सब्सक्राइब अदि प्लकुल कमझाशा कर दिया गया उसके बाद है देखो Ingenuous, Ingenuous का मतलब होता है, Niscopat, एक तो होता है Genuine, हम बोलता है न, Genuous, Innocent, वही है Ingenuous, यानि कि Genuine से याद रखेंगे इसको Ingenuous का मतलब Innocent, यानि कि Candid, और Candid हमने पहले भी याद किया है कि Candidate, Candidate का मतलब क्या, तो Candidate कैसा होना चाहिए, Candidate होना चाहिए, सच्चा होना आप उसी Candidate को Vote दें, जो क्या हो, Candid हो, सच्चा हो, Innocent हो, तो Ingenuous का मतलब क्या होता है, Niscopat, ठीक है, चली, आगे देखेंगे अगला है, Inhibitor, Inhibitor का मतलब होता है, अवरोद करने वाला, यानि कि Determine, ठीक है, Determine का मतलब भी होता है, बाधा, Determine, और यहां पर क्या लिखा हुआ है, Inhibitor, तो देखो, Inhabit, इनकी Habit है, हर काम में, अवरोद डालने की, बाधा डालने की, इनकी क्या है, Habit है, Inhibit, यान कि इनकी हैबिट है तो देखा होगा आपने कुछ लोगों कि हैबिट होती है जैसे हम काम करने जाते हैं तो देह सिर्ण बरुह कल करने Creating पाल उने पेनीखल रहोतलब होता है हामफल होस्तायल यानि कि विरोध ही तो देखो बनीख चैमिकल निमिकल तो तो chemical कैसे होते हैं, harmful होते हैं, और अगर ऐसे नायाद हो, तो आप ऐसे याद रखेंगे इनीमी, ठीक है, इनीमी का मतलब क्या, तो enemy मिन्स दुस्मन, है न, तो enemy कैसे होते हैं, hostile होते हैं, harmful होते हैं, चलिए, आगे देखेंगे, अगला जो word है, वो है inundu, inundu का मतलब होता है, इसारा, implication, तो देखो inundu का ऐसे पढ़ो, inundu, इधरा, तो आपने क्या क्या क्या, इसारा करके बुलाया, तो inundu का मतलब क्या हो जाएगा, implication, यानि कि इसारा देना, implicate करना, चलिए, अगला word है हमारा, insane, insane का मतलब पागल होता है, ठीक है, crazy, mad, ठीक है, हमने पहले भी दे इनसेन का मतलब, crazy, mad, पागल, बोलता है न, कि insane, यानि कि पागल, तो पागल इनसान है, ठीक है, बस इतना याद रखो कि पागल इनसान है, उसके बाद है insidious, insidious का मतलब होता है crafty, यानि कि चालाक, ठीक है, धूर्त, विस्वास घाती, घातक, तो देखो inside us, inside us, तो inside का म मतलब हम लोग, तो हमारे अंतर, हमारे माइंड में क्या चल रहा है, कौन जाने, हम में से कोई धूर्त भी हो सकता है, यानि कि घातक भी हो सकता है, विस्वास घाती हो सकता है, कराप्ती हो सकता है, चालाक हो सकता है, जो आपको, किसी ना किसी को कोई धोका दे दे, inside us, तो क इसी के इंसइड में क्या चल रहा है कौन कितना घहतक है मैं थोड़ी पता है तो इंसीडियस का मतलब हो जाएगा क्राफ्टी यानि की चालाक धूर्त नेक्स देखेंगे इंसिग्निया Insignia का मतलब होता है प्रतीक symbol चिन तो देखो इСन इन्सपायर का मतलब होता था है किसी को inspire करना एनिमेट करना तो आपने सको назвar किया और बाते अनिमेशन वाले वीडियो वो देक्रम क्या होते हैं इंपायर होते हैं रहे होते हैं एंपाइर का मतलब हो uplift करना उसके बादए इंस पाइड इंस्पायड का मतलब होता है motivated a skills क्या हो जाएगा मोटीवेट हम पुलता है fully meer उसे inspired यानि कि उससे क्या हूं मोटीवेट उसने मुझे क्या क्या है कि मोटीवेट किया अब देखेंगे आप एक वर्ड चूड़ गया था ठीक है लाश्ट वर्ड था फिर्ट आओ अप छूड़ गया था एक छेटो सीनवे नंबर का इंसेंसिटिव यहने की इंसेंसितिव का मतलब होते हैं असन्वेदनी तो दिवं सेंसितिव का पोजीट वर्डे रोन जाती है तो सेंसितिवक लेकिन इसका opposite क्या है insensitive और इसका synnoms क्या दिया हुआ callous हमने c वाले alphabet में याद किया था कि हमने उसे call किया पर उसने call नहीं उठाया तो क्या है कठोर है वो कठोर दिल का है कि हमने उसको परिसानी में मजबूरी में call किया है लेकिन उसके call नहीं उठाया मतलब कैसा है कठोर है insensitive है तो insensitive का मतलब हो जाएगा क्यालस आगे देखेंगे अगला जो वड़ है वह instigate instigate का मतलब होता है kindle यानि कि भढ़काना किसी को उकसाना उसी को कहते है instigate अब आप यहां पर देखेंगे अगर मैं इसको ब्रेक करूँ ऐसे insta instagram तो instagram और kindle है ना दोनों एक ही तरह के प्लेटफॉर्म है यानि online platform है जैसे kindle अपने book purchase की होगी हमाजॉन पर kindle kindle book तो वही क्या है instagram और kindle ऐसे लगरन दोनों एक ही प्लेटफॉर्म है यानि का online platform है तो instagram और kindle ऐसे याद रखेंगे अब बाकि अगर आपको ऐसे याद रखना हो भढ़काना मीनिंग याद रखना हो तो आप ऐसे याद रखेंगे कि instagram पे जो है भढ़काओ वीडियो बनाते हैं लोग क्या करते हैं इस तरह से भढ़काओ वीडियो बनाते हैं दूसरा वर्ड देखेंगे इनस्टिल्ड का मतलब होता है इनकुलकेट यानि कि मन में क्या करना बिठाना तेक है अब इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी है तो इसको आप जो है मन में याद कर लेंगे रट करके याद कर लेंगे लिख करके सेंडेंस का यूज करके इसको याद कर लेना इनस्टिल्ड को यानि कि मेरा insult किया या फिर उसने मेरा insult कर दिया या फिर उसका insult हो गया तो बहुत हो जाना नेक्ट देखेंगे insuperable insuperable का मतलब होता है जो अजे हो यानि कि insurmountable तेक है अब देखेंगे insuperable में एक वर्ड आ रहा कि super तो जो विक्ति क्या रहेगा सुपर होगा, बिलकुल, है न, वो अजए अजा होगा, यानि कि, उस पे किसी, कोई जो है, विजए नहीं पाइगा, कोई हरा नहीं पाइगा उसको, वो इन सुपरेबल होगा, तो इन सुपरेबल का मतलब अजजे याद हो गया, अब देखेंगे, अगर इसको भी याद करना है साथ में तो ऐसे याद कर रखेंगे कि जिसके पास super power होगी वह mountain पे बी चड़ जाएगा जिसके पास super power होती है वह mountain पे बी चड़ जाता है जैसे Chris में देखा होगा आपने जित्तिक लोशन जो है mountain पे चड़ जाता है तो वही है इंसेपरेबल चले अगला है हमारा इंटीग्रांट इंटीग्रांट का मतलब होता है और विभाज्य आइटम तो देखो इसको याद करना जो आपने याद किया था इंटीग्रेशन का मतलब होता है जो लोग एक जगह पे जमा होता है और देखेंगे सब जो है इन्टिग्रेट हो है जमा हुए है एक जगह नेचसर है intensity intensity का मतलब होता है strengthen करना किसी चीज घणना ह कि हम बोलता है up intense उना intense से आप याद रखेंगे intense है बिलकूल intense है मतलब क्या intense training उसने की intense training की मतलब क्या बिलकुल strength वाले training की तो यह हो गया intensity का मतलब probably कि Nexshayama कि Interdiction- kid का मतलब होता है depressing की यानि कि रखेंगे इंटर्डिक्शन को इसको जो है आप देखें डिक्री मैंने आपको याद करवाया था डिक्री का मतलब जो जज वगरा जो आग्या देते हैं उसको हम बोलते हैं डिक्री और मैंने आपको जज के डिक्री से याद करवाया था कि जज हना डिक्री देने के लिए आग्या देने के लिए आपके पास Judge की degree होनी चाहिए तो Interdiction का मतलब क्या होता है degree हागे आगे देखेंगे अग्ला जो वर्ड हो यह Interfair Interfair का मतलब होता है restriction डालना किसी पर interfere करना बाधा डालना तो हम भूलते हैं लो यह ना हक 04 हमारे बीच में जो हैं इंटर फिर मद डालो जाने इंटर्फिर मत करो हमारे बीच में ऑ बस्ट्रक्शन मत डालो और पbn बेखा है और रस्टृक्श नग डालना ये खरी वर्ड ये वर्ड आया था पहले तो इंटर फिर का मिन्न क्या हो आप इसको भी चलिए अगला है इंटेरोगेट का मतलब होता है पूछताज करना इन्वेस्टिगेट करना अब इंटेरोगेट आपने देखा है कि पुलिस वाले क्या करते हैं इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो इंटेरोगेशन करते हैं लोगों से पूछताज करते हैं क्या वहाँ पे थे जब यह कांड हो रहा था तो interrogate का मतलब क्या होता है पूश्ताज करना investigate करना चले आगे देखेंगे अगला जो वड़े हैं इंटर इंटरस पर्स इंटरस पर्स का मतलब होता है छित्राया हुआ Ascattered Ascattered आपने पढ़ा होगा Ascattered का मतलब होता है बिल्कुल Ascatter हो जाना है जैसे एक light आती है Sun की light क्या हो जाती है Ascatter हो जाती है यानि कि छितरा आ जाती है चारो तरफ और Inter Aspurs यहाँ पर Aspurs का मतलब ही क्या होता है छितरा आ जाना ठीक है Biz Inter का मतलब ह yolा Inter कर ना बीच मेन माना तो इंटर्वीन का मतलब होता है Arbitrate Arbitrate का मतलब ही होता है मध्यास पर आना Arbitrate Arbitrate का मतलब होता है मध्यास्था कराने वाला यानि कि वीड़ाता कर आने वाला जैसे मान लोग ए और भी लड़ रहा है है выпускeden आकर किसा कराएगा अर्बी डूम भीकटी है वह की दूनों के बीच मैं मध्यस्ता गड़ाएगा वह इंटर्विन का मतलब क्या कराना तो हसतय छेप करना अर्बार करना नेक्स्ति इंट्रीकेट समय कमप्लीकेट का मतलब होता बिल्कूल पुम्लिकेटई उनल होती हैju और पिसपया है के विदि लिखा हुआ है मैद को इंटरी मुणकूरा हुआ है ुम्लिकेटिंटेटेटेटे Oddityeteer का जहाता है तो complex और जटल, intricate को आप याद रखेंगे, entry ticket से, next हमार अगला word होग है interviewing, interviewing का मतलब होता है लुभावना, यानि की gripping, ठीक है, तो इसकी निमोनिक नहीं बनी थी, intriguing की, तो इसको आप जो है देख ले न, कुछ ऐसे words है, आई से, जिनका जो है वो निमोनिक्स नहीं बना, क्योंकि आई में क्या है न, कि opposite word mostly होता है, ठीक है, जैसे complete का, incomplete, तो इस तरह से जो है opposite word होता है, इसलिए जो है कुछ के निमोनिक्स नहीं बन पाते है, चलिए, उसके बाद है inundate, inundate का मतलब होता है, अभी भूथ हो जाना, ठीक है, sensitive हो जाना, हम बोलता है न, कि वो बिल्कुल overwhelming हो गई, तो inundate को ऐसे याद रखेंगे, none और date, ठीक है, none, यानि कि none का मतलब कोई नहीं, अभी भूथ हो गया है, तो देखेंगा आप picture में, इसे जो है कोई date नहीं कर रहा है, इसे कोई date नहीं कर रहा है, इसके विज़से क्या हो गया है, यह बिल्कुल overwhelm हो गया, यानि कि overwhelm का मतलब क्या अभी भूथ हो गया है, या पर ऐसे याद रखो, कि जब first time किसी लड़के को, लड़की जो है किया करती है डेट करती है तो क्या हो जाता है तो इस तरह याद कर सकते हैं आप चलेением बलंक का मतलब हो जाएगा उवर्वेल्म कि उसके बाद इन वेरियेबल मतलब होता है इस ечение आप carry अगे देखेंगे अगला है हमारा इन्वेक्टिव का मतलब होता है अब सब्द अब्यूजिव तो देखो इन्वेक्टिव को मैंने याद कि लिया था इन्वेक्टि से कि इन्वेक्टि ने मुझे बहुत गालिया दी या फिर इन्वेक्टि यह जो वेक्टि हैं बहुत जदा अब्यूज करते हैं तो इन्वेक जाएगा आगे देखेंगे inventory inventory का मतलब होता है समान सूची यानि के catalog असान से वड़ है inventory है ना inventory और catalog catalog आपने पढ़ा भी होगा catalog का मतलब होता है समान की सूची जो हमें समान लाना होता है list लाना होता है उसकी सूची को हम बोलता है catalog inventory अगला है investigate investigate का मतलब होता है search करना examine करना यानि कि police वाले CID वाले CBI जो investigation करती है तो साइच का investigate investigation search examine examine करती है रहे चीज़ को investigate का मतलब आपको याद हो गया हैं उसके बाद Argh otros invidious का मतलब होता hateful क्यानि कि अबाद जनक तो तो इंस्तरग्राम । यूट्यूब होते हैं उन से क्या करते हूं यह वीडियोग करते हैं अगला है इन्वाइग्रेटिंग, इन्वाइग्रेटिंग का मतलब होता है हमारा रफ्रेशिंग, यानि कि अस्फूर्दी दायक है न, एनर्जेटिक, तो देखो इसको हमने याद किया है व्यागरा से हना, पहले भी यह वर्ड आया था तो व्यागरा जो टैवलेट है, उससे लोग क्या हो जाता है रिफ्रेश हो जाते हैं, एनर्जी आ जाती है उनमें तो इन्वाइग्रेटिंग का मतलब क्या हो जाएगा हमारा ست सीफिटर बतैस्टा और फुर्थी दायक एनर्जयर टीक सांथ डेक से इनक्रिप्रेश्वाराराओ फ्लबेडर आ हैजथ। आपने भी लैप्तॉप में है या कंप्यूटर में आपने कभी ना पहसी बनाई होगी। का का मतलब क्या होता है statement invoice मिन्स क्या होता है statement होता है ठीक है आप यहां पर picture पर देख पा रहे हों कि जब भी आपको सामान खरीते हैं तो आपको एक invoice मिलता है अना जिसमें आपका आयोटा को याद करेंगे आप ऐसे इटा से इट जिसको इंगलिस में ब्रिस्क बोलते हैं ब्रिक बोलते हैं ब्रिक का मतलब इट होता है और आयोटा इट हिंदी में बोलते हैं तो इट जो बनी होती है वो किससे बनी होती है तो मिटियों के कनों से बनी होती है मिटियों के कन से बनी होती है है तो याद रखेंगे आयोटा का मतलब क्या हो जाएगा बिट यानि कि कन ठीक है स्मॉल पार्टिकल जो होता है न उसी को हम बोलते है बिट आयोटा चले अब आगे देखेंगे इरेगुलर इरेगुलर का अपोजिट होता है इरेगुलर का मिनिंग होता है अनियमित जो कि अपोजिट है किसका रेगुलर का यानि कि अन इवन और इवन भी किसका अपोजिट है अन इवन भी किसका अपोजिट है इवन का इवन का मतलब होता है तो याद होगे आपको irregular का क्या हो जाएगा uneven नेक्स्ट हमारा irreproachable जो है अप्रोचेबल का उल्टा हो गया है हमारा जिसका मलतब होता है faultless यानि कि तुरूटी हीन चलिए आगे देखेंगे अगला है हमारा एवन्स तो हमने फिवरेंस याद किया है हमने पहले भी देखा वड़ाया हो था वीवेरन तो मैंने आपको बताया था कि हमें अपनी नदियों की क्या और नी चया है रिवर्स की क्या करना चैए तो सम्मान करना चाह यादर करना चाहिए रिसपेक्ट करनाchar न का मतलब क्या होता है रिस्पेक्ट देना लेकिन का मतलब क्या हो जाएगा अपमान करना डिज रिस्पेक्ट करना ठीक है तो याद हो जाएगा आपको इस तरह से उसके बाद है हमारा ए रिवोकेबल का मतलब होता है अन अल्टरेबल यानि कि जिसको आप चेंज नहीं कर सकते जिसको आप बदल नहीं सकते उसको हम कहते है ए रिवोकेबल अब देखो यहां पर आ रहा है रिवोक का मतलब क्या होता है जिसको बदल सके लेकिन यहां पर आई उसके बाद है isolate, isolate का मतलब होता है detached, यानि कि secluded, दोनों बड़े यहां पर देखेंगे, एक तो detach, detach का मतलब होता है, attach का opposite होता है detached, यानि कि सबसे अलग कर देना, और isolate को आप याद रखेंगे isolation से, ठीक है, और secluded, पहले भी मैंने बताया, sicklzen, secluded life, यानि कि बिल्कुल अकेला अलग थलग जीवन, तो यह isolated का क्या हो जाएगा detached और secluded, आगे देखेंगे अगला जो वड़े, वो है jabber, jabber का meaning होता है गपशप, यानि कि chatter, chattering करना, यानि कि बादचित करना, गपशप करना, तो देखो chatter में एक वड़ारा chat, तो इससे पहले आप याद कर लो, कि chat करना, ठ करते हैं, चैट करते हैं, आपस में गप सब करते हैं, तो वही हो गया हमारा jabber, यानि जब यार मिलते हैं, तो चैट करते हैं, बातचित करते हैं, गपे मारते हैं, उसके बाद है, जैंगल, जैंगल का मतलब होता है, डिजैगरी, यानि कि जगडा, ठीक है, डिजैगरी में होते हैं लड़ाई ज्ञड़ा करते रहते तो जेंगल का मतलब क्या हो झाओ essesते हैं हमने पहले भी तो आपको याद करें नाले है बोलोता है की जल को मत बराबरी करो अपने देखा विछ लिखा रहता है जल्व मत बराबरी कि तो यह आपको अमतलोता है जलनगर grosse menga अगे डिया देखेंगे तुछे साहिपना चेल यू शैल दीनालनेयो में करना यानि की पुष्छ करना ढगा देदेना उसी को हम बोलते है जोस तो देखो जोस्थ में ठेल दिया यहां पे क्या लखाओ ऑफ अब तो लिखा हूए है получится मतलब होता है आनंदित जोएस तो जोएस का का मतलब होता है आनंद करना यानि कि खुसी मनाना इंजॉय करना जॉय करना लेकिन यहां पर क्या लिखा हुआ जॉवियल तो आसान है यह भी जॉय करना जॉवियल करना चले आगे देखेंगे अगला है जुब्लियेशन Jubiliation का मतलब होता है Jubiliation का मतलब होता है Rejoicing यानि कि आनंद मनाना इसका मतलब भी आनंद सा होता है Rejoice करना तो इसमें भी एक वर्ड आ रहा Joy J-O-I जिसका मतलब होता है Happiness यानि कि खुसी मनाना और यहाँ पर Jubiliation को आप याद रखेंगे Jubilee से Next हमारा Junk Junk का मतलब होता है Waste तो देखो Junk Food Waste Food Junk Food को क्या माना जाता है Sorry Waste Food माना जाता है Junk Food को तो कचरा Food Junk Food Next हमारा Juvenile Juvenile का मतलब होता है लड़कपन यानि कि Childish Juvenile का actual meaning जो होता है वो होता है बाल अपराधी यानि जो इसका मतलब बच्चा हो गया यानि कि बच्पना आप याद रखेंगे इसको देखो कि जुवा और नाइल यानि नीला दो वर्ड में इसको डिवाइड करो जुवे और नीले ठीक है जुवे और नीले तो जब वो Child था तब जुवा खिलता था और पापा ठीक है पापा ने उसको पकड़ लिया और उसके पीट जो है माल माल कर नीली कर दी यानि कि ऐसा समझो कि कोई लड़का है उसको आदत लग गए थी बच्पने में जुवा खिलने की तो उसके पापा ने एक दिन उसको पकड़ लिया और उसको जो है पीट पीटकर उसके पीट क्या कर दी नीली कर दी तो जुवा और नीली यानि कि जुवे नाइल का मतलब हो जाएगा चाइल्डिस बच्पना नेस्ट हमारा कीन कीन का मतलब होता है उत्सुक आसान सा वर्ड है कीन तो किन किन से आपका रिलेशन है किन किन से आपका रिलेशन सिप है तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा रिलेशन सिप क्योंकि दोनों में सिप आ रहा है तो किन किन में आपका रिलेशन सिप है तो आप बता सकते हैं ना भाई से बहन से पापा से मुमी से दादा दाजी है कि उसके बद है हमारे की तक की मतलब होता है चोटी गुंटी ठीक है स्टोर अब अब देखो आप इसको ऐसे याद लुको कि स की गुंटी हे यह दिसक्ली है एंब लेक्ट लोगा समय भी पान की रही होती तो पहले होती थी च्र पाया पर सकुको खड़ा कर दिया जाता था और वो हर जगह पर आपको मिल जाती थी चौराहे वगर आप अभी आप देखो कि पान की गुम्टी होती है अब तो इस तरह के स्टोर होते हैं तो किसकी गुम्टी है यह ना अब समझो कि यहां से हटाओ जल्ले से तो किसो का मतलब हो जाएगा गुम्टी अस्टोर नेक्ट का मतलब होता है एक्यूपमेंट यानि की देखो आसान सावर्ड है यह भी है ना किट तो आप याज गर लो जैसे डॉक्टर के पास क्या होती है ऑप्रेशन किट होती है जिसमें कैची सीज सीजर्स वगरा होता है कि बलेड वगरा होता है और अनग्न का मतलब हैं कि पता ही है एक्यूपमेंटर को यानिकी सामान से जो क्याते हैं यह साउंड निकालता है ना जोर से चिलाकर बोलेंगे तुम्हारे पास जो भी है chain wayne पैसा वैसा और इसको निकालो knife भीडा करके आपसे उस सारा चीज जो है लूट लेते हैं तो नेव यानि knife दिखा करके और sound निकाल करके हमें डराने की कोसिस करते हैं कौन जो बदमास होते हैं तो मेंडरिंग और मेंज तो आप इसको पहले मेंज को याद को मक्का भी ओता है तो मक्क आपने देखा है कैसा होता है मक्क के बीच-बीच में लाइनिंग होती है बिलकुल भूल भूलिया जैसी है ना यानि को उसमें थोड़ा सा स्पेस होता है मक्क के बीच-बीच में जहां से हम उसको छुडाते हैं निकालते हैं मक्क को और लेबरी निद ऐसा लग रहा हुँ छ alltid खो जासे होती है तो लेबरीनित का मतलब होचा अगला है मैंटरिंग और मेश यानि कि भूल चल्यश में का मतलब होता है पहरा होगा फुल तो इस ही में आपको मिनिंग मिल दाएगा लादे हुए है कि बोलता है ना कि वो ऐसे आत लुने में उसके पारा रहे हैं आप established यह मतलब बोलता है ना कि वह असने लाओडा वाज में उसकी क्या की knowledge की प्रसंसा की जिनको याद नहीं होगा वो ऐसे याद करेंगा उसने जो है loud sound में क्या की प्रसंसा की उसके knowledge की प्रसंसा की तो यह loudly हो जाएगा loud उसके बाद launching launching आम मतलब होता है introducing यानि कि सुभारम करना किसी चीज का और किसी मालोग जैसे कोई app है या मोदी जी जो है कोई योजना उसका सुभारम करते हैं लाउंचिंग करते हैं तो उसको introducing यानि को उसको introduce करवाना परिचे करवाना चले उसके बाद लैक्स लैक्स का मतलब होता है negligent यानि कि लापरवा अब देखो लैक्स रिलैक्स लैक्स रिलैक्स आप बस आरी इसमें जोड़ दो ठीक है लैक्स और रिलैक्स तो रिलैक्स कौन रहता है जो negligent रहता है जो लापरवा वेक्ती रहता है वही हो जाएगा हमारा लापरवाः चलिए आगे देखेंगे अगला जो है ले आउट ले आउट का मतलब क्या होता है नक्सा ठीक है एरेंजमेंट अब देखो ले आउट ये भी एक आसान सा वर्ड है जैसे पिक्चर का कोई आपने देखा होगा आप पिक्चर बनाते होंगे तो पिक्चर को सेट करते होंगे एरेंज करते होंगे तो उसकी को बोलते हैं ले आउट टेक आसान सा वर्ड है बिल्कुल चुले उसके बाद है लीन लीन का मतलब होता है पतला थिन हम बोलते है बिल्कुल लीन बॉडी है उसकी कैसी है बिल्कुल लीन है पतली है स्लिम है थिन है तो यह हो जाएगा हमारा Lean और थिन है उसके बाद ऑर लियाली का मतलब होता है आराम आप तरिक है अब देखो जैसे रिलेक्ष आया तो एक वर्डा आराइब सबसु Pip up के लोग विफाया न पींदो तो बिल्कुल क्या रहते हैं, रिलाक्स पड़े रहते हैं, अराम से, बिल्कुल हिल्टे डूलते नहीं है, उनको क्या कर दिया रहता है, बिल्कुल रिलाक्स कर दिया रहता है, आप रिलाक्स रहो पूरा, हम आपके फेस का ट्रीटमेंट कर रहे है, तो लिजरली का मतलब क्य लेटा रहता है दिन बर क्या करते रहता है लेटा रहता है तो लेटा रहता है तो क्या कर उसको थोड़ा डराओ जी तभी तो उठेगा ना जैसे मान लो कि पापा बोल रहे हैं कि दिन बर तो लेटा रहता है जी तो वह क्या बोलेंगे मम्मी को थोड़ा डराओ जी तभी तो सुबह सुबह उठाएगा तो लेटा रहता है भिलकु सुस्ते रहता है यह यृत दिधी मैं अग insider में आज आपको बिल्कूे बाता है किisy सब्सक्रमकान Score में बचानि का मतलब कर एक लेवल में भाए लिवर का मतलब क्या होता है यह मतलब मिताने के लिए ईचाने के लिए युज़ कि कोई लाइबलीटी मतलब होता है देंदार यानि कि देखो उत्तरदाइत विभी इसका संग गलत resting निए का मतलब प्र चलो देखो जैसे यहां पर समझिए पर इसको समझाता हूं जैसे लाइबिलेटी का मतलब क्या होता है जवाब दे उत्तर दाई तो आप उसको क्या देना पड़ेगा आपको जवाब देना पड़ेगा तो यहां पर डेप्ट का मतलब भी देना ही होता है करज करज भी होता है Luminius यहां पर एक वर्ट देखेंग के Luminiate तो Märtyng आपको पता है light का मतलब जलना प्रकास करना उसके बाद ja 있는 klare or lucid तो देखो limpet lucid यहीं प्यारा Limpat lucid यहीं प्यारा LisaAD और 6 इस तरह से भी आज रखते हैं और नहीं तौश आप एसी कि अलुसिट तो मैंने कितनी बार आपको याद करवाया कि लो CID ने पूरा केस क्या करके रख दिया क्लेर करके रख दिया कि उसके बाद है लेंट का मतलब होता है रोवा फर देखिए और इसकी कोई निमोनिक नहीं बनी ठीक है यह एक आसान सा वर्ड है लेंट लेंट का मतल होता है लचीला फ्लेक्सिबल अब लीड को याद करेंगे लीड से ठीक है जो पैन की जो लीड होती है हमारी कैसी होते है लचीली होती है कभी-कभी क्या होता था कि स्कूल में जब क्लास नहीं चल दी होती है तो हम अपना पैन जो है खोल करके उसकी लीड निकाल लेते थे लेटर मत फैलाओ अबने देखा होगा dust bean वगरा होता है तो उसके भी दिखा हो रहता है लेटर का मतलब क्या तो कचुड़ा वा इस देखेंगे लेटल लेटल का मतलब होता है चोटा लिविड का मतलब होते है आगबुला और पियूरियस मैंने आपको पहले बताए जहां पर विज आई f you और जहां पर विछ आय रय जिसका मतलब होगा गुस्सा होना अब देखो लाइब वीडियो लिवड लाइब विडियो तो क्या होगा जब हम एक दो तरीके बताओंगा ठीक है एक तो लाइब वीडियो से इसको याद रखेंगे आपने नेता जी की क्या बनाली लाइब वीडियो बनाली इसलिए वह क्या होगा गुस्सा होगा एक तो यह याद हो जाएगा आपको दूसरा देखो कि लीव और आईडी ठीक है लीव एल आईवी से ल एएवी याद रखेंगे छोड़ देना और आईडी याद रखेंगे तो जब हम क्या करते थे अस्कूल में अपनी आईडी जो है घर पे छोड़ा आते थे स्कूल पहुंच करके जब हम याद आता था कि हम अपनी आईडी घर पे छोड़ा आएं तो जो टीचर होते थे वह बिल्कुल फ्यूरियस हो जाते थे गुस्सा हो जाते थे ना जो पीटी टीचर हो देखता था कि यह जो आईडी नहीं पहन के आए तो कूटना सुरू करते थ लुफ्टी का मतलब होता है टावरिंग टावरिंग का मतलब क्या होगा उचाई टीक है टावर से याद रखेंगे तो वह टावर से जो है संसेट का क्या ले रहा है व्यू ले रहा है लुफ्ट उठा रहा है आप याद रखेंगे कि टावर पर चड़कर जो है क्या कर रहा उसके बाद है longevity जिसका मतलब होता है दिरगायू, durability, तो देखो durability तो याद हो जाएगा आपको durable से, बोलता है कि कितना durable है, कितने दिन तक चलेगा यह, और यहाँ पर क्या दिया हुआ, longevity, यानि कि कितना long चलेगा यह, तो longevity, long lasting, durability, याद रहेगा आपको, एक word है longing, longing का मतलब हो किसी चीज को चाहना, किसी चीज की लालसा होना, yearning होना, और yearning हमने पहले भी बहुत सारे वीडियो में याद किया है अर्निंग से, की earning करना हर किसी की कया होती है, कामना होती है, लालसा होती है, पैसे कमाना, तो longing, longing का मतलब क्या हो जाएगा, लालसा, बाकि आप इसको ऐस लगबग एक एर से I want her मैं उसे चाह रहा हूँ तो यह भी आद हो जाएगा आपको अगला है लाओ जी लाओ जी का मतलब होता है घटिया ऑफुल टेरिबल आपको पता होगा तेरिबल भी आपको पता होगा हम बोलता है तेरिबल बिल्कुल क्या है ऑफुल है और लाओ जी य और उफुल घटिया उसके बाद है लोयल्टी का मतलब होता है वफादारी है ना faithful ने faith आपको पता होगा faith है ना मुझे तुम पर faith है यानि भरोसा है तो तुम क्या हो loyal हो है ना बिलकुल loyal हो मेरे प्रती loyal हो तो इस तरह से भी याज हो जाएगा आपको उसके बाद है lucidity lucidity क का मतलब होता है clarity तो देखो हमने इसको lucid से याद किया ही है कि लो cid ने पूरा case क्या कर दिया clear कर दिया लो cid ने पूरा case क्या करके रख दिया पूरा clear करके रख दिया तो lucidity का मतलब क्या हो जाए clarity कि नेक्स कि हमारा लख्य लख्य का मतलब होता है अन्यौ reicht धामिक होना सूभण होना सूभ होना उसके बाद है retir me लू क्रियेटिव का मतलब होता है लप्रत वर्द वाइल हम बोलता है बल्कुल वर्ध है यानि इस चीज को लेना क्या हो गया बल्कुल वर्द एवरिठी यानि कि एक पैसा क्या होगा वसूल हो गया तो यहां पर देखो luck लिखा हुआ है तो भाई अगर आपका लक्त सही रहेगा तो आपको लाव होगा ही है ना हर चीज में लाव होगा आपको तो वहीं यहाँ पर लिखा हुआ है look creative और नहीं तो दूसरा निमोनिक देखो ऐसे याद रखेंगे कि look or creative look or creative तो अगर आप कोई business man हो ठीक है तो आप ऐसी चीजों को देखो जो creative हो बिल्कुल creative चीजों को देखो तभी जो है आपको क्या मिलेगा एक्सा पैसा मिलेगा वर्दवाइल होगा वह आपके लिए तो look creative हमेशा क्या करो always look creative उसके बाद है ludicruos देखो ludicruos का मतलब होता है क्रेजी यानि की उटपटांग हाथ से प्रद तो देखो क्या होता है कि ludo और crush तो ludo में दूसरी गोटियों को crush करना में बड़ा मजाता है है ना ludicruos यानि की crush करना ठीक है तो ludo में हम भी आप भी ludo क्हिलते होंगे बल्गे स्वा से मार दो अगले को मजा आता तो ludo में घोटी को अगले की गोटी को क्या करते थे जह करते है और वो बड़ा crazy लगता था क्रेजी लगता था च्रेजी लगता था the अब देखो यहां पर लल से ही वérड क्या बना है ललबाई हमने बहुत भार याद किया है लला ललबाई का मतलब होता है लोरी देज़्ानी बच्का को सुनाया जाता है क्यों सुनाया जाता है कि बच्चा संथ होकर सूब जाए तो संथ हो लूह्स्ट यमिंगर अगला वर्डे लूहर मतलब होता है लुभाना शक्तिक ना हमने याद कि सब्सक्तिके सन्कार्ण कोन लिखावाई इसको आणि कि याद रखेंगे अलुरिंग से थिक्या कै nhất जिसका मतलब हता है अर्टकरिट कर आधे देखेंगे लियूरिड का मतलब हता है और और ब्राइट शौकिंग यानिकि संसनी कि तुमल вып आप याद रख लेना कि लिवरड के नहीं आद तो आप इसको याद रखना लो रेड यानि कि कैसा लो तो रेड कलर कर लो ठीक है तो रेड कलर कलो बढ़किलाईं ओगा ऑवर हुआई ल orth का मतलब होता है घाथ में रहना सबसूष अगatically हो और चुप कर रहना सके उनें verbessर होते हैं अगर अगर आप का मतलब होते हैं घहात में चुंप कर रहना ना और आपकर आठक कर देदा किसी को लरिक unusus पाक कर देहें ठीक है तो लर्क में अगर और को आप वا वसा छिपाएंगे तो लगेगा लुक लिखा हुआ है लुका छिपा हुआ है क्या हुआ है लुका छिपा है और यह आप पर क्या करेगा अटेक कर देगा है लुका हुआ है हम बोलते हैं कि लुका हुआ है छिपा हुआ है लुका छिपी भी हम खेलते हैं तो हम क्या करते थे जब भी लुकाच यह भी कहते लेते तो अगला जो है आकर के में धपा बोल देता था है ना तो लर्ग का मतलब क्या हो जाएगा स्नीक और प्रावल यानि इसके सिर्णम से घात में रहना अगला है लक्जूरियंट लक्जूरियंट का मतलब होता है अबंडन्ट है ना लश अबंडन्ट हमने पहले भी याद किया था है ना कैटरीना से याद किया था हमने कि कैटरीना ने क्या कर दिया सारे बंदन तोड़ दिया है ना तो याद हो जाएगा आपको और लश लश का तो लक्जजरायस लाइन का मतलब क्या होता है कि जब आपके पास किसी Statania होता है आपस सारा So या सwarm और स्थे संब्सक्राइब आपको याद हो जाएगा का निस् curry डेंचनिन संद्था या मैंसे सनेल नहीं कुछिए उलगहागा या इन्सेन ते इंसैनिटी और मैंने पहले भी आपको याद करवाया आपको इंसान है तो पागल इंसान है इंसेन इंसान है यानि कि पागल है बिल्कुल क्रेजी है मैड है तो यह मैडनेस का मतलब हो जाए कि इंसैनिटी नेक्स्ट हमारा मैस्ट्रो मैस्ट्रो का मतलब होता है माहिर होना किसी काम में जीनियस होना उसी को हम बोलते हैं मैस्ट्रो भया मास्टर हो तिम इस छीज में जीनिय और सील जैसा कोई पिंटिंग कर था है आर्ट कर था हम बोलता है वे जैसे दो tan भॉलता है था तूम बहाए बिल्कुल मास्टर हो था ह। tant मास्टर हो कंप्यूटर में आड़ा सॉच उक्कीत प्योप curek कि एतना उधार और इतना देया लू कि जो अपने सत्रू को भी क्या कर दे माफ कर दे चहमा कर दे माफ कर दे तो देखो मांगना एनिमस करते माफ कर देता ठाए इतना आजिया ओधा आपके फूले रहा है मैगनिमस यह तो मतलब क्या हो जाएगा चैरिटी बल्ड याद रखें गो मांगना और अनिमस यानि निमी भी उस चैरिटी अनि मेई मिश्sy को इस माफ कर देता इस चैरिटीबल थे इतना रहत ही किन चोटे चोटे अक्षरों को देखने के लिए magnifying glass का यूज करते हैं तो इसको क्या करके दिखाता है enlarge करके दिखाता है large का मतलब बड़ा होता है बड़ा करके दिखाता है next देखेंगे melody melody का मतलब होता है illness बीमारी और यहां पर देखेंगे इसको याद करने का दो तरीका सबसे पहले तो आपने पिछली वीडियो में देखा होगा आपने मैंने आपको याद करवाया है कि melody जो है क्या है टैबलेट है जो कि बीमारी में यूज किया जाता है टैबलेट उससे भी याद रखेंगे अलाकि उसकी picture में नहीं लगाई है प तो पूरा डेज अगर मल घंदगी में रहे तो बिमार हो जाओ फूरा गर मल में रहे गनदगी में रहे तो बिमार हो जाओ गे तो वही है आप चली illness उसके बाद है मलिग मलाइन का मतलब वोता है big mismurch discussing का मतलब बदनाम कर देना उसी को हम बोलते है Malign ऐस को याद करेंगे दोनों को seriously Malign ऐसे लग रहा है..."Hindy word …Malone Malign का meaning आपको बता है किसी की छवी maligne कर देना किसी की छवी Tir性 200 धोमिल कर देना यानि की गंदी कर देना ब्लेम कर देना उसको ठीक है जो नई नविली दुलहन आती है वो खाना बनाती है सास के लिए तो जो ननद होती है वो क्या मिला देती है बेसी मिला देती है सबजी में बेसी मिला देती है ताकि वो सबजी खाय सासुमा और सासुमा जो है किसको डाटे तो जो नई नविली दुलहन है उसको डाटे तो किस मलीन में और याद रखे, याद हो घञे, जांड मिर्च से याद करता ही प्रकुन निए जो विप्स यानि कि जहर है वह मृसिय होता है घातक होता है खतरणदा को याध रखेंगे कि क्या हिर डी से और कि मिलासे हं तो हामफुल है बैट्समेन के लिए हामफुल होते तहीं इतना खतरतर आग यो है कि बैट्समेन कुछ कर नहीं पाता था तो malignant का मतलब हो जाएगा malinga यानि कि harmful वीचियस उसके बाद है mandate mandate का मतलब होता है official order ठीक है तो इसको जाद रखेंगे man or date date से ठीक है तो इस man को date पर आना है ये court का official order है होता है न कोई man कोई आदमी है तो इसको जो है date पर जाना होता है court में तो यह mandate का मतलब क्या हो जाएगा official order उसके बाद है mandatory आसान सा वर्ड है mandatory का मतलब होता है आवस्या compulsory essential imperative ठीक है तीनों से याद रखेंगे imperative compulsory और essential तो mandatory है हम बोलता है ना passbook is mandatory passbook लाना mandatory है भाई अगला है हमारा mandiable mandiable भी आसान से वर्ड है अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको यह word मिला होगा mandiable का मतलब होता है जबडा है ना हमारा यह जो jaw होता है ना jaw यानि की jaw का मतलब जबडा ठीक है जिससे हम चबाते हैं उसको हम बोलता है mandiable ठीक है याद रखेंगे किसी चीज के लिए मैडनेश ठीक है तो याद रखेंगे आप इसको और नहीं जिनको यादे मैनियका मतलब उसको वो याद रखेंगे इस टिक्या मनिया सुर्वी अपने मुवी दैख और विदेख होगी अना फूम Tran Act अमाच शुरवी तो इसमानी दोन तो मुंबई के डॉन मनेंग기 त्टिग है तुझ उन पे लिए मेडननस सवाटा. मैदनस तो पतना किमीत खेंगी आगला जो हो है वह मैनूväाल मैनूवल मैनूर का मतलब होता है नियम पुस्तिका यानी कि हैंड़ बुक तो देखते हुना मैंंट प्षीं के बादेखेंगे मचुकुपा मफूमेड़ काम उन इस बाद देखेंगे मैसकरेट का मतलब होता है इड कि मेस्क करें इसका मतलब होता है यानि इस्वांग रचना यानिकि वहरा में हैे इस चीज के थि marvel यानि कि तो मास्क कोई पहना है क्यों पहना एक्ट कर रहे है क्योंकि वह लंहीं तஅ आधर हो और नहीं यादग है तो ऐसे भी आधर रुखना कि एक्टिंग में मास्क वगरा पहने की जाते हैं ज्सक्ताइब को इसके बाद मैसिव मैसिव को मतलब होता है बहुत स्पड़ने क्युंकि जानाओंयूदक आपको यूनिवर्सिटी से लेनी चाहिए तो रहें मास्टरी का मतलब अथोर्टी दोसरे मैस्टिकेट मैस्टिकेट मतलब जाना हुता है कि वरत होता है Mastication Mastication का मतलब होता है चवाना इसरा जानवर आपने देखा हो जैसे गाय भैस वह क्या करता है कि Mastication करते रहते हैं गहांस को चबाते रहते हैं तो अध्ली के बज़ करना नहीं से तोर तो ङg affinity करना कि इसके बाद है मैंहम का मतलब होता क्यों कि अफरा तप्री फैल जाना का मैंहां कर canyon करेंगे महा महीम भीष्म से बहुत क्यों कि है वह तील चलाते था था थी बिलकुल क्यों सिटी हो जाती थी पूरे रंद्भूमी में सब इधर उधर अफरा तफ्री करके भाग क्योंकि बहुत बड़े सबसे महान युद्धा थे वो महा महीम भीस्म तो उनका जो बान चलता था था ना तो सब क्योसिटी यानि की डिजॉर्डर हो जाते थे कुछ स्यनिक इधर कुछ स्यनिक उधर मतलब होता है मई में क्या करता है हम इधर उधर भागते रखते हैं क्योंकि इतनी judge ही होती कि कभी हम ठंडे जगों पर जाने के लीए इधर उधर भागते रहते हैं यहानि हवा खाने के लिए और उधर क्यों होते हैं कि कि दुसरा है मेडल मेडल का मतलब होता है हाथ तरशेप करना तो देखो interface करना मीडल में हना हम दोनके में मत आओ मतलों मतलब क्या interfere करना नेस्ट मेडियेशन मेडियेशन का मतलब होता है बीच बचाओ करना ठीक है मेडिटेशन नहीं है ध्यान रखेंगे मेडियेशन है तो मेडियेशन का मतलब क्या होता है बीच बचाओ और इन्टर्वीन हमने पहले भी याद किया था तो यहां पर दो को ओड रहे किया लिएमेटिया वालों नेा किया चाहिते हैं पर बचाओ किया वालो ने अ сцен कि तो कह भी पैसिक्ता कि अपर लोगों जगणा हो जाता है थो कि उप्रिक्वन क्या ड्याद रखेंगे मेली फ्लूट तो मेरी फ्लूट जो है बहुत मदूर साउंड निकालती है तो ऐसा भी आद हो जाएगा और डल सेट डॉसेट आप देख लेना इसको कैसे आध करना है डाइरि यानि कि सव असमरन यानि की याद होना तो मेमोर में इसा लग रहा मेम्री लिखा वहा है left memory हम अपने memory को कहा लिए आपने Diary में लिखते हैं तो में przedsiębior कई चैनлем को याद रखें के हुए से मेनस खतरनाक होता है क्या है हमारे लिए के उसके बाद है मेंटॉर मेंटॉर का मतलब होता है गाइड यानि कि जो हमें गाइड करता है जो हमारा मेंटॉर होता है उसे को हम बोलता है मेंटॉर ठीक है तो यहां पर क्या दिया हुआ मेंटॉर का मतलब हो जाएगा हमारा गाइड यानि कि कि किसी को क्या करना गाइड कर जब कोई वस्तू और इस्थीर रहती है तो इसको हम बोलते हैं Mercurial से सबसे पहले हम इसको डारेक्ट रखने की ट्रिक देखेंगे जैसे यहां पर क्या लिखा हूँ ऑर Mercurial किससे बना है ? अन्हें Mercurial हमारे घर पे पहले हम Mercurial यूज करते थे जो आब हम tubulite बोलते हैं इसको लेकिन पहले कभी-कभी जो है गाउँ में एसको mercury बोलते थैं आप picture देख पार होंगे साधिभिया हमें हिस तरह का mercury लगाया जाता था ट्यूमब लगाया जाता था तो उसे को बोलते है mercury और यहाँ पर कैसे बॉल्ल ठीक है तो आप Mercury से याद रखेंगे, Mercury का मतलब होता है, para, hg, है न, तो वो क्या होता है, liquid form में याद रखेंगे, तो liquid form में वो earth होता है, याद हो जाए का Mercurial का volatile, उसके बाद है mercy, mercy का मतलब होता है sympathy, आसान सा word है, बोलता है थोड़ा सव, mercy दिखाओ इस पर, मर्जी दिखाओ मतलब क्या दया दिखाओ सिंपिती दिखाओ तो सिंपिती का मतलब भी सहानुभूती होता है और मर्जी का मतलब भी दया अगले है हमारा मर्ज मर्ज भी एक असान से वर्ड है मर्ज का मतलब होता है blend कर देना जैसे क्या होता है कि कुछ जैसे मैं ही वीडियो बनाता हूँ तो जब छोटी छोटी वीडियो होती है तो उसमें क्या करता हूँ मर्ज करता हूँ यानि कि एक में करता हूँ मिलाता हूँ अब ब्लेंड का मतलब भी क्या होता है और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है Merry Christmas तो Merry Christmas का मतलब क्या होता है कि हम बधाई दिते हैं तो खुसी में ही बधाई दिते हैं Merry Christmas करते हैं लोगों को तो Merry और Happy यानि कि एक दूसरे के क्या हैं ये Synonym से हैं Next है Mimic Mimic का मतलब होता है Copy करना Imitate करना Imitate हमने आई वाले Alphabet में भी देखा था Imitate करना मतलब नकल करना और Copy करना Mimic को Mimicry से याद रखेंगे कि वो एक बहुत अच्छा Mimicry Artist है वो और बाकी लोगों की क्या कर लेता है नकल कर लेता है तो Mimic का मतलब हो जाएगा हमारा Copy यानि कि Imitate करना नकल करना Next Mint Mint का मतलब होता है Crumble यानि कि टुकेडों में विभाजित होना hint म momentos माटन आपने देखा होगा यानि कि जो कीमा बनाए जाता है Mins का मतलब कीमा होता है तो छोटë-छोटे टुक्डे करना Crumble कर दिना Crumble X भी आपने देखी होंगे चोटे चोटे टुकडे कर दी जाते हैं X को तो वही है मिंस और करमबल अगला है मिराज मिराज का मतलब होता है तो द्रि incense अब आपने देखा होगा कि कभी कभी क्या होता है रगिस्तान में जैसे आपने नाम सुनाओगा तो मिर्गमरीच यो होती है उसमें जो है मिरक को जो है जबstadt 501 वहां पर वांटर है लेकिन एक्चुली में वह water होता नहीं है और उसके पास हिरन जाते है प्यासी और बिना पानी के वह मर जाती है तो यसे को हम हिंदी में बोलते हैं मरीच का और इंग्लिस में बोलते हैं मिराज तो देखो मिराज मिरीच का, मिराज मिरीच का विलकल सिमिलर लग रहा है वो एक illusion होता है बस actual में water नहीं होता, illusion होता है, द्रिस्टी भम होता है next मारा मिर्द, मिर्द का मतलब होता है delight, यानि कि प्रसंद होना, आनद होना अब देखेंगे मिर्द को अगर मैं ऐसे पढ़ लू, M से मैं पढ़ लू, mother, birth, ठीक है, mother, birth, मिर्द, mother, birth, तो mother जब एक बच्चे को birth, यानि कि जन देती हो, तो बहुत जदर delighted होती है, person होती है, खुस होती है, तो मिर्द का मतलब क्या हो जाएगा, तो delight, यानि कि आनन्द, प्रशन होना, picture में आप देख पा रहे होंगे, अगला है, miscellaneous, miscellaneous का मतलब होता है, various, यानि विभिन परकार का, अनेक परकार का, आपने questions बनाया होंगे, miscellaneous type के, ठीक है, आप क्या करते होंगे, पहले जब error के questions बनाते होंगे, आप practice जब करते होंगे, आपकी book जब होगी तो उसमें nouns related error होंगे, pronounce related error होंगे, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection, सभी related जो है, articles related होंगे, error, लेकिन last में जो page होता है, उसमें miscellaneous error दिया हो रहता है, miscellaneous का मतलब सब मिला जूला, है न, सब से रहेंगे आपके error, various questions रहेंगे, तो उसी को हम बोलता है, miscellaneous, उसके बाद देखेंगे, अगल calamity, अब देखें, misfortune, हना आसान सा वड़े, misfortune, misfortune का मतलब होता है, calamity, आपदा, जैसे भुकंप है, सुनामी है, तो साइकलोन वगरा, यह सब क्या है, तो एक calamity है, यानि आपता है, आपदा, जिसको हम बोलते है, misfortune, next हमारा missive, missive का मतलब होता है, later, यानि की राजनीतिक स संदेश, अब missive को आप अगर देखेंगे ध्यान से, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, miss लिखा हुआ है, miss करना, और यहाँ पर क्या है, later में, लेटर में हम क्या लिखते है, last में miss you, जिसको हम later लिखते है, वहाँ पर हम नीचे नाम लिख देते है, उसका miss you, जो भी नाम हो missive का मतलब क्या होता है, मिस сим का मतलब होता है, ठोहे लिखा हुआ है, missive का मतलब होता है later, यानि कि राजनीतिक संदेश, ठीक है, तब यहाँ पर देखेंगे miss लिखा हुआ है, later में हम लिख देते है miss you, मिस्च में लिखते है, miss you, जिसियु ओंना, तो missive का मतलब हो ये भी एक आसां सा वर्ड कि नेक्ष्ट है मोट मूक का मतलब होता है उपहास करना क्या म् करेंगे आप पूह मतलब होता है मोकरी करना यानि कि मझा मजाकुषता करना करना ठिक करना वही यां पर म।कमत मजाकुषता क है चोलिए आगे देखेंगे नहीं याद हो तो आप ऐसा क्षाइज रखें कि वह मेरा माजाकुषता कोई भी मौका नहीं छोड़ता ठिक है मॉलिफाइब एक वर्ड्रोड रहा है मूलीफाइब और चला चला को भर चला के बोल रहां तो चल्ला करने जोने जोहे मंझा घ्ला करना बीस का मतलब हो और दूसरा तरीका है, mollify को ऐसे याद रखेंगे, मूली खाई और भूख मिटाई, ठीक है, मतलब आपको भूख लगी वी थी, तो कहीं पर मूली थी, उसको आपने खाली और भूख को क्या कर दिया, आपने सांथ कर दिया, मिटा दिया भूख को, नेक्स्ट हमारा momentus, momentus का मतलब होता है, हमारा important, ठीक है, important यानि कि महत्वपूल, moment, तो आप बोलेंगे, ये मेरे life का सबसे important moment है, ये मेरे life का सबसे क्या है, important moment है, यानि कि momentus है, तो momentus का मतलब हो जाएगा, important, next है हमारा monolithic, monolithic का मतलब होता है, huge, यानि कि विसाल का है, बहुत बड़ा, अच्छा, mono का मतलब क्या होता है, monolithic का मतलब होता है, देखो, monolith, आपने पढ़ा होगा, geography में, तो monolithic का मतलब होता है, चटान, एक बहुत बड़ी चटान, ठीक है, तो अब वो कैसी होती है, of one stone, यानि कि बहुत बड़ा stone, huge stone, अगला है moral, moral का मतलब होता है, नैतिक, ethical, अब देखिए, moral, moral stories, ethical stories, हमने ethics पढ़ा था, याना, नीती सास्त्र, तो वही है, ethical, यानि नैतिक, moral का मतलब भी नैतिक होता है, moral, याना, तो आपको भी moral value सीखने चाहिए, आप ऐसे याद रख स है, कि हम सब को जो है, क्या सीखना चाहिए, moral values सीखने चाहिए, अगला है moral, अब इसको देखेंगे, ये लिखावा moral, moral का मतलब होता है, होसला, self confidence, अब इसको याद करने का तरीका देखिए, कि moral of the story क्या निकली, कि हम सब को क्या रखना चाहिए, तो हम सब में self confidence होना चाहि मतलब माननों को ये अपने story सुनी और आपने पूछा, आपसे पूछा गया कि बताओ कि moral क्या निकला story का, तो आप बोलोगे, moral of the story ये है, कि हम सब में क्या होना चाहिए, self confidence होना चाहिए, तो ये moral का मतलब self confidence, next modern, modern का मतलब होता है, व्यंग मिसरित, यानि कि bitter, sarcastic, sarcastic का मतल और होला, मोर दात, देखो, मोर दात, मोर दात, मोर दात का मतलब वही, टीत हमारी, और मोर का मतलब ज्यादा, तो दिकाते है, tulis घणी का मजाक होता है, तो दो लकाई होला है, प्क्रम पूर दात होगे, तो modern का मतलब हो जाएका, बिटर, sarcastic, नेक्ट Shani मोरी बंद मोरी बंद मतलब पहता है मरता हुए टाइंग तो देखो इसको दो तरीकिसे मैं रुद करेंNING याद करेंगा अपसको सबसे किता है मोरी तो क्या होता है कि जब बारिस नहीं होती तो मोरी क्या होती है यानि कि मर जाती है तो एक तो ऐसे याद रखेंगे मोरी बंद दूसरा याद रखेंगे मरी बंद कमरे में तो वह जो है कमरे में कमरे को बंद करके उसमें क्या हो गई मर गई है ना तो डाई हो गई तो मरिबंद मरिपंद थीक है मर गई बंध कमरे में चले आगे देखाइए अगला है मौतल कि मौतल का मतलब होनता है डिडली याननिकी अ मरंसील याननीekt इन जैसे हम बोलते है上 कि मैन इस मोटल मैन क्या है मानल क्या है मरंसील है हना सब मौटिफो का मतलब होता है डिजाइन रूप रेखा अब देखिए मोटिफ में वर्ड आरे मोती और मोतियों की डिजाइन है मौतियों की डिजाइन माला बोर्ड कि दिजाइनदार माला आप एक रहा है मौतिफ मोटिव का मतलब क्या हो जाएगा डिजाइन चुले आगे देखेंगे अगला वर्ड है हमारा मोटिव मोटिव का मतलब होता है मकसद आसांता वर्ड है इंटेंशन रिजन हम बोलते हैं कि मेरा यह इंटेंशन मेरा क्या है यह इंटेंशन है मेरा यह मोटिव है यह रिजन है तो मोटिव का मतलब होता है इंटेंशन यानि की रिजन कारण नेक्स्ट है मड़ी मड़ी का मतलब होता है फिल्दी यानि की गंदा अब देखेंगे आप यहां पर मड़ी मड़ का मतलब क्या होता है की चड़ असान तवर यह भी और यह के है हमारा फील्धी फील्धी का मतलब होता है गंडगी कीचर उसके बाद multitude multitude का मतलब होता है bhit यानि कि बहुत सारा mass तीके अब देहो क्या है यापě mass massive मास मैसिव जिसका मतलब होता है धेड़ सारा multi multi का मतलब होता है है बहुत सारा हम बोलता है ना multi है ना multinationally यानि कि multi बिल्कुल क्या है उसमें बहुत सारी जो है जुड़ी हुई है तो स्वां बोलते है multi multitude है multiple time अपने पड़ा होगा multiple time यानि कि एक से अधिक बार multiple times उसने try किया और तो बार उसने ट्राइए किया मतलब भीड होता है चले उसके बाद है मंच मंच का मतलब होता है चियू यानि कि चबाना तो देखो मंच चॉकलेट से इसको याद रखेंगे मंच चॉकलेट को बच्चे क्या करते हैं चबा चबा करके खाते हैं जो मंच चॉकलेट होती है उसक बहुत जाए दिल्दार वेक्ति है जंड्रस पॉसन है अना तो उसे को हम बोलते हैं मूनिफिसेंट अब देखो यहां पर आ रहा है कि मुन्नी तो बजरंगी भाईजान में जो सल्मान खान होते हैं वो मुन्नी को कहां पहुँचाते हैं पाकिस्तान पहुचाते हैं और सल्मा हुचाता है अगे अगले वड का मतलब होता है विक्रीत तो भी आप यहांपे देखेंगे मूटेंट में इसको रूटवर्ड सोइद रखेंगे कि लेटिन, म्यूटेनियम का मतलब होता है, जो चेंज हो जाए, यानि कि परिवर्तित हो जाए, अलग परकार का हो जाए, उसको हम बोलते है, म्यूटेंट, अगला है म्यूटेट, म्यूटेट का मतलब परिवर्तन होता है, चेंज होता है, सेम रूट्स वर्ट से इसको भी याद रखेंगे म्यूटैनम का मतलब होता है हमारा परिवर्तन नेक्स नेव नेव का मतलब होता है नया नया ठीक है यानि कि भोला भाला गुलिबल ठीक है गुलिबल हमने याद कि खिलने वाला बच्चा भोला भाला ही होता है नेव का मतलब याद रखेंगे बिल्कुल नया नेव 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 ने कबीकरतेते थक घर得 jake अर इसा की लिए लेता क्या करता हूं आराम करता हो यह जब्की लें लिया और उसके बाद से सक नॉटी का मतलब होता है सरारती और इंपिस इसका क्या हृ से याद रखेंके बठेगे तो आपसे बोला करेंगे इंपिस वच्चा है तो इस तरह से भी आपकी वोकिबिलरी स्टॉंग होगी चलिए उसके बाद है हमारा तो आपकी है नोज 누가 का मत्व होता है लोट्सम तो नोंसस ने जा लोट् 快 थाया nói तो ऌना नोंसस ने उल्ट्ई कर दि एथा हम बोलते औहएं नोंजनै और शली कर दरता था तो और यहां लोट् TIME कर दिया है तो घृनाफ पर लगता है वो थोड़ा तो लोजसम इसका क्या हो जाएगा सिर्मिम्स हो जाएगा कि उसने iignore कर दिया मेरी ना तो Neglected का मतलब क्या हो जाता है अन्दavor कर देना उसके बाद Negociation का मतलब होता है bargaining करना मोल्भाव करना बहुत आसान सा word है सब को पता होगा negotiate करेंड़ करना सबस्कों करते होगे उसको हम बोलते है करना तो देखो इसको जिसको नहीं आद है उसके लिए है कि नहीं एगो और तो अब क्या होता है कि हम बोलता है नहीं एगो और कम करो नहीं रुपया और कम करो हम बोलता है नहीं एगो रुपया तो और करना ही पड़ेगा तो निगोशियेशन करते हैं हम bargaining करते हैं चलिए अगला है Nexus Nexus का मतलब होता है बंधन लिंग अब देखो next us तो हमारे next में जो है तो भाई वह हमसे link ही तो है हमारे next में अगर कोई बैठा है या फिर हमारे next में कोई खड़ा है तो हमसे क्या है link है ना तो नेक्सट का मतलब क्या हो जाएग ciao next us यानि कि लिंक होना हमसे याद रखेंगे next us तो जो हमसे next us यानि कि हम से नेक्स्ट में खड़ा होगा 12 से next निगाड connect का मतलब कशल्ट होता है माईजर होता है उसकी निमोनिक नहीं कुछ तो आप को याद कर रखे का मतलब माइजर यानि जो होता है माइजर परसन निंबल का मतलब होता है लग लगा emenौ को याद रखने का तरीका देखो निमबू थे क्या होता है जब कोई वड़िए तो इसको सला दे जाती के सुब तो गरताーimas टाल करके जो है पिया करो थोड़ा सा बॉड़ी ज क्या होगा लचील अ मतलब किया हो क्लियों फ्लाक सिल नरा करें हुआ और को मतलब क्या होता है है हिम्पों कृप को को याद करने का तरीका ऐसे याद रखंगे यहां पर क्या है पूप का बिल्कुल क्या है पूप आदमी है पूप आदमी मतलब क्या है बिल्कुल फुलिष यानि कि फूल है बोलता ना तो यह बिल्कुल क्या है पूप है तो वही है निंकम पूप का मतलब हो जाएगा फुलिष यानि कि फूल चले उसके बाद हमारा नोबल नोबल का मतलब होता है डिगनिफाइड यानि कि परतिस्थित तो देखो नोबल प्राइज से याद रखेंगे इसको कि नोबल प्राइज किसे मिलता है जो डिगनिटी जिसमें डिगनिटी होती है जिसमें जो डिगनिफाइड होता है यानि कि पर्तिष्ठित होता है उसी को दो nobel prize मिलता है ना किसी को भी थोड़ी nobel prize दे दिया जाता है तो nobel prize का मतलब हो जाएगा प्रतिष्ठित यानिके dignified नेक्स्ट है हमारा नोमेडिक, नोमेडिक का मतलब होता है घुमन्तु, रोविंग, यानि कि वेंडरिंग करना है इधर से उधर, तो देखो क्या होता है कि कुछ लोग क्या करते रहते हैं, इधर से उधर जो है वेंडरिंग करते रहते हैं, यानि कि भटकते रहते हैं, और व दूसरे कंटी में घुमने के लिए तो यह नॉमेटिक का मतलब क्या और रोविंग यानि कि वेंडरिंग इधर उदर भटकना घुमना अगला है नॉन प्लस नॉन प्लस का मतलब होता है पजल्ड हो जाना यानि कि बहुत चक्का रह जाना पजल्ड हमने पहले भी याद किया लिए पजल्ड का मतलब पहली चम्फ्यूजन तो यहां पर नॉन प्लस नॉन प्लस को याद रखेंगे कि जब जैसे दें जो डांस प्लस में कि जब उसे डांस प्लस म मिला तेक मतलब मालो कि एक कैंडडिडेट जो था बहुत अछा दांस किया इसने अब क्या हुआ कि बह अगला है नॉक्सियस का मतलब होता है हमारा हानिकारक हानिकारक हामफूल यहां पर क्या लिखा हूँ है कि जब भी नाग से ठीक है जब भी आाप छीखते हैं तो नाग से बहुत सारे प्रामफूल निकलते है इसलिए जो है आप रुमाल रख नाक पे छीका करें तो क्या है अगर देखेंगे अगला है मारा नज नज का मतलब होता है वाइनों नज मारनाנग, यानि कि किसीं को हल्ड को सब करना हए कि रिका हूँ हल्के इसे धक्ये मारना ठीक है। तो आप याद कर लेंगे नज ठीक है। खुछ से याद कर लेजागा इसको अगला है नूम्रस का मतलब होता है several यानि कि बहुत तो हम बोलता है ना बिल्कुल नंबर बहुत सारे नंबर में है यानि कि बहुत ज्जादा है numerous Our number है is numerous several ननीचर कंखुन बहुत सारी can guess सारे स्प्रो बहुत सारी जीवों को क्या किया है नीचर ड्रीव जीवों करने पड़ा की है तो नर्चर करना्त है थेस्ट का मतलब होता है spring यानि कि maru udjyan अभी maru udjyan क्या होता है तो जिब रेगिस्थान के बीच में एक छोटा सा तालाब होता है यानि कि एक saroated जहां पे लोग पानी पी सकते हैं उसी को हम बोलते है osis यानि कि maru udjyan maru का मतलब होता है maru azthal और udjyan का मतलब udjyan यानि कि बाग बगीचा तो जब रेगिस्तान की बीच में कोई बाग बगीचा होता है उसको हम ओसिस कहते हैं अस्प्रिंग का मतलब जहरना याद रखेंगे पहले से भी आपको याद होगा तो ओसियन की बीच में क्या है ओसिस है तो ओसियन की बीच में क्या है ओसियन नहीं कर दिया commitment कर दिया है ना तो commitment हमने पहले भी याद किया है कि उसने अगर एक बार commitment कर दी तो वो अपने बाप की भी नहीं सुनता तो obligation का मतलब क्या होता है commitment दाइत्व अगला है obligatory obligatory का मतलब होता है अनिवारे ठीक है necessary और mandatory यह भी एक आसान सा वर्ड है obligatory ठीक है चले आगे देखेंगे अगला है obliterate obliterate का मतलब होता है पूर्ण विरास कर देना annihilate कर देना annihilate हमने पहले भी याद किया है कि यह नहीं हिलाते वरना मैं इसको ऐसे पढ़ू all be literate all be literate का मतलब क्या कि तो सब literate हो जाओ और illiteracy को क्या कर दो abolish कर दो खतम कर दो तो obliterate का मतलब क्या होता है पूर्ण विरास ठीक है पूर्ण विनाश्ट तो आप बोलेंगे all be literate sub literate हो जाओ और क्या कर दो सब illiteracy को पूर्णता समाप्त कर दो आगे देखेंगे अगला जो वर्ड है हमारा वह है oblivious oblivious का मतलब होता है अंजान ठीक है oblivious का मतलब क्या होता है अंजान अब देखो यहां पर क्या लिखा हुआ है ob ob का मतलब क्या हो गया negative और live तो अगर आप कहीं पर रहते हो ठीक है और आप कहीं और चले गए रहने को यहां पहले से कहीं पर रह रहते तो आप सब आपको जानता था आप भी सब को जानते थे और अब आप जो है कहीं और रहने चले गया हो अब आपको कोई नहीं जानेगा आप जो सबसे अजान होगे इग्वी इग्ञारिंट होंगे अनभिग्य होगे तो अगले ऑबणॉक्स का Making a disgusting यानि mud अब दीकि अब आसे पढ़ा हो कुष्याम अब नॉक्स से तो अब जो है singers क्या करते हैं नाक से गाते हैं जो कि बिल्कुल कैसा लगता है disgusting लगता है तो नाक से गाते हैं और बहुत ज़्यादर disgusting लगता है तो अब नॉक्सस का मतलब हो जाएगा disgusting नेक्स्ट है observe अब अब अबसर्व करते हो चीजों को आपको नहीं याद तो मुझे लगता है कि सबको याद होगा अबसेसेंद एक सॉङ्ट करके ति मतलब क्या हो जाएगा ज्सकों बॉलते हैं अगला है अगला है Obstacle दोनों आसान से वर्ड है जिसका मतलब क्या होता है बाधा होता है जैसे आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे कि इसके पैरों में क्या है एक बाधा है ठीक है यह आगे नहीं बढ़ पा रहा है तो Obstacle का मतलब हो जाएगा बाधा चलिए आगे देखेंगे अगला है हमा स्वाइगा देखो अब अस्ट्रीट पर तो अगर आप स्ट्रीट पर खड़े हैं तो आपको नौइस आएगी है अनुरूली यानि के डिजौर्ड तरीके से आपको अस्तवेश चीजे दिखेंगे जैसे आप जाते होंगे जैसे सीट पर यानि कि रोड पर सड़क पर आप आपको noise आती होगी कभी अधर से हॉन बजाता होगा हांगी से कि अगर्ता होंग करता होंग कोई दर से गाड़ी खुसा देता है कोई रॉंग साइट से गाड़ी घुसा देता तो बल्कूल क्या है divided तो अबस्टरः पैरस का का मतलब होता है बाधा डालना और हिंडरेंस तो कितने बाहर हमने किया Western का मतलब भीशा होता है और स्टक्शन ठीक है और स्टक्षन मना है नेंक्त हमार tuh obtain पर आसान सा बढरा जिसका मतलब होता है अचीव करना बोलता है ना कि उसने आप्टें कर लिया जो भी अगला वर्ड हमारा अक्लूड का मतलब होता है अब देखेंगे अक्लूड को याद करने का तरीका आपने इंक्लूड पढ़ा होगा इंक्लूड का मतलब क्या होता है कि इंक्लूड करना किसी जीच को जोड़ना किसी का वेलकम करना अगर आप किसी को जोड़ रहे हो अपने साथ इंक्लूड कर रहे हो मतलब आप उसको अपने ग्रूप में क्या कर रहे हो तो इंक्लूड कर रहे हो लेकिन अक्लूड करना का मतल अब देखेंगे अकल्ड को तो यहां पर एक वर्ड आपको मिलेगा अकल तो अकल का मतलब होता है बुद्धी और जब कोई मिल गया में रित्तिक रौशन के सर पे जादू हाथ रखता है तो उसमें क्या जाती है अकल आ जाती है क्योंकि पहले रित्तिक रौशन बच्चा टाइब का बहेव करता था क्योंकि उसका माइंड डेवलप नहीं था तो लेकिन जब वह जादू उसके सर पे हाथ रखता है तो उसमें फिल पावर आ जाती है तो अकल आ जाती है शुपर नेचुरल पावर आजाती अब याद हो जाएगा आपको इस नेक्स्ट हमार औक्यूपाई ऑक्यूपाई जो वर्ड है वो औक्यूपाई से बना है अग्यूपाई का मतलब होता है अस्थान घेरना फील कर देना किसी चीज को तो बोलते हैं जैसे मतिरियल क्या करते ह है यानि कि पर करते हैं जगह घेरते हैं तो यहां पर अग्यूपाई चलिए आगे देखेंगा अगला है करता है हम बोलते हैं ये एक आसान से वड़िव अकर टिक है बहुत आसान है अकर है पर और एपन जो है है अपनिंग नहीं एब मेरे साथ यह घटना घटी तो वही है तो अकर का मतलब क्या हो गया घटित होना है उसके बाद हैं कि और दो अजिस का मतलब होता है हीट यानि कि अपर तेक है पतल जो अच्छा ना लगए आपको अपरे लगे ऐट फुल लगे उसको हम बोलते हैं ओडिय मोई सा याद करने का तरीका देखिए ओडिसा में जो अभ फीर घटना भी है तो याद रहेंगए और्पियस और जो डुझश म Success हेड़ा न है जिस वजय के बीए यह जिसके कारण हुट जिन लोगों के लापरवाहि से हई हम क्या करता है है तरह चलिह इंग है खिराफ कवन को प्रेसान करना तो देकि 다음 ऑफन को उसे को से आइसां साउंड बढ़ा दिया था आपने और मम्मी आपके क्या हो गई परिसान हो गई क्योंकि पहले ही पढ़ चुके हैं परिसान करना तो आप मम्मी ने कहा कि साउंड कम कर ले थोड़ा आपने साउंड कम नहीं किया तो मम्मी फिर क्या कर देगी in end में tv को off कर दें क्योंकि वह आपसे क्या होग यह परिसान होगे यह अनौए होगे आपने परिसान कर दिया तो offend का मतलब होता है तो यह नहीं कि परिसान करना है next is omission omission का मतलब होता है छोड़ देना तो तो देखो omission of articles आपने पढ़ा होगा एक तो पढ़ाओग आपने यूज ओफ स्पाइए उश्ट मसटभ कहां पो और आर्टिकल्ष का यूज करें डूसर être अपने पढ़ाओगा ऑंुर्टिकाल का यूज ना करें तो omission का मतलब क्या होता है deletion यानि कि आपको क्या करना पड़ेगा आर्टिकल को delete करना पड़ेगा क्योंकि वह unnecessary होता है चले आगे देखेंगे omniscient omniscient का मतलब होता है all knowing यानि कि एक ऐसा व्यक्ति जो सब कुछ जानता हो उसको हम बोलते हैं अंतरयामी या फिर सर्व व्यापी यानि कि सर्व घ्यानी ठीक है omniscient को याद करने का देखो सारी वह और मैंने बोल जाता है सर्व व्यापी सर्व व्या पी का मतलब होता है omniscient तो सब जगा मतलब होता है और सेंट का मतलब जानना तो जो सब कुछ जानता हो उस पर हम ओमनी सेंट कहते हैं आल नोइंग यानि कि सब कुछ जालने वाला नेक्स्ट वंडरस वंडरस का मतलब होता है अर्डिूरस यानि कि कठिन डिफिकल्ट तो वंडरस को आप ऐसे याद रखेंगे देखो कि एक तो ऊंडरस में ऐसा वर्ड लगोर्ण आरा है जैसा और यानि कि और ओनर्ड का मतलब क्या होते हैं मालिक झाल जब भी कोंडर बनता है किसी भी company का या किसी भी फ़ंस्था का तो उसमें बहुत सारा क्या आजाता है burden आजाता है यानि कि कठिन हो जाता है उसका life पहले तो वह employee था तो उस पर इतना जो जो है बोज नहीं था लेकिन अब वो क्या बन गया तो अब ओनर बन गया और ऑनर बना तो बहुत सारी जिम्मेदारियां उसके लाइफ में आ गए और उसकी लाइफ जो है और भी आडूस हो गई कठिन हो गई तो एक तो ऐसे याद रखेंगे या पिर दूसरा याद रखेंगे वन और रस यानि की फूरी भीड रश का मतलब क्या होता है फीर पूरी भीड में अगर एक आदमी पर सारा काम डाल दिया जाए बोज़ डाल दिया जाएए तो उसके लिए क्या सबसा हो जाएगा और और हमने पहले भी यात किया है हार्ड टू अस यानि कि हमारे लिए जो डिफिकल्ट हो उसको हम बोलते हैं हार्ड टू अर्टू अगला वड़ देखेंगे अगला है ओनस ओनस का मतलब होता है दाइत्व रिस्पॉंसिबिलिटी बर्डन ठीक है अभी हमने वन्रस देखाता है तो उससे भी आज़कते हैं आ विचारधारा का मतलब क्या हुआ व्यू ठीक है तो हम बोलता है ना कि आपका क्या ओपिनियन इस बारे में बताइए आपका क्या व्यू है ठीक है आप इस मुद्दे को किस तरह से देखते हैं बताइए तो ओपिनियन का मतलब क्या होता है व्यू उसके बाद है याद रखेंगे इसको कि हम सब जो है अपॉर्चुनिटी का वेट करते हैं यानि कि सही समय का क्या करते हैं वेट करते हैं तो अपॉर्चुन का मतलब क्या हो जाएगा टाइमली यानि कि सही समय यानि कि समय उसके बाद देखेंगे ऑप्टिमल का मतलब होता है बेस्ट यानि उसके बाद है auricular auricular का मतलब होता है रहस्य cryptic having a hidden meaning auricular का मतलब तो देखो auricular को मैंने याद किया था binocolor से binocular और आपको पता है binocular क्या होता है binocular का मतलब होता है durbene तो जब भी कोई चीज रहस्य में लगती है तो उसको जो हैं कैसे देखते हैं बाइनोकोलर से मस्क्राइब ने के लिए depressed लिए कि उसमें क्या कुछ छुपा हूँ तो नहीं है आगला हमारा⋅ का मतलब होता है प्रोक्लेम यानि की घोसना करना अब देक्व अधरन में वर्ड आरा ओडर तो आड़र का मतलब क्या हुआ गोसना करना ओक्र laufen कर अधो आड़ा नहें। और राजाने अज concept कर और भूछा है। next is organizing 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 is coordinating coordinating word आपने पहले भी याद किया होगा coordinate geometry coordinating हो गया organize करना किसी चीज को coordinating और iogen organizing एक ही वर्ड है दोनो अगला है ossify ossify का मतलब होता है make or become like a bone हड़ी बन जाना या फिर हड़ी के जैसा बन जाना उसको हम बोलते है ossify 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 make or become like a bone ossify का मतलब होता है make or become like a bone यानि कि हड़ी बन जाना ossie याद रखेंगे ossie root word है bone यानि कि हड़ी का उसके बाद है हमारा ostentaneous ostentaneous का मतलब होता है ostentaneous का मतलब होता है भड़कीला या फिर आडंबर पूर्ण इसको हम flashy बोलते है flashy हमने पहले भी याद किया है जो भड़कीला होता है शोवी होता है शोवी भी हो सकता है तो यहां पर देखेंगे flashy याद करेंगा वह a stunt तो वह a stunt करता है वह सिब दिखाने के लिए करता है कुछ लोग बोलते हैं यानि कि लोग को दिखाते हैं कार लेकर के बड़े बड़े महंगे महंगे फोन लेकर के तो अस्टेंटेनियस का मतलब क्या हो जाएगा flashy यानि कि दिखावा करना चलिए आगे देखेंगे आउट्रेज आउट्रेज का मतलब होता है angry और यह मैंने पहले भी बता है जहां पर भी रेज आया रेज का मतलब क्या होता है गुस्टा यानि कि एंगर है ना फ्यूरियस जहां पर भी फ्यूरियस या तो समझ जाओ गुस्टा की बात की जा रही है अगला है हमारा ovation और ovation का मतलब होता है applause करना अपलाउज करना तारीफ करना अभिनंदन करना और ovation को अगर अगर ovaC से याद कर ले तो आप ऐसे याद कर लेंगे कि ovaC साहभ जैसे ही मंज पर चड़े सब लोग इननका क्या किया अभिनंदन किया तो ओवेशन को आप ओवेशी से याद रखेंगे उसके बाद ओवर, ओवर का मतलब होता है समाप्त हो जाना और इसका जो सिन्म दिया हुआ है वो दिया हुआ है बाइगॉन over और bygone याद करने का तरीका क्या है आप देखेंगे यहाँ पर कि bygone को याद रखेंगे तो एक तो सीधे सीधे मीनिंग से याद कर लो कि by और gone gone का मतलब जो चला गया तो चला गया मतलब over हो गया समाथ हो गया तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा और बाई लिखा हुआ यहाँ तो बाई बाई से भी याद कर सकते हैं कि बाई गौन है ना बाई मतलब चला गया अब देखेंगे यहाँ पर वर्ड क्या रहा है बैगन ठीक है बाई गन को अगर मैं थोड़ी दिल के बैगन पढ़ लू तो आप मार्केट में गया और अब ओवर हो गया समाप्त हो गया तो ओवर का क्या हो जाएगा बाई गौन उसके बाद है हमारा ओवर सी ओवर सी का मतलब होता है यानि की निरिच्छन करना तो देखो ओवर और सी ओवर का मतलब क्या होता है ज्यादा या फिर ऊपर और सी का मतलब देखना तो अगर आप क सब उपर याद रखेंगे कि आप अगर किसी के ओपर नज़र रहे हो मतलब आप उसको सोपरवाइब कर रहे और सुपरवाइजर से लिए को सुपरवाइजर क्या करते हैं तो निरिक्षन ही उनकाTime से करते हैं dar दोस्ती के लिए कदम बढ़ाना ठीक है परस्ताव रखना किसी रिष्टे के लिए या फिर दोस्ती के लिए तो और स sonra यांवह रखना एक परशना इसके निमोनिक नहीं बढ़ी है तो आप ए sixी याद कर्लेना उसके बाद है बहुत बार ओवर्वेल्म आया जिसका मतलब होता है वयाकुल हो जाना चिंतित हो जाना अभीभूत हो जाना सप्राइज हो जाना देखिए ऐसे याद रखेंगे कि मेरा सप्राइज देख करके विल्कुल ओवर्वेल्म हो गई मेरे द्वारा सप्राइज मैंने जो मेरे द्वार लाए गए सप्राइज को देख करके वह क्या हो गई ओवर्वेल्म हो गई पूरी वसी भूत अभी भूत हो गई यानि कि सप्राइज हो गई बिल्कुल उसके बाद है पेस पेस का मतलब होता है रफतार अस्पीड अब देखेंगे पेस जो वर्ड है आसान सा वर्ड है आप में से बहुत लोगों को पता होगा पेस जिनको नहीं पता वो देखेंगे पेस का मतलब होता है गती और जो बॉलर्स होते हैं उनमें क्या होता है पेस होत उसके बाद देखिएंगे Pacific Pacific का मतलब होता है Peaceful यानि कि Santy सांथ अब देखिए Pacific सबसे पहले दो तरीके से इसको याद रखेंगे जो हमने Pacific याद किया था यानि कि Peace है ना Pace Peace यानि कि Santy एक तो ऐसे याद रखेंगे Peaceful और दूसरा याद रखेंगे Pacific Ocean से तो Pacific Ocean को हम हिंदी में क्या बोलते हैं परशान्त महासागर क्या बोलते हैं मसको परशान्त महासागर अब इसे में एक वर्ड आ रहा है सांथ है ना तो सांथ महासागर कैसा महासागर सांथ Pacific Ocean यानि कि परसांद महासागर यानि की पीसफुल तो इस तरह से आपको याद हो जाएगा Pacific का मतलब क्या peaceful नेक्स देखेंगे अगला है हमारा पेल पेल का मतलब होता है bucket यानि की is the bucket लिखा ओ है तो इसको याद रखेंगे देखो पे क्या लिखा हूँ है PAI PA और L से लीट्र याद रखेंगे तो PAcher लेते ह omnip बाल्ती लेजाओ और इसमें1 लीट्र पेजल लेते जाओ तो इस पेल का और जहांते देखेंगे यह मैं क्यों बता रहा हूँ फीका यानि कि colorless हो जाना ठीक है तो यहां पर इसलिए आपको याद रखना है जहां पर भी PAIL रहे तो उसका मतलब bucket होगा जहां पर PALE रहे उसका मतलब होगा colorless यानि कि फीका पड़ जाना अगला वर्ड हमारा PALEATE PALEATE का मतलब होता है कम करना relieve करना अब देखो आपने एक वर्ड याद क्या होगा यह वाले alphabet में alleviate का मतलब क्या होता है सांथ करना किसी को किसी का दर्द कम करना तो अब वहाँ पर देखो है यहां पर किया है पैलियेट एली एट पैलियेट यानी कि씩 करना क्या कि सी क звуч करता दर्द चुरूप करना तो मतलब हो जाएगा किसी का समक्तऱ के c windows talk उसके बाद पैलिड पैलिड का मतलब होता है पेल यानि कि पीला पढ़ जाना फीका पढ़ जाना यहां पे देखो क्या है कि हम बोलता है चेहरा पीला पढ़ गया फीका पढ़ गया तो यह पैलिड पैलिड पीली पैलिड पीली तो देखो यहां पे लिखा हुआ है पेल इसक क्या है सभी रोगों का इलाज है ना यानि की पान खाकर के जो है सारी बीमारिया कहा होती है दूर भाग जाती है इसलिए इंडिया में जो है क्या है लोग खाने के बाद रात में पान जरूर खाते हैं तो पैनेसिया का मतलब क्या होता है क्योर ओल यानि कि पैंसिया यानि कि क 닉ने लाग मतलब होता है उन्माद यानी कर फ्रेंजी। यानी के पैनिक हो जाना तो देखो इसको बोलेंगे friend's don't panic friends friendy ठीक है friends don't panic मतलब panic मतलों ठीक है सब को ठीक हो जाएगा panic होने कि आवे सकता नहीं है तो आप याद रखेंगे friends don't panic यानि कि ज्यादा panic मतलों आगे देखेंगे अगला वर्ड है हमारा panorama panorama का मतलब होता है scene यानि कि scenery ठीक है चारो और का द्रिस से भी बोलते हैं इसको अब देखे पैनोर्म में एक word आ रहा है क्या manorama ठीक है manorama manorama तो manorama scene है कैसा scene है कैसा द्रिस से है तो बड़ा manorama scene है आप पिक्चर में देख पा रहे होंगा sunrise का जो है कितना संदर सा manorama scene लग रहा है तो panorama का मतलब हो जाएगा चारो और का द्रिस से यानि कि scene manorama scene अगला वड़ हमारा पैरानोइड पैरानोइड का मतलब होता है सस्पीसियस इसको आप याद रखेंगे ठीक है इसकी कोई नीमोनिक नहीं बनी पैरानोइड की चलिए जिसका मतलब होता है संदिग्द सस्पीसियस उसके बाद है पैरिटी पैरिटी का मतलब होता है समानता क्लोजनेस अब देख होता है यानि जो चपल होते हैं वो कैसे होते हैं पहनते हैं तो एक समान होता है कि अलग-अलग पहनते हैं एक काला एक पीला नहीं हम क्या पहनते हैं एक ये समान के चपल पहनते हैं closeness है ना nearness closeness यानि कि समान next है parsimony parsimony का मतलब होता है miserliness और frugality, frugality हमने पहले भी याद किया है, frugal का मतलब conjuice होता है, माइजर का मतलब भी conjuice हमने याद किया है, तो parsimonie के याद रखेंगे, purse और money, तो उसके purse से एक भी money नहीं निकलता, क्योंकि वो क्या है, conjuice है, तो उसके purse से फिर जो P trous hos को हम बोलते हैं क्या Partition तो बिलकुल असान से दिए पाटिसन है ना Partition का मतलब partisan करना भी होता है दो भागों में बाठना भी होता है इंब नहीं जुनून उर्पने पैसान को लेकर Б 008 को लेकर के ना बहुत ज़्याद mix दो कि तो बहुत जादा मेहनत कर रहा है, दिजाइर है, इच्छा भी होती है next pathetic pathetic भी आसाँ सावड़ है pathetic का मतलब होता है pitiful , dhaini, बोलता है न कितना pathetic है यानि कि दhainiए फिल्कुल pitiful है बेरिये अगले pathos pathetic से ही याद रखेंगे pathos को क्योंकि दोनों सेम रूट से बना हुआ है जिसका मतलब होता है Sorrow टीक है वहां पर पे इंसपेक्ट का मतलब होता है चांज करना पहरा देना तो देखों इंसपेक्ट को पेट्रोलिंग पेनी नार्ट मेया पेट्रोलिंग की जाती चोरों अगर अतर्ट mlव कर से बहुत सारे उस्पांसर वीडियो जाएं जैसे यूट्यूब क्रियेटर होते है वह भी उनको मिलता है वो एड करते हैं किसी प्रोडक्ट का तो उसी चीज को हम कहते हैं पैट्रॉन यानि कि अस्पॉंसर अब देखेंगे आप आप ध्यान से अगर मैं पैट्रॉन को थोड़ा सा पढ़ूं तो ऐसा लग रहा है लिखा वह पत्रों यानि कि पहले लेटर्स लिखते थे अब इमेल लिखा जाता है तो जो अस्पॉंसर वाले होते हैं जो प्रोडक्ट के ओनर होते हैं वो जो है क्रेटर्स को क्या भेजते हैं इमेल भेजते हैं पत्र भेजते हैं कि भाई हमारा क्या कर दो अस्पॉंसर कर दो है ना यानि कि हमारा एक प्रोड़क्ट है उसका करने की अब देखेंगे उसने अपने पाऊं के पाईल हम दकटा करने की अपने यह किसे यह ड़िया होते चैसे दिमेटेए आपने रहों क्या कर दियेएं तो गिरवी रख दियें प्लेज कर दियें ठिक ए को ऊसके बाद है पड़ीकरी पेडिगरी का मतलब होता है सैन्हें यानि की वंसा वली ठिक जैसे वंस चलते आरहां नहीं पहला एक राजा था फिर उसके बाद उसका इसा बना चलते आथे उस को दो बोलते हैं वंसावली यानि कि पैडिग्री अब देखो पैडिग्री में एक वर्ड आ रहा तो इस में जो भी पैदा हुआ है वह इंटीनूर आजा बनते जाएगा ठीक या फिर दूसरा तरीका सुनो पैडियाग्री जुह होती है जीते है फूड होती है कुत्तों की आ तो यह बोलेगा है यह लाइन चलते आ रहा है मेरा पिता है वाला बेटा की तरिकरे था चलता है वाली है नेकि नेस्थ पीविश का मतलब होता है षियहाद करने का तरीका कितना असाल आपक देखकें कि फस्त में किया लिखा हो P PC का मतलब क्या होता है तो सुसू कर देना तो आप देख traditionally कि जब किसी बच्चे कर दिया और वह किसी बच्चे कम गोद में लेते हों गया और उप कर देता होnel्य कि IT तो आप क्या हो जाते हों गुछा हो जाते हैं हलागि पाफंप कर देगुछ क्या होगा, bad tempered होगा, गुसा होगा, तो उसी को भोलते हैं पीविश, ठीक है, यानि के चढ़ चढ़ा, bad tempered, नेक्स्स देखेंगा, अगला है pejorative, pejorative का मतलब होता है derogatory, derogatory हमने पहले भी याद किया है कि दरोगा का अपमान कर दिया, अपमान कर दिया, दरोगा की वर्दी का उसने अपमान कर दिया, डियरिस्पेक्ट कर दिया, और यहां पर है पेजुरेटिव जो कि इसका सिर्नम से, पेजुरेटिव को आप यहां पर देखेंगे, तो अगर मैं इसको ऐसे पढ़ू, पिग औरेटिव, आप दो तीन बार इसको रिलेट करना ऐ तो वो उसकी क्या कर रहा है, डियरिस्पेक्ट कर रहा है, यानि कि अपमान कर रहा है, तो पेजुरेटिव का मतलब क्या हो जाएगा, डियरोगेटरी, यानि कि डियरिस्पेक्ट करना, अनाधर करना, अगला है पेनलाइज, पेनलाइज का मतलब होता है, पनिश करना, पेन किसी चीज को पसंद करना हम बोलता है कि I am fond of music मैं music का सौखीन हूँ उसी तरह से यहाँ पर penchant लिखा हुआ है तो penchant को अगर मैं पंच तंतर पढ़ दू ठीक है अगर मैं इसको थोड़ा था पंच तंतर बना दू तो पंच तंतर की कहानिया जो है बच्चे बहुत लाइक करते हैं बिल्कुल उसके लिए जो है पागल रहते हैं पंच तंतर की पुस्तके हो या पिर कहानिया हो तो penchant यानि की पंच तंतर ठीक है यानि की liking और fondness उसके बाद है हमारा perceptive perceptive एक आसान सा वर्ड़ जिसका मतलब होता है astute मतलब ग्यानी या फिर चतुर astute हमने पहले भी याद किया है astute यानि की as a tutor आपको क्या होना पड़ेगा चालाक होना पड़ेगा as a tutor अगर आप एक tutor है तो आपको चालाक होना पड़ेगा यानि कि आपको जो है a skillful होना पड़ेगा तो perceptive का मतलब क्या होता है चतुर तो आप याद रखेंगे perfect है वो as a tutor as a tutor वो क्या है बिल्कुल perfect है perceptive या फिर बोलता है ना कि उसका perceptive बिल्कुल जो है बढ़िया है ऐसे भी हम बोल देते हैं चलिए आगे देखेंगे अगला वर्ड हमारा per durable per durable का मतलब होता है long lasting यानि कि लंबे समय तक चलने वाला उसको हम बोलता है per durable अब इसी में वर्ड आ रहा है durable का मतलब क्या होता है तो long lasting यानि कि लंबे समय तक चलने वाला उसको बोलते है per durable ठीक है यानि कि वो क्या हो जाएगा हमारा durable durability जैसे आप चपल वगरह लेते होंगे तो देखाओगा न आपने हम उसकी क्या चेक करते हैं कि कितने दिन तक चलेगा यह कोई कपड़ा लेते हैं तो उसी को बोलता है परडियूरेबल यानि कि चीरस थाई बोलो लास्टिंग नहीं। नेक्ट हमारा परफीडियस परफीडियस का मतलब होता है डिस्लॉयल ज्यास सद्लॉयल का मतलब हो गया जो हमारे सथ बेवफाई जो जो हो ओ यहाँ जो लॉयल Community हो लेकिनर्फीडियस याद करना है तो दिखो कर पर्फिडीयस को अगर बाइसे बुदाता हो तो फिदातल सब्सक्राइब हो अब तो यह को अब सब्सक्राइब होता है प्यास आपनी कहीं करने होगा जैसे छेद करना आप rank करता हैं नियों कान भी सी यह नाँ च्रीड आता谢谢 पिर्सिंग यह वड़ आपको पता होगा पर फोरेट को याद करना यहां पर इंपोर्टन्ट है तो दीए पर फोर और एट पर फोर और एट पर जादा फोकस करेंगे कि आपने किसी चीज को फोर दिया उसमें च्छेद किया खा गया तो ऐसा कौन सा चीज है अक्रोट है उसको आप क्या करते हो उसमें आप छेद करते हो पहले है ना कुछ पेट एक watch और उसको फोड़ते हो घुमा गर और फिर उसको खा जाते हो तो आपने उसमें क्या क्या चृत किया तबr परफोर हेट का मतलब क्या हो जाएगा परसिंग करना नेक्स देखेंगे प्रिल्स struggles होता है hazards याननि इयानि कि खत्रा यह रोड यात करने का तरीका देखें पे रिल्स यानी कि योट्टीब पर फैसे चाहिए कि यूत्टीब करने यूट्यूब पर बाड़ जियानि वही this शेज यहां I can can le wasn't that उनिक ठखत्रा हमने फेले отв्सक्राया कही भार है जो एकिर पूसल में Aber कि hamilutz प्रओं परियोडिक में परियोडिक हुथ है रेगुलर यानिक नियमिथ टो देखो प्रियोडिक टैबल सुटकुर्फ को यानिक फॉटर ठीक है अब देखिए यहां पर क्या आ रहा है यहां पर फॉल्स आ रहा है जूटा फॉल्स नहीं पता चल दाएगा पर जूरी को याद करेंगे जूरी ठीक है पर जूरी ने उसका जूरी पकड़ लिया जूरी का मतलब क्या होता है पंच जब पांच लोग मिलकर के बैठते ह और फैसला करते हैं उसको हम बोलता है पंच यानि कि पंचायत लेकिन क्या होता है कि कभी-कभी कुछ लोग जूट बोलता है जूरी के आगे लेकिन पर जूरी होता है वह बहुत समझधार का समझधारों का ग्रूप होता है तो परजूरी का मतलब हो जाएका falls तोड़ यानि कि जूटी गवाही उसके बाद पर्की पर्की का मतलब होता है चीरफुल हम देखिए चॉकलेट होता है पर्क यहां पर देखेंगे पर्क अगर आप एक बच्चे को देदो चॉकलेट तो वह कैसा हो जाएगा वह डिलाइट हो जाएगा चीरफुल हो जाएगा खुस हो जाएगा पूरा है प्रफुलित हो जाएगा तो पर्की का मतलब होता है चीरफुल नेक्स हमारा पर्मीएट पर्मीएट का मतलब होता है डिफ्यूज हो जाना जैसे आपने देखा होगा कुछ असमेल वगएरा होती है तो वह बिल्कुल फैल जाती है डिफ्यूज कि याद करेंगे मीट जैदा फोकस करेंगे लोगं देखाओगा उसकी जो होती है फैल डाती है टोडन डिफ्यूज में क्या बन रहा है preserve करना अब देखेंगे हाँ पर प्रिजर्व आपको पता होगा और perpetuate याद करना है हाँ पर important है तो देखो per per pet u8 अगर आप इसको ऐसे पढ़ेंगे तीन से चार बर per pet u8 तो आपको कुछ मिलेगा याद करने को जैसे देखेंगे कि अगर आप 8 खाना खाते हो और अपने पेट पर वर्क नहीं करते हैं अगर आप हमेशा खाये जा रहे हो खाये जा रहे हो अपने पेट पर अगर वर्क नहीं करते हैं तब तक रहेगा अगर आप अपने पेट पर लंबे टाइम तक ध्यान नहीं देते और खाते रहते हैं तो पेट पर हमेशा के लिए फैट जम जाती है यानि कि प्रिजर्व हो जाता है है वहाँ पे क्या फैट तो हम्हें थोड़ी प्रिजर्व करना है अगे देखें हैं लिए पहले भी याद किया है जिसका मतलब होता है confusion बीविल्डर भी हमने याद किया है बीवाले अलफाबेट में कि बॉड़ी बीविल्डर हमेशा याद कि लगता था नेट का मतलब होता है याने कि नेट कि पक्विजट पक्विजट का मतलब होता है ठीक है अब देखो आपने सुना होगा पक्स उसको बहुत सारे पक्स मिलें जैसे होता है आना कि paid vacation मिलता है meal breaks मिलता है social security मिलती है किसी को job में health insurance मिलती है सबी इसके क्या है perks है जौब में इसको क्या मिलते है perks मिलते हैं तो perks का मतलब क्या हुआ विशेश अधिकार privilege तो वहीं लिखाओ आप पक्विजिटिव नेक्स देंगे अगले है पर्जीक्यूशन का मतलब होता है उप्रेशन, यानि कि किसी पर अत्याचार करना, किसी को दबाना, उप्रेस करना किसी को, उसी को हम बोलते हैं पर्क्यूजिशन, अब देखों, यहां पर लिखा हुआ इका है, पर सेक्षन, आप इसको पढ़ेंगे, पर सेक्षन, यानि कि हुआ उसने किसे पर thayаться बाति इसी लिए इत्र तरह से यारा के रहा लगार्गे और कontना कि प्रोजी कि Base प्रोजी क्योशन का मतलब का लाण्चन लंगाना गौने बूस्मारे पर सीवियर रसीवियर यह बहुत आसान सा वर्ड है यह आपने बहुत सारे रील्स में भी देखा होगा मुझे वर्ड कैसे याद हुआ था मैंने देखा था जैसे डॉक्टर एपीज अब्दुलक्लाम बोल रहते हैं उनसे एक बच्ची ने पूछा था कि आपके सक्सेज का राज क्या है तो बोलते है बहुत सारे कुछ बोलते हैं उसमें एक वर्ड आता है परसीवियर ठीक है परसीवियर का मतलब होता है यानि की अड़े रहना डटे रहना द्रड रहना अपने इक्षा पे उससे को बोलता है परसेस्ट नेक्स हमारा परस केसस देखो परस केसस मतलब होता है शुरूड अब स्रूड हमने पहले याद किया है बहुत सरे वीरियोज में कि σ्री-W,D पाठहक स्री-W,D पाठहक यह क्या है बहुत जाए स्रूड है पींधार है और एस च्सूरूड इसको आप याद करने ना बस बाकि यह आपको याद हो परसी पयुहिए सुगम доसुगम का धुम इसी चाहिएrij परिसाइज का मतलब क्रिक करता गया जब कुए सुगम الخेव यहां इसको आद के देक्षड तो परिसाइज परिकंजर को फ़ेया जाते हो आपके सरेट aad को गया हो सजया है अगला है पॉर्ट का मतलब होता है लाइवली आकर्शक अब देखिए पॉर्ट में यहां पर हटाऊ लगेगा पैट लिखा हुआ है पी इटी जो पैट होते हैं यानिकि जूद बच्चे जानवरों के बड़े क्यूट होते हैं लाइवली होते हैं आकर्सक दिखते हैं तो इस पर्ट का मतलब लाइबली आपने देखा होगा वह इधर उधर बागते रहते हैं कुदते रते हैं मैं बधमासियां करते रहते हैं पैट चलिए आए हमारा परटिनिंट पर्टिनिंट का मतलब होता है relevant अब देखेंगे PARTY Intent अगर आप PARTY Intent को पढ़ेंगे PARTY Intent तो आजकल क्या होता है हर जगा पर जो PARTY होती है and PARTY Intent में ही होती है relevant है न ये उप्युक्त बात है या नहीं है आजकल जो PARTY या होती है ये TEND के अंदर में ही होती है तो यह relevant बात है बिल्कुल है ना उप्युक्त बात है चले उसके बाद है हमारा परूज परूज का मतलब होता है ध्यान से पढ़ना एक्जामिन करना रीड करना किसी पुस्तक को किसी चीज को एक्जामिन करना अच्छे से तो परूज को हम याद करेंगे दो पार्ट में डिवाइट करके पर और यूज ठीक है आप भी इसको डिवाइट करेंगे जहां पर भी एक्जाम में आजाए पेपर में आजाए कहीं पर भी आजाए आप वर्ट को डिवाइट करके जरूर देखेंगे जैसे पर-use तो क्या होता है कि कभी-कभी हम books खरीद लेते हैं पर उसका use हम नहीं करते हैं लेकिन हमें करना चाहिए ना हमें उसको examine करना चाहिए पढ़ना चाहिए या पर ऐसे आत करेंगे कि जब भी हम कोई book लेते हैं तो उसको use करने से पहले हम उसको अच्छे से examine करते हैं उसके index में देखते हैं कि कौन-कौन से chapters है कौन-कौन से नहीं है तो पर-use का मतलब हो जाएगा examine करना read करना next है perverse perverse का मतलब होता है nephresius यानि कि विकृत रूची वाला देखो अब यहां पर क्या लिखा हुआ है perverse जो है ऐसा लगा रहा है reverse लिखा हुआ है तो विकृत का मतलब ही होता है ultra, nephresius तो यह यहां पर perverse का क्या हो जाएगा nephresius याद रखेंगे perverse, reverse, reverse का मतलब क्या ultra, vichar वाला, nephresius इसका synonym से है next है हमारा pessimistic pessimistic का मतलब होता है cynical, cynical हमने बहुत बार याद किया है और pessimistic भी हमने याद किया है यह देखो आपने एक word याद किया है optimistic optimistic का मतलब क्या होता है आसावादी, या ना लेकिन उसी का opposite क्या होता है pessimistic, निरासावादी अब इसको मैंने आपको याद करवाया था one word में देखो optimistic को पहले देखेंगे कि वो अपने पती को miss करती है और आसा करती है कि उसका पती जो है जंग से वापस आएगा ठीक है और उसी का आपोजिट यहाँ पर क्या है pessimistic यानि कि निरासावादी तो optimistic का आपोजिट आपको जब optimistic याद आ जाएगा तो pessimistic अपने आप याद हो जाएगा ठीक है नहीं है तो फिर भी देख लो एक बर और याद करवादता हूँ मैं इसको निमोनिक से ही पेसी उसकी क्या है पेसी होने वाली है कहाँ जेल में और उसको पता है कि उसको फासी मिले गाएं तो वो कैसा रहेगा उदास रहेगा न निरास रहेगा न तो pessimistic का मतलब क्या हो जाएगा निरास और cynical इसका synonym से है next है पेस्टर पेस्टर का मतलब भी होता है एनॉई करना किसी को परिसान करना अब देखिए यह कितना आसान है याद करना एनॉई पेस्टर आपको पता है न ए नहीं नहीं मुझे परिसान मत कर तो पहले भी हमने याद किया है यह वाले अलफाबिट में बाकि पेस्टर याद करने का तरीका आप यहां पे देख लेंगे एक बार कि इसको पढ़ेंगा है कि पोस्टर च्पाना मना है लेकिन वो फिर भी हमें पर.? हमारे मना करने के बाद फ्युम कर देते हैं। पेस्ट करते है कोट में है ना उसने कोट में पटिसंदायर किये अपील किये याचिका डाली है नेक्स पैट्रिफाइब का मतलब होता है हाडन यह भी देखेंगे आप तो आपको असान लगेगा सबसे पहले आप मुझे बताएंगे पेट्रोलियम का मतलब क्या होता है पेट्रोलियम तो हम जो है दो वर्ट से मिलके बना है एक तो है पैट्रा दूसरा है ओल यानि की पैट्रोल है ना पैट्रा और ओल तो जो ओल पैट्रा से निकलती है चट्टानों से निकलती है पैट्रा का मतलब चट्टान होता है तो जो ओल चट्टानों के नीचे से निकलती है उसको हम बो सब्सक्राइब पहाड़ कैसे होते हैं हार्ड होते हैं चतान कैसे होते हैं चलिए आगे देखेंगे अगला है फोनिटिक फोनिटिक का मतलब होता जाने कि बोल गया तो ऑफॉन पर हमारे बोलते ही तो है करें अग्ला है हमारा पीलीज्ट का मतलब होता है डेसिकरेट का मतलब होता है डलना पीलीज पैल को अगर मैं पीविलेज्ट को पड़ पद टेक है के दो दो तरीकर केसे मैं याद करवाऊंगो अप देख नटे को तो village village का मतलब क्या गाउं गाउं में क्या होता है डाका है गाउं में क्या पढ़ गया मालो गाउं में जो है डाका पढ़ गया ठीक है तो एक तो वह गया दूसरा आप याद रखेंगे पिल गया मतलब क्या डाकैती करने में पिल गया जैसे चंबल के जो डाकू है वो क्या हो प्राइमरी यानि कि मारदशकण पत पर दरसकड़ सकते हो तो नसे कोचिंग वाले नाम कोचिंग अपना नाम मीव झाले उसका है जैसा पी ये ये से पाइनियर क्या होता है अचार और अचार कैसे होते हैं तो कई तरह के फ्लेवर में होते हैं आम का अचार निम्मू का अचार है ना गोबी का अचार बहुत सारे अचार होता है तब पिकल का मतलब क्या हो गया फ्लेवर है ना पिक्वेंसी का मतलब भी फ्लेवरिंग नेक्स्ट है pitfall, pitfall का मतलब होता है hazard यानि कि खत्रा है, hazard हमने कई बार याद किया है कि hazard is a dangerous disease, खतरनाग बिमारी है hazard बाकि pitfall को याद रखेंगे, pit का मतलब क्या होता है, गड़ा pit means क्या होता है, गड़ा, पाताल भी होता है और fall का मतलब गिर जाना, तो अगर कोई गड़ा में गिर जाए तो कैसा होगा यह, तो dangerous हो जाएगा, है ना, अगर कोई मान लो pit खुला हुआ है, यानि कि गड़ा खुला हुआ है, sewer line खुली वे, अगर कोई उसमें गिर जाए, तो उसके लिए क्या होगा, हजाड हो जाएगा, यानि कि खत्रा हो जाएगा, तो यह, पिट फॉल का मतलब हजाड, नेक्ट है, पिद्धी, पिद्धी का मतलब होता है, ब्रीट, देखो हम बोल देता है, पिद्धी सा है ही तू, है ना, और ब्रीट हमने, मैंने आपको root word बताया था, अब्रीवीएट में, ब्रीट है ना, अब्रीवीएट, यानि कि संशिप्त करना, छोटा करना, तो वही ब्रीट यहाँ पे, ब्रीट, ब्रेवी, ब्रेवी भी हमने याद किया था, जिसका मतलब होता है, छोटा, तो ब्रीट, रूट वर्ड है, जिसका मतलब होता है, छोट इसको याद करने का तरीका वो अपने पापा से पिटी यानि कि वो अपने पापा से पिटी पिट गई इसलिए मुझे उस पर क्या आ गई मरसी आ गई दया आ गई आगे देखेंगे अगला है प्लावडिट प्लावडिट का मतलब होता है प्रसंसा करना प्रेज करना अब दे अगर आपने ले लिया तो सब क्या करेंगे प्रसंसा क्रेंगे तारीफ करेंगे अधिल करना की हैं करना यह कर लो तो प्ली का मतलब क्या हो जाएगा ऐब इल करना दलील करना नेक्ट है Plead, Plead का मतलब request करना होता है, same word से बना हुआ है ये भी, तो ये भी आसान सा word है, please से याद रखेंगे, Pleasant का मतलब होता है, saquadai, amusing, refreshing, हम बोलता है काफी pleasant है, काफी pleasing है ये, बिल्कुल pleasant लग रहा है, तो pleasant का मतलब होता है, saquadai, मतलब जो अच्छा हो, जो हमें अच अच्छा लगे प्लीजिंग का मतलब सुखदाई आ गया फिर से ग्रेटिफाइंग इसका सिनन्स है याद रखेंगे यह भी बहुत आसांत अवर्ड है प्लीजिंग और ग्रेटिफाइंग मतलब होता है आनन्द बोलता है ग्रेट प्लीजर का मतलब क्या बहुत आनन्द आया है ağna happiness यानि कि मजा खुसी हुई प्लेभी साइट मतलब होता है रिफरेंडम का मतलब होता है जनमत संगरा उमने पहले याद किया है выбलिक साइट यहां पर लिखा हुआहिए कोई साइट खुली वी थी जैसे मालो कि डांस प्लस का कोई साइट खुला वा था वस पर वोटिंग होती है तो सब अपने फैवरेट कंडिडिट को जो है वोट करते हैं तो वह हैा पर दिया फूर्पलिक ने सउपर जाके पलेबिस साइट किया यानि कि अपना रेफरेंडम उसी को बोलते हैं जैनी को है जैनी कि तो वो यह आगि कि मैं प्रतिग्या मतलब होता है एमपल यानि कि प्रचूर मातरा में और आपको एपल जो है प्लेंटी फुल मिल जाएगी कहां पे तो मार्केट में तो प्लेंटी प्लेंटी फुल यानि कि प्रचूर मातरा में एमपल को एपल से याद रखेंगे कि एपल जो है मार्केट में प्रचूर मातरा में यानि कि प पड़ने में अगर पढ़ाई करते ताइम पी ए उसके बाद लाईट तो पढ़ाई करते टाइम में अगर लाईट चली जाती है तो हमें बहुति दिफिकल्टी के है और यहIR आपषय inspired लोड डाल दिया उसके पीट पर 10 kg 15 kg तो वह क्या करेगा फिर अपने पैर को जो है घसीट घसीट कर चलना सुरू कर देगा यानि ड्रैक करना लगेगा खीचने लगेगा तो यह प्लोड का मतलब होता है ठकी कदमों से चलना ड्रैक करना यानि कि जो हम माउस का करसर ड्रैक कर करते हैं उसके बाद देखेंगे प्लंप का मतलब होता है मोटा ठीक है तो प्लंपी बोलते हैं उसकी फिगर कैसी है प्लंपी है मतलब क्या है बहुत जदा मोटा है मोटी है तो प्लंप का मतलब होता है मोटा ठीक है फैट चले आगे देखेंगे अगला है हमारा पोच मैं याद कराओंगा आपको पोच से जैसे हमने पहले 20 को याद किया खाते होंगे जो भी व्यक्ति खाते होगे तो वह क्या कर रहा है तो जो अंडा है उसका नॉन व Using hold the खर試ू है हमानते है कि इसमें मतलब करना है का तो आप हमारा पोडियम का मतलब होता है अपने देखाओ का मंच होता है इस तरह का इसी को हम बोलता है podium ठीक है और इसको जो सिनम से वो है dice तो देखो desk अगर मैं सको desk पढ़ लूँ desk तो desk से तो याद हो जाएगा यह इस तरह का desk होता है podium को याद रखेंगे sodium से की professor ने professor ने podium पर चड़कर sodium रौभ आकर सोडियम पर लेक्चर डिया अगलाइब निवर्ण मतलब होता है इमोशनल और सैड बिल्कुल ओघ्णों में व घालेट इसके घरवालों का हालत कैसा हो जाएगा सब सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब को फौई जन खाले सम्झों तो क्या हो जाएगा इसका घरْवालों का हालत इसको है कि कैसी हो जाएगगी इमोशन नल् C एक दिखो आप को है यह जोता पहre स Про मिर जूत में पढ़नात है को आफ दिख कमे अच्छ दिखो तो पॉलिउट का मतलब होता है कल्चूर्ड नेक्स है पॉलिउट पॉलिउट का मतलब होता है कॉंटामिनेट यानि कि कॉंटामिनेशन हमने पहले भी याद किया है और पॉलिउट का मतलब होता है पॉलिउशन यानि कि पॉलिउट कर देना किसी चीज को environment को दूसित कर देना उसके बाद pollution आ गया असान सा वट है contamination दिया हुआ फिर से तो pollution का मतलब प्रदूसन और इसका स्विनम्स क्या होता है contamination चले अगला है हमारा ponder ponder का मतलब होता है meditate करना विचार करना meditate करना तो तो मैंने देखा और बुध की मूर्ति मूसली पॉंड के बीच में आपको मिलेगी है बोध्या में भी जो है महाबोधी मंदिर उसमें भी जो तलाब है उसमें भी आपको बुद्ध की मूर्ती जो है बीच में तलाब में मिलेगी तो वो क्या कर रहे हैं वहाँ पे बैठ के populous population नहीं याद हो आपको तो मुझ तो ऐसे आते रहेंगे देखो पीपल है मैं पीपल जब भी वड़ सुनता हूं तो मझे केजिए फर डायलोग याद आता है बोलते हैं कि powerful people come from powerful places यहां पर भी लिखावा है populace और यहां पर भी लिखावा people तो powerful people come from powerful places history was wrong powerful people make place powerful तो यह बोलता है केजिएफ में तो populous और पीपल चलिए आगे देखेंगे अगला है popular popular का मतलब होता है यानि कि जो पसंदीदा हो तो जो चीज popular होगी वह अपने आप पसंदीदा बन जाती है ना तो popular और फैवरेट उसके बाद पॉप्लस फिर से आगे पॉप्लस का मतलब होता है crowd यानि कि घनी अबादी वाला तो आसान से है बहुत जादा पहले भी याद किया है यानि कि पिक्चर को क्या करो डिपिक्ट करो वर्नन करो इस पिक्चर का उसके बाद पॉस्टेरियर पॉस्टेरियर का मतलब होता है डॉर्सल पॉस्टेरियर साथ आपको याद भी होगा पॉस्टेरियर का मतलब होता है पीछे का भाग जैसे एक ह्य अपनेाफ न और आपके घर के जो फृंट गेट है वह सील है लोगे अग्वाने दैनि दरवाजें से जाओगे तो पीछे ही होता है कि पोस्टीरी यामикन मतलब होता है अगला है पोटेंट का मतलब होता है तेसी मैं रखेंगे बोलते हैं ना कि बहुत ज़दा पोटेंसिल है यानि कि पावर है सकती है अगला है प्रैक्टिकल का मतलब होता है सेंसीबल यानिकि वहारिक यह यह जब भी आप नौप जब भी आप खोलते होगे तो आपको प्रियंबल मिलता होगा परस्तावना या फिर प्रस्तावना पढ़ते होगे इंडिया का हम है ना बोलते हैं ना कि हम भारत के लोग भारत को एक संपुन परभुत्तर संपन समाजवादी धर्मिर पेच है ना तो वह यह प्रियंबल यान चरूर इसका answer देना अगला है precision प्रिसीजन का मतलब होता है accuracy precise से हमने पहले भी याद किया प्रिसाइज यानि कि पहले ही ठीक है? पहले ही आप क्या करो अपना size माप लो कि वह accurate है यानि उसके बाद वह जूते लो जैसे होता है कि हम अपने पेर की साइज जो है वो देख लेते हैं कि हमें साथ नंबर का नमबर का कौन से नंबर का जूता होगा और इसके बाद हम जो है accurate लेते हैं कि यह सूज मिल जाए तो वह है प्रिसन का मतलब सट्टीग एकूरेशरी है अगला है प्रिफर प्रिफवर सटू और मतलब होता है फेवर्ड वोलता है in a की आई प्रिफर काफी लिविधो टी मैं चाहत से जाइज क्या पसंद करता हूं को इस प्रिफर्व किया यानिकि favored किया अगला है हमारा pre-monition प्री-monition का मतलब होता है force warning यानि कि पूर्व सूचना अब देखो यह याद करना कितना असान हो जाएगा देखो pre का मतलब पहले और money का मतलब क्या होता है पैसे अब क्या होता है कि जब भी आप सुबह सुबह उठते होगे दो तरीके में याद करवाएंगा दोने तरीके समझना कि क्भी कभी आप सुबह सुबह उठते हैं तो अपना रासी जरूर पढ़ते होंगे कि कि आदफ होती है कि वह रासी पढ़ते है पेपर में तो इसमें लिखा हुआ है थन लाब अलए सब पहले पता है नाप और ऑफ जाता थिसे को है आपको जो है पता प्रिमनी पहले कहीं पता चल जाता है आपको कि यह कुई हो गया मधना मोन में सब्सक्राइब करें almost अगला वर्ड है हमारा प्री पॉंडर सकते हैं या नि की इन पर्भुत्तों होना किसी वेक्ति कर पर तो अब देखो पर्न को पॉंड से याद कर लो पॉंड ठीक है और फ्रैंश पॉंड और फ्रैंश तो पॉंड का जो वेल्यू है ना पांड का जो वैल्यू है पांड का वो फ्रांस के मनी से ज्यादा है आप ऐसा मान लो ठीक है तो प्रिपॉंडरेंस का मतलब क्या होता है कर डॉमिनन्स यानि कि परभुत तो किसका जादा है तो पांड का ऐसे याद हो जाएगा आपको उसके बाद देखेंगे प्रीरोगेट उसको वो जो बोलता है उसको खाने को दिये जाता है जैसे फल वगेरा उसको जो भी मनों खाने का या फिर उसको काम नहीं करना कुछ आराम करना है तो अभी जो है उसको माफ होता है हना कि आप भई है चलो आराम करो तो उसके कई तरह के प्रिविलेज मिलते है उसकी गलतियो इसका जो है निमोनिक नहीं बनाए इसलिए मैंने इसका रूट वर्ड लिख दिया है जैसे प्रिजुमन का मतलब होता है टू टेक अपॉन वनसल्फ टू टेक लिबर्टी और तो टेक फॉर ग्रांट यानि अपने आपको बहुत ज़्यादी देना लिबर्टी देना यानि कि आपको गंड़ तो ब्लकुल कि मैं तो आजाद हूं में तो यह हूं मेरे पर किसी का बस नहीं है ऐसे वगयरा तो यह जाएगा प्रिजम चुएस का मतलब हो जाएगा अभी मानी आरगन्ट उसके बाद प्रिटेंट प्रिटेंड का मतलब होता है दिखावा करना और फेंट करते हैं तो प्रिटेंड का मतलब क्या होता है यानि कि दिखावा करना प्रिटेंड करना नेस्ट प्रिवैलेंट प्रिवैलेंट का मतलब होता है कॉमन देखो प्रिवाले इसको पढ़ेंगे प्रिवाले प्रिवैलेंट प्रिवाले तो प्रिवाले जो प्रेवाले पहले जो MSD के क्या थे हैर स्टायल थे वह बहुत दाग कॉमन हो गये थे पहले हर लोग जो है MSD की तरह जो है लंबे-लंबे बाल रखने लगे तो प्रिवैलेंट का मतलब क्या हो जाएगा कॉमन उसके बाद देखेंगे प्रिवेंटिव प्रिवेंट से प्रिव प्रिंसपल का मतलब होता है एक्सियम यानि कि सिध्धान्त तो देखो एक प्रिंसपल जो होता है उसके कई तरह के या पर ऐसे याद करो प्रिंसपल तो आपको पता ही होगा प्रिंसपल जैसे मेरे कुछ प्रिंसपल है तो मेरे कुछ सिध्धान्त है एक्सियम को याद करन प्रिंस्पल होते हैं तो प्रिंस्पल का मतलब हो जाएगा एक्सियम उसके बाद है प्रायोटी प्रायोटी का मतलब होता है प्रेसिडेंस यानि की प्राथिमिक्ता तो देखो साप साप लिखा हुआ प्रायोटी तो बोलता है कि मुझे first priority मिलनी चाहिए यानि कि first प्रात्मिक्ता जो है मुझे मिलनी चाहिए और प्रेसिदेंस जो है इसका सिननेम से चुलिए अगला वर्ड है हमारा proactive proactive का मतलब होता है इन्थ्यस्टिक आपको याद होगा इन्थ्यस्टिक का मतलब होता है उत्साही जो बहुत ज़्याज़ा उत्साही थो किसी काम को करने के लिए उसको हम बोलते हैं अब देखो इसको याद करने का तरीका ऐसे है कि प्रो और active तो जो प्रो होते हैं प्रो लोग हमेशा active रहते ह किसी भी काम को करने के लिए इन्थ्यस्टिक रहते हैं बिल्कुल क्या बोलता है उसको एन्थ्यस्टिक रहते हैं इन्थ्यस्टिक का मतलब होता है बिल्कुल सकीरी रहना अग्र सकीरी रहना तो प्रो एक्टिव एक्टिव का मतलब होता है इन्वेस्टिगेट करना जाच क आप क्या जाज करते हैं investigate करते हैं कि भाई यह problem आई तो आई कहां से बोल आप कहां से आई इस चीज में और इसका क्या करते हैं solution को investigate करते हैं ढुदाते हैं नेकार procure procure का मतलब होता है प्राप्त करना optim करना obtaining आपको याद हो याद करेंगे device कि चीज को थीख करना नहीं तो हनुमान जी क्या लेकर को आया थे कौन लेकर के अये तो हनुमान जी करPT करने के लिए तो लक्ष्मन जी को तो procure का मतलब क्या होता है obtain यानि की प्राप्त करना तो कौन प्राप्त करके लिए क्या था हनुमान जी बस ऐसे याद करेंगे अगला है हमारा prodigal prodigal का मतलब होता है फिजूल खर्ची यानि की wasteful, lavish, extravagant तो देखो हमने extravagant भी पहले याद किया है प्रावडी गर्ल से जो प्रावडी गर्ल होते हैं जो घमंडी गर्ल होते हैं बहुत जदा पैसे वेस्ट करते हैं ममी पापा के तो प्रणी गर्ल का मतलब हो जाएगा wasteful अगला वर्ड हमारा prodigious prodigious का मतलब होता है immense यानि की बहुत ज़्यादा मात्रा में अतीवी साल अगर किसी का किसी का बेटा जो है मतलब अच्छा कर रहा है genius है तो उसके parents को उस पर क्या होगा proud होगा तो prodigy का मतलब क्या हो जाएगा जीनियस ना यानि बोलते हैं ना parents हमें तो proud है जी अपने बेटे पर वह बहुत जीनियस है बहुत बड़ा जीनियस है तो prodigy का मतलब हो जाएगा जीनियस है नेक्ट है हमारा profane profane का मतलब होता है course यानि कि असब्भे खुरदरा ठीक है कोई नीमोनिक नहीं बनिये प्रोफेन की आप इसको याद कर लेना प्रोफेन को चलिए आगे देखेंगा अगला है प्रोफेस का मतलब होता है एड्मिट करना दावा करना सुविकार करना किसी चीज़ को एकनॉलिज करना वही यहाँ पर लिखावा प्रोफेस अब देखेंगे प्रोफेस को याद करने का तरीका ऐसा याद करो कि प्रोफेसर जो है एड्मिट कर लेते हैं हर बात को अब देगो प्रोफेसर एक बहुत अगे देखेंगे अगला है हमारा फॉफिट का मतलब होता है फारा असान वड़्य कौड़ा आप पढ़ा होगे पढ़ते ब्हुलकर प्रफीय ज्यानी मतलब होता है वेस्ट टो देखो अगर मैं इसे पढ़ना प्रोफूज़ली पड़ेंगेंगे एक मात्रामे और गेट का मतलब वह then तो वह क्या करती है वह बिलकुल पैसे खर्ण करती जैसे बिलगेट खर्ण करता है हाँ कि यहां पर लिखावा servants profus 그건 पत्रथां पैसे खर्ण करती है तो यह निए कि पएसे खर्च करना वेस्ट करना इमूरल चलिए आगे देखेंगे अगला है प्रोग्नोसिस का मतलब होता है फोर कास्त यानिके पुर्वानुमान लगा लेना तो देखो प्रोW और रोग ठीक है पी और पी फॉर पहले और रोग फॉर रोग ठीक है अब देखो जो डॉक्टर है वो आपको देखते एक साथ बता देंगे क्या चैसा मुझे यूः भाय तो डॉक्तर देखते साथ मुझे आपको बता दीया था कि को आप और अपर में देंगे ओर पुर्त मलук क्या होड़ता है फोरकास्त लिए के परवानुमाल लगानाना भोरकास्त comply याद रखना ठीक है विफॉरकास्ट पहले ही प्रोईबिट आज याद करवाने के जरुवत है नहीं ट्रेनों में आपने देखा वह रता है लिखा हो रहता है smoking is prohibited यानि कि smoking क्या है मना है बैन है यहां पर फोन जो है अगर प्रोहिबिट रहेगी तो आप उसको क्या करोगे निकाल नहीं तो दोगे ना जैसे आप मालों कि सिग्रेट पीते वह जा रहे हो कहीं पार्क में और आपने पार्क में बोर्ड पढ़ लिए कि बोर्ड पर लिखा हुआ बाईव में आपने पर पढ़ा होगा प्रॉलिफेशन इसमें सेल डिविजन पढ़ा होगा तो सेल कि होता है सेल तीन चार पार्ट में डिवाइड हो जाती है सेल का ग्रोथ होता है और एक होता है सेल प्रोलीफिरेशन यानि कि सेल जो है जब दो से दो में डिवाइड हो जाती है ठीक है और दो से चार में डिवाइड हो जाती है तो इस तरह को हम कहते है क्या proliferation यानि कि 1-2 बनना, 2-4 बनना, 4-8 बनना यानि कि वो क्या हो रही है, reproduce हो रही है तो proliferate का मतलब हो जाएगा reproduce उसके बाद है हमारा prolific prolific का मतलब productive होता है पहले वाले वर्ट से ही याद रखेंगे proliferation से ही याद रखेंगे, productive होना उसके बाद देखेंगे हमारा क्या है promicuous, promicuous का मतलब होता है indiscriminate, यानि कि अनेक व्यक्तियों के साथ यौन संबंद रखने वाला व्यक्ति उसका हम व्यभी चारी भी बोलते हैं हिंदी में अब देखेंगे, promise तो वो क्यों किया, जब तुम्हें सभी लड़कियों के साथ संबंद रखने थे, ठीक है अब ये दोनों बोल रहे हैं, ये लड़का वैभी चारी है यानि कि बहुत सारी लड़कियों के साथ इसका संबंद है, ये दोनों बोल रहे हैं तुमने हमारे साथ promise क्यों किया जब तुम्हें औरों के साथ भी संबंद रखना था तो promise का मतलब हो जाएगा अब देखो प्रोमाइजिंग का कोई निमोनिक नहीं बना तो आप याद करेंगे प्रोमाइजिंग का मतलब होता है बढ़ावा देना भी ऑसे खरत नहीं बढ़ावा देना जाएगा घरका क फराट से संबोब्ड़ो संहरत्यों को तर्क्रोग्ता मतलब होता है ओपर ऊपर क्यों और छर्ड़ना परगति करना चेंगल औप मतलब नीचे से ऊपर और एंगल अब डिप्रेशन का मतलब उपर से नीचे चलिए आगे है हमारा प्रोफिलेक्टिक प्रोफिलेक्टिक का मतलब होता है प्रिवेंटिव यानि कि रोग निरोधी तो देखो इसको याद करौँगा मैं प्रोफेसर लेक्टिक याद करेंगे प्रफी प्रोफेटिक मैं बात करा हूं एना जो दही में पाई जाती है बस ऐसे याद करेंग अच्वर घुखो प्रोफेटिसरं ने कहीं किहा है कि अगर बिमारीसे बचना है प्रिवंड करना है तो आपको लैक्तिक एसिड यारे क्य 카 होता है बीमारी से दूर रहना है तो भूब दूद्द ही क्थाव यारी की बचिना या फिर बचाना रोग निरोधी हो करती पिन क्यूटी पिन करती प्रोपिन क्यूटी यानि कि पिन करती है पिन की मैं इस तरह कि पिन की बात कर रहा हूं तो इस तरह का पिन आप जब किसी में मारते हो मालो की दो तीन पेज है आपने उसमें पिन मार दिया तो वह दो तीन पेज क्या हो जाता है नियर में आते है नेर्ट में लाने के लिए पिन मारते हो तो अगला है हमारा प्रोपश्य एट्थ का मतलब होता है संतुस्ट करना अपीज करना सांध करना तीक है दो पी यहां पर क्या लिखाओ पी और एट पी और यहां पी खाती तभी अपीज रती है उनी सांत रती है संतुस्ट रती है आप इसी होता है बुलते है नहीं जब तक पिये खाएगा यह उनीव संतुस्ट होना तो प्रोपीी सीट का मतलब होता है परस्ताओ और प्र Serious मि प्रोपोजीशन एक ही मृडड है ठीक है सेम ऐसा लगा रहा है प्रपोज़ल प्रपोजीशन प्रपोजेशन यह बहुत ज़्यादा हाट नहीं है यह असान साहा प्रिस्क्राइब को अच्छा आपने एक वर्ड पढ़ा होगा प्रिस्क्राइब कि डॉक्टर डॉक्टर ने यह दवाई मुझे क्या किया प्रिस्क्राइब किया यानि कि डॉक्टर ने मुझे दवाई बताई है प्रिस्क्राइब कि यह दवाई आपको लेना है तो 1000 वर्ड याद कर लिए ठीक है बिना किसी मेहनत के अब जो है आप क्या करेंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई है ठीक है आपको इससे थोड़ा सा भी फायदा हुआ तो वीडियो को लाइक करेंगे पहली बात दूसरा अगर आपने अभी तक वीडियो को सेर नहीं किया है वह देखेंगे वीडियो को complete यहां तक अगर आप आ गया है तो complete आपने वीडियो देखी लिए होगी इसकी PDF जो है आप डाउनलोड कर लेंगे टेलिग्राम से वहां पर आपको मिल जाएगी और इसको जो है आप रिविजन करेंगे हर वीक पे संडे पे ठीक है तो यह आप जो वर्ड है वह है प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट का मतलब होता है अपोस यानि कि प्रोटेस्ट का जो सिनोनिम से वह है अपोस अब दीके प्रोटेस्ट का मतलब क्या होता है धरना देना भी होता है अगर कहीं पर किसी बात को लेकर के मतलब आप किसी के अगेंस्ट हो तो आ और आपोजिशन वाले जुह हैं तो जो हैं प्रोटेस्ट कर रहे हैं धर्ने परदर्सन कर रहे हैं तो फो का मतलब हो जाएगा enhance होना तरह कि दूसरा जो हमारा रॉडोडी यह नई कि अपने शुना होगा थोड़ा उठा हुआ होना उंचा लगना है उठा हुआ हुआ होना उसे को हम बोलते हैं बल्ली अब ज्याँ है हैमें यूज नहीं करते लेकिन अर्वे में यह पता नहीं होता है कि प्रटूर का मतलब प्रड़ीव होता है इसको याद कर Tá देखिए पी को अगर आप ऐसे करेंगे हैं आप इसको याद करने के लिए भी और रोतलू मतलब ठीटो बात पर क्या करता है तो मुफ फूला लेता है अपने देखा होगा तो और mesma पुत्र रहता है मतलब मुफ फुला लेता है उन्ह segur qualify है नाश को लगता है उसे हो फूला ना फूला हुआ होना उब्रहका होना इस तरह से आपको एवर्ड याद होगा दूसरा है प्रवोक प्रोवोक कर मतलब पहले भी बता है Setting ध़ित कर देना और रेज भी मैंने पता है जहां पर भी आपको रेज दिखे आर-े-जी-ई तो Proximity word किससे बनता है Proximity जो है इसी से een word बनता है proximity आपने देखा होगा math में जब हमारा point में answer आता है तो हम उसके आगे लिख देते हैं Approx है ना कि Approx का मतलब लघबग इतना answer आया है तो A proximity Day X 23 यानि कि समानता निकटता बोलता है ना कि Approx इतना होगा answer, चलिए उसके बाद pagnesus, pagnesus का मतलब होता है लडाकू, तो दोनों हम याद करेंगे truculant को और pagnesus को, अब देखिएंगे, truculant को पहलो याद करेंगे, truculant का मतलब होता है, लड़ाई करने वाला, लडाकू, तो दिझो ट्रक वाले, आपने देखा होगा ट्रक वाले कितना लडाई जगड़ा करते रहते हैं रोड पर अगर आप जाओगे हाईवे पर और कोई गाड़ी वगरा जो ठुक जाती है तो बस ट्रक वाले जो है बिल्कुल लडाई करने को आतूर हो जाते हैं तो ट्रकुलेंट हो जाएगा यहाँ प पर चलिए अगला है हमारा प्यूपिल्स प्यूपिल्स का मतलब होता है स्टुडेंट आपने पहले भी जो है जब लिखा होगा एपलिकेशन तो आपने लास्ट में लिखा होगा जैसे आप लिखते होंगे ना टूदा हेड़ मास्टर टूदा प्रिंस्पल और जो भी यह तो वही है यहाँ पर नीचे में आप लिखते होंगे लेटर के नीचे में कि योर ओबिडेंट पूपिल यानि कि आपका आज्याकारी छात्र फिर आप अपना नाम लिखते होंगे तो यह पूपिल्स का मतलब होता है स्टुडेंट चले उसके बाद है हमारा पर्ज का पंखेत वाले जगह पे पहुचा देना उसी का हम बोलता है पर्ज एक्वेक्वेट यानि कि आपको पता होगा एक एक्वेक्वेशन करना यानि कि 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 किसी को खत्रे की जगह से निकाल करें सुरच्छीत अस्थान पर ले जाना लेजाना देखें पर्ज में एक वर्ड़ करना सुद्ध करना ठीक है चलिए अगला वर्ड है हमारा पजल पजल का मतलब होता है उल्जा हुआ कन्फ्यूज होना दोनों आसां से वर्ड है मैंने पहले भी रिडल में आपको याद करवाया था तो यहां पर देखेंगे पजल में कि पजल सॉल्फ करने में लोग क्या हो जाता है कन्फ्यूज हो जाता है जैसे आपने पजल जो है रिडल जो है सॉल्फ किया होगा पहेली सॉल्फ कियोगी तो उसमें लोग जो है कन्फ्यूज हो जाता है सॉल्फ करने में तो पजल का क्या हो जाएगा कन्फ्यूज अगला है क्वैक क Q-U-A-C-K का मतलब होता है फेक लगना और Q-U-A-K-E का मतलब होता है कापना ट्रिम्बल करना तो यह दोनों मैंने इसलिए वर्ट दिखा दिए ताकि आप दोनों में कन्फ्यूज नहीं हो पाएं ठीक है ना हो चलिए अब इसको याद करते हैं क्वैक का मतलब ठग होता है ठ गेर करता है एक घंटे दो घंटे ठगने में थोड़ी लेता है वह आपको एक मिनट में जावाजा थर्टी सेकंड में ठग लेगा तुरंत है अपनी बातों मूल जा लेगा बस आपको ठग लेगा तो एक तो यह हो गया और दूसरा क्या है अर्थ्वैक से याद रखेंगे कि जब भी कोई आपको मिले ऐसा व्यक्ति और बोले भाई मैं अपनी सक्ति से अर्थक्वैक ला सकता हूं भुकम ला सकता हूं तो आप क्या बोलेंगे यह बिल्कुल फेक बात है है ना ऐसा थोड़ी होता है तो फेक ही हो जाएगा है एक तो यह हो गया चलिए अब इसमें कम्स्यूज नहीं होना एक कैसे तो देखेंगे कि यहाँ पर क्या लिखा हूए जब कोई हमें ब्रूप बनाने की को उस करता है तो वही इससे याद रखना है जो हुसे मैं आपको मिलेंगा इस Smile-fake क्या होता है कापना त्रिम्लिंग करना अब इसको याद रखेंगा बतक से तो बतक लोग जो है वो क्या करते हैं पानी में रहते हैं अगला है हमारा क्वेंडरी का मतलब होता है डिलेमा में होना डिलेमा हमने पहले भी याद किया डी वाले अलफाबेट में कि दिल में मा है और दिमाग में फादर, है ना, दिल में मा है और दिमाग में पिता, यानि कि किसे, मतलब किसके पास जाओ, जैसे समझो कि एक बच्चा जो है, उसके माता पिता जब है, separate होते हैं, अलग होते हैं, क्योंकि वह माता के पास जा है या पिर पीता की कस्टडी में रहे वह बिल्कुल कन्यूज होता है तो यह बोलता है कि किसके पास जाओ उन्य ऐ बहुत जाओ कन्यूज हो एक तो आपने इसो हम से रिलेट करके याद करेंगे वहां असे छुंस ब्यांट हैं यहां प walks को क्वांट और वोकेबलरी क्वांट और वोकेबलरी तो हम क्या क्या पढ़े क्वांट पढ़े वोकेबलरी पढ़े जी एस पढ़े जी के पढ़े इसी में हम कन्फ्यूज होते हैं है कि हम क्वांट पढ़े यानि क्वांट का मतलब मैथमेटिक्स या पर वोकेबलरी पढ़ कर दिया गया है isolation ward में डाल दिया गया क्योंकि वह कोरोना positive पाई गई तो quarantine का मतलब हो जाएगा isolation ठीक है उसके बाद है quarrelsome quarrelsome का मतलब होता है लड़ाई जगडा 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 जगडालू तो असान सा है इधर quarrel है इधर quarrel है quarrel का मतलब होता है जगडा करना next is query query का मतलब होता है सिकार ठीक है victim यानि की जो victim है बेचार है उसको हम बोलते है query आप इसको याद रखेंगे query से q-u-e-r-y query का मतलब क्या होता है पूछताज करना कुछ जानकारी हासिल करना तो victim अगर कोई कि पुलिस वाले के पास जाता है तो पुलिस वाले उससे बहुत सारे पूछताज करते हैं कि तुम्हारे साथ क्या हुआ कब हुआ कैसे हुआ किस ने किया तुम्हें किसी पर सक है तो वह query करते हैं तो query का मतलब क्या हो जाएगा victim याद रखेंगे आप चलिए अगला हमारा वह query क्वेस्ट का मतलब होता है search तो यह तो आसान सा है question नहीं क्या बना है question बना है और question के हम answer क्या करते है search करते है question के हम answer क्या करते है search करते है तो वही है यहाँ पर quest चलिए अगला है quick and quick and का मतलब होता है जल्दी बाजी में accelerate करना आसान सा वर्ड है जैसे आप bike की accelerator जो है तेज करते है speed बढ़ाते है तो आपके speed अपने आप बूस्ट हो जाती है उसी तरह से क्या दिया है quick and quick and का मतलब क् देज यानि की quick तो यह एक आसान से वर्ड है अगला है quintessential का मतलब होता है typical ठीक है typical का मतलब क्या हुआ सर्वोत्कृस्ट यानि कि सबसे बड़िया सर्वोत्कृस्ट ठीक है तो क्वेंटेस को मैंने essential से याद किया था लास्ट में जो essential word है न तो essential का मतलब क्या होता है पूर्ण है तो वह कैसी होगी तो सर्वोत्कृस्ट होगी टिपिकल होगी तो इसी तरह से मैंने इसको याद किया था quintessential को ठीक है तो आप भी इसी तरह से याद कर ले ना चले अगला है हमारा क्यूवर क्यूवर का मतलब एक तरकस भी होता है जिसमें हम तीर रखते हैं ठी कि जब भी ऐसे याद की जब भी वह अपने तरकस से तीर निकालता सामना जो हम कैसे करें क्युवर का मतलब क्या होता है त्रिम्मल करना यानि शेक करना कपकपी हो जाना हिलना ऑगला थिकशन राबड का होता है एक्स्ट्रीम कत्र तो देख रबड को अगर आप तो तो जव Angebly में यहीं मैं यह हो और उपैसी कैसा आयं आए जाना जाएम तो आपके माहिन में पहले देद घ्रीम उडेम का एक्स्ट्रीम उसके बाद है हमारा रेडियंट रेडियंट का मतलब होता है ग्लोईंग यानि कि जो ग्लो करें प्रकास दे उसका हम बोलते है रेडियंट तो देखो रेडियेशन रेडियेशन का मतलब भी का होता है ग्लो करना यानि कि किरने जो होती है सन की वो क्या करती है चले आगे देखेंगे अगला है radical radical का मतलब होता है absolute यानि पूर्ण तरीके से तो देखो absolute हलाकि यह बहुत असंसा वडर radical आपने history में पढ़ा होगा radicals के बारे में और absolute पहले मैंने आपको याद करवा है absolutely यानि पूर्ण तरीके से तो वही है यहाँ पर इसको याद करने के लिए अगर आपको नहीं याद है तो ऐसे याद रखेंगे ready रहना कल तो आप क्या बोलते है और भाई हाँ absolutely मैं ready रहूंगा कल तो radical का मतलब हो जाएगा absolute अगला है ragd का मतलब होता है torn यानि कि फटा पुराना अब देखो इसको अगर मैं पढ़नों रगड ठीक है तो अगर आप अपनी t-shirt या फिर अपने सूज रगड करके पहनते हैं तो क्या हो जाता है फट जाता है बोलते हैं ना कि भाई मैंने जो है एक t-shirt लिया उसको मैं रगड के पहना पूरा तो क्या हो गया वो फट गया टीर हो गया तो यह हो जाएगा ragd यानि रगड टॉर्ण टीर अगला है rambling rambling का मतलब होता है long winded यानि कि दूर तक फैला हुआ ठीक है देखो अब इसको ऐसे याद रखेंगे कि एक तो या Rambo तो Rambo movie की shooting जो है वो पूरे दूर दूर तक हुई है यानि कि long winded हुई है तो ऐसे भी आद हो जाएगा आपको rambling चले अगला है हमारा ramification ramification का मतलब होता है consequence यानि कि परिनाम ठीक है जैसे आप देख आपने देखा होगा जब लोग रमी खेलते है रमी ठीक है तो रमी के लास्ट में गेम में जो है क्या निकलता है consequence निकलता है परिनाम निकलता है कि कौन जीता कौन फरस्ट आया कौन सेकेंड आया कौन थर्ड आया और कौन लास्ट आया तो ramification यानि कि रमी जब खेलते हैं लोग तो लास्ट में परिनाम निकलता है result निकलता है consequence निकलता है तो तो rampant का मतलब होता है excessive यानि कि बहुत जादा amount में अब देखेंगे याप याद करने के लिए कि यहां पर क्या लिख हो ramp आपने ramp walk सुनाओगा और end तो जहां पर end होते हैं यानि जो चीटियां होती है वो कैसी होती है एक दो होती है नहीं वो पूरे ग्रूप में होती है और ऐसे कतार बद्ध चलती है कि लाइन बाई लाइन चलती है असा लगता है कि वह मतलब रैंप वॉक कर रहे हैं तो rampant यानि कि दो नहीं रहती है वह excessive रहती है बहुत जादा रहती है चले अगला जो है हमारा वह है random random का मतलब होता है arbitrary यहनि हमने पहले बेसको याद किया है sorry randomly है ना मतलब उसने randomly यह कह दिया या कर दिया तो random का मतलब होता है बिना कारण on image arbitrary चली उसके बाद है rapid का मतलब होता है rapidly तेजी से quick बहुत है रैपिड ग्रोथ हो गया मतलब उसके जो है आप ऐसे बोलेंगे कि उसकी height में rapid growth हुई यानि कि बहुत तेजी से growth हुई quick growth हुई उसके बाद है raptures raptures का मतलब होता है delighted ठीक है तो देखिए raptures को आप ऐसे याद कर सकते हैं एक तो आप rapper से याद करेंगे कि rapper का song सुन करके आजकल के बच्चे जो है बहुत जाज़ा खुस हो जाते हैं और बल्कुल delighted हो जाते हैं ऐसे भी याद कर सकते हैं आप दूसरा याद कर सकते है capture us capture तो हम अपने camera में क्या करते हैं अच्छी अच्छी picture जो है कैद करते हैं अपने फैमिली की दोस्तों की और बाद में उसको देख देख करकर हम क्या होते हैं खुस होते हैं delighted होते हैं प्रसन्न होते हैं so raptures 1951 captures capture या पिर रेपसे भी आचीजज़ कर लिए आप उसके बाद देखेंगे January press कुम होना दुरलब होना पियुक्वत है बहुत जाए जय कब mày क हुए जाला जाला एक वंचम में को सबस्कु के बंसकर देखेंगे लसके रावन की एज टिक्र राविज रावन की एज रावन की एज क्या थी तो आप ऐसे मनेंगे कि रावन जो है वह क्या था क्योंकि उसके नाभी में अमृत तो राम जी ने क्या किया राम बगवान ने तीर मारकेज डेमेज कर दिया तो ऐसे याद करेंगे न कि रावन की सेणा को तो ढमेंज कर दिया देखो डैमेज कर दिया तरीके से जितने बड़े-बड़े राक्षर से जितने भी जैसे कुमखरान में मिह इगनाज सब को खतमें कर दिया गया तो यह ऐसी आद कर ल hypotheses और दूसरा याद कर लेंगे देखो रैवेज सैवेज डैमेज रैवेज सैवेज डैमेज तो ऐसे भी आद हो जाएगा आपको डिमॉलिस कर देना चले अगला वर्ड हमारा रैवनस रैवनस का मतलब होता है भूखा ठीक है अब देखें वहां पे तो रावन का एज था यानि का एज देमॉलिस कर दिया अब यहाँ पार रैवनस यानरी रावन ठीक है रावन यहाँ पर लिख रहावन तो आपका एक सर है तो आपको इतनी भूख लगती है तो सोचू आपको ढके 10 सथर है उसको कितनी भूख लगती होगी उए बिल्कुल भूख हरता होगा रभा तो याद रखेंगे सुरियंट और अस्टाफ का मतलब क्या भूखा तो रावन के दस्सिर और रावन बहुत जादा भूखा उसके बाद है रवीन का मतलब होता है हमारा अबीज यानि कि दर्रा जैसे देखो बताता हूं मैं जैसे एक पहाड इदर है और एक पहाड इदर है अब दो पहाड इदर है और पाइद ङ्राय के साफ़ाल में टर लाके उनको पता होगा कि जो किरण निकलती है है दो पहाडों के बीस से ओ का मतलब होता है field dimension तो देखो एक तो याद रखेंगे realme phone का dimension जो है बहुत अच्छा है ठीक है ऐसे याद रखेंगे कि realme phone का dimension जो है लंबाई चोड़ाई मोटाई बहुत बढ़िया है दूसरा याद रखेंगे field को ऐसे कि realme जब वो आया था हमारे के में तो उसने पूरे field को पूरे mobile field को क्या कर लिया था capture कर लिया था जहां देखो realme phone मिल रहते हैं तो ऐसे याद हो जाएगा next rebellious असान तरवर्ड है rebellion से याद रखेंगे rebellion rebellion का मतलब क्या होता है द्रोही यहनिकि जो withdraw करते हैं विद्रोही होता है तो उनके लिए कोई करते हैं अंडूली होते हैं तो rebellious का मतलब हो जाएगा अंडूली अगला है recapitulate recapitulate का मतलब होता है summarize करना यानि कि संचेप में दोहराना तो देखो recap से word बनाया recap का मतलब क्या होता है जब आप सीरियल देखते होंगे तो कल का जो है और आज आप क्या देखने वाले हैं वहां पर लिख देता है अब तक और उसके बाद फिर जब दिखा देगा थोड़ा सा तो बोलेगा अब आगे तो उसी को बोलता है recapitulate यानि कि summarize में summary के दौर पर थोड़ा से दिखा देता है कि कल आपने क्या देखा था नेक्स्ट हमारा recapitulation यह भी वही है recall करवाना याद करवाना summary करवाना हमें याद करवा देता है कि आपने क्या क्या देखा था कल चली अगला है recently recently का मतलब होता है अगला हमारा है reckless reckless का मतलब होता है लापरवा आसान सा वड़े यह भी जज़ब बोलता है हमें reckless road पार नहीं करना चाहिए हमें reckless road cross नहीं करना चाहिए दाएं बाएं देख लेना चाहिए ना तब जाकर में reckless यह जो है रोड़ करना चाहिए तो इसका क्या हो जाएगा थोट्लिस और रैठ रैष मतलब जल्दि वाज में भी होता है रहै चलिए अगले है मारे क्लेक्ट रिकॉलेंबर याद करना तो यह अथा वह प्रेकॉलेक्ट करने की को सिखेजक देख निदा रहुत्थिकर एक दे रिमेंबर, अगला वर्ड है हमारा है recommend, recommend का मतलब होता है सिफारिस करना, अपूरूव करना, बोलते हैंकि उसने अपकी ख़े मेंड किया, उसने मुझे छे आपकी रेक्मेंड के उसने मुझे ये चीज़ रेक्मेंड की, आपूरूव किया है इस चीज़ को तो ही हो, इसने मे तो देखेंगे एक वर्ड आयेगा और एक वांसिल जैसे देखा होगा रिकॉंसिलेशन करवाये गया उन दोनों के बीच में रीकॉंसिल और रिकॉंसिल नहीं आदो तो ऐसे याद रखें काउंसिल का मतलब क्या होता है मीटिंग और काउंसिलिंग के लिए बुलाता है जज जासे मालने लोग के पत्ति-पत्त्री सेपरेट हो गया तो उनको जो है काउंसिलिंग के लिए बुलाया जाता है कि आप लोग एक महिने रह करके देख लो ठीक है अगर वनवों हो जाती है ठीक है वर्णर डिवौश करवा देंगे तो वही है आप रिकॉंसिलिंग में भींसाद दो रहता है मैंने जाज चाहल करता है रहता है मनें इस तरह से तो रहता है चने, पेट्रोलिंग पर उसके बाद हमारा recover का मतलब होता है regain करना किसी चीज को तो आसाने वड़े रिगें कर लेना जैसा मानलो कि आपने weight lose कर दिया था फिर आपने gain कर लिया रिगें कर लिया recover कर लिया weight को next redeem बहुत असान तावड़े रिडीम का मतलब होता है एक्सेस यानि कि फालतुपन ठीक है कोई चीज अगर एक्सेस अमांट में आपके पास तो इसका हम बोलते हैं क्या redundancy और इसको मैंने याद किया था abundance हमने पहले भी याद किया था अगर आपको the energy appointments energy अगर आपके पास प्रचूर मातरा में ओगी तो आप ऊसको क्या करेंगे एकसेस कर देंगे अन impas tut final झाल देंगे तो फालतपन उसको भी मैंको आपने इसस बोलते ह। ओर हम प्रि में नहीं दिया ओ तो रिफ्यूजी का मतलब होता है शेल्टर यानि की सरनार्थी भी इसको बोलते है रिफ्यूजी आणा देखो अब आपने एक तो मुवी देखी होगे रिफ्यूजी और दूसरा एक मुवी का डायलोग सुना होगा सारू खान का जो चेन्ने एक्स्प्रेस में बोलता है की हमने स छिर्ट्र यह अग्ला वर्ट हमारा रिगार्ड मतलब राजा आपने च्प्रेजर का मतलब होता है तो यह है रेग्स्ट्र मतलब होता है राजा यह रेग्स्ट्रा पत्ट उसके बाद होता है बेक्सलाइड यानी कि पीछे अया कि होता है या तो रेग्रेस कर ग también तो विखurp Kalil emma रएग रिगौर्णर का मतलब होता है यूजुवल 2010 यानि कि नियमीत बोलते हैं यह मेरा यूजु़ बग है यानि के रेगुर्णर वक है चलिक हैं अगला हमारा है डहाना रिपीट करना अब देखे इसको जो है आप है तो बार-बर क्या कर रहा है तो होता है रिपीट करना तो अगला वर्ड है में अगला वर्ड हमारा रीजॉइस का मतलब होता है एक्जल्ट हमने याद किया था ठीक है और फिर से हम इसको याद करते हैं क्योंकि रिज्वाइस बहुत असान है इसमें जॉय लगा हुआ है जॉय का मतलब इन्जॉय करना आनंद करना अब यहां पर एक्जल्ट को ऐसे आज रखेंगे एक्जाम का रिजल्ट अजाता है तो आप कैसे हो जाएंगे बल्कुल खुस हो जाएंगे हैना डिलाइट हो जा यहां पर देखो जो है बड़फ्लाइ को रिलीज कर दिया गया है नेक्स्ट हमारा रिलाइबल रिलाइबल का मतलब होता है बरोसे मन अब देखो रिलाइबल कितना असान सा वड़ है सबको याद होगा ट्रस्टेड डिपंडेबल यह ना अस्टेबल बोलता है ना कि आप उसके बड़ीज मतलब हो राहत यहां अभ यहां पर देखो याद करने का तरीका याद को थोड़ा से याद करते हैं कि फर्स्ट आड का अपने नाम सुनाऊगा फर्स्ट एड यानि कि प्रात्मिक उपचार अगर केसी को चोट लग गई और आपने उसको फर्स्ट आड दे मतलब होगा है इसको मैं जैसे किया था और जैसे कर के लिए अब यहाँ पर देखेंगे Remadeal Remadeal का मतलब होता है Corrective याने कि उपचार आत्मक हुपिचार करना Remedy तो देखो Remedy का मतलब क्या होता है Remedy का मतलब हुआ क्या क्या कि आप किसी बीवारी को क्या कर रहे हो correct कर रहे हो ठीक कर रहे हो तो Remedy Remedial से याद रखेंगे तो रेमीडी से याद रखेंगे क्योर भी आसान से वड़ है उसके बाद हमारा रेमेंस का मतलब होता है याद दिलाना रिमेंबर तो यहां पर रहा है ठीक है और नहीं याद हो तो ऐसे याद रखेंगे की Remind Scene. Remind Scene की आप क्या कर रहे हो? एक मोवी का जुए ओसीन है उसको आप Remind करने की कोसिद कर रहे हो? डेख लिए कौन उभाइन कर रहे है? तो Remind का मतलब क्या होता है? करना याद दिलाना उसके बाद है हमारा रॉन्डीवू का मतलब होता है प्री अरेंज मीटिंग का मतलब हुआ पहले से सावन के मौसम में मिलने का प्लान बनाता है तो रेंज में प्री अरेंज करते हैं मीटिंग को नेच्ट में हमारा हुआ रिनाउंस रिनाउंस का मतलब त्यागना होता है हमने याद किया था इसको आगड़ के में अबड़ कीड़ का मतलब प्द फोर्सेग भी हमने याद किया था था है ना तो ल figures Track वह厲害 है यहां पर और रिनाउंस तो देखो रिनाउंस को याद कने का तरीका री एनाउंस ट्रीर किए तो उसने अनाउंस्ट किए उसने अनाउंस का यारी ईसने तो रिनाउंस का मतलब क्या होता है पद त्यागना उसका क्या कर दिया कि मैं भी या क्या करने वाला हूं तो छोड़ने वाला हूं पद वही हो गया हमारा फोर सेक और एबजियोर का मतलब होता है छोड़ना होता है रिनौन रिनौन एक आसान से वर्ड है जिसका मतलब होता है फेम फेमस यानि कि परसिद्ध होना तो रिनॉन कंपनी याद रखेंगे एक रिनॉन कंपनी है जो कि बहुत ज्यादा क्या है फेमस है या फिर उसको हर कोई नोन यानि कि हर कोई उसको जानता है अरे अरे नोन ठीक है उसको हर कोई जानता है तो रिनॉन का मतलब होता है परसि करते हैं तो कि तुर्ण पार्टी पार्टी के सब्सक van серьge अगली पार्टी आप टूरہ को क्या पार्टी को रेपाइद्ल पार्टी की तुरslाइलर्ट और रिपील का मतलब होता हुद्ड करना यह दो आपको याद रहेगा आप याद करने आप चलिए तो रिपील को याद रहेगा जो है उसका फार्म होग हो गया कैंसरी करना मदक्राइब चलित अगल वह हम रेपल का मतलब होता है यificación ना फॉसक और ढिटल दन डाने branded 또 पीछे धकेल देना आपने ओड़ोमास यूज किया होगा ओड़ोमास मच्छड बगाने वाले यानि आपने बॉड़ी पे लोसन लगा लेते होंगे क्रीम तो उस पर देखना आप लिखावा मिलेगा आपको ठीक है नॉन स्टिक की मॉस्कीटो रिपलेंट क्रीम रिपलेंट क यानि कि दुस पर दुस प्रभाव या परिनाम तो उसको बोलता है रिपरकॉशन ठीक है तो इसको याद कर लेजेगा रिपलेस रिपलेस का मतलब होता है सब्टिचूट करना यह भी आसान सा वड़ है आप पढ़ते होंगे वन वर्ट सब्टिचूट तो उसमें क्या होता है बहुत सारे वड़ दिये रहते हैं तो उसके बदल हम वें यूज़ करता है बहुत के बाद है रिप्स रिपलेस्ट का मतलब मना यहाद करूं एक दक सकते आप इसको पढ़ा सकते हैं तो डीृट करते हैं तो याद तो हो जाएगा आपको रिपील करना उगला है रिपलीट डी गमातलब होता है फुल यानि लिए प्रतिक परिपूर्न इसको भी आद करना बहुत आसान सा वर्ड है आप ऐसे याद करेंगे इसको कि अरे प्लेट देखो आजकल क्या चल रहा है तो आजकल जो है वो चल रहा है जैसे चाइनीज प्लेटर है या फिर कोई आप प्लेटर है तो वह उसमें क्या होता है कि आपको एक खाना दे जाता है मानलो कि 100 तो फीच में 200 उपीच में 199 दे जाता है वह समें बोल देते हैं जो और होता है कि आप इसको रिफील करवा सकते है जितने बढ़र चाहें तीक है लेकिन आपको यह सिंगल खाना होगा खुद खाना होगा तो अप्लेट का मतलब क्या होत और पोज का मतलब क्या होता है पोज करना तो एक्टर जो होते हैं उनको रिपोज करने के लिए से देखा होगा आपने शूटिंग चलती है तो बार बार कट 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 डायरेक्टर बोलता है कट कट यानिकी एक्षन फिर कट एक्षन फिर कट तो रिपोज देने के लिए अक्ट तब बेचारा यानि कि ये जो है वह बोड़ देते मूवी में तक गए उसके बाद क्या कर रहा है तो रिक तो क्या हो जाएगा रेस्ट करना चुलिक अगला है अगला है रिप्रोच का मतलब होता धिकारना टिक बिडिख कर देना तो देखो बीरेट को हम ऐसे याद चिका बीरेट को उसको डिया घृत कर दया गया धिक-र कर que सfeit यान मिदी के बोल बोल कर के उसको बिडिख कर दिया गया तो यह तो हम याद कर लेंगे अक्व्र एक तो याद करेंगे जरी थोड़े देखा है, ना, यहां studying में प मैं फ़ोच पढ़ लूंहाँ तब से लोगों से क्या कर रहे है कि अलीक करना धिककारना उसके बाद है रिकर्रूफ का मतलब होता है REBUKE करना फटकार लगाना, अब आप देखेंगे aaray proof तो फोड़ी दि jour के है ठीक है कि रिब्यूक का मतलब डाटना होता है यह मैंने आपको याद करने का तरीका अरे प्रूफ है जैसे मान लो कि आपकी गाड़ी या कुछ खो गई और आप गए जो है पुलिस थाने में और आपने का दरोगर जी मेरा जो है क्या होगया है मेरी कार यही है मैंने जो है यही कार में पर ठीकिन भूल रहा है क्या झाल यहां वह क्या है को कर दिया फिल्या चिक है कि याद हो जाए आपका श्कूल का मतलब डाटना चoles उसके बाद है हमारा repudiate repudiate का मतलब होता है त्याग करना renounce कर देना अगर देखो ऐसे याद करेंगा हम इसको देखो रिपंड लिखा हुआ रिपंड ठीक है refuse ऐसे भी आज कर सकते हैं देखो रिप्यूड रिफ्यूज ठीक है रिफ्यूज एट उसने खाने से क्या कर दिया मतलब एट का मतलब खाना होता है तो उसने खाने से रिफ्यूज कर दिया रिफ्यूज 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 हो जाएगा रिफ्यूज रिफ्यूज पहले भी याद किय जब पंगा ले लेते हैं धुसरे तो दोनों के बीज में क्या हो जाती है जगड़ा हो जाता है तो मतलब क्या हो जाएगा उवर्जन छ Seite य然org जख्राइड कर दोनीच के भरग्राइयल देपाद लखरेज्टा है तो चायनिज फोन के सकते मेहें है कि अगले हमारा सब्सक्राइब जरें मिया प्राइबना होता है नाम क्यों रखा प्रेस्ठा क्रिचा मतलब प्रतिस्था lms7-12 Chris अट्रीशन का मतलब चाहर कवा सब्सक्राइब यूडी तो कि इसले ऊसले और नहीं कि अ का मतलब होता है Prestige ना रिक्वेस्ट का मतलब होता है ask प्लिया से Please बना है हम प्लीज करके किसी को request करते हैं Ask करते हैं पूछते हैं उसके बाद देखेंगे उसके बाद है requisite requisite का मतलब होता है requisite means obligatory और प्रिकन्डिंशन देखो रेक्विजिट को यदो करने का तरीका है आवश्चक का मतलब क्या होता है अवश्चक हमें आवस्चक्ता होती है यहाई करें इतने हैं तो require site, require site, obligatory, precondition, उसके बाद है हमारे resilient, resilient का मतलब होता है, supple, lachila, resilient, अब देखेंगे, resilient में यहाँ पर एक word आरा, rassi, तेक है, r-e-s-i, rassi, और यहाँ पर आरा है, supple, supple को हमने याद किया है, supple से, कि supple जो होती है, कैसी होती है, बहुत जादा लचीली होती है, resilient होती है, rassi, और rassi भी क्या होती है, तो लचीली होती है, supple याद हो जाएगा आपको, उसके बाद है resistant, resistant का मतलब होता है, opposing, यानि कि अवरोध होना, तो देखो resistant हमने पढ़ा है ना, हमने physics में पढ़ा है resistant, यानि कि अवरोध उत्पन कने वाला, और जो हमारे अपोज में होगा, वो हमारा अवरोध करेगा ही, next हमारा resolution, resolution का मतलब होता है, decision, यानि कि संकल्प लेना, तो वही है, resolution, हम सब जो है, first year को लेते हैं, resolution कि आज पूरे साल जो है, हम ये करेंगे वो करेंगे, तो वही है, decision लेना, resolution लेना, next हमारा respite, respite का मतलब होता है, he at us, ठीक है, यानि कि कठी नहीं आप पर रेस्थिती में थोड़े समय का विस्राम या थोड़ी फुरसत लेना, उसको बोलता है respite, तो देखो rest pie, ठीक है, rest pie, तो थोड़े देर के लिए मैंने rest pie औ a sprite पी, ऐसे याद कर सकते हैं आप इसको, ठीक है, और hiatus को ऐसे याद रखेंगे, high at us, आप समझो कि आप कहीं पर रोड पर जा रहे हैं, और अगर आपको कोई देख करके, at का मतलब पर, आप पर कोई देख करके high बोल दे, ठीक है, high, जिसे हम सब जा रहे थे और हमें किसी तो हम आप थोड़ी देल के लिए हो जाता है, रूक जाते हैं चलते चलते रूक जाते हैं उससे बातचीत करने लगते हैं, तो hiatus का मतलब हो जाएगा, थोड़ी देल कि रूक जाना, अराम ले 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 ना, respite मैने बताई, rest pie, है ना, चलिए उसके बाद हमारा resplendant, resplendant का का मतलब होता है, dazzling, यानि की glowing, चमकीला, तो इसको splendor से याद रखे हैं, कि splendor प्लस जो है, नही नही जब रती है, तो चमकती है, resplendant, ठीक है, यानि यो dazzling fire दिखाती है, बिल्कुल चमकती है, चमकदार, अगला है, restive, restive का मतलब होता है, restless, ठीक है, यानि के असांत, तो एक्चुल में जो running कर रहा होता है, race में भाग ले रहा होता है, वो restless होते है, असांत होते है, तो restive का क्या हो जाएगा, restless, उसके बाद है, rest train, rest train का मतलब होता है, control, पहले भी हमने इसको याद किया है, race और train, ठीक है, rest train, तो rest में लाना, means control में लाना, हैना, train को, क्या करना, train को control में लाना, याद रखेंगे आप, rest train, तो train rest में कवर रहती है, जब वो आपके control में रहेगी, हैना, तो rest train का मतलब control, चलिए, अगला है, restrict, restriction का मतलब होता है, रोक लगाना, prohibit करना, prohibit हमने पहले भी याद किया है, prohibited fire, या फिर प्रोहिबिट smoking, smoking is prohibited, और restriction, रोक लगाना Next, हमारा result, result का मतलब होता है, outcome, यानि कि परिनाम, यह भी आसान सा word है, result, आपको काम करते है, तो उसका result आता है, उसका outcome आता है, चलिए, अगला word है,糖 मतलब होता है, renewable का मतलब होता है, नवीनी करन, यानि कि नया होना, अब देखू, इसको याद करने का तरीका बहुत अस आप सानने और सरजरी होने के बाद जो आपकी इसकिन है वह मिल्प हो जाते है तो जो उसका बॉड़ी पार्ट है वह क्या हो जाता है renew हो जाता है यानि कि resurgence हो जाता है चलिए अगला वर्ड है हमारा retaliate retaliate का मतलब होता है बदला लेना एवेंज लेना react करना तो यह भी आसान सा वर्ड है याद करने के लिए आपको याद करवाता हुम है री और ताली ठीक है अरे ताली एक हां से नहीं बज़ती उसने जरूर कुछ किया होगा उसने एवेंज लिया तो रिटेलिय में ब Connor का मतलब हो जाया का एवेंज यानिका करना अगला कि रियेटेलियेटेड्य चिणा का मतलब होता है जवाबी कारेवाही करना चुली उसमें आपको जो है सिर्फ रेसी प्रोकर्ट याड दर रखना है उसके बाद है रेटिसंस हमने इसको पहले भी याद किया है रहती सांत रेटी सेंट रहती सांत तो वो सांत रहती है कुछ नहीं बोलती तो देखो इसको हาो जाहिए रिजर्व कि अलब नहीं है विर्ट उत नहीं रीकवर क्रणा है वापस लेना अब यहांपर देखेंगे पर में ट्रीमी candies कि यहां पर भार अदरी को ट्री यहां तो जहां पर घॉट में ऐसे था यहां पर चाह follower करें के लिए कि एक दोबारा से ट्री लगा दें, रिकवर करना अगला हई review, Duak Other का मतलब ह done review arrivent, रिवेम्प का मतलब होता है, generally structure यानी की मरम्मत करना इसको मैंने याद किया था वैंपायर से, र 경우에는 vampire टीक्स के, लिए पायर वाली आपने मुवीज देखिओगी कुछ तो इसमें देखा होगा कुछ लोग क्या होता है कुछ ऐसा एक्से बनाइ जाता है ताकि वह दूबारा क्या हो जाए पुरी अस्ट्रक्टर रोचा होजाए क्योंकि उनकर फ्लिए खून पीने लगते हैं इस उनके नियसी वर्ड मनाया है डिसका मतलब होता है ब्रेक करना जैसे मानलों कि कोई गुपत बात थी ऑसी सीख्रेट पार थी और आपने ब्रेक कर दिया इसको यह चार मतलब हो जाएगा करना रहस्तिय ध्वार्टन करना अगला वर्ड हमारा revenue revenue का मतलब होता है income हम बोलते हैं कि तुम्हारी क्या revenue है तुम्हारा क्या राजश्व है तुम्हारी क्या income है तो ये भी एक आसान सा वर्ड है revenue का मतलब होता है income next देखेंगे हमारा जो next word है वो है river river का मतलब होता है respect करना यानि कि आधर करना समान करना किसी का तो रिवेर का सिंख्रम से रस्पेक्ट अब देखेंगे आप इसको याद करने क तरीकट कि हम जो भारत में हम क्या करते हैं अपने रिवर्स को बहुत ज Tra Method करते हैं यानि कि हम उसकी पूजा करते हैं रिस्पेक्ट करते हैं जब भी हम क्या करते हैं कि नदी में इंटरी करना होता है तो हम क्या करते हैं अपने चपल वगारा खोल लेते हैं रिस्पेक्ट करने के लिए तो रिवर का मतलब याद रखेंगे कि हम अपने रिवर्स की क्या करते हैं रिस्पेक्ट करते हैं तो इस तरह से आपको याद हो ज तो उससे को बोलता है का मतलब होता है डेर्डिमिन करना दिन में सपने देखना चलिए अगला बाट है हमारा रेविल का मतलब होता है अब्यूज करना किसी को गाली देना याद करना देखी कैसे आसान है आप करें रिएवल तीक है और फैसंते अपने सुना होगा वह बहुत करता है यानि कि बुरे लोग होते हैं बुरे इंसान होते हैं वो करते हैं तो रेविल का मतलब हो जाएगा याद रखेंगे अगला वर्ड हमारा सैनिको ने क्या कर दिया था विद्रो कर दिया था है ना चर्भी वाले कार्थ उसके कारें तो रिवल्ड का मतलब होता है रायट चलिए अगला वर्ड हमारा रिदम का मतलब होता है टेम्पो यानि कि ताल अब देखिए आप जब कोई म्यूजिक सुनते होंगे तो उसका एक आप देखना आप जब मीओजिक बजा बघेसे दराता तो रिडम काम अमने में रिडल का मतलब होता है तो रिडल का मतलब होता हैgment जैज के सभी भिए मिलफफ मतलब होता है यानि की जो हम्रेदल चाहिता है मिलत dus तो Regler का मतलब हो जाएका परजल कान्फिूजन थेके अगर इसको याद करना कितना असान है jiang को अगर आप इसको थोड़ने पढ़ने खिए वर दो इधर चला जाता है और इंग इसर चला जाता है वह दो पाट में परेक生 Shoot का मतलब हो जाएका झीक नेक्ट राइट राइट का मतलब होता है पील अब देखेंगे रिंड को याद करना यह तो हलाकि असान सा वर्ड है रिंड का मतलब होता है छिलका नहीं अगर आपको याद है तो आप ऐसे याद रखेंगे पील यानि के छिलका दाा है ओब एक हम जैसे रिप्ट जिंस आज कल क्या चला हुए रिप्ट जिन्स आपने देखा हो घुटने के पास थाओ यानि ल någonting का मतलब मतलब प्री पकता यह होता है उसके राइपनेस राइपनेस का मतलब होता है यानि कि मैच्योर्टी राइपनेस का मतलब होते जा रहा है चौह होते through nostrum तो राइपनेस का मतलब क्या हो जाएगा मैच्यॉर्टी है ना परिपक्वता उसके बाद राइवल्राइवल्र का मतलब होता है थीडियों ठीक है जो आपके यानि कि सिनन सो जाएगा राइवल्री का मतलब होता है इंगेज होना अब देखें ृवैड का मतलब एक इस तरह का जो है वह एक्यूपेंट भी होता है तो रिविट का कोई निमॉनिक नहीं बना है आप इसको याद कर लेना रिविट का मतलब क्या इंगेज उसके बाद हमारा हमारा रॉब्ड का मतलब होता है लूट करना पलंडर करना तो ये तो आसांसा तो आप इसको पढ़ना राउंड तो रॉटन का मतलब हो जाएगा राउंड देखिए इस तरह का गोल गुमबद उसके बाद हमारा तो दूर दूर तक उसको रूट तै करना पड़ता था उसको देखना पड़ता था कि बढ़ियां सा रूट कौन है जहां पर पानी वानी का भैस्ता हो चाहां पर अपना तंबू डाल सके लंगर डाल सके और अगर वह गलत रूट से जाता था जैसे मालों के रेगिस्तान में तो बहाई वह हरा पाएगा अगले को नहीं हरा पाएगा तो वह होता था अगर आपने गलत रूट चुना तो आपकी घोर प राजय होगी है ना तो रूट का मतलब हो जाएगा डिफीट गरना डिफीट आसान सवर्ड उसके बादा राउड रावडी का मतलब होता है बंड़ टो वहनला होता है रावड़ी होता है और बहुत तो बहुत चाहिए होता है वह जाएगा मतलब व्यूत्र बवारी का मतलब प्लूप्र को सब्दक राव्ड़ चलिए अगले हमारा रॉयल रॉयल मतलब क्या हुआ भीड होगी की बहुत प्राणा कीला है तो उसके बहुत फूट कर गेर बहुत कर भी कि तोय बहुत कर गिर रहा है तो इसका मई वो आपने सुनी है तो होती है in चिली हम बॉलते है जोट-मुडDon तो देखो का owns यूज करेंगे और यूज यानि के ठीक का यूज चिली में नहिसे घ्रकाम बेंट बरना बोलता है कि अतने रच करना आप अच्छा नहीं है तो रश का मतलब क्या होता है प्रेस्ट चलिए याद कैसे कर रखेंगे रश को प्रेस्ट है तो कोई आप पर क्या कर रहा है फोर्स कर रहा है बार बर पर प्रेसर डाला जल्दी करो जल्दी करो तो रश का मतलब क्या हो गया प्रेस्ट उसके बाद सागा सागा का मतलब होता ह गाथा, narrative, तो इसको आप याद रखेंगे राना सांगा से, ठीक है? कि महराना, राणा, महराना, जो है, संग्राम सिंग, यानि कि राना सांगा, उनकी जो गाथा है, सुनने में बहुत अच्छी लगती है, है ना, motivation मिलता है उनसे, तो राना सांगा, है ना, narrative, narrative का मतलब होता है, कथा, या फिर गाथा, याद रखेंगे, सागा और narrative, यानि कि राना सांगा की कहानिया, narrative, नेक्ट का मतलब होता है, last full, तो यहां पर लिखा हुआ है, का मतलब तो आप इसको ऐसे याद रखेंगे, साला लश्ट से भरा हुआ है, criar और ना, का मतलब तो अपने दोस्टों को भी सला लश्ट से भरा हुआ है, तो RO sleep, bored, go home, तो इसको याद करने का तरीका ऐसे है कि सलू ठीक है सलू भाई अब जैसे सल्लू भाई यानि कि सल्मान खान का बात अगर माइंड में आता है तो लोग क्या सोचते है सबसे पहला बात जाता है health पहें है ना तो salubrius का मतलब क्या हो जाएगा beneficial healthy से लए है का मतलब होता है सेव करता है सेब करना भेचाना अब इसको याद करने का तरीक़ा देखो ठारें सैल्डी से या से आल सेड्री और मतलब क्या वेजिश यानि कि यो आपको तंखवा मिलती है दिहारी मिलती है उसके harm कौन hostile तो देखो हर कोई आजकल लएक्ति जो है चाहता है कि उसकी सैल्डी और वेजज जो है वो सेव करके रखे यानिकि बचा करके रखे ताकि भविष्ट में इन फ्यूचर जो है उसको कोई मुस्किल हो तो उसमें वो काम आए तो सेल्वेज का मतलब क्या हो जाएगा सेव करके उसके बाद है हमारा सैंक्षन सैंक्षन का मतलब होता है प्रूल यानिकgi पर्मिट देना यह विए ब्लाइन सेंक्षन करके और कि मुझे पर काम करने का सैंक्षन मिल गया यहनिकि मंझूरी मिल गई प्रूवल मिल गई तो उसे को बनाए हम आग्सेंसटिए अगला तो यहां पर लिखावा सेंग्विनिटी यानि की आसावादी तो देखो हम किसी के संग रहते हैं अब हम किसी के संग रहते हैं तो हमें आता होता है जैसे पती को पत्मी से हैं हम किनके संग रहते हैं जिनसे हमें आस होती है कुछ ना कुछ अप्टिमिस्टिक परसन के साथ र सरक्स्टिक तो क्या stitches में कभी कभी से होती तो जो वह सब भूरते थे वैंक तो कमंडी कोस्टिक होता सरे कैस्टिक को मतलब व्यंग आतमक होता है तिक चले उसके उन्याज सटाइट का मतलब होता है स्टाया में तो देखो, स-A-T-I-S-F-I-E-D याद रखेंगे, और 8, यानि कि satisfy और 8, तो देखा होगा, आपने कोई के वेक्ति जो है, satisfied कब होता है, खाना खाने के बाद ही, बोलता है, कि मुझे अब satisfaction मिल गई, मैंने पेड बर खार लिया, मुझे अब क्या मिल गई, satisfaction मिल गई, मैं आराम magnitude स e, satisfied है, satisfaction का मतलब होता है,糊शन से बाद हे रहारा satisfy का मतलब होता है, डिलाइट, अब कोई वेक्ति अगर satisfy है, रहा है, रहे मैं, अपनी आपनी life में, रहतात सपा मतलब होता है, delight है, the रहता, discipline, हमने पहले भी याद किया था, कि light देने से, लोग क्या होता है, खुश हो ज भी कि हमारी सबabout ऑन यहां आपको याद होगा और सुर्सो पढ़ा करते यह कि स्प्रेंदमा मना करते हैं आपका सुर्ष मना करते हैं इतने घीट हैं हम आपम बोलता है तो बोलने प्यादा मना करने अधम भी मानता सी इसका हूँ हो जाएगा impudence यानि कि धिठाई धीट कि सौसी का मतलब होता है यहां पर जिंदा दिल है ना चिकी इसको याद कर लेना आप सौसी ठीक है और चिकी उसके बाद हमारा सेवर सेवर का मतलब होता है टेस्ट यानि कि स्वाद अब देखो सेवर में एक वर्ड आरा सेव ठीक है उसके बाद हमारा स्केंडलाइज स्केंडलाइज का मतलब होता है शौक्ट यानि कि स्केंडलाइज होना या फिर खराब या गलत समझे जाने वाले काम से दूसरों को विछुब्ध कर देना तो उससे जो संबन्दित वेक्ति है वो बिलकुल सौक हो गया तो अब स्केंडलाइज स्केंडलाइज का मतलब होता है डर जाना भेभीत हो जाना आपने पहले भी देखा अप्रेट का मतलब डर होता है असके बोलता है कि डरो मत उसके बाद हमारा सिंटिलेटिंग सिंटिलेटिंग इसका मतलब होता है गलेटरिंग यानि कि चमकता हुआ हम बोल तो सिंटी लेटिंग याद रखेंगे सिंटी का मतलब होता है चमकना ठीक है उसके बाद साइयन साइयन का मतलब होता है वन सज है इसको बोलता है महायर अब यहां पर देखेंगे यहां पर साइयन का निमोनिक नहीं बनाया साइयन का मतलब होता है हमारा एर ठीक है यानि कि ए मेरे बाद मेरा सन फिर उसके बाद उसका सन फिर उसके बाद उसका सन तो इस तरह से मैंने सायन याद किया था तो आप भी इसी तरह से याद कर लेंगे उसके बाद हमार असकॉर्ण असकौन का मतलब होता है निंदा करना निंदा करना किसी की बुराई करना कॉंडेम करना हमने पहले भी आद के था कॉंडेम से को मतलब है निंदा करना और मोकरी को मतलब किसी का मजा कोड़ाना निंदा करना अब याद करना है। इन्टीम हो है हम उसकी निन्दा कर देते हैं आ ऐसा करना नहीं है हमें हर हाल में जो उनका साथ देना चाहिए चाहए स्कोर बढ़िया बनाए या ना बनाए लेकिन हमारी आधत क्या है हम बहुत ज़्याद हो जाएं और उसको अस्कॉर्ण करने लगते हैं न तो कॉंडम करने लगते हैं है तो वहीं हो गया स्कॉन का मतलब क्या का कॉंडेम करना निंदा करना डिस्पाइज करना अगला है कर करना यानि कि रगण भिसना तो देखो असकाऊ एक वर्ड़ या रहा है असकाऊ और रगण ठीक है। तो हम गाउं में क्या करते है अपने काउ को ऑना तालाम में डुवाते हैं मैं वसके बाद वसको रड़र करते हैं आसकावर को क्या हुआं शागी को मतलब की raw अगर आपको नहीं याद है तो आप बादन जुन में बाद आपसे करेंगे और जब कोई डाटता है तो भूवे चड़ा के डाटतेगा यानि 살 बहुतों का मतलब भोवे याद रखेंगे उसके बास हमारा चाल का मतलब और रेजिक्त कर देना अब एक मार है कि अस्क्राप का मतलब होता है जो कबाड होता है ठीक है उसको हम बोलता है अब मालो कि आपने कोई कार खरीदी थी उसके बीस पचीस साल हो गए वह बिल्कुल जो है अस्क्राप हो गई कबाड के जैसे हो गई तो अगर आप उसको बेचना चाहोगे तो सब क्या करेंगे कि दूबला पतला धिक है अस्क्राप स्कीनि देखो ऐसे भी याद हो जाएगे जो यह इसे यह जजए हो ऊती है यानी के पतला अप एसे करेंगे करना करेंगे अब देखो यहां पर असक्रीम में वर्ड एक आरा यह अगर नहीं आदे तो हलाकि यह बहुत असान वर्ड एस स्कुल्णहें अगर नहीं आग तौंप ऐसे याद करेंगे क्रीम छीए आइस्क्रीम क्लाइक करने क्राय ton चिलनाना भाय से चीखना नेक्स हमारा स्क्रंपस का मतलब होता है स्वादिस्ट तेस्टी डिलीसियस अब देखेंगे यहां पर याद करने का तरीका आस्क रम आस्क रम अगर कोई वैक्थी रम पीता है तो आप अगर उसको पूछोगे तो क्या टेस्टी ही बोलेगा ना बो होता है atrocity यानि कि अति दूस्ट अब देखो scrality का मतलब ही होता है जैसे अस्कुल्टी को एसे पढ़ू अस्कुल्टी cruelty अस्कुल्टी cruelty cruelty क्रूर्टी तो इसी में वर्ड आ रहा है तो cruelty सबसे जाधा कहा होती है matrix city में होती है मैंने पहले भी बताया था आपको तो एक्रोसिटी मैट्रोसिटी में बहुत ज़्यादा क्रुवेल्टी होती है तो वही हो जाएगा अतिदुस्ट वैवहार अगला है अस्कूटल स्कैम पर यानिES जल्दी बाज़ी में चलना अब स्कूटल न Rogue तो वह स्कैम करके क्या धीरे धीरे चलेगा नहीं वह बिल्कुल तेजी में भागेगा तो ऐसे याद हो जाएगा तेजी से चलना अब दूसरा क्या है देखो कि अस्कूटल हम इसको पढ़ेंगा स्कूटल तो अगर आप चलोगे तो तेज ही चलोगे अगर आप पैदल चलो तो आप बिल्कुल दी में चलोगे थोड़ा बहुत लेकिन जब अप चलोगे तो स्कूटल का क्या हो जाएगा अस्कैम पर ठीक है तो इस तरह से आप जो है याद रखना और याद हो जाएगा आपको इस तरह से अगला हमारा सिक्योर सिक्योर का मतलब होता है सुरक्षित ये तो असान सा वर्ड़ है प्रोटेक्ट करना किसी चीज को सिक्योर करना वहलता है शीक्को रखना चाहिए यानिकर अप्ट्रीम का पीछा करना चाहिए सींक्ट करना चाहिए तो वहीं होता है पीछे लगे डाना और सीखिंग करना कि नेक्स्ट वर्ड हमारा सीजर सीजर का मतलब होता है जबती यानि की क्याप्चर करना अब देखो सीजर वर्ड जो बना है वह सीज से बना किसी चीज को आपने सीज कर लिया कि मालो किसी की प्रोपर्टी सीज हो गई तो क्या हो गई तो सीजर का मतलब क्या होता है क्या बश्ताचार में लिप्त होता है तो वो क्या करती है पुलिस वाले उसके बिल्डिंग को सीज कर देते हैं और वहां पर जो है मोहर लगा देती है आगे देखेंगे सेलेक्शन सेलेक्शन का मतलब होता है ठीक है यानि कि सेलेक्टिव सेलेक्शन चयन करना जैसे आपका सेंटर का च्वाइस आता है तो आप प्रिफरेंश देते हैं ना कि पहला सेंटर जो यह होना चाहिए वह होना चाहिए तो सेलेक्शन का मतलब क्या होता है प्रिफरेंश अगला मेरे sentiments क्या हो गया है तो मतलब क्या हो गहा है मेरी feelings वहाख हो गहाया sentiment मतलब कहा होता है एकांथ Our a hard End मैं हम याद करेंगे ऐसे सीक का मतलब क्या होता या जिसी चीज की तलास में होना और quest का मतलब क्या होता है question यानि कि खोज हैना quest काम नहीं चाहिए खोज से तो तो अगर कोई व्यक्ति किसी question के खोज में है तो उसको कहना पड़ेगा एकांध में जाना पड़ेगा जैसे बुद्ध näंती सांति का मतलब क्या होता है सिकलूड एकांथ हो अगला है हमारा सारे beauty का मतलब है देवी देवता है तो अगर और पिटी का मतलब क्या होता है डाया अगर सारे डाया दिखा देवाट अगर आपको अकास्मिक लाप मिलेगा अइन कि गौड थे यह और नहीं अगर ऐसे याद हो तो आप ऐसे याद रखेंगे सिरेन свое arguments कि जो खिलाडी टेनिस के लाड़ी है सेरेना विलियमसन तो वो क्या है तो उनमें एक गौड गिफ्टेट जो है वो टैलेंट है तो गौड सेंड याद हो जाएगा ठीक है कास्मिक लाव चुले आगे देखेंगे अगला है सीरियस सीरियस का मतलब होता है अर्नेस्ट यानि की गंभीर ठीक है तो सीरियस का मतलब क्या हुआ गंभीर तो आसान सा वर्ड है सीरियस ठीक है बस अर्नेस्ट को आपको जो है अर्नेस्ट क्या करना है आपको इससे रिलेट करना है ठीक है तो देखो इसको याद करने का तरीका कि अर वह जाज़ा सीवर कंडिशन है जैसे कोई मरीद होता है थैसे होस्पिटल में तो हम बोलते हैं कि बहुत जाज़ा सीवर कंडिशन है यानि की सीरियस है वह अगले हमारा शैम शैम का मतलब होता है फेक बनावटी ठीक है नकली तो आप इसको याद रखेंगे शेम से हम बोलते हैं न तुम्हें शेम शेम है तुम्हें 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 तो शेम आना चाहिए सरम होना चाहिए तुम्हें तुम्हें नकली काम करते हो फेक सराब बे का मतलब होता है कोट देखो सीध का मतलब होता है मयान की तलवार भी और तलवार के मयान के है तो कोट है किसकी तलवार की तो सीध हमने बहुत बार पहले भी याद किया है वन वर्ड आता है बहुत बार तो देखो सीध को हमने याद किया था है सीधे तलवार को अपने मयान मे में तलवार का मैंन जब्ट कर दो और नहीं याद आए से रेंगे यो सेठ है जोकित कपहने क्या सब्सक्राइब ॐ बहुते हैं करने करना शीमर और श्ले मार रहा है यह है मार रहा रहा है यह हो जाएगा शेमर का मतलब किया औरॉत उबrecision आपने योगत तर Reader आपने पड़ा है चमकन और वहां उजista किए करने ग्रितर चब्रेडरं पैर पहले अधर देखा थे वर्ड पहले भी आया शोव ठीक है जिसका मतलब होता है हलका सा धक्का देना ठीक है अपने और ध्यान आकरसित करने के लिए चले आगे देखेंगे अगला है श्रूड श्रूड का मतलब होता है जूडीसियस यानि कि बुद्धिमान वाइज पहले भी हमने देखा है कि डबलूड श्री डबलूड पाठक बहुत ही जाला क्या है तो वाइज टीचर ना बुद्धिमान टीचर जूडीसियस है जूडीसियस को हमने जूडीसियस यानि जो बैठे होते हैं जो कोट में बैठे होते हैं वो कैसे होता है तो बुद्धिमान होता है ना यानि कि वा को याद करना बहुता डिफिकल्ट काम निया आप इसको बस सार्क ध्यान रखना कि शार्क आपने देखा होगा मुवीज वगरा में हॉलिवुड की मुवीज में खास करके कि सार्क जब कुछ लोग जो आते हैं समुद्र में और सार्क उनके पीछे पड़ जाती या फिर सुटर को अगर मैं प blaming homework teaser शूटर सुट तो आपने अगर कभी सर्टर उठाया होगा दुकान का शौप का घर का तो कैसा करता है वह हिलता करता और कभी कभी क्या होतसा श्रिवर करना प्या monstrous-देख यान गाभी उत इसको दुट्थ तौग नागिं बोगा आ होगा आन् declarWh I Shuffle करते हैं और दोनों के बाट करता है यानि कि मौता उसको यानि कि याद रखेंगे को मतलब और कि यानि अवसाद, residue, गाद, तो residue देखो, residue का मतलब क्या बज जाना, तो residue का मतलब गाद होता है, जैसे आपने देखा होगा नदियां जो होती है, वो देखना जब उसका जो उसकी नदियों के जब लेवल जो है, वो कम होगी न, यानि जब उसमें water level कम होता है, तो गाद उसमें कीचर दिखता है उपर में, तो वही हो गया, side side वाले गाद को, residue को, हम सिल्ट बोलते हैं, गाद बोलते हैं, तो आसान सा वड़ा सिल्ट आपने पड़ा भी होगा, जोगरफी में, उसके बाद है हमारा similar, similar का मतलब होता है, alike, यानि कि एक जैसा दिखना, समरूप दिखना, अब ये भी एक आसान था, alike, he looks alike, his father, यानि कि वो अपने फादर की तरह दिखता है, तो वही हो गया similar, चले, अगला वड़ है हमारा sinister, sinister का मतलब होता है, असुव, evil, evil का मतलब भी हुआ, असुव, बुरा उसके बाद हमारा sinuous, sinuous का मतलब होता है, टेडा मेडा, और serpentine जो है इसका synonym से, तो serpentine पहले याद करते है, सर्प किसे है, सर्प आपने देखा है, सर्प का मतलब साप, संस्क्रित में उसको सर्प बोलते है, तो सर्प कैसा होता है, साप कैसा होता है, टेडा मेडा होता है, तो सिन्हुस का मतलब क्या हो जाएगा ठीड़ा मेडा ठीक है सर्पेंटाइं न चलिए आगे देखेंगे अगला वह स्लैक का मतलब होता है डीला ठीक है यानी कि दीला छोड़ देना फीबल केरलेस इन एक्टिव यह सब से सिनुनिम से अब देखेंगे आपने जब मैद बना आता है कि एक आती ही यह कोश्ण आता था कि मान लो कि एक जो रस्टी है ऐसी को बोलता है तो तो उसी को बोलता है ड्हील नहीं यह अइसा मान करके आपको क्या निकालना होता था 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 तो वहीं उसके बोलते हैं careless inactive or feeble slack का मतलब ढ़ीला उसके बाद वहीं का मतलब होता है skinny यानिकि पतला यह बहुंदा बहुता है बहुता है वह स्लिम असकीनी है तो यहां पर Slim उसके बाद है हमारा Slither Slither का मतलब होता है Slide करना तो देखो Slither Slither दोना सेम लग़रा है Slither और Slither यानि कि साप्ड लोग क्या करता है केचूले को क्या करता है Slide करते है तो Slither और Slither चलिए अगला वड़ हमारा Asmir Asmir का मतलब होता है धब्बा तो इसको याद करेंगे देखो somebody's ear यानि किसी के कान तो कोई-कोई वैक्ति आगर अपना कान नहीं धोएगा कान नहीं साप करेगा तो कैसा हो जाएगा डिज केलर हो जाएगा यानि कि कैसा हो को याद smiling होता है तो गलता है या मितलब कर दो खाड़े की कोई Zelenude कर दो क्या श्रीचा कर देता है फ्लेट कर देता है पहलवान खुद खुद कर घणा करी बन को तो समुद का मतलब याद रहेंं गया में इED अब देखर याद करने का तरीक है एक word है मड तो मज़ूह माट का मतलब मुलडब को यहां आपको गाल तो दो को थीन राइमार की चड़का धब अलग जाना उसके बाद- tuca neki स्नैक को हिसा होता है याने की टेड़ा मेरा होता है कि उसके बादे असनुज का मतलब होता है सिलीप करना यानि कि सोना यह वह पने देखा है ना जब आप अलाम लगाते तो एक option आता होगा snooze का मतलब क्या होता है वही अलाम यानि जब आ जब की ले रहे होते हैं तो अपने देखा होगा फोन में नहीं है तो अभी आप देख लिजेगा फोन में लगा करके अस्नूज आएगा option एक अलाम में उसके बाद हमारा सोल का मतलब होता है only हम बोलता है ना solo performance यानि कि सोल का मतलब क्या हुआ वन सिंगल only उसकी वाद है Solomon Solomon का मतलब होता है गंभीर पेंसिव और सीरियस डिगनिफाइद को आप स्वाल मन यानि कि सल्मान भाहिस है तो सल्मान पर क्या लगे गंभीर आरोप लगे तो यानिकी काले हिरन के सिकार में उस पर कि आप भी अपने फार्म कि यानि किसी का भी अगर कोई फार्म होता है तो क्या करता है चार तरप एक सॉलिट बाउंडरी लगवाता है ताकि कोई भी बिना पर्मिसन जो है इंट्री ना कर सके तो सॉलिट का मतलब फर्म तीक है मजबूत अगला है तो आप याद रखेंगे ठेन टेरी जो है उस्ट्सका क्या है यानि द्यूट को आप क्याए था तो आप विए क्या होगी था करोंगे करों ऑसके बादे क्यों उम्म मतलब होता है निंदरा ब्रावंजी याद करने चっとरीका देखो सॉमुनिया हलась यानि याधकि जैसे नीदन अना तो जीढ़त को तो सब सब क्या है सोम्निया से रिलेक्टर बढ़ता है तो सम्निलेंड का मतलब का होता है ड्रावजी और ड्रावजी तो हमने डी से पहले भी याद किया है जितका मतलब होता है निंद्रालू चलिए आगे देखेंगे अगला है हमारा सूध Chi सूध का मतलब होता है mollifoy किफिना सूधिन वयाइस कोई सिंगर गाता Will say अरिजीर सिंगाते है तो हम क्या कहते है कि गाता सूधिन वयाइस कि अरिजीर क्या है मतलब किया हैحसी है सांध करना जहनीं कि मुली खाई और भूक मिटाई यानि कि सांत कर लिया भूक को तो सूधिंग यानि कि बिल्कुस सांती देने वाला उसके बाद हमारा अस्पार्क्लिंग अस्पार्क्लिंग का मतलब होता है ग्लीमिंग यानि कि क्या करना चमकना ठीक है चमकता हुआ तो यह पार्कल का मतलब होता है चिंगारी चंगारी क्या होती है चमकती है तो जाती है बढ़ जाती है अपर रिपीट करेंगे द्यान में चड़ जाएगा आपके कि एक लाइट होती है और वह सेवन कल्स में डिवाइड हो जाती विभ गयोर हैना तो उसकी रेंज बढ़ जाती है तो असपेक्टरेम का मतलब रेंज हो जाएगा तो guess तो आपको पता होगा, speculate को याद करें, calculate, कि SP ने calculate करके, मतलब अपना ताम जाम लगा के दिमाग में guessing करके चोर को पगड़ लिया, तो speculate, next is spell bound, spell bound का मतलब होता है, enthrall कर देना, sum mohit कर देना, spell का मतलब का होता है, जादू, spell means का होता है, जादू, bound का मतलब बांद लेना किसी को, और enthrall हमने e से याद किया था, e वाले पार्ट में, कि ant और roll, तो आपका roll नमर क्या था, ant में था, लेकिन आपने एक्जाम दिया, और आपका roll नमर फस्त आ गया, आपने सब को सम मोहित कर आप चाय चानते होगे, तो वह भी क्या हो जाता है, तो आसान सा वर्ड है, spill और drop, next is spine, spine भी एक आसान सा वर्ड है, vertebra इसका सिन्नम से, देखा होगा, आपने वर्टेब्र वाले organism, यानि कि जीउ, वर्टेब्र वाले जानवर, तो देखो, जिसमें जो हड़ी होती है, enthusiastic, यानि कि, जो सीला, जो बहुत जादा जोस में होता है, ardent हमने ए से याद किया था, कि ardent का मतब उससा ही होता है, और इसको हमने याद किया था, अरे डाटने से भी वो नहीं सुनता, इतना उससा ही है वो, और aspirated को याद रखेंगे आप, aspirate से, ठीके, या फिर अपर asprite स का मतलब, enthusiastic, उसके बाद हमारा, spontaneous, असान सा वर्ड है, spontaneous, जिसका मतलब होता है, अचानक, कोई भी काम आपके साथ, अगर अचानक हो जाता है, तो इसका हम बोलते है, spontaneous, impulse, ठीके, या असान सा वर्ड है, हम daily, यूज़ करते हैं, कभी इस वर्ड का, spontaneous का मतलब, अचानक, ठीक ह और occasional, यानि कि occasionally कोई चीज होना, daily ना होना, और infrequently होना, तो याद रखेंगा, असपोरा डिक को, सपेरा दिखता है, दिखता, तो सपेरा कैसे दिखता है, सपेरा हमें occasionally दिखता है, daily थोड़ी सपेरा आता था, जब बच्पन में सपेरा, नाग-नागिन होला जो है, जो भी दिने वुआ आता था तो आवस्पुरा यानि कि सपेरा दिखता है तो infrequent दिखता है ओकेजनली दिखता है शानि की हम पुरुस तो हम पुरुस के लिए क्या यूज होता है वर्ड अस्मार्ट यूजा के लिए क्या smart यानि हम पर उसके लिए word क्या यूज होता है smart और महिलाओं के लिए तो beautiful चले उसके बाद हमारा spume का मतलब होता है जाग ठीक है और form तो देखो यह ना similar ऐसा वर्ड लग रहाए या प्यूम पर्फ्यूम ठीक है यानि कि पर्फ्यूम भी कैसे form में आने लगें आज कल तो आज कल फोर्म में आने लग करें हैं एक तो आज एसे याद रखेंगे नहीं आदो तो ऐससे याद रखेंगे कि serf a crisp seal का form से पर्फ्यूम की खुस्बू आती है जो सर्फ एक्सल का जो फॉर्म होता है यानि जाग जो होती है उससे क्या आता है तो पर्फ्यूम की खुस्बू आती है वह देखो क्या करते हैं तो वह इंथ्वेस्टिक होता है यानि कि सास ही होता है वह इतना ले दे के नहीं चलते कि कौन केर कर रहा है कौन केर नहीं कर रहा है वह जो है बिल्कुल केरलिस होते हैं यानि कि सास ही होते हैं इंथ्वेस्टिक होते हैं फंकी परसन अगले है अस्प तो हमें पॉर्ण मूवी को क्या करना चाहिए चाहिए तिरसकार करना चाहिए तो आपको इस तरह से याद रहेगा अगला वड़ा हमारा तो इसको मितलब होता है गंदी के लिए जिन सब्सक्राइबHeal के आससा बताई एह आपके लिए कि याद sih में टिके रर्सकॉलर यानि की कॉलर हम यान्हीकी सब्सक्राइब का पर थी से हैं फील्दी दिखते हैं यानि कि गंडे दिखते हैं तो इस तरह से आपको DID ya स्क्रीमीं करना देखा। अपने कोई डर से औभै से जब चीक सब्सक्रीज करना ठीक है तो तरिकह है किया एक तरीक है तो उपने देखा होगा जो डख होतेत यानि जो बतक होते हैं, शासिय किया करते हैं, चीलाते हैं, एक चीन लग लेगा है। और क्वैक क्वैक का मतलब भी बत्कों का चिलनाना चलिए अगला वड़ देखेंगे नेक्ज जो वड़ है वह स्टेगनेंट का चलिए में होता है motionless यानि की गतिहीन होना इनख्टिव होना अब बोल सकते है motionless होना तो यहां पे देखेंगे स्टेगनेंट में करना रही है क्या देखेए a stage pregnant यानि की pregnancy का जो stage होता है martial होति है क्या होता है motionless हो जाती है याणि कि बहुत जयादा काम नहीं करती है में इनक्टिव हो जाती है थोड़ा बहुत काम करती है क्योंकि उनको डॉक्टर जो है उसलाह देता है कि आपको ज्यादा है वी जो है वर्क नहीं करना तो अस्टेगनेंट का मतलब हो जाएगा असान सा वड़ा स्टैम्प उसके बाद है अस्टार्टल्ड लगा मेनिंग होता है अमेज होना अमेज का मतलब बिलकुल जो बोलते हैं कि आज चरी चकित हो गया शौक हो गया बिलकुल सप्राइज हो गया तो वही अस्टार्टल्ड है आपने देखा होगा जो बुलेट कर दीज होकते है तो सब क्या हो जाते है मैज हो जाता है चले उसके बाद हमारे स्ट अस्टेंट डियम दिखकर तोल्य में कर मेनिंग होता है हमारा आ एक्स्टें ली लाओड यानि कि बहुत ज़्यांब लावड और अरे कि तो बढ़ आ तो और घृ क्षिट एक टॉर्टि we are auditorium क्या हो गया पूरा loudly यानि कि loudly sound करने लगे तारीफ करने रहे तालियां बजाने लगे तो स्टेंटोरियम का मतलब होता है extremely loud कि नेक्स्ट मारा stimulation बहुत easy word आपको पहले भी याद किया था stimuli का मतलब क्या होता है उत तेजना भढ़ाना स्टिमुलेट करना प्रोवोक कर देना है प्रोवोक का मतलब ही होता है भढ़काना किसी को पी से हमने याद किया था चले उसके बाद हमारा स्टोइकल तो करasmusill को मतलब होता है या इस पहले देखा जिसका मतलब सर्ट को औरने से थीजितने हिए ना वेकर भी करहाराना है या आनि की ओड़ाति Siagamu अबन्दर का रख लेंगे बंदर का काम क्या होता है इधर अधर भटकना कभी इस प्रेड़े पेड़े कभी जंगल में कभी जंगल में तो वेंड्रिंग करना ठीक है बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड़ बार बार आएगा वेंडर इसलिए मैं आपको पहले आत्कर वादिया दूसरा एस ट्रे का मतलब भी होता है इ голब भटकना आपने देखा RU लिए लेकर कि इधर- блभतकते रएक कभी कभी उसे दिन तो हमारे आगे भटकते रहता है ट्रे लेकर कौन तो वेटर तो अस्ट्रे का मतलब हो जाएगा वेंडर यानि कि भटकना next is stroll, stroll का meaning होता है चहल कदमी करना, यानि कि walk करना तो देखो, stroll में एक वर डाल है troll, trolley ठीक है, तो trolley bag क्या करते हैं, trolley bag में नीचे पहिये लगे होते हैं तो हम क्या करते हैं, चहल कदमी करते टाइम में भी जो है जिद्धी एडमेंट और और स्टीनेट जो इसके सिनुनिम से आप देखेंगे यहां पर अस्टरबन और दोनों जो दिया हुआ ना दोनों को सब को हमयाद करेंगे देखें यहां पर दिया वाइट तू तो बॉन से जिद्धी है अब हम जब कभी अपने जिद्ध पर आ जात किया था हमने टीन Vegサела चारट किया तो वैक्तिः टीन खायेंगा एड का मतलब खाया ठेके जो वैक्ति टीन खाया चैनली चल्डी मूड़ने से भी नहीं वडए वह तो उवस्ट इन चलिए तो याद हों कि फिर नगा लगजाना पीजली का यह फिर सटका लगते हैं घरदन पर लगाये जाती है यह स्टूपिड वर्ड है दूसरा वर्ड है हमारा स्टाइम का मतलब होता है इंपीड हमने पहले भी देखा है इंपीड का मतलब मैंने क्या बताया था पीड का मतलब और ना चलना यानि पाओं और इम का वंदर नेगेटिव तो जो आपके पाओं में बाधा बने है ना इंपीड बने तो उसको हम क्या कहेंगे अस्टाइमी यानि कि रोक लगाना अब देखो इस टाइमी को इससे याद रखो एक तो अस्टे आ रहा है इसमें कि उसने काम पर क्या लगा दिया उसके बाद देखेंगे सब्जुकेट सब्जुकेट का मतलब होता है कंकर ठीक है कंकर का मतलब होता है किसी पर विजय पाना यह हमने सी से याद किया था हना कंकर का मतलब किसी को अपने अधीन कर लेना किसे को पराजित कर लेना या फिर किसी पर विजय पाना अब यहाप ह Subjugate, important word is Subjugate को याद करना, ठीक है, तो Subjugate को आप देखो, अगर मैं इसको पढ़ो, Subjugate को पढ़ो, Subjugate को अगर मैं पढ़ो, Subjugate को तो देखो, पुस्पा में, जो अलो अरुजुन की मुवी है, पुस्पा राज, उसमें पुस्पा जो है, एक डायलोग बोलता है, बोलता है कि मैं जुकेगा नहीं स्दै nossos सब जुकेगा साला तो हमारा डाइलोग का सब जुकेगा साला या निकि हम सब जीत राइज करहें सब्जूकेगा हमारे आगता हूँ सब्व्जुकेटट का क्या हो जाएगा कंकरख गए तरह से आपको याद हो जाए गए उसके बाद कि ने उसके बाद साह मोर्ग नमेतल्ब से यह हो के though a Submarge 2 दूसरा है हमारा Submission Submission आज्वाग पालन यानि की compliance compliance कन्पालिस पी कोकाँ जाय तो बच्चा जो कोमप्लेंट पि लेता है तो मम्ही पाप की बात मानता है और यहां पर Submission perspective करें भी सब्सक्कन करनाना में सब्सक्राइब सब्सक्राइब सि अफ्रीक के थिवन होता है उसी तरीके से चाहिए सब्सक्राइब करूंत रखेंगे केई सबस्दक्राइब सब साइट का मतलब अब 30 heo कम हो जाना ठीक voyage 닿नक ओडर आपने सुना होगा रिक्andom अधल एक भड़ते करम है तो सब्सेंट अम्हें याद करना लगए तो और से पर गूले लग दिए हो जाओ जाती है तो सबसाइट्स का मतलब हो जाना कम हो जाना नेक्स्ट हैमारा सब्टीच्यूट Simpson का मतलब होता है i navigating तो बहुत सारे सब्दों के बदले words के बदले हम एक word रखते हैं तो इसे को बोलते है substitution यानि के replace को चले बबहुत की एग के बदले दूसरे जगह पर उसको replace करते हैं असी तरह सब्सेसे नहीं सब्सक्राइब करना होता है हम one वर G laying सक्षेंजी करते हैं है उसके बाद हमारा Ü pluck का मतलब होता है रसीला जूसी कि सब्सक्राइब को याद करने का तरीका सब्सक्राइब भुतंग याद होगा जूसी फल होता है बिल्कुल रसीले फल होते है जैसे आम होता है जूसी सक्लन का सक का मतलब क्या होता है शक का मतलब होता है सक करना किसी चीज को चूसना ठीक है तो देखो हम आम क्या करते है जो जूसी आम होते है मैंगोज होते है उसको हम चूस चूस के खाते है तो सक्लन का मतलब हो जाएगा नहीं कि अई हमार धूर्ब एक बना दें प्रिफिक्स हई क्के ऑंशक निकिता रस पंसे ऑिस ख़िक्स करने पड़ा परेधिक्स क्यान प्रेवोता पितिड सताब प्री कम लिख कर के जो सबद को अलग बना और तिक उसके हम स्कार्ण प्रेफिक्स करें यह के एक को चेन्ज कर दो स्कुम्-शॉशिक्स कहता है तो कि ग्रिंट मारस स्टेबल सुटेबल का मतलब होता है ब्रूपाइट यानि की राव पर्रोक्री तेमधक का मतलब होता प्लिच होंगहित मोलता झाल ना के बलकुल एप्रोप्राइट हमारे लीए सुटेबल है हमारे ल हमनेar Swollen का मतलब उता है फूला हुआ तौह है तक गर uh के बैठा हुआ तो मतलब क्या है おदास है आलीसान किति स्वास का हो जाएगा आलीषान और ऑपुलेंट दिया वा है ऊछे तो यहाद किया था, ओपो कम्पनी के जो मालिक है, वो क्या है, बिल्कुल आलिषान है, अमीर है, सम्च्वस को याद कने का तरीका हमने देखा है, संपति से, झालिषान लाइफ जीएगा, और नहीं याद हो तो आप सम्च्वस से याद रखें, सम्, ठीक है, तो सम् का मतलब सब्सक्राइब को जोड़ना एक-एक पैसे जोड़ के जोड़ जोड़ के वह जो है आज क्या जी रहा है तो 40 सान लाइवग जी रहा है ना तो ही हो जाएगा समप्चुस है next डिस्वानिरवित का मतलब हो सेवा निर्वित यानि कि रिटायर्ड हो जाना अब देखो सुपर एन्वेटेट सुपर और एन्वेटेट तो देखो सुपरेटेंडेंट जो एस पी होते हैं यानि कि सुपरेंटेंडेंडेंट होते हैं तो वह क्या हो गया है अब उनको एन्वल जो है क्या मिल रही है तो प बतिता है नो हमनदी इंदी मात भी ज़िए है टॉथ गवंनडी फिल प्र ग गोशने हो वही गवंधर पुन खरेअì हो दोजा गोशने यहां कि डिया है तो मतलब बतिते है पाम्ला ना कशने इंद ऊन्ट मिस्तिकल पावर हो brilliant तो तो गिस्त के अंदर सुपर नीच्रल पावर था इन लिए उसके बाद हमारा शिपर सीड का मतलब होता है सेटसाइड यानि कि किसी चीज को निकाल करके स्वेक देना या फिर साइड कर देना कि इसको याद करना भी आसान हो जाएका इझाए सुपर साइड जब हमारे गरहें सुपर चीजे आती हैं इस सोपर न्यूच स्पर न्यूच तो सुपर न्यूच चीजफे ढती हैं तो उम सपर न्यूच Driver में तो में हमार Diesel कर देए है IIiy vrij Paypal कर देते हैं एक हमारे मा Kaan घ्र में के लुद्फ हमारे में बाइब उसक्री घ्रक का सवाई करके लेगा सेट साइड़ ऐसा डाल दी कि हमारा अर हम सब जो है अब क्या युज करते हैं mídus करते हैं ranged, एलसीड के बाद LED तो सूपर सीड का मतलब हो जाएगा सेटेसाइड चले उसके बाद हमारा सूपरस्टीस असान तर वर्ड जिसका मतलब होता है एरेशनल यानि का अंदविस्वासी जैसे मालो कि बिल्ली रास्ता काड़ देती तो हम क्या करते हैं हम जो है गुजरते नहीं उ उसके बाद है सपोर्टिंग सपोर्टिंग का मतलब होता है एग्रियंग यानि की एग्री होना सहायक होना देखे तो सपोर्ट है वो मेरे सपोर्ट में है तो एग्री है अग्री है न वह आपसे यानि कि वह आपकी बात को एग्री कर रहा है मान रहा है क्या चला ठीक है है इंडिया में है ना तो याद हो जाएगा आपको Supreme का मतलब Head को नेक्स्ट वर्ड है हमारा सर्ज सर्ज का मतलब होता है तेजी से चड़ना रश यानि कि जल्दी बाजी में सर्ज को याद कर लो कि सट्राइक में जो सोलजर सोंते हो तेजी से चड़ते हैं हना दुसमनों पे जो है क्या कि चड़ते हैं तो कि को रश में चड़ते हैं तो तो अगे आपयों घ्रियों हमारा वह सरली सरली का मतलब होता है करकस और अमित्रता पूर्ण यानि कि अन्फ्रेंडली अब देखे सरली को याद करने का तरीका कि एक तो ऐसे याद करेंगे कि सरली ठीक है मान लो कि कोई सरली बोल रहा है कि भाई तू सडली है तुससे कौन दोस्ती करेगा तो अन्फ्रे ही ठीक है उसके बाद सरमाउंट सरमाउंट का मतलब होता है अब देखो किसी को माउंटेन पर चड़ने से डर लगता था कि दिखो यानि कि माउंटेन के सर माउंटेन के सर मतलब एकनम हाई पे ठीक है चड़ने से डर लगता था लेकिन वो चड़ गया और चड़ गया तो उस उसके बाद देखें कि अग्ला वर्ड हमारा सस्टेव सस्टेन भी आसान सवर्ड है वड़ सस्टेनेबल डिलेप्मेंट से आप याद रखेंगे विचिद रॉपर्ट है डिक रहना है करना सपूर्ट है तो सस्टेन का मतलब होता है बनाए रखना उस को उसके बाद हमारा swap swap का मतलब होता है exchange करना अदली बदली करना तो देखो यह भी आसान था वर्ड़ swapping machine के बारे में भी आपके सुना होगा swap करना exchange करना उसके बाद है हमारा इसका मतलब होता है debauchy और वी याद किया और वीडियो में याद किया जैसा देव को वाच करो वरना वो क्या हो जाएगा अयास हो जाएगा रहहास है और किसीका बेटा है देव काशा है और यहार पर क्या पहों लग और बाराइट जाएल सब उसके बणावाद के अब याद करते हैं ब्राति कि जो गया है ना अपे लड़े सकूट ने कि अनल सब हो तो सिब्राइट याद हो जाएगा आपको डिबॉच उसके बाद हमारा साइको फैंड साइको फैंड का मतलब होता है फ्लैटरर यानिकि चाप लूस अब देखो यहां पर है एक तो साइको फैंड ठीक है कि वह साइको फैंड है मालो कि कोई सेलिब्रिटी है उसका कोई सामेजर जब भी मिलेगा बिल्कुल ना कोई साइको फैंड का मतलब उधिया ट्राहिक है के स्व फ्लैंटर यानिकि चाप लूसी करना सिम्टेशलिवी संप्मय जाने कि सैंप्रिश्टिक स्चॉन और वह latt 51 आएगा या निकि स्टॉठ धुन होता है और utencleव कुछ याद उसके बाद हमारा सिमेट्रिकली आगे देखेंगे अगले जो वर्ट है वो है सिस्टेमाटिकली सिस्टेमाटिकली का मतलब होता है मैथोडिकली देखो यहां पर क्या है एक तो सिस्टम है सिस्टम से काम करना मैथट से काम करना तो यह एक आसान सा वर्ट है सिस्टम और जैसे टमबाकू यहां पे कि निसेद जैसे हम अपने परिसानी को क्या करते हैं घड़ते हैं है वो सबसे डील कर लेता है आपने देखा होगा जितने भी इसके पास दुषमानाते थे चाहिए जीच जाता नियानि की डील कर लेता इसानी प्रफिशानियों को उसके और हमारा का मतलब हुता है ुप नाम हर T-shirt में में ने बिल लगे रहते हैं या तो इसके कंपनी का या साइच का या और पिर प्राइज का या तो टैक का मतलब हो जाएगा लेबल अगला वर्डd लोन ऊसनग शानवर होता है अगला तेम इस सेयाओ रखेंगे नहीans Azam तो उनको टाइम टाइम पे खाना देना होता है क्योंकि जंगली जानवरत है नहीं कि खुद से सिकार कर लेंगे उसके बाद हमारा टैंगल का मतलब होता है नोटेड नोट आपने याद किया था नोट का मतलब गटबंदन भी होता है यानि कि जो हम गाठ बानते हैं कपड़ों का गाठ हो गया रस्ती का गाठ तो उसको नोट कहते हैं तो वह उल्जा हुआ होता है और ट्राइंगल के कुश्चन में हम जो हमेशा उलज जाते हैं जब करना किसको अब आपोजेड हैं अपने सवयाद मतलब क्या होता है सजाना सुंदर बनाना मतलब क्या रहता है न यादर कोissenschaft क्या हुआ हो जाएगा टर्निस है प्क्टर में देखेंगे यह कितना बढ़े सुंदर साल लग रहा है यहारें यहां पे लेगार्न क्या नेक्स देखेंगे अगले है टेमरिटी का मतलब होता है ओडैसिटी बॉल्डनस तो देखो तेरे में इतनी हिम्मत एतना ढ़ीटपंती दिखाएगा साहस दिखाएगा तो यादोगे टेमरिटी दूसरा है ओडैसिटी में एक वर्ड आरहा ओडी कि उटी में बैठकर करके लो चलिए देखिए तो यहां पे पीछे वाला जो है पीछे वाला बोल्ड रहा है कि तेरे मित्ती इम्मत कि मेरे इसन आगे निकल जाएगा तो बोल्ड है चुलिए अगला है हमारा तो टेम्परेचर और पेस्ट तो जब भी टेम्परेचर बढ़ता है ना समुद्र का तो वो जो है सभी नाओं को क्या बनाता है पेस्ट बनाता है तोड़ फोड़ करके रख देता है समुद्र क्योंकि उसमें क्या जाता है तुफान आ जाता है जब भी टेम्परेचर जो है ह तुकिन होता एक दो को मतलब हो जाना जा तोम तुकिन यालसा ने इसते हुए स्टैनूस form निया कि मतलब करना नीना आक दया मतलब मतलब करना कके आगले हैंगें तुकिन है को दो का मतलब होता नद की कि बीसिी के लिए क्या करना पड़ेगा क्या क्या करना पड़ेगा क्योंकि वह भीमार है तो एसे याद कर लैंगे ऐसा करो हम ना कि मतलब का होता है तो म sinners का मतलब न साहिता के लिए तो याद हो तो बढ़ाहें उसके तरफ मतलब उधार दे उसको तो उध्यालू मतलब दिखांए थोड़े तो tornado का मतलब होता है kindness ऑ इतको यानिक आप खीच करके जो कर सके हम बहुता है तो यह आसां तो यह आसान सी वड़िए टेंसाइल को आप इतना याद रख लेए इसे आप इसको याद रख लिना आप देखो टेंसाइल डक्टैल कि तो तक्ट टी टी आपने पड़ा है न कि डग टाइल कुछ जो मेंटल होता है तक्टाइल होता उसको लंबा-ंबा खीच सकते हो तो ऐसके तरह से हो जिसको आप स्टेच कर सकते हो उसके जना तेंसा के मतलब होता है स्ट्रें तनाव बोलता है ना कि मेरे सर में स्ट्रेण ह यहां पर यहां पर याद करने के तरीका देखो ऐसे आदमी क्या हो जाता है थिन हो जाता है एक तो ऐसे भी याद रखेंगे दूसरा यहाद रखना के टैने जो खेलती है वो कैसे होती है उसके लाद है चाय कैसा पीते थो तौड़ा वाम पीते हैं तो यह होगा है तेपिड का मतलब वाम यान imposing बाखना नहीं बढ़ेंगें अत्रइप ए पर threat app करना तुमना साथ हो चाहिए यानि घुठीप नुकलूजे करना करना तो यह लंगा कितनी बार आपने सुनाओ कर गवाही देना करना नहीं आगर याद हो तो आपको ऐसे याद रखेंगे कि टेस्ट का का Announce कर दिया गया Test के Result का Announce कर दिया गया यानि के वहाँ पर दरवाजा वोता है तो महाँपर रुखते हैं और हम सबी कहां रुकते हैं दोर पर ही तो रुकते हैं किसी के वहां पर दर्वाजा होता है तो आपके लिए फ्रूगल ही उसके बाद है मतलब होता है कि और साफफरा होते हैं न हमस्क्तलिक का अग्या वêtes है तो आतव के छुकाओ में अगला टाइम टेबल का मतलब होता है यानि कि समय सार नी तो सब की टाइम टेबल होती है शब को एक शेड्यूल में पढ़ाई करता है तो ये टाइम टेबल का तो देखो आपने यह देखा होगा बच्पन में यह टॉच जो नाना नानी के पास यह पर दालादी के पास हुआ करती इसमें कितने सेल लगते थे तीन और इसको आप डेकोरेट करते थे तभी यह वह प्रोपरली चल पाती थे आपने उल्टा पिल्टा लगा दिया विदाव डेकोरेशन तो इन नहीं चलता था तो इसमें क्या होता था तीन सेल लगती थी और इसको डेकोरेट करके डाला जाता था सेल को अना बैटरी को तो तीन सेल का मतलब हो जाएगा हमारा डेकोरेशन और गार्निस अगला वाद है हमारा टायरेड अगला वर्ड जो है वह है टा सब्सक्राइब करते ह BECFA जानु समय कर सकती है तो सबके सा आज हो कि यह ॢूल यह रांट टान्ट टान्ट टाज़न तो ठीक है तो एकपत का हो जाएगा नि affection उसכे मुचल कहा आज और ह MICHAELM साफ करने में जो है, बहुत कड़ी महनत करनी पड़ती है, इनि वोक हार्ड करना पड़ता है, सुएट, unity पसीना बहाना पड़ता है, तो टॉइलrok मतलब हो जाएगए सुएट करना, अगला है टॉइल सुइल सुम्, टॉइल सम् का मतलब टार सुम्, ठाकू जाना तो बाई बिलकुल टॉल्डेट साब करते करते ओसके बीडिरोग उसके बाद हमारा की बहुत जज्अन सकती है सकती है जाती हो झानि हे इन्डियृरेंस यानि की पहला को जाएगा हमारा हमारा तर्टल टॉट्वाइज तो एक बहुत दा इनक्टिव होता है यह जो चलता है तो ऐसे याद हो जाएगा दूसरा वर्ड है हमारा सबार्टावलोन आपके गर में पूराने में अगर ने किसनेन ही mocks करें साभव दिया पीटृट पीट करके तो तो इसके तो टीवी आपके लिए अपके लिए ian एक्टीफ हो गई तो टौरेट का मतलब inactive next हमारा ताउजल्ट का मतलब होता है कि अस्थ Weird टीक है तो देखो तो दो तरीके मैं आपको एक तो तरीके से आप यह तो इसा लगा थोस ले तो यह हमेरा अमिरा हो तो जैसे तैसे अपने कप्टे ठूस देते हैं यानी कि अनगनाइज तरीके से याद कर लेंगे आप दूसरा थाउजन्ड अगर आपके पास थाउजन्ड क्लोट है तो आप उसको कैसे रखोंगे डिज अरेंज करके रखोंगे एक इधर एक उधर ऐसे हो जाएगा याद ती रजल का मतलब डिजएरेंज उसके बाद है हमारा-ट्रेल का मतलब होता है पाथ यानिज की रास्ता अब देख्व हो इस में उर्या ट्रेइद और रेल यानिकि पाथ रयासता तो train कहां चलती है एक का छती है तो trail का मतलब हो जाएगा path next है tramp tramp का मतलब होता है घुमकड vendor vendor हमने पहले भी याद किया था मैंने आपको याद करवाय था vendor वो इधर से उधर जो है vendor करते रहता है यानि कि इधर से उधर जो है वो भटकते रहता है एक तो यह हो गया और दूसरा हम मैंने बता अभी जो हमारा tramp आया तो tramp को आप याद रखेंगा Donald Trump से कि जो Donald Trump है वो क्या करते रहते हैं इधर से उधर भटकते रहते थे यानि कि आज इस country में इस PM से मुला मुला कात करनी है तो उस PM से मीटिंग करनी है तो इस सिलसले में आज इस देश में करते हैं के लिए भटकते रहते हैं तो tramp याद हो जाएगा आपको ठीक है और ऐसे भी ना याद हो तो ट्राम से आद रखना जो ट्राम होता है जो कुलकाता में चलता है वो इधर से उधर जो कि निमोनिक नहीं बेड़ा है तो इसको आप याद के लिए एकलिप्स उसके बाद हमारा transition का मतलब होता है चार्ज तो असा वर्ड है बिलकुल है transition यानि की change चार्ज बोल रहा हुँ है change होना transition होना ठीक है जैसे आपने देखा होगा ना word जैसे इसलिए उसका नाम क्या रखा गया ट्रांज जीशन का मतलब होना कि अगला दिकर ट्रांसमिसन यहां पर क्या रहा है कि परिवहन यह भी ट्रांस्पोर्ट से याद रखेंगे और convince जो है इसका क्या है वह परिवहन से याद रखेंगे यह दोनों आसान से बड़े तो ट्रांस्मिशन यानि कि परिवहन उसके बदा है इसके बाद है हमारा ट्राओमा का मतलब होता है हमारा मानसिक आगात यानि कि emotional shock अब देखो इसको याद कने का तरीका क्या है हाला कि बहुत लोगों को याद होगा trauma नहीं याद है उनके लिए है कि आप ऐसे याद रखेंगे कि तेरी माँ को क्या लग गया शौक लग गया जब उन्होंने सुना कि तूने कुछ ऐसा किया है तेरी माँ को क्या लग गया शौक लग गया इमोशनल शौक लग गया जब उन्होंने सुना कि तूने कुछ ऐसा किया है तो ट्राउमा का मतलब हो जाएगा इमोशनल शौक उसके बाद हमारे ट्रेवल ट्रेवल का मतलब होता है पीड़ा एगनी हमने यह वाले वर्ड में याद किया था एगनी तो देखो अगनी में जलने से सबको पीड़ा होती है दर्द होता है तो यह याद रखेंगे बाकि यहां पर देखो आरा ट्रेवल का मतलब क्या हुआ जब आप ट्रेवल त्रेवल करते हैं और ट्रेवल करते हैं तो देखाओगा आपने कितनी घ्र dat ध electr हो जाती है बाधी में और हो जाती है तो डाले कि याद आता के पहले के लोग कैसे बीजनस करते त्रेट क किया जाता है ऑगला है अगला है अधव्य है का मतलब होता है डा यह को यहाद को २ है То ह की और मैन से कौन मैं में से जादा ku可 natuur to ह्यांकि चौरे हैं घ्रिमेंड़को मतलब हो जाएगा अध्यक्त कि मतलब होता है पॉपलर अभड और डिंट में चल रहा है रहा है यह ती सट याज यह यह मतलब होता है ठेल्ट में चल रहा है थी चटरण से तो suffering ऑब हम बोलते हैं आ कि itrae channel इसको याद करेंगा डूब ики अगर कोई भडोल में फशाय तो भाइवा सफर करेetinा तेक सफर करेंगा मतलब जहेलेगा परिसानि को सफरिंग करेगा तो याद वाद होगया करना cutting करना next हमारा ट्राइट का मतलब होता है common place देखे अब याद करने का तरीकह क्या अफतको पढ़ें ho आप इसको पढ़ें को त्राइट अखरती है लिखा ए लिखा हुआ ह σας लग Travis तो अगर आप एक छीज को आपको जो एक time आएगा वो common लगने लगेगी आपको ठीक है या पर ऐसे याद रखेंगे कोई एक प्लेस है जहां पर आप जो है वह बारबर जाते हैं तो ट्राइट करते हैं ट्राइट करते हैं तो वह प्लेस आपके लिए कैसी हो जाएगी तो कॉमन हो जाएगे तो वह मतलब होता है victorious यानि की विजय होना यह तो मुझे याद था एक मैंने जो है नाइंध में स्टोरी पढ़ी थी नाइंध या टेंध में तरिम्फ और सरजरी या पर टेंध में तो उससे मुझे याद है मतलब सरजरी की विजय को बिल्ली की कहानी थी और यहां पर क्या लिख लिखा और ट्रिम्फ लिकाऊ तो ट्रिम्फ और एलिफेंट से याद रखेंगा तो कौन सा ऐसा ऐलिफेंट है जिसके ट्री यानि की तीन सर है तो एरावत और पर जब भी इंदर जो है चड़ करके निकलता है ना युद्ध के लिए हमेंसा उनको विक्ट्री मिलती है होता है तो आसांता वर्ड यह बिलीफ है ना बिलीव बिलीफ हैनि के ट्रस्ट होना किसी पर उसके बाद है हमारा ट्राइस्ट का मतलब होता है भेट यानि की मीटिंग देखिए अब याद करने का तरीका आप कैसे है तो आप पढ़ेंगे इसको तो देखा होगा जब भी आप किसी पर ट्रस्ट करते हैं तभी आप उससे मिलने जाते हैं जब आपको अगर उससे पर ट्रस्ट है तभी तो आप उससे मीटिंग करते हो मिलने जाते हो आपको अगर उस पर ट्रस्ट नहीं होगा तो आप मीटिंग करने जाओगे अगर वह बुलाएगा तो नहीं जाओ डियु वचन बहु वचन यानिकी बहु मिग जाता है तो ऊपर तीन ऎमिदे कि ovat जसे को सब्हज़ा हो नेक मारव मेंनियी अनिपनीन कि मतलब होता यहां तो हमने डिस पेंडित करणी ओंल यहां पर और अनेमत लिखा वह और आन् Ana लिखा चयों तो अनिमों का मतलब हो जाएगा उसके बार हें many है यानि किसी का दुसमन नहीं है तो ऊप़िशन से जगरा हो गा नहीं हो नहीं हो गा तो व अंडेया तो तो इंीमों का मतलब हो जाएगा उन्दिस्पूटिटेट लुक्त इसके बाद है युनिक का मतलब होता है अधिकतम तो इसी में वर्ड आ रहा है मुस्ट मुस्ट का मतलब क्या हुआ सबसे जादा मुस्ट उनमें मुस्ट उनमें सबसे जादा मुस्ट उनमें दा ग्रेटेस्ट यानि कि दा मुस्ट और यहां पर क्या लिखा हुआ है तो बस याद हो जाएगा आपको लिए और यहां पे याद किया था यहां यहां पर आवारा है इधर-उदर घूमते रता है तो भागने वाला बंदर के सावारा होता है याद हें दिसाओं कि अगला आ वैले डिक्टरी के मतलब होता है विदाई का ठ्केट से और नरु आ को यहां पर लिखा है तो स्वेला ऑजिक्तरी के मतलब पर भीडे का ख्या लखना फेर विदा यानने की विदाई्स का मतलब हो जाएगा टर्मिनल अगला वर्ड है हमारा valuable, valuable का मतलब होता है, mullivan, precious, बोलता है यह मेरे लिए बहुत ज़्यादा valuable है, या फिर यह अंगुटी बहुत ज़्यादा valuable है, यानि कि किमती है, अब बोलता है वैल्यूस की जादा है, अगर आपको valuable नहीं यादो, तो आप value से याद रखना, कि जिसकी value जादा है, वो कैसी होगी, precious होगी, प्रीसियस होगी, मतलब क्या होगी, बहुत ज़्यादा हमारे लिए महंगी होगी, तो प्रीसियस हो जाएगा, अगला वर्ड देखेंगे, अगला है velocity, तो यह वैलोसिटी आपने पढ़ा होगा, अगला वैलोसिटी का मतलब क्या होता ह है भरस्टाचारी, यानि की corrupt, अब देखेंगे, इसको याद करने का तरीका, विनल को अगर मैं थोड़े दर के लिए पढ़ना हो, वी नल, नल का मतलब क्या होता है, जीरो, यानि की शुन्ने, तो देखो क्या होता है, कि जब भी हमारे पास कुछ रुपया पैसा नहीं होत होता है, और आपको भी पता है, जहां पर नल यानि गरीबी जहां पर होती है, वहां पर भरस्टाचारी भी बहुत ज्यादा होता है, तो जहां पर बिल्कुल जीरो बैलन्स हो, कहीं पर भी कुछ भी हो, तो वह क्या हो जाता है, एक corruption हो जाता है, इसके अलावाद दूसरा जितना भी चाहिए, बिहार में हो चाहिए, कहीं पर भी हो, उसमें क्या हो है, बहुत ज्यादा करप्शन हुआ है, इसके लाव आप ऐसे पढ़ सकते हैं, कि गाउं के लोग आज भी बिना नल के रह रहे हैं, कि इसके वज़़ा से, तो इसका जिम्मेदार करप्शन है, चल वनरेबल में एक वर्ट देखिया आरा है, वैनर, यानि कि वानर, और वानर जो हमारे लिए क्या है, सम्मानिय है, है न, यानि कि हम मानते हैं कि सब क्या है, जैसे हनुमान जी वानर थे हैं, तो हम उनका क्या करते हैं, पूजा करते हैं, तो जितने भी वानर से ना है, हम सब क्या करते हैं सम्मान करते हैं तो वेनरेबल का मतलब हो जाएगा सम्मान निया फिर आधर निया अगला वड़ हमारा वेनरेट वेनरेट का मतलब होता है सम्मानित यानि की देखो रिवियर हमने याद किया था पहले भी कि हमें अपने रिवर्स की क्या करनी चाहिए रिस्पेक करना undertaking यानि कि जोखिम उठाना देखो अब वेंचर में आ रहा है adventure word क्या रहा है adventure अगर आप add इसमें add कर दो add अगर add कर तो क्या हो जाएगा adventure यानि कि जोखिम लेना खत्रा लेना adventure trip पे जाना तो अब देख पा होंगे picture में यह क्या है बिल्कुल adventure है यानि कि बहुत ज्यादा रिस्क वाला काम जो है अटेम्ट किया जा रहा है अंडर्टेकिंग और अटेम्ट जो इसके सिन्नम सो जाएंगे वेंचर के आप अब मैंने इसको वीरा वेरा का मतलब होता है सही है रूट वर्ड है दिर बिंट रूट में आधो तो आप थारा इसको दूट जास देखने मूब यह जिसमें फार कहन भूता है और मित्थुन क्या क्या बोलता है जो उनके फादर होते हैं जो डद्धा होते हैं 10 व्रबटीम उसके के बाद तक वर्बर टीम बहुत साना word है जिसका मतलब होता है सब्ध प्रतीशब्द यानि कि जैसा बोला गया एक्जैक्टली वैसा तो उसे को बोलते हैं वरबा टिम ठीक है तो देखो इसमें किया है इसमें वर्ब हो यहाल रहा है तो यहां पर वेरी आ रहा है तो विरी का मतलब क्या होता हैtt authentic true accurate तो इसका authenticity है जो हमने भी वीर से याद किया था उसे से यहां पर related है वैसी मिलिट्यूड जिसका मतलब होता है authenticity यानि कि प्रमानिकता प्रमानिक असली अगला वड़ा हमारा versatile versatile का मतलब होता है flexible अब देखिए बोलते हैं कि वह क्या है एक versatile actor है और यानि कि एक flexible actor है हर तरह के role वह play कर लेता है निभा लेता है तो versatile ए फ्लेक्सिबल है चलिए और नहीं आदो तो आप बोलेंगे कि वर्षा में बहुत talent है वर्षा में इतना टाइलेंट है कि वह एक ही time में बहुत सरे काम कर लेती है इतनी flexible है वो तो versatile उसके बाद देखेंगे वर्टिकल वर्टिकल का मतलब होता है upright यानि कि क्या होना है लंबवत होना तो यह तो आसान सा word हो गया अप्राइट वर्टिकल अप्राइट यानि कि वर्टिकल होना लंबवथ होना उसके बाद है वी एबल का मतलब होता है करने योग्य करने के अबल है करने के अबल है तो vy वाए से वाए समी पूछता है तो आधके साथ किवार हो जाती है तो क्या हो जाएक तो करना उसके बाद देखी है विंडिके विंडिकेट का मतलब होता है जस्टिफाइब करना एक्जाने करना यानि advocate, टूली कि चोड़ देना थेना राट ब्लेम धजाना यही सब १िंध मेंनिंग होते है ठीक है याद करने का तरीका demonstrate कहीं पर आपको कहीं पर केस चल रहा है तो आप में क्या करेंगी जो कोट क вами ऊपको ऑगी अभर जोटेगी कर देड़ी क्योंकि क्या करेगी कर देगी तो मतलब हो जाएगा इस्टिफाइए करना और इसे अदे अब देखेंगे यहां पर है vindicative याद रखेंगे vindicate का मतलब vindicase और यहां पर vindicative है तो इसको vindicative का मतलब होता spiteful यानि कि revenge लेना revengeful जिना पदला लेना प्रतिशोध लेना तो इसको ऐसे आद करेंगे विन एडिक्टिव अब कोई कोई क्या हो जाता है विनिंग का एडिक्टिव एडिक्शन हो जाता है उसको आदत हो जाती है और वह हार बरदास नहीं कर पाता तो अब मान लो कि कोई हार बरदास नहीं कर पाता यानि कि विन जीत की उसके एडिक्शन हो गई है तो वह जब हार आगे देखेंगे अगला है violation, violation का मतलब होता है bridge, यानि कि उलंगन करना, B से हमने bridge याद किया था, कि उसने सरकारी संपती को बेच करके violation किया है, तो violation आसान था word है, उलंगन करना, violet कर देना, next है वर्चुआसो, वर्चुआसो का मतलब होता है कलाकार, ठीक है, और A से इसका syn synonyms है, तो देखेंगे, वर्चुआसो का हमने याद किया है, वर्चसु से, कि एक कलाकार का जो वर्चस्व है, वो पूरी दुनिया में चार उतरफ फैल जाता है, एक कलाकार कहीं तो वर्चस्व फैलता है, चार उतरफ चाहें, वो किसी भी तरह का कलाकार हो, तो A से इसका करेंगे देखो serials तिका serials last में कहा रहा है सीरल यानने कि serials का मतलब क्या होता है डाल और serials जो है body के लिए healthy होती है याद हो जाएगा को serials का मतलब body के हल्दी तो visceral का मतलब हो जाएगा bodily चलिए उसके बाद हमारा visible visible का मतलब होता है apparent apparent हमने याद किया था कि आपके parents जिसको देख सकें विजिबल हो जो चीज चलिए इन्विजिबल का उल्टा है उल्टा होता है अगला वाई विवस्ट विवेसक्श का मतलब होता है हमारा चोस्पॉन यानि कि लाइवली एक्टिव आप देखो इसको जब भी आपका वाईबा होना तो आपको वहां पे पूछ देगा जो इंटर्वियू लेने वाला होता है वह आप से कुछ भी प्रसन कोई सावी प्रसन कहीं से भी पूछ देगा तो विवेसस का मतलब हो जाएगा जो स्पोर्न यानि कि लाइवली उसके बाद हमारा वोकेशन वोकेशन का मतलब होता है अक्यूपेशन यानि कि वोकेशन का मतलब होता है जहां पर हमें ओक्यूपेशन सिखाया जाता है यानि कि कोई पेसा सिखाया जाता है काम कोई जिससे हम अपनी रोजी रोटी चला सके तो वोकेशन का मतलब होता है ओक्यूपेशन यानि कि पेशा उसके बाद है वाइड वाइड का मतलब होता है ग नाली का मतलब क्या होती है तो अब क्या हो जात है आप लाइशक को याद करने का तरीका वो वह औ skilled लालची हो गया कि लालची हो गया है तो वरेस्स का मतलब ग्रेड़ी भी होता है याद रखेंगे दोनों में नेक्स रखेंगे रोम करनागे मैं इधर उधर भटकना अब बंदर और यासे है घ्लाइट का मतलब होना जैसे आपने चांद देखा होगा चांद जो है दीरे-दीरे क्या होता है वेनिंग होते का मतलब होता है खर्चीला अगला हमारा मतलब होता है उतल पुथल यानि के तर्मॉइल अब देखेंगे वेल्टर को की याद करने का तरीका देखो वेल्टर का मतलब confusion होता है तर्मॉइल अब देखेंगे वेल्टर को हम याद करेंगे वेल से कुवां से अब मानलो कि कोई व्यक्ति कुवां में गिर के है तो सब क्या हो जाते हैं कि भए इसको कैसे निकाले हैं कि निकालने का वहां तो मानलो किसी वीफिटी ने तार फेक दिया तर्टर तब जा करके वीफिटी जो है बाहर निकला तो वेल्टर में कोई गिर गया तर्खेंग करके तो सब दाल दिया तहार पकड़ लिया और उपर आ गया तो मतलब होता है कंफ्यूजन हो जाना अब कैसे करेंगे देखो तर्मोइल को भी मैं याद कर रभाने को कोसिश कर देता हूं आपको याद किया थे देखो अई तो बढ़ता है तो हमसब कन्फियूज हो जाते हैं और चले जाते हैं कि यह जो है मतलब अब क्या करें अब व्हाइं मतलब रोगो को तो इतक है लिए कीने के बाद पापने उसे इतना ना इए दिया है ने वाइन पीकर का यहां अर वह आपए वाइन था और फिरी electrodils धेंगे अब सी में कमारा विंट करते हैं घोडे का मतलब होता है लाउडी नैक्स हमारा वॉर्ल मतलब होता है novì तो दैब यह है जैसे आप देखो होनों में यहापं क्या हो रही है वहां हो रही है और नहीं तो आपने सब् sú undertake एक add whirlpool का यह ना एसी वाला जो add आता था बचपन में वाल पूल वाल पूल तो उसमें क्या होता था कि हवा गूमती थी तेजी से तो उसे को बोलते है spin होना next हमारा wishful wishful का मतलब होता है sorrowful यानि कि उदास होना अब देखेंगे, जिसकी wish अगर full ना हो जैके हम बोलते हैं उसकी wish जो है, वो क्या हो गई, full यानिकी, ow आस्विकार हो गई, accept हो गई, या फिर उसकी wish जो है, वो full हो गई, यानिकी, पूरी हो गई, तो जिसकी पूरी हो जाएगी, डगमगाना यानि कि वाइब्रेट होना तो देखो वोबल को ऐसे याद करेंगे वो बल तो वो बल का मतलब क्या तो रावन में रावन ने वो बल लगाया कि जो कहलास परवत थे वो क्या हो गया वाइब्रेट हो गया था यानि कि उसने अपनी भुजाओं से इतना बल लगाय कि वह जो है कहलास प्रवत क्या हुआ वह वाइबरेट होने लगा तो वोबल का मतलब हो जाएगा वाइबरेट होना जहां पर भी आया था मैंने आपको बताया था गुस्सा याद रखेंगे अब यहां पर मेन काम है रेज़ फुल को याद करना तो देखो रद और फुल अगर आप मैच देखने गए ठीक है और क्या हुआ मैच रद हो गया और आपको फुल पेमेंट अगर वापस नहीं मिली तो आप टिकट का जो है फुल प्राइज यानए कि पैसा जो है आपको वापस नहीं मिलता रद्ध हो जाता है तो प्यूरियस हो जाते है वह अनुग मतना है और अगर देखेंगे रेंच रेंच का मतलब होता है नहीं किता है अनुछ मुतसे शाना किसी चीज चीज को तो см करूना पर रिंच करेंग दोब और यहां पर रिंच को है नत में भसा कर करके उसको जटका देखर ने इसां को Kakड़ को खुलते हैं चल को मतलब क्या हो जाए गा जटके से खुलना अगले है हमारा वराई वराई का मतलब होता है कुटिल यानि की क्रूकड तेडहा अब गो वराई हमने एक और आइव याद क तो yard का मतलब ही ओकिता है एक yard दो yard है झाना stick से major करते है तो यह कंदर्ड यूणिट है ठीक है जैसे हम बोलते हैं कि मापने का standard unit का है तो हम बोलते हैं यहां पर क्या लिखा हुआ है यह और अर्ण दो वर्ड़ेक्ष में यह और अर्ण हम पूरे यह क्या सोचते रहते हैं कि हम पैसे कमाए हमारी इच्छा होती है कि हम अर्ण करें ज्यादा ज्यादा करें तो उसी को बोलते हैं स्ट्रॉंग डिजाय टू क्रेव चलिए अगला वर्ड़ हमारा इल्ड इल्ड का मतलब होता है हार्वेस्ट करना तो देखो इल्ड कैसा लग रहा है इसा लग लिखा हुआ फील्ड क्योंकि य से ज्यादा अल्फाबेट आते नहीं है तो बस दो ही है आप एक तो इल्ड चीजे प्रोडेक्ट्सन जो हमारा होता है उसको हम सब्मिट कर देते हैं क्या करता है उसको जमा कर देते हैं लाकर के खलिहान में तो इस तरह से दोनों वर्ड आपको याद रहेंगे ठीक है चलिए अब देखेंगे अब यह लास्ट वर्ड था एक यह इस वी डियो का इस तब यह पूरी Sीरीज का लास्ट वर्ट था और अब हमारा से वह completely हो गया है समाप्त अब हमने पार्ट वन देख लिया पार्ट टू भी देख लिया और यह पार्ट था हमारा तो आपको बहुत जब ज्यादा यह जो है बैइफिसियल होगा आपके लिए तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक किजेगा अपने दोस्तों के साथ ठाकि वीडियो को भी जो हो थोड़ी रीच मले लोगों तक पहुंचे लोग जो है जाने यहां ऐसे भी जो है वोकेबलरी याद होती है जिनको परिसानी होती है वोकेब यात करने में उनको जो है वोकेब के लिए फॉल्यूशन मिल जाएगा तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक किजेगा चैनल पर नहे है तो आप चैनल को सब्सक्राइब किजेगा और बेल आइकन को दबा दिजेगा ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन जो है आपको टाइम टू टाइम मिलत हमाज की आपको वीडियो वीडियो कि प्लॉब जाए मिलत आव बिस्यों कि आपको बड़ारा है तो अद्सक्राइब कि आपको पर अबिस्क्राइब